Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, ghatna chakra की जो बुक है उत्तर प्रदेश जीएस दृष्टि उत्तर प्रदेश जीके की चित्रात्मक प्रस्तुति 2023 एडिशन न्यू अपडेटेड बुक है जो कि पब्लिश की जा चुकी है ghatna chakra के द्वारा। टोटल जो है इसमें जो टॉपिक कवर किए गए हैं उत्तर प्रदेश के सभी फैक्ट को कुल जो है 33 टॉपिक के साथ, जैसे कि टॉपिक नंबर वन होगा उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, दूसरा भौतिक विभाग उत्तर प्रदेश, इस तरह टोटल जो है 33 टॉपिक कवर किए गए। तो टोटल 128 पेज की बुक है, 33 टॉपिक के साथ पूरा उत्तर प्रदेश जीके तथ्यात्मक चित्रात्मक प्रस्तुति के साथ कंप्लीट हो जाएगा, जो कि आने वाले exam Uttar Pradesh PCS, prelims, RO, ARO, UP triple S C सभी प्रतियोगी परीक्षाएं जो भी उत्तर प्रदेश के द्वारा होंगी उन सभी के लिए महत्वपूर्ण जो है ये कंटेंट है। तो हम लोग जो है लेक्चर वाइज जो है कंप्लीट करने वाले हैं और एक लेक्चर में कम से कम 3 से 4 टॉपिक कवर किए जाएंगे, जो कि लगभग 9 से 10 लेक्चर में पूरा का पूरा कंटेंट कवर हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में टॉपिक नंबर 1 उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, भौतिक विभाग उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की जलवायु हम लोग कवर करेंगे, पेज नंबर 3 से लेकर के 13 तक। तो लेक्चर वाइज पेज वाइज आपको वीडियो जो है वो मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। टॉपिक नंबर 1 उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप पूरा डिटेल में पढ़ना चाह रहे हैं और आप कवर करना चाह रहे हैं यूपी जीके यूथ पब्लिकेशन की 2022-23 एडिशन को, तो 12 घंटे की मैराथन चैनल पर आपको मिल जाएगी। वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। प्लेलिस्ट 12 घंटे का मैराथन है जिसमें टोटल 20 चैप्टर में पूरा Uttar Pradesh topic wise chapter wise cover किया गया है 20 चैप्टर में। साथ ही साथ उस चैप्टर से प्रीवियस ईयर में उत्तर प्रदेश की जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएं हैं लाइक पीसीएस, आरओ, एआरओ, यूपी triple S C के द्वारा, यूपीएसआई पुलिस, सभी परीक्षाओं का जो है प्रश्न जो है व्याख्यात्मक उत्तर के साथ भी आपको प्रत्येक चैप्टर के बाद मिल जाएगा। UP GK youth publication by online study kingdom type कीजिएगा यूट्यूब सर्च बॉक्स में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, आप जाकर के कवर कर सकते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं।
उत्तर प्रदेश भारत का सीमांत राज्य है जिसकी उत्तरी सीमा नेपाल को स्पर्श करती है। सीमांत राज्य यानी भारत का जो सीमा का अंत होगा वहां पर उत्तर प्रदेश जो है वो मिले। जैसे कि उत्तर प्रदेश एक देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है वह नेपाल। तो भारत के सात पड़ोसी देशों में नेपाल का भी नाम आता है स्थलीय सीमा वाले में, और दो जलीय सीमा बनाते हैं तो टोटल नौ है भारत के पड़ोसी देश। आइए, उत्तर प्रदेश भारत का सीमांत राज्य है जिसकी उत्तरी सीमा नेपाल को स्पर्श करती है। उत्तराखंड के गठन के पहले इसकी जो सीमाएं हैं वो चीन के तिब्बत क्षेत्र से भी जुड़ी हुई थीं। प्राकृतिक रूप से उत्तर प्रदेश के उत्तर में हिमालय की शिवालिक श्रेणियां, पश्चिम दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण में यमुना नदी तथा विंध्य श्रेणियां और पूर्व में गंडक नदी है। तो उत्तराखंड के गठन से पहले जब, लेकिन उत्तराखंड का गठन आप जानते हो उत्तर प्रदेश से अलग होकर हुआ है। कब? 9 नवंबर 2000 ईस्वी को। राज्य का विस्तार, तो भौगोलिक जो क्षेत्रफल है उत्तर प्रदेश का वो है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, जो कि भारत की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। और भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। नोट, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है। पहले नंबर पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर महाराष्ट्र और चौथे पर राजस्थान का नंबर यानी उत्तर प्रदेश का नंबर आ जाता है। इसके बाद जम्मू कश्मीर हुआ करता था जो केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो चौथा स्थान उत्तर प्रदेश का है। पहला जो है क्षेत्रफल में राजस्थान का है। अक्षांशीय विस्तार की बात की जाए उसके पहले ऊपर तो तथ्य दिया है उत्तर प्रदेश दिवस। तो उत्तर प्रदेश दिवस आप जानते हो हर साल 24 जनवरी को मनाया जाता है और पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस जब योगी जी सीएम बने 2017 में पहली बार, अब तो दोबारा बन चुके हैं। तो 2018 में इन्होंने घोषणा की पहली बार 24 जनवरी को कि हर साल उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो बाबा जी योगी जी 24 जनवरी को ही क्यों चुने? क्योंकि आप जानते हो उत्तर प्रदेश का जो नाम है पहले क्या हुआ करता था? संयुक्त प्रांत। तो संयुक्त प्रांत हुआ करता था और 24 जनवरी 1950 ईस्वी को संयुक्त प्रांत नाम बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। इसीलिए 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा वर्ष 2017 में की गई। और कब मनाया गया पहली बार? 2018 में 24 जनवरी को। और इसी दिन 2018 में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना भी लॉन्च की गई थी। अगला फैक्ट है दोस्त, उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह। तो उत्तर प्रदेश का यहाँ पर आप लोगो देख सकते हैं सरकार का, दो मछलियां हैं और यहाँ पर एक तीर धनुष देख पा रहे हैं। तो मछली एवं तीर धनुष उत्तर प्रदेश की राजकीय चिन्ह है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय विस्तार, तो कुल अक्षांशीय जो विस्तार है वह सात डिग्री छत्तीस मिनट का है। अक्षांश आप जानते हो और देशांतर रेखाएं भी आप जानते हो। तो यहाँ पर आप विस्तार देख पा रहे हैं। तो लेटीट्यूड जो लेटी हुई है यानी अक्षांशीय विस्तार की बात की जा रही। तो यहाँ पर जो है दिया हुआ है डिफरेंस, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो यूपी जो है वो पूर्वी देशांतर सतहत्तर डिग्री तीस मिनट से लेकर के चौरासी डिग्री उनतालीस मिनट पूर्वी देशांतर तक, क्योंकि जब इंडिया पूर्वी देशांतर में है और उत्तरी अक्षांश में है तो यूपी भी ही होगा। तो यहाँ पर अक्षांश में देखोगे तो तेईस डिग्री बावन मिनट उत्तरी अक्षांश और इकतीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश। बाकी उत्तर प्रदेश का जो मैप आप जानते हो बिल्ली की तरह आकार में है, आगे की टांगे उठा करके है ना। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो फैक्ट है वह है उत्तर प्रदेश की लंबाई चौड़ाई। तो प्रदेश की जो लंबाई है वह कितनी है? तो प्रदेश की लंबाई 650 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम की ओर, जबकि प्रदेश की चौड़ाई 240 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की ओर है। तो उत्तर से दक्षिण कितना? 240 किलोमीटर है और पूरब से पश्चिम जो है वह 650 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है दोस्त? तो पलाश है या टेंसू, ठीक है, कहीं कहीं आपको टेंसू भी लिखा मिलेगा। राजकीय पक्षी, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच। राजकीय वृक्ष क्या है? अशोक या सीता अशोक। राजकीय पशु क्या है उत्तर प्रदेश का? बारहसिंगा है। राजकीय भाषा उत्तर प्रदेश की क्या है? तो हिंदी है और उर्दू है। डिटेल में यूपी जीके जब आप यूथ वाली जो कराई गई है उसको आप देखेंगे बारह घंटे का मैराथन, तो वहाँ पर पूरा डिटेल में बताया गया है। फिर भी आप एक ओवरव्यू लेते चलिए। तो जानते हो उत्तर प्रदेश का जो राजभाषा अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यावन, उसी के तहत जो है पहले सबसे पहले जो घोषित किया गया राजकीय जो भाषा हिंदी को, कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। इसके बाद फिर इसी में अधिनियम में, राजभाषा अधिनियम में संशोधन करके उर्दू को जो है एक अतिरिक्त राजकीय भाषा के रूप में वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में ऐड किया जाता है। तो उर्दू को कब राजकीय भाषा का दर्जा मिला उत्तर प्रदेश में, ये भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। वर्ष होगा उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एटी नाइन। बढ़ते हैं आगे अगले पेज पर। अब उत्तर प्रदेश के राज्य से जो संबंधित सीमाएं बनाने वाले हैं, कितने राज्य हैं आप जानते हो, टोटल जो है आठ राज्य हैं। उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं, साथ ही एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली।
तो एक एक करके हम लोग कवर करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं उत्तर प्रदेश मैपिंग में आप देखोगे तो उत्तर में आपको जो है उत्तराखंड मिल जाएगा, हिमाचल प्रदेश मिलेगा, पश्चिम में जो है हरियाणा होगा और दिल्ली होगा, राजस्थान होगा। दक्षिण में नीचे देखोगे मैप में तो आपको एमपी मिलेगा, छत्तीसगढ़ मिलेगा, पूर्वी साइड में बिहार हो जाएगा, झारखंड हो जाएगा और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगाएगा। तो उत्तर प्रदेश के साथ आठ केंद्र राज्य हो गए, एक केंद्र शासित प्रदेश और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल। तो आइए एक एक करके प्रत्येक राज्यों के साथ जो जिले बनाते हैं सीमा उत्तर प्रदेश की, उनको कवर करती हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हिमाचल प्रदेश की। यदि हिमाचल प्रदेश से पूछा जाता है तथ्य तो अक्सर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है जो हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है, तो वह है सहारनपुर। कौन सा जिला है दोस्त? सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट है। जैसा कि आप उत्तर प्रदेश का मैप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये है सहारनपुर। तो उत्तर प्रदेश का एक ही जिला है जो यहाँ पर बिल्कुल बॉर्डर जो है वो बना रहा है। किसके साथ सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश का सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट? हिमाचल प्रदेश के साथ। उत्तराखंड, तो उत्तराखंड राज्य के साथ उत्तर प्रदेश के सात जिले सीमा साझा करते हैं। सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत है। तो उत्तर में आपने देख लिया उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा की भी है। तो उत्तर प्रदेश के साथ जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल साझा करता है। उत्तर प्रदेश के कितने जिले हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा निर्धारित करते हैं नेपाल के साथ? तो पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज। तो ये सीरियल वाइज आर्डर में दे रख अक्सर आपसे पूछ लिया जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो आप इन्हीं में से आप एलिमिनेट करोगे। ये हो गई उत्तरी सीमा। बात कर लेते हैं पश्चिमी सीमा। तो पश्चिमी सीमा एक केंद्र शासित प्रदेश हो गया दिल्ली और दो राज्य हरियाणा, राजस्थान। तो दिल्ली के साथ सीमा साझा करने वाले उत्तर प्रदेश के जिले हैं दो, एक गौतम बुद्ध नगर और दूसरा है गाजियाबाद। हरियाणा राज्य, तो उत्तर प्रदेश के छह जिले हरियाणा राज्य के साथ सीमा साझा करते हैं। नंबर वन सहारनपुर, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा। राजस्थान के साथ जैसे दिल्ली के साथ दो साझा करते हैं, इसी तरह यहाँ पर राजस्थान के साथ भी दो हैं। कौन कौन से हैं? एक है मथुरा और दूसरा है आगरा जिला। इसके बाद हम पूर्वी सीमा की बात कर लेते हैं। तो पूर्वी सीमा आप जानते हो, सबसे पूर्वी जो जिला है उत्तर प्रदेश का पूर्वी सीमा वो बलिया हो जाता है, और सबसे उत्तरी जो सीमा है वो सहारनपुर है। सबसे पश्चिमी देखेंगे तो शामली होता है, और सबसे साउथ में जो पड़ता है वह सोनभद्र होता है, जो कि आगे आप हो सकता है मिले आपको इस पे। तो बिहार के साथ पूर्वी सीमा साझा करने वाला सात जिला है। नंबर वन यहाँ पर महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, पूर्वी, गाजीपुर, चंदौली, सोनभद्र। झारखंड राज्य के साथ एक ही जिला साझा करता है, जैसे कि हिमाचल प्रदेश के साथ सहारनपुर। इसी तरह पूर्वी में देखेंगे तो सोनभद्र ही केवल है जो कि सोनभद्र जिला झारखंड के साथ सीमा साझा करता है। इसी तरह छत्तीसगढ़ भी सोनभद्र के साथ ही सीमा साझा करता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, झारखंड छत्तीसगढ़ एक एक जो है जिला टच करते हैं सोनभद्र। आगे आप देखोगे सोनभद्र जो है चार राज्य चारों ओर से इसको घेर रखे हैं। तो उत्तर प्रदेश से अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में कि उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, वह होता है सोनभद्र। आगे मिलेगा आपको कौन कौन से होंगे भाई, सिंपल सी बात, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश होगा, आगे देखेंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं एमपी की, जिसके उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी जो स्थलीय सीमा है और सबसे ज़्यादा जिले भी आपको एमपी के साथ ही मिलेंगे। आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र। तो सोनभद्र आप देख पा रहे हैं, एमपी के साथ सीमा साझा किया, छत्तीसगढ़ के साथ किया, झारखंड के साथ किया, बिहार के साथ किया, तो चारों ओर से जो है घेर रखा है सोनभद्र। तो इसको याद करने का एक ही तरीका है, चारों तरफ से चार राज्यों ने घेर लिया है, किस लिए? सोने के लिए भाई, कीमती चीज है सोना, तो सोना से सोनभद्र, इस तरह याद रखने का तरीका है। आगे बढ़ते हैं, बाकी सोना वोना कुछ नहीं मिलता, ऐसा कुछ नहीं है। राज्य का मौसम देखते हैं तो राज्य का मौसम जो ग्रीष्मकालीन मौसम होगा मार्च से जून है, शीतकालीन अक्टूबर से फरवरी और वर्षा जून से लेकर के जून के अंतिम सप्ताह से अक्टूबर तक मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला फैक्ट है सीमावर्ती प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश। तो सीमावर्ती प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश जो है वो नौ हैं, आठ राज्य हैं, योम एक केंद्र शासित प्रदेश है। आपने देख लिया। उत्तर में आपको मिल जाता है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम में आपको हरियाणा, राजस्थान और एक केंद्र शासित दिल्ली, साउथ में आएंगे तो एमपी और झारखंड, छत्तीसगढ़, और पूरब में आप देखें तो पूर्वी सीमा आपका झारखंड, बिहार और एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है, किसके साथ? नेपाल के साथ। ठीक है, तो नोट उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला एकमात्र देश है नेपाल। बढ़ते हैं आगे। यह उत्तर प्रदेश का पॉलिटिकल मैप यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। चार तरफ से सोना जो है घेर लिए हैं, चार राज्य हैं, इधर से एमपी लगा हुआ, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड। अगला फैक्ट तथ्यात्मक है। नंबर वन फैक्ट, उत्तर प्रदेश की भौगोलिक सीमाओं संबंधी विशिष्ट तथ्य हैं। तो मध्य प्रदेश राज्य से तीन तरफ से घिरा जिला कौन सा है? ललितपुर है।
तो उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जो मध्य प्रदेश ने तीनों तरफ से घेर रखा है? वह है ललितपुर। उत्तर प्रदेश से लगा सबसे लंबी सीमा वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाने वाला मध्य प्रदेश राज्य है। उत्तर प्रदेश से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य कौन सा है दोस्त? तो हिमाचल प्रदेश है। बिल्कुल आपको एकदम छोर में आप देख पा रहे हैं, एकदम छोटा सा यहाँ पर टच कर रहा है, बिल्कुल छोटी सीमा साझा कर रहा है यहाँ पर। यह है हिमाचल प्रदेश है और ये आपका यूपी है, तो यहाँ पर बिल्कुल छोटी सीमा साझा कर रहा है उत्तर प्रदेश। अगला फैक्ट है कि उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले की सीमावर्ती जो राज्य हैं हरियाणा, उत्तराखंड एवं हिमाचल प्रदेश हैं। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले की सीमावर्ती राज्य कौन से हैं? तो चार राज्य हैं, चारों तरफ से सोने के लिए घेर रखा है सोनभद्र को। बिहार है, झारखंड है, तो मध्य प्रदेश आप देखेंगे, इसके बाद लगा हुआ छत्तीसगढ़, फिर झारखंड है और फिर बिहार है, चारों तरफ से घेर रखा है। तो मैपिंग जब आप करेंगे पूरा आपको विजुअलाइज जो है आपकी माइंड में बैठ जाए। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक 11 जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? तो 11 जिलों के साथ सीमा साझा करने वाला जो राज्य है वह मध्य प्रदेश है। प्रदेश के सबसे कम जिलों एकमात्र झांसी को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? तो वह ललितपुर है। आइए यहाँ पर देखते हैं, इसमें जो कंटेंट बताया, बाकी सभी जिलों को आप देखोगे कहीं ना कहीं 3 से 4 जिले आप जैसे प्रतापगढ़ को देख लो, अमेठी से घिरा है, रायबरेली भी है, लेकिन यहाँ पर जो ललितपुर है, ललितपुर केवल और केवल जो है वो झांसी से सीमा बना रहा है। तो यही बात आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगला फैक्ट है कि उत्तर प्रदेश के 7 जिलों दर्ज पूर्व से पश्चिम की ओर क्रमशः महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी एवं पीलीभीत, जो कि नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं। कितने जिले हैं? 7 जिले हैं, क्रमशः पूर्व से पश्चिम की ओर। सबसे नीचे यहाँ पर कौन सा है? महाराजगंज है। और सबसे ऊपर आप देखेंगे यूपी के मैप में तो आपको नेपाल इधर लगा हुआ है, यहाँ पर आपको पीलीभीत मिलेगा। तो पीलीभीत, इसके बाद आप लखीमपुर खीरी आएंगे, फिर बहराइच होगा, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। तो ये इन्होंने पूर्व से पश्चिम बताया है और हम जो है यहाँ पर पश्चिम से लेकर के पूरब की ओर आगे बढ़ते हैं। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर, पेज नंबर 6। उत्तर प्रदेश जनगणना तथ्यात्मक फैक्ट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए गए हैं। तो उत्तर प्रदेश की जो टोटल पॉपुलेशन है वह कितनी है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011? तो टोटल पॉपुलेशन है उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष कितने हैं दस लाख चौवालीस हज़ार, माफ कीजिए दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस हैं। महिला वहीं पर, तो संख्या नहीं पूछा जाएगा, बेसिकली आपसे परसेंटेज पूछ लिया जाता है।
अगला है आपका उत्तर प्रदेश का सेक्स रेशियो कितना है, तो 912 जो है वो प्रति हजार पुरुष पर महिलाएं हैं। ठीक है, तो 912 हैं, एक हज़ार पुरुष हैं तो 912 महिलाएं हैं, लिंगानुपात है। जनसंख्या घनत्व तो देखोगे तो प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, तो आठ सौ उनतीस। तो जनसंख्या घनत्व कितना है, आठ सौ उनतीस है दोस्त। वहीं पर इंडिया का कितना है आप जानते हो, पूरे भारत का जनसंख्या घनत्व है तीन सौ बयासी है, और नौ सौ बारह यूपी का है तो इंडिया का आप जानते हो नौ सौ तिरालीस है। डिकेडल ग्रोथ रेट कितनी है उत्तर प्रदेश की दशकीय जो वृद्धि है, यानी दो हज़ार एक और दो हज़ार ग्यारह की तुलना करोगे तो जनसंख्या जो वृद्धि यहाँ पर है दो हज़ार एक से बढ़कर बीस परसेंट ऐड करोगे दो हज़ार ग्यारह में आ जाएगी। तो दशकीय वृद्धि कितनी है, दस सालों में कितना वृद्धि है जनसंख्या का, बीस दशमलव दो प्रतिशत का है। ठीक है, तो दशकीय वृद्धि यूपी के हो गया। आप जनगणना भारत की पढ़ते हो तो सत्रह दशमलव सात प्रतिशत की साथ वृद्धि डिकेडल है, दस वृद्धि। साक्षरता दर, उत्तर प्रदेश की जो साक्षरता दर है वह सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है। अब एग्जैक्ट जब डाटा देखोगे तो लगभग जो है वो लगभग में आता है, तो सड़सठ दशमलव छः आठ परसेंट आपको मिल सकता है एग्जाम में, तो लगभग छियासठ दशमलव, ये एकदम एग्जैक्ट डाटा है आपका। तो ये हो गई साक्षरता दर उत्तर प्रदेश की। जबकि इंडिया की जो साक्षरता दर कितनी है, बहत्तर दशमलव अट्ठानबे परसेंट है उत्तर प्रदेश की तुलना में भारत की। तो यहाँ यूपी की कवर करें, हो सकता कंफ्यूज हो जाओ, तो ज़्यादा यूपी की ही देखो आप, भारत का छोड़ दो थोड़ी देर के लिए। तो उत्तर प्रदेश की जो साक्षरता दर है वो सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है, जिसमें पुरुष की साक्षरता दर सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत है, वहीं पर महिलाओं की जो साक्षरता दर है वह सत्तावन दशमलव दो प्रतिशत की है। तो दोनों में यदि आप प्लस माइनस टेन करेंगे तो एग्जैक्ट डाटा पुरुष और महिला का आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो लगभग अगर दस यहाँ प्लस करते हैं, पुरुष हैं तो दस प्लस कर दो और महिला है तो थोड़ा माइनस कर दो। ठीक है, तो लगभग आप पहुंच जाएंगे। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति की पॉपुलेशन कितनी है उत्तर प्रदेश में, तो आपसे बेसिकली जनसंख्या ना पूछ करके आपसे परसेंटेज पूछा जाता है। तो राज्य की टोटल जनसंख्या का बीस दशमलव सात प्रतिशत है, यही याद रखना है, नंबर नहीं याद रखना। कितना है उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति का प्रतिशत, तो टोटल पॉपुलेशन का बीस दशमलव सात प्रतिशत है। वहीं पर अगर एसटी की बात की जाए तो आपसे परसेंटेज ही पूछा जाएगा, टोटल पॉपुलेशन का एक परसेंट भी नहीं है, यह कितना है, आधा परसेंट से थोड़ा ज़्यादा, यानी पॉइंट सिक्स परसेंट है। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या की। उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, जनसंख्या को गोली मारो, परसेंट याद रखो। राज्य की कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत है। नगरीय जो जनसंख्या है वह बाईस दशमलव तीन प्रतिशत है। तो भाई हंड्रेड परसेंट में से अगर ग्रामीण घटम कर दोगे, माइनस कर दोगे, सिंपल सी आ ही जाएगा। तो ग्रामीण याद रखो, नगरीय याद ही हो जाएगा। सतहत्तर ये हैं तो बाईस लगभग ये होंगे, है ना। चलिए, कार्य सहभागिता दर कितनी है? तो कार्य सहभागिता दर है बत्तीस दशमलव चौरानबे प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की जो चाइल्ड पॉपुलेशन है, जो कि आयु समूह की जनसंख्या जीरो से छः लेकर के, वह कितनी है? तो ये भी आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाने वाला, पूछा जाएगा चाइल्ड सेक्स रेशियो। तो नौ सौ बारह, नौ सौ बारह आपका सेक्स रेशियो रहा है, नौ सौ कितना बारह रहा है। तो चाइल्ड सेक्स रेशियो की बात होगी तो यहाँ पर एक की जगह यहाँ पर ऐसे घेरा बना देना, ठीक है, गोला, तो नौ सौ दो आ जाएगा। नौ सौ बारह किसकी है? सेक्स रेशियो है उत्तर प्रदेश का चाइल्ड सेक्स रेशियो प्रति हजार बालकों पर बालिकाएं कितनी है? तो नौ सौ दो है। जबकि पुरुष और महिला का तो नौ सौ बारह महिलाएं रही हैं एक हज़ार पुरुषों पर, एक हज़ार बालकों पर कितनी बालिकाएं? नौ सौ दो। बढ़ते हैं आगे। अगला है थोड़ा धार्मिक जो है यहाँ पर सेंसस है आपका, हिंदू मुस्लिम बौद्ध। तो इसको कई बार हमने बताया है कि याद करने का तरीका, अगर आप परसेंट नहीं याद कर पा रहे हैं तो अगर पूछ लिया जाए कि तीसरे नंबर पर कौन सा है, चौथे पर कौन सा है, तो सिंपल सी याद रखो हिंदू मुस्लिम कहावत जो है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई। तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, और याद रखना जब, ठीक है, यानी जैनिज्म बुद्धिज्म की बात की जा रही तो बौद्ध से जैन ज़्यादा हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं टोटल पॉपुलेशन में हिंदू की पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश में लगभग अस्सी परसेंट है, seventy nine point seven three percent है, उन्यासी दशमलव तिहत्तर प्रतिशत। दूसरे पर आते हैं मुस्लिम, मुस्लिम की पॉपुलेशन उन्नीस दशमलव छब्बीस है। हिंदू मुस्लिम सिख, सिख आ जाएंगे तो पॉइंट थ्री टू परसेंट है, एक भी परसेंट नहीं है अदर। हिंदू मुस्लिम सिख, सिख के बाद किसका नंबर? ईसाई, तो ईसाई पॉइंट वन एट है। इसके बाद जब जा से जैन ले लेना यानी point one one percent, B से हो जाएंगे बा यानी वन जीरो। तो ये सीरियल है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई। इसके बाद अन्य में आ जाते हैं राज्य की कुल जनसंख्या का पॉइंट जीरो वन प्रतिशत। तो इस तरह याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर आप परसेंट देख सकते हैं, याद करना बहुत आसान भाई, लगभग अस्सी परसेंट है ना, तो सेवेंटी कितना, seventy nine point seven three है, फिर उन्नीस दशमलव छब्बीस है, इसके बाद आधा परसेंट, एक आधा परसेंट नहीं है कोई। तो हिंदू मुस्लिम सिख ले लो कितना, पॉइंट थ्री टू, सिख ईसाई, ईसाई का पॉइंट वन एट है, फिर इलेवन है, फिर दस है, इस तरह याद रखो बस।
और कुछ ऐसे भी लोग हैं, है ना, वो नास्तिक, मतलब हम किसी को मानते ही नहीं, कोई धर्म वर्म नहीं हमारा, पॉइंट टू नाइन परसेंट किसी धर्म के हम हैं ही नहीं, न हिंदू न मुस्लिम न सिख न ईसाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आइए और देख लेते हैं फैक्ट जो है जनसंख्या 2011 से संबंधित तथ्यों को फटाफट। ठीक है, थोड़ा जूम करते हैं, अच्छा दिखेगा। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर है। साक्षर का मतलब क्या हुआ? पढ़े लिखे। पढ़े लिखे मतलब बुद्धिमान, इस तरह याद करने का तरीका है। तो बुद्धिमान, बुद्धि, बुद्ध, बुद्ध, गौतम बुद्ध नगर, इस तरह याद रखिएगा। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो श्रावस्ती है। इसको कैसे याद रखोगे? तो न्यूनतम साक्षरता यानी पढ़ने लिखने से कोई मतलब नहीं है। तो जब स्कूल बच्चे जाते हैं तो घर वाले बोलते हैं जरा बस्ता ले लो अपना, बस्ता मतलब बैग, स्कूल बैग, झोला बस्ता, तो झोला बस्ता ले लो, तो बोलता है बच्चा बस्ता वस्ता नहीं लेना, पढ़ना वढ़ना कुछ नहीं। न्यूनतम साक्षरता, तो न्यूनतम साक्षरता बस्ता वस्ता नहीं लेना, श्रावस्ती यहाँ पर, इस तरह याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो जहाँ पर सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं वहीं पर पुरुष भी सबसे ज़्यादा क्या हैं? साक्षर हैं, गौतम बुद्ध नगर है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता, तो जहाँ पर सबसे कम पढ़े लिखे हैं वहीं पर पुरुष भी सबसे कम साक्षर हैं। और यहीं पर महिला की भी बात हो जाती है, महिलाओं में सबसे कम साक्षर महिला कहाँ पर है? तो यही श्रावस्ती में है। सबसे पुरुष साक्षर कहाँ पर है? गौतम बुद्ध नगर। तो महिलाएं भी यहीं पे होंगी ना, यहाँ पर नहीं है, कानपुर नगर में है सबसे ज़्यादा साक्षर महिला। बाकी सबसे कम साक्षर पुरुष श्रावस्ती में और महिलाएं भी वहीं श्रावस्ती में। ठीक है, आगे बढ़ते। अगला फैक्ट है कि राज्य की कुल जनसंख्या में सर्वाधिक जो अनुसूचित जात प्रतिशत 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 वाला जिला है वह कौशाम्बी है। तो अनुसूचित जात प्रतिशत अगर पूछा जाता है सबसे अधिक अनुसूचित जात प्रतिशत वाला जिला कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा एस सी परसेंटेज अगर पूछा जाता है तो कौशाम्बी लगाइएगा। और एस सी अगर जनसंख्या पूछ लिया जाता है पॉपुलेशन, तो आप लगाएंगे सासी सीतापुर। ठीक है, अगला फैक्ट है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो इलाहाबाद, जिसका अब नाम क्या है? प्रयागराज है। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला प्रयागराज इलाहाबाद है। न्यूनतम जनसंख्या कहाँ पर है? तो न्यूनतम जनसंख्या सबसे कम कहाँ है? महोबा में है। सबसे अधिक कहाँ है? इलाहाबाद प्रयागराज में है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है दोस्त? तो जौनपुर है। कौन सा है? जौनपुर। और वहीं पर न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर है। आप देख पा रहे हैं यहीं पर सबसे ज़्यादा साक्षर हैं, लेकिन यहाँ पर सेक्स रेशियो मेंटेन करने में क्या है, ये लोग बिल्कुल ख़राब हैं। एक तो पढ़े लिखे, ऊपर से यहाँ पर पुरुषों महिलाओं की जो है थोड़ा भेदभाव कर रहे हैं, समझ रहे हैं आप। तो थोड़ा यहाँ पर आप इस तरह याद रखिएगा, यहीं पर पढ़े लिखे हैं लेकिन यहाँ पर न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर है। सर्वाधिक कौन है? जौनपुर है। तो सेक्स रेशियो हो गया। और जानते हो उत्तर प्रदेश का सेक्स रेशियो कितना है दोस्त? 912 है। चाइल्ड सेक्स कितना है? तो 912 है। और चाइल्ड सेक्स यानी बच्चे को बीच में ले आओ, यहाँ पर थोड़ा 902 हो जाएगा।
सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है उत्तर प्रदेश का? उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला गाजियाबाद है। तो सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर है? गाजियाबाद। न्यूनतम जनघनत्व कहाँ पर है? ललितपुर है। उत्तर प्रदेश का ललितपुर एक ऐसा जिला है जो केवल और केवल एक ही जिले के साथ सीमा साझा करता है, झांसी के साथ। अभी कवर करके आ रहे हो। अगला फैक्ट है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला नगरीय जनसंख्या प्रतिशत की यहाँ पर बात की जा रही है। सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो जहां पर सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है, कहां पर? गाजियाबाद में है। अगला फैक्ट है कि राज्य की कुल जनसंख्या में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या बात हो रही एसटी की, एसटी, तो एसटी अगर प्रतिशत पूछा जाए तो ये आप क्या लगाएंगे दोस्त? सोनभद्र लगाएंगे। और यहीं पर एसटी क्या पूछा जाए, जनसंख्या पॉपुलेशन पूछ लिया जाए तो क्या लगाएंगे? तब भी आप सोनभद्र ही लगाएंगे। तो चाहे एसटी पॉपुलेशन पूछा जाए, चाहे एसटी जनसंख्या पूछा जाए उत्तर प्रदेश में, तो पॉपुलेशन के हिसाब से पूछे चाहे जनसंख्या के, दोनों में आप सोनभद्र लगाइएगा। लेकिन एससी वाले में क्या है, डिफरेंस है। सबसे ज़्यादा एससी परसेंटेज में कौन सा जिला रहा है? कौशाम्बी रहा है। और, और एसटी जो है क्या, ओ माफ़ कीजिए, एससी, एससी पॉपुलेशन परसेंटेज कौन सा? कौशाम्बी। और एससी क्या, जनसंख्या, तो जनसंख्या के मामले में सीतापुर रहा है, है ना। तो ये तो हो गया आपका मैक्सिमम वाला। न्यूनतम अगर पूछा जाए तो न्यूनतम क्या है? न्यूनतम एससी, तो न्यूनतम आपने देखा था, न्यूनतम जनसंख्या पूछा जाए या परसेंटेज पूछा जाए, आप क्या लगाओगे दोस्त? बागपत लगाओगे। तो एससी पॉपुलेशन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में अनुसू-, न्यूनतम अनुसूचित जाति परसेंटेज के मामले में कौन सा है? बागपत है। जनसंख्या में पूछा जाए न्यूनतम, तब भी आप बागपत ही लगाएंगे। एसटी की बात की जाए तो मैक्सिमम एसटी कहाँ पर है? सोनभद्र में है परसेंटेज पॉपुलेशन। न्यूनतम कहाँ पर है एसटी में? तो वही जो एससी में है वही जो है एसटी में भी है, बागपत ही है। ठीक है, तो चाहे परसेंटेज पूछा जाए चाहे आपसे पूछ भी पूछ लिया जाए न्यूनतम एससी एसटी का, बागपत लगा के चले आइएगा। परसेंटेज एससी एसटी या जो है न्यूनतम एससी एसटी न्यूनतम में परसेंटेज या पॉपुलेशन कुछ भी पूछा जाए न्यूनतम, बागपत लगा के वापस पूरा का पूरा मार्क। एसटी पर परसेंटेज पॉपुलेशन सोनभद्र ही है चाहे परसेंटेज पॉपुलेशन, लेकिन एससी में थोड़ा जो है डिफरेंस हो जाता है, परसेंटेज में कौशाम्बी आ जाता है, पॉपुलेशन में सीतापुर। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, न्यूनतम देख लिए। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है?
देख रहे हैं आप, क्या देख पा रहे हैं? गौतम बुद्ध नगर। एक तो यहां पर सबसे ज्यादा साक्षरता है उत्तर प्रदेश में 2011 के अनुसार, और यहीं पर क्या है, सबसे कम सेक्स रेशियो भी रहा है, जबकि जौनपुर में सर्वाधिक सेक्स रेशियो रहा है, सर्वाधिक कम सेक्स रेशियो। एक तो पढ़े लिखे, एक तो पुरुष मेल फीमेल में भी इन्होंने मेंटेन नहीं किया। दूसरी बात आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सर्वाधिक दशकीय तो जनसंख्या वृद्धि में भी ये कम मामले में जो है पीछे नहीं है। पढ़े लिखे हैं लेकिन ऊपर से जनसंख्या मामले में भी क्या है, दशकीय वृद्धि में नंबर वन। तो इस तरह आप याद रख सकते हैं। वहीं पर न्यूनतम दशकीय वृद्धि दर वाला, अब आपने देखा कानपुर नगर आ गया, तो महिलाएं क्या है, बुद्धिमान होती हैं, आप जानते हैं। तो इन्होंने क्या किया, जनसंख्या में क्या है, थोड़ा रोक लगाया। आप समझ पा रहे हैं याद करने का तरीका। तो यहाँ महिलाएं आ गई, महिलाएं सबसे ज्यादा साक्षर कहाँ है उत्तर प्रदेश में, कानपुर नगर में है। तो यहीं पर क्या है, सबसे कम दशकीय वृद्धि देखी गई कानपुर नगर में। इस तरह याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे, याद करना बड़ा आसान है, बस थोड़ा रुक कर थोड़ा समझ कर। अगला देखो भाई, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो जहां पर सबसे ज्यादा आबादी है उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में, यहीं पर सबसे ज्यादा ग्रामीण जनसंख्या है। जबकि आपने देखा कि सर्वाधिक नगरीय क्या है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कहाँ का रहा है, जहां पर सबसे ज्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी रहा, गाजियाबाद। उसके बाद आओ न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या। भाई ग्रामीण जनसंख्या क्या है, न्यूनतम होती जा रही है। क्यों? क्योंकि पढ़ लिख लोग रहे हैं, ज़्यादा साक्षर हो रहे हैं। कहाँ के लोग? गौतम बुद्ध नगर के। ये भाग रहे हैं कहाँ? शहरों की ओर। तो यहाँ पर ग्रामीण जनसंख्या क्या है, न्यूनतम हो रही है। इस तरह याद रखिएगा, है ना। जब पढ़ेंगे लिखेंगे लोग, साक्षर ज़्यादा होंगे तो शहरों की ओर भागेंगे, तो ग्रामीण जनसंख्या वो न्यूनतम होती चली जाएगी। इस तरह याद रखिएगा, है ना। कुछ ऐसा ही सेट करिए, दिमाग में आता रहेगा। बाकी यहाँ पर आप देख लो कि सर्वाधिक व न्यूनतम वैधानिक नगरों की संख्या वाले जिले क्रमशः कौन से हैं, तो बदायूं एवं श्रावस्ती हैं। तो सर्वाधिक वैधानिक नगर कहाँ पर हैं? बदायूं में है। सर्वाधिक यानी कि न्यूनतम जो वैधानिक नगर है जिला कौन सा है? श्रावस्ती। अधिकतम बदायूं, न्यूनतम श्रावस्ती। अगला है सर्वाधिक ग्रामीण प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तीन सौ बस्ता वस्ता से कोई मतलब ही नहीं, साक्षरता है ही नहीं यहाँ पर। न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा रहा है? श्रावस्ती, है ना। तो गांव में भरे बैठे हैं कि गांव में ही रहेंगे, हमको पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं। तो श्रावस्ती रहा है न्यूनतम साक्षरता वाला, और यहीं पर क्या है, सर्वाधिक ग्रामीण प्रतिशत वाला जिला है। तो प्रतिशत अगर यहीं पर सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या पूछा जाए तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला कौन सा है? प्रयागराज। वहीं पर सबसे ज़्यादा ग्रामीण आबादी भी है प्रयागराज में। लेकिन प्रतिशत पूछ लिया तो श्रावस्ती चले जाना। न्यूनतम ग्रामीण प्रतिशत पूछ लिया जाए तो जहां पर सबसे ज़्यादा नगरीय पॉपुलेशन है, नगरीय है, वहीं पर सबसे कम ग्रामीण है। तो गाजियाबाद में नगरीय है सबसे ज़्यादा और यहीं पर सबसे कम ग्रामीण हो जाएगा आपका। सिंपल सी बात याद रख सकते हो आसानी से। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या गाजियाबाद।
तो नगरीय जब ज़्यादा होगा तो ग्रामीण अपने आप कम हो जाएगा, तो गाजियाबाद दोनों में। न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला, भाई सर्वाधिक जब ग्रामीण वहीं पर है प्रयागराज में, लेकिन जनसंख्या में क्या है, जहां पर प्रतिशत ज़्यादा होगा ग्रामीण जनसंख्या अपने आप जो है ज़्यादा होगी तो नगरीय कम हो जाएगी। तो न्यूनतम नगरीय कहाँ पर है? श्रावस्ती है, जबकि प्रतिशत के मामले में क्या है? गाजियाबाद है। चलिए थोड़ा हो सकता है ज़्यादा फैक्चुअल हो जाए, लेकिन आप थोड़ा सा सोच के समझ के पढ़ेंगे तो याद रहेगा। सेंसस याद रखना बहुत आसान, और कोई भी एग्जाम हो एक प्रश्न उठा के जरूर पूछ लेते हैं। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सीतापुर है, पढ़ लिए। न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला बागपत, तो चाहे एस सी एस टी पूछा जाए, परसेंटेज या जनसंख्या न्यूनतम बागपत लगा देना, ठीक है, वही बात। आगे देखो, सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ है? वही प्रयागराज, यहाँ पर पुरुष हैं। महिला जनसंख्या कहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या जहाँ पर है वहीं पर जनसंख्या सबसे ज़्यादा, वहीं पर महिला है, वहीं पर पुरुष हैं। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला, अच्छा लिंगानुपात वाला कौन सा जिला रहा है? जौनपुर रहा है। न्यूनतम कौन सा रहा है? तो जहां सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग रहे, कौन सा? गौतम बुद्ध नगर। अब यहाँ पर सबसे शिशु की बात की गई, शिशु लिंगानुपात सर्वाधिक कहाँ पर है? बलरामपुर है। और न्यूनतम कहाँ पर है? बागपत में है, जहाँ पर S C S T population percentage क्या है? न्यूनतम है बागपत में। सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता वाला जिला कौन सा पढ़ के आ रहे हो दोस्त? गौतम बुद्ध नगर, जीबीएन रहा है, गौतम बुद्ध नगर। लेकिन यहां पर दर पूछ लिया, परसेंटेज, तो कौन सा लगाओगे? औरैया लगाओगे। न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता दर श्रावस्ती, और यहीं पर साक्षरता भी सबसे कम रही, बस्ता झोला लेके जाना ही नहीं स्कूल, तो न्यूनतम साक्षर होंगे, इस तरह याद रखोगे। सर्वाधिक ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो जहां पर सर्वाधिक क्या है शिशु लिंगानुपात कहाँ है? बलरामपुर में, तो यहीं पर ग्रामीण भी है। न्यूनतम ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा? अब यहाँ पर न्यूनतम जो लिंगानुपात आपने पढ़ा, यानी न्यूनतम शिशु लिंगानुपात क्या पढ़ा? बागपत, लेकिन ग्रामीण पूछ लिया तो गौतम बुद्ध नगर। अगला देखो, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? तो सोनभद्र है। अनुसूचित जाति वाला जिला पूछा जाए या परसेंटेज वाला, सोनभद्र लगाइएगा। न्यूनतम तो बागपत लगाओगे, आंख मूंद के आ जाना लगा के, चाहे एस सी एस टी कुछ भी पूछे, न्यूनतम परसेंटेज पॉपुलेशन बागपत। सर्वाधिक साक्षरों की संख्या वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षरों, हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ आप कि ये क्या है, साक्षरता वाला पढ़े हैं साक्षरों वाला, समझ से कुछ परे आ रहा है। तो भाई जो टोटल पॉपुलेशन वहां पर जनसंख्या की बात यहाँ पर की गई है, तो सर्वाधिक साक्षरों की संख्या वाला जिला जो है इलाहाबाद हो जाएगा। साक्षरता वाला कौन सा है तो उस जिले में तुलना की जाएगी, तो आप जिलों सब जिलों को मिलाकर तुलना करोगे तो उस हिसाब से जो है आपका गौतम बुद्ध नगर है। साक्षरों की संख्या सर्वाधिक इलाहाबाद में होगी, न्यूनतम साक्षरों की जहां पर सबसे कम रही है वहीं पर यह बस्ता वाला भी साक्षर भी वहीं पर सबसे कम होंगे, श्रावस्ती। सर्वाधिक जनगणना वाला नगर वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जनगणना नगर जनगणना नगर वाला जिला वाराणसी है। कितने हैं? अड़तीस हैं। सर्वाधिक स्लम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है दोस्त? मेरठ है। ठीक है, तो इस तरह आपने तथ्यात्मक फैक्ट को ऑनलाइन हमने कवर कर लिया। बढ़ते हैं आगे। ठीक है, अच्छा यहाँ पर एक फैक्ट नहीं दिया था, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले। जैसे एसटी की अगर बात की जाए, मान ले एग्जाम में आपसे पूछ ले अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 उत्तर प्रदेश के कौन से ऐसे जिले हैं, ऑप्शन में आपको तो दे दे, क्या अयोध्या दे दे यानी फैजाबाद नाम, तो फैजाबाद हो गया, और दूसरा जो है जालौन, लखीमपुर, श्रावस्ती, इस तरह दे दे आपकी एग्जाम और पूछ ले कि कहाँ पर अनुसूचित जनजाति पाई ही नहीं जाती। तो उत्तर प्रदेश में अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 एसटी पॉपुलेशन दो ऐसे जिले हैं जहां पर अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। यहाँ पर दिया नहीं है, ध्यान कर लो। नंबर वन है अयोध्या, जिसका नाम फैजाबाद रहा है, तो अयोध्या यानी फैजाबाद। दूसरा है दोस्त जा से क्या, जालौन है। दो ऐसे जिले हैं उत्तर प्रदेश के जहां पर एक भी जनजाति नहीं पाई जाती। बाकी एसटी में आपने क्या पढ़ा, चाहे परसेंटेज पूछ लिया जाए, चाहे जो है पॉपुलेशन पूछा जाए, सोनभद्र लगा के आएंगे मैक्सिमम। मिनिमम में क्या लगाएंगे, न्यूनतम में तो लोवेस्ट जो है सबसे कम कहाँ पर है, बागपत होगा, बागपत होगा। एससी का भी पूछा जाए न्यूनतम बागपत होगा, परसेंटेज जनसंख्या दोनों में बागपत होगा। एससी में जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या क्या देखा था, जनसंख्या में सीतापुर, परसेंटेज में कौशाम्बी मैक्सिमम। ठीक है, चलिए इस तरह आपने कवर किया। अभी और भी तथ्य है, दैट इज जीवन प्रत्याशा की यहाँ पर बात की जा रही है। तो उत्तर प्रदेश जन्म के समय जीवन प्रत्याशा 2015 से 19 तक के डाटा है ये। व्यक्ति के हिसाब से पैंसठ दशमलव छः है, कुल ग्रामीण में छियालीस चौंसठ दशमलव छः है, शहरी में देखोगे तो अड़सठ दशमलव नौ है। कुल पुरुष है पैंसठ है, महिला में छाछठ दशमलव दो है। ग्रामीण पुरुष की जीवन प्रत्याशा तिरसठ दशमलव आठ है, ग्रामीण महिला का पैंसठ दशमलव तीन है। शहरी पुरुष का देखेंगे तो अड़सठ दशमलव आठ है, जबकि शहरी महिला का देखेंगे तो उनहत्तर है। क्या जीवन प्रत्याशा कब, जन्म के समय। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश भाषा अनुसार जनसंख्या प्रतिशत। तो सबसे ज़्यादा भाषा जो है हिंदी भाषी है, चौरानबे दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। इसके बाद दूसरे पर उर्दू का नंबर है पाँच दशमलव बयालीस परसेंट के साथ, और तीसरा यहाँ पर पंजाबी भी बोली जाती है पॉइंट टू फाइव है। इसके बाद बंगाली भी है पॉइंट वन टू परसेंट। आगे बढ़ते हैं, अगला जो फैक्ट है वो उत्तर प्रदेश प्रशासनिक इकाइयां पढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में मंडलों की संख्या 18 मंडल हैं, 75 जिले हैं। नगर एवं नगर संकुलनों की संख्या कितनी है? तो अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 नगरों एवं नगर संकुलनों की संख्या उत्तर प्रदेश में 915 है। उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायतें कितनी हैं? तो अट्ठावन हजार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतें हैं और ये अपडेटेड डाटा है इकतीस मार्च 2021 तक। इसके बाद आप देखेंगे न्याय पंचायतें कितनी हैं दोस्त, तो न्याय पंचायतें हैं अब अस्तित्व में नहीं हैं। कब? तो यह 2017 की अधिसूचना के अनुसार उत्तर प्रदेश में न्याय पंचायतें नहीं हैं। ग्राम पंचायतें हैं, तहसीलें हैं, तो तहसील कितनी है? तीन सौ इक्यावन तहसील है। और तहसील में आप जानते हो बैठते कौन? एस डी एम साहब मेन है। विकास खंड की बात करोगे तो 2021 के अकॉर्डिंग विकास खंड 826 हैं, जो कि राज्य निर्वाचन आयोग की वेबसाइट के हिसाब से होंगे। तो जो वीडियो नहीं यहाँ पर बेसिकली जो राज्य निर्वाचन आयोग लिया गया है डाटा, सिंपल सी बात ब्लॉक प्रमुखों की संख्या यहाँ पर देखी गई होगी, ब्लॉक यानी विकास खंड, तो 826 विकास खंड है। नगर पंचायत की बात करोगे तो 2022 तक जो है नगर पंचायत जो है वो स्थानीय निकाय निदेशालय के अनुसार जो है 517 है। वहीं पर नगर पालिका परिषद की बात करोगे तो 200 हैं। तो नगर पंचायत कितने हैं दोस्त? 517। नगर पालिका परिषद कितने हैं? 200 हैं। और नगर निगम कितने हैं? तो 17 हैं। तो आपसे अक्सर एग्जाम में नगर निगम से प्रश्न बन जाता है, पूछ लेगा कौन से नगर निगम निम्नलिखित में से नहीं है जिलों में, है ना, या कौन सा लेटेस्ट है, सबसे पहला कौन सा, इस तरह आपसे पूछा जाता। तो आप जानते हो आपकी संविधान में म्युनिसिपालिटी दिया हुआ है, तो म्युनिसिपालिटी के अंदर तीन बातें पढ़ते हो आप, नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद और नगर निगम। और जो आपका पंचायती राज सिस्टम है जिसमें बेसिकली जो है तीन बातें पढ़ते हो, ग्राम पंचायत, बीच वाला जो न्याय पंचायत यानी विकास खंड की बात होती है, और सबसे ऊपर जिला परिषद जिला की बात होती है। आगे बढ़ते हैं, कुल राजस्व ग्राम कितने हैं? तो अकॉर्डिंग टू सेंसस यहाँ पर 2011 दिया है। कुल राजस्व ग्राम उत्तर प्रदेश में कितने हैं दोस्त यहाँ पर? तो यहाँ पर जो है वो एक लाख छः हजार सात सौ चौहत्तर राजस्व ग्राम हैं। आबाद ग्राम कितने हैं? तो अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 उत्तर प्रदेश में कुल आबाद ग्राम सत्तानवे हजार आठ सौ चौदह हैं। ठीक है, बाकी आप डिटेल में आप जो है उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान यूथ पब्लिकेशन का 12 घंटे का मैराथन कवर कीजिएगा, वहां पर आपको डिटेल में मिलेगा चार भाग, जो चार संभाग क्षेत्र हैं। पहला भाई आपका हो जाएगा पूर्वी क्षेत्र है, फिर पश्चिमी होगा, पश्चिमी हो जाएगा, सेंटर यानी आपका केंद्रीय क्षेत्र हो जाएगा, इसके बाद आपका बुंदेलखंड रीजन आ जाता है। सात जिले यहाँ सम्मिलित हो जाते हैं बुंदेलखंड रीजन में। सेंटर में जो है आप तो सात जिले यहाँ हो गए, सेंटर में आपके दस ही हैं, दस जिले हो जाते हैं। पूर्वी सबसे बड़ा आर्थिक संभाग क्षेत्र है जहां पर आपको 28 जिले मिलते हैं। तो 28 10 38 और 7 45 बचे 30। यहाँ पर पश्चिमी में आपके 30 क्षेत्र जो है वो आ जाते हैं, 30 जिले, तो टोटल 75 जिले हो गए। बुंदेलखंड 7, ये 4 आर्थिक संभाग क्षेत्र हैं। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन सा है? सिंपल सी बात भाई, पूर्वी क्षेत्र है। चलिए बाकी जिले के हिसाब से आप देखेंगे तो पश्चिमी आएगा। तो आर्थिक संभाग क्षेत्र क्षेत्रफल के हिसाब से पूर्वी होगा। डिटेल में आप देखिए Uttar Pradesh UP GK youth publication by online study kingdom type कीजिए यूट्यूब की सर्च बॉक्स में, वीडियो नंबर 1 आएगा, देख लीजिए, कवर कीजिए। तो आइए और तथ्यों को देखते हैं उत्तर प्रदेश के। अगला है आपका उत्तर प्रदेश सहकारिता। तो उत्तर प्रदेश सहकारिता में उत्तर प्रदेश में जिला केंद्रीय सहकारी बैंक कितने हैं? 50 हैं। प्राथमिक कृषि ऋण सहकारी समितियां कितनी हैं? 7,479 हैं। उत्तर प्रदेश कृषि एवं ग्राम विकास बैंक शाखाएं कितनी हैं? 323 हैं। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। तो उत्तर प्रदेश में होम्योपैथिक चिकित्सालयों एवं औषधालयों की जो संख्या है 2021 के अकॉर्डिंग वो 1585 है। और वहीं पर एलोपैथी चिकित्सालयों एवं औषधालयों की जो संख्या है एलोपैथिक में वो 1 जनवरी 2021 तक जो है 5115 है। वहीं पर आयुर्वेद एवं यूनानी चिकित्सालय एवं औषधालय 2021 के अकॉर्डिंग 2360 हैं। अगला फैक्ट है दोस्त उत्तर प्रदेश विद्युत 2020-21 से संबंधित तथ्य। उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति विद्युत उत्पादन कितना है? तो 2021 की बात यहाँ पर की गई है, 109 किलोवाट घंटा है। उत्तर प्रदेश में उत्पादन कितना है विद्युत का? तो 2473 करोड़ किलोवाट घंटा। वहीं पर प्रति व्यक्ति विद्युत उत्पादन 109 है, जबकि प्रति व्यक्ति विद्युत उपभोग कितना है? तो 391 किलोवाट घंटा है। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुई थी। उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग का गठन कब हुआ है? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे में। उत्तर प्रदेश में जो पूर्णतः विद्युतीकृत जो ग्राम है, उत्तर प्रदेश की पूर्णतः विद्युतीकृत ग्राम, तो 100% जो विद्युत जहां जिन गांव में पहुंच गई वो टोटल 97,814 गांव। तो यानी आप कह सकते हो गांव की संख्या 97,814 और सभी के सभी क्या हैं? पूर्णतः विद्युतीकृत ग्राम है। इसके बाद राज्य में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम केंद्र कितने हैं? तो ये अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम के केंद्र 8 हैं। ठीक है, किसके कितने हैं तो अक्सर आपको डिटेल में पढ़ना है। और यूपीजी के यूथ पब्लिकेशन कवर कीजिए, 12 घंटे की मैराथन, 20 चैप्टर है, चैप्टर वाइज नीचे मिल जाएगा, जिस चैप्टर को आप कवर करना चाहें कवर कर सकेंगे।
हरदुआगंज ताप विद्युत गृह की स्थापना जो है वो वर्ष 1942 ईस्वी में अलीगढ़ में हुई है। अक्सर एग्जाम में यह तथ्य आपसे पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पर है, तो यह नरौरा है और कहाँ पर है, बुलंदशहर में है, जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। उन्नीस सौ नवासी आप क्या पढ़ के आ रहे हो, उर्दू को जो है वो दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा भी मिला था। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर दोस्त। वही बात है, उत्तर प्रदेश की जो है भारत की तुलनात्मक संकेत दिए गए हैं। जनगणना की बात करोगे तो उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या वृद्धि डिकेडल ग्रोथ रेट रही बीस दशमलव दो रही, जबकि भारत सत्रह दशमलव सात। जनसंख्या घनत्व यूपी का आठ सौ उनतीस है, भारत का तीन सौ बयासी है। नगरीय जनसंख्या बाईस दशमलव तीन है, जबकि भारत का इकतीस दशमलव दो है। ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत सतहत्तर दशमलव सात है, जबकि नेशनल जो एवरेज है वो अड़सठ दशमलव नौ है। लिंगानुपात नौ सौ बारह यूपी का है, नेशनल एवरेज देखोगे तो नौ सौ तिरालीस है, तो नेशनल एवरेज से क्या है, कमी है। साक्षरता दर में बात करोगे तो कुल साक्षरता दर यूपी का जो है सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है, जबकि नेशनल से कम है, तिहत्तर है भारत का। पुरुष का देखोगे सतहत्तर दशमलव तीन है, अस्सी दशमलव नौ भारत का है। तो इस तरह आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है, अनुसूचित जाति की जनसंख्या यूपी में बीस दशमलव सात प्रतिशत है, जबकि पूरे भारत में अनुसूचित जाति का जो प्रतिशत है, टोटल पॉपुलेशन भारत की पॉपुलेशन का सोलह दशमलव छः प्रतिशत है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति की जो जनसंख्या है, तो उत्तर प्रदेश की जो टोटल पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन में मात्र जो है पॉइंट सिक्स परसेंट ही उत्तर प्रदेश में है, जबकि जो टोटल भारत की पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन का मात्र आठ दशमलव छः परसेंट जो है वो ई एस टी पॉपुलेशन है पूरे भारत में। और जैसा कि आप जानते हो उत्तर प्रदेश में यानी पूरे भारत में एस सी पॉपुलेशन किस राज्य में है सबसे ज़्यादा जनसंख्या में, तो आप जानते हो अपना यूपी है, है ना, पढ़ते हो जब। इसके बाद एस सी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कहाँ है, तो आप जानते हो पूरे भारत में एस सी पॉपुलेशन परसेंटेज में पंजाब में है। एस टी की आप बात कर रहे हो तो एस टी अगर पूरे भारत में देखोगे सबसे ज़्यादा एस टी पॉपुलेशन वाला कौन सा है, तो एम पी हो जाता है, है ना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जन्म दर की बात करते हैं। तो जन्म दर कितना है प्रति हजार पर उत्तर प्रदेश में, तो जन्म दर अकॉर्डिंग टू 2020 के हिसाब से पच्चीस दशमलव एक है, जबकि नेशनल एवरेज है उन्नीस दशमलव पाँच है। ग्रामीण छब्बीस दशमलव एक है, इक्कीस दशमलव एक नेशनल एवरेज है, बाईस दशमलव एक है उत्तर प्रदेश का नगरीय, जबकि भारत का सोलह दशमलव एक है। मृत्यु दर की बात कर लेते हैं तो मृत्यु दर प्रति हजार पर छः दशमलव पाँच है कुल, और भारत का कुल छः है, तो नेशनल एवरेज से क्या है, ज़्यादा है मृत्यु दर भारत उत्तर प्रदेश का। ग्रामीण का देखेंगे तो सिक्स एट है, तो भारत का छः चार है, पाँच चार है, तो पाँच एक जो है भारत का है।
तो जन्म दर, मृत्यु दर, अब शिशु मृत्यु दर का देखेंगे तो उत्तर प्रदेश प्रति हजार शिशु मृत्यु दर अड़तीस है, भारत में अट्ठाईस, तो नेशनल एवरेज से ज़्यादा है यूपी का। ग्रामीण का चालीस है, भारत का इकतीस है। नगरीय कितना है तो अट्ठाईस है, जबकि भारत का उन्नीस है। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर, पेज नंबर दस। इस पेज में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश के मंडल व संबंधित जिले, तो वह अट्ठारह मंडल हैं, पचहत्तर जिले हैं और अठारहवां जो नवीनतम मंडल है उत्तर प्रदेश का वह अलीगढ़। तो टोटल कितने मंडल? अट्ठारह मंडल है। सबसे नवीनतम मंडल कौन सा है? अलीगढ़ है। उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं और सबसे नए जो जिले हैं नवीनतम हापुड़ है, शामली है और संभल है। तो आइए एक एक करके जो है तथ्यात्मक देखते हैं, हम लोग कवर करते हैं। मंडल के अंदर ही जिले शामिल हैं पचहत्तरों, तो एक एक मंडल करके हम लोग करते हैं कवर और उनके मुख्यालय को, मुख्यालय के संबंधित जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी जिलों के मुख्यालय नहीं पूछे जाते हैं, मंडल के वही पूछे जाते हैं जो उस जिले से जो है भिन्न मुख्यालय होंगे। लखनऊ मंडल, लखनऊ मंडल के तहत छह जिले शामिल हैं और लखनऊ मंडल का मुख्यालय लखनऊ है। हरदोई, लखनऊ, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, रायबरेली, उन्नाव। तो जिले वो शामिल आपके एग्जाम में कभी नहीं पूछा गया है, ना पूछा जाएगा। मंडल से संबंधित मुख्यालय पूछे जाते हैं, वही पूछा जाना है। उसके बाद देखोगे आगरा मंडल मुख्यालय आगरा है, चार जिले हैं, ठीक है, तो जिले आप बार बार वही नहीं पढ़ना, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मिर्जापुर मंडल मुख्यालय मिर्जापुर है, तीन जिले इसमें सम्मिलित है। चित्रकूट मंडल देखोगे तो चार जिले आते हैं, मुख्यालय इसका बांदा। तो चित्रकूट मंडल का जो मुख्यालय है दोस्त वो क्या हो जाता है? बांदा। तो ये हो गया भिन्न, तो ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि चित्रकूट मंडल का मुख्यालय कहाँ पर पड़ता है? बांदा। अगला है आपका अलीगढ़ मंडल, जो कि नवीनतम मंडल है। टोटल अट्ठारह मंडल है, तो अठारहवां मंडल कौन सा है? नवीनतम मंडल है अलीगढ़। चार जिले इसमें शामिल हैं, अलीगढ़, हाथरस, एटा और कासगंज। सहारनपुर मंडल, सहारनपुर मंडल का मुख्यालय सहारनपुर है, तीन जिले इसमें शामिल हैं। गोरखपुर मंडल का मुख्यालय गोरखपुर है, चार जिले शामिल हैं इसमें। मेरठ मंडल में चार यानी छह जिले हैं यहाँ पर, और सबसे यहाँ पर जो है बुलंद इस तरह छह जिले हैं। आगे बढ़ते देवी पाटन मंडल है, तो देवी पाटन मंडल मुख्यालय कहाँ? देवी पाटन ना होकर के भिन्न है, अलग है, कहाँ पर है? गोंडा। तो इसको याद रखना है, इसका मुख्यालय देवी पाटन मंडल का मुख्यालय कहाँ पर है? गोंडा में है, चार जिले हैं, तो इसका मुख्यालय याद रखना जरूरी हो जाता है। अयोध्या मंडल का अयोध्या है, पांच जिले हैं। बस्ती मंडल का बस्ती है, तीन जिले हैं। बरेली मंडल का बरेली है, चार जिले हैं इसमें। झांसी मंडल का जहां पर है झांसी में है, तीन जिले हैं। प्रयागराज मंडल प्रयागराज, चार जिले हैं। वाराणसी मंडल का वाराणसी है, चार जिले हैं इसमें। मुरादाबाद मंडल में मुरादाबाद मुख्यालय पांच जिले हैं।
कानपुर मंडल का मुख्यालय कानपुर है। छह जिले हैं, तो इस तरह आपने कवर किया है, ठीक है। अब यहाँ पर दिया नहीं है, यहाँ पर थोड़ा नोट कर लो, आप कवर कर रहे हो तो थोड़ा कवर और कर लो कि जो मंडल से संबंधित तथ्यों को कवर किया आपने, तो अक्सर आपसे पूछा जाता है कि इस जिले का मुख्यालय कहाँ पर होगा, आपको मिलान करने को पूछा जाता है। तो जिलों से इतर जो यानी भिन्न है मुख्यालय, उनको आप यहाँ पर देख लो। नंबर वन आपसे पूछा जाता है जीबीएन का, गौतम बुद्ध नगर का। गौतम बुद्ध नगर का जो मुख्यालय है दोस्त वह नोएडा है, ठीक है। अब जो वहाँ के होंगे कह रहे होंगे ग्रेटर नोएडा, लेकिन नोएडा है, आप याद रखिए। दूसरा क्या पूछा जाता है, जालौन। क्या है दोस्त? जालौन। जालौन का जिला मुख्यालय कहाँ पर होगा? तो जालौन का उरई है, ठीक है, उरई हो जाता है। तीसरा क्या होगा? तो एक कानपुर होता है, क्या? कानपुर। तो कानपुर नगर का जो मुख्यालय है दोस्त वह कानपुर है, ठीक है। और चौथा जो है कानपुर क्या होगा? ये नगर है तो कानपुर देहात होगा। कानपुर देहात का मुख्यालय कहाँ पर होगा? अकबरपुर माती। क्या होगा दोस्त? अकबरपुर माती। इसके बाद पांचवा जिला आप नोट करो, सिद्धार्थ नगर। सिद्धार्थ नगर का जो पड़ता है, सिद्धार्थ नगर जो जिला है, इसका मुख्यालय आपका जो पड़ता है वह नवगढ़ है। क्या है दोस्त? नवगढ़। छठा जिला नोट करो, दैट इज सोनभद्र। सोनभद्र। और सोनभद्र जिला का मुख्यालय कहाँ पर होगा? सोनभद्र राबर्टगंज, ठीक है। तो यही आपसे पूछा जाता है एग्जाम, यही पूछा जाएगा, मिलान करने को भी पूछ लेगा। राबर्टगंज। छह जिले हो गए। सातवां नोट करो, भा से भदोही। तो भदोही का जो है, तो भदोही पूछा जाए या संत रविदास नगर, आप क्या लिखोगे इसका मुख्यालय? ज्ञानपुर। तो सात जिले हैं। आठवां जिला नोट करो, क्या नोट करोगे? कुशीनगर। तो कुशीनगर का जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? पासे पडरौना, ठीक है, पडरौना पड़ता है। तो आठ हो गए, टोटल दस हैं। नौवां अगर आप देखोगे तो कुशीनगर के बाद बनने वाले जो जिले हैं संत रविदास नगर, हाँ संत रविदास नगर। तो संत रविदास भदोही हो गया, तो ये संत कबीर नगर, ठीक है, संत कबीर नगर होगा। और संत कबीर का क्या होगा? खासे खलीलाबाद। क्या होगा दोस्त? खलीलाबाद। नौ हो गया, दस एक और नोट कर लो। इसके बाद पूरे दस ऐसे हैं जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, क्योंकि जिले से इतर जो है उनके मुख्यालय हैं। तो एक अमेठी का पूछा जाता है, और अमेठी का क्या है मुख्यालय? गौरीगंज है, ठीक है, अमेठी गौरीगंज। एक और लिख लो, थोड़ा अलग लगेगा, जैसे कि है आपका कासगंज, कासगंज एटा जो का पड़ता है, काशी रामनगर हो जाता है मुख्यालय। तो दस ग्यारह है जो कि एग्जाम में आपसे बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो गौतम नगर मुख्यालय, गौतम बुद्ध नगर का नोएडा, जालौन का उरई, कानपुर नगर का कानपुर है, कानपुर देहात का अकबरपुर माती है। पांचवा है सिद्धार्थ नगर नौगढ़, छठा सोनभद्र राबर्टगंज, भदोही का संत रविदास नगर ज्ञानपुर हो जाएगा।
आठवां हो जाता है कुशीनगर का पडरौना, नौवां है संत कबीर नगर का खलीलाबाद, दसवां अमेठी का गौरीगंज हो जाएगा, ग्यारहवां है आपका कासगंज का कसीराम नगर हो जाएगा। तो इस तरह आपने कवर कर लिए। इससे एग्जाम में इससे बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा, यही पूछा जाता है जिला मुख्यालय से संबंधित प्रश्न। तो पहला टॉपिक आपका उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में कंप्लीट हो गया। अगला जो टॉपिक है, टॉपिक नंबर दूसरा है, दैट इज भौतिक विभाग उत्तर प्रदेश। तो भौतिक विभाजन यहाँ पर आप देखोगे उत्तर प्रदेश से संबंधित तथ्यों को। उत्तराखंड के गठन से पूर्व पहले राज्य के तीन भूभाग थे, पर्वतीय क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र और दक्षिण का पठारी क्षेत्र। उत्तराखंड के गठन के बाद पूरा पर्वतीय क्षेत्र उत्तर प्रदेश से अलग हो गया और अब इस पर्वतीय क्षेत्र से लगा हुआ भाभर तराई क्षेत्र ही उत्तर प्रदेश में बचा हुआ है। उत्तर प्रदेश को वर्तमान में मुख्यतः तीन प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है। तो पर्वतीय क्षेत्र अलग होकर क्या बना? उत्तराखंड राज्य। कब? 9 नवंबर 2000 ईस्वी को। तो चौथा जो है कट गया और तीन बचे, कौन कौन से? प्राकृतिक क्षेत्र, भाभर एवं तराई क्षेत्र, गंगा यमुना का मैदान हो गया और दक्षिण का पठारी प्रदेश हो गया। नोट क्या है कि भाभर एवं तराई प्रदेश पश्चिम में सहारनपुर से लेकर सहारनपुर से लेकर यानी जो आप आपका हिमाचल प्रदेश जो टच करता है, उत्तराखंड हुआ यहाँ, तो यहाँ से आपका भाभर तराई क्षेत्र होगा। वहाँ से स्टार्ट करोगे आप पूरे चले आओगे पूरब में, देवरिया, कुशीनगर, पडरौना। तो सहारनपुर से लेकर पूर्व में देवरिया एवं कुशीनगर, पडरौना तक एक पतली सी पट्टी के रूप में फैला हुआ है भाभर एवं तराई प्रदेश। तो तीन प्राकृतिक प्रदेश उत्तर प्रदेश के कौन? भाभर एवं तराई रीजन हो गया, गंगा यमुना मैदान है, दक्षिण पट का पठारी प्रदेश हो गया। अब एक एक करके आप यहाँ पर देख लो भाभर क्षेत्र में क्या आएंगे। तो भाभर क्षेत्र यानी कि कंकड़ पत्थरों से निर्मित पर्वतीय भूभाग होता है और इसका जो विस्तार है बिजनौर, सहारनपुर, पीलीभीत, शाहजहांपुर एवं लखीमपुर खीरी आज जिलों में है। तो यूपी का जो मैप है आप सबसे ऊपर देखेंगे यानी साउथ में, तो आपको जो सहारनपुर लगा हुआ हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा साझा कर रहा है, पीलीभीत है, बिजनौर है, लखीमपुर खीरी है। तो ये सारे जो डिस्ट्रिक्ट होंगे यहाँ पर जो है वो भाबर क्षेत्र कंकड़ पत्थरों से निर्मित भूभाग है। इसके बाद आप देखेंगे पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ने पर चौड़ाई में कमी महसूस होगी। भाई यूपी का मैप आप देख रहे हो ऐसे बना बिल्ली के आकार का, तो आप जब ऊपर से यानी पश्चिम से पूरब की ओर आओगे तो आकार क्या है, चौड़ाई क्या है, वो कम होती जाएगी। तो चौड़ाई में कमी है, नदियों का लुप्त हो जाना, तो ये भाभर क्षेत्र खासियत है। इसके बाद आ जाता है तराई क्षेत्र। तो तराई क्षेत्र यानी महीन अवसादों से निर्मित भाभर के दक्षिण में दलदली एवं गाद मिट्टी वाला जो क्षेत्र है।
भाबर के दक्षिण, यानी आपका यहाँ पर साउथ में आपने देखा भूभाग रहा है भाबर, भाबर के नीचे यहाँ पर जो होगा वो तराई रीजन आएगा। और इसका जो विस्तार है तराई का सहारनपुर, बिजनौर, बरेली से लेकर महाराजगंज, देवरिया आदि जिलों से संबंधित है। विशेषताएं तराई रीजन की क्या है? गन्ना, गेहूं, जूट आदि फसलों की अधिक पैदावार होती है। घने जंगल और लंबे हाथी घासों से ढका क्षेत्र होता है। भूमि सुधार कार्यों के कारण चौड़ाई में कमी हुई, जिससे उपजाऊ भूमि किसानों को प्राप्त हुई। तो भाबर तराई आपने देख लिया। आप दूसरा देखते हैं आप गंगा यमुना का मैदान। तो गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी जो प्रदेश है, गंगा यमुना का ऊपरी हो जाएगा, मध्य वाला और पूर्वी। तो विस्तार जो है इसका लगभग 500 किलोमीटर लंबी और 8 किलोमीटर चौड़ी पट्टी के रूप में है विस्तार। मध्य का देखेंगे तो मध्य में जो है मध्य गंगा के मैदान में जो जिले आएंगे सहारनपुर, बिजनौर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, हाथरस, मथुरा, आगरा, मैनपुरी, एटा, बदायूं, मुरादाबाद तथा बरेली जिले हैं। गंगा पूर्वी रीजन में आएंगे तो पूरब में जो है वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, बलिया, मिर्जापुर, सोनभद्र एवं भदोही जिले हैं। नोट क्या है कि गंगा यमुना के विस्तृत मैदानी प्रदेश की समुद्र तल से जो औसत ऊंचाई है वह 300 मीटर की है। अगला है आपका तीसरा that is तीन प्राकृतिक प्रदेश हो गए तो तीसरा हो जाएगा आपका दक्षिण का पठारी प्रदेश। इससे संबंधित तथ्य क्या है? तो दक्षिण का जो पठारी प्रदेश है जिसकी क्षेत्रफल में देखेंगे तो लगभग जो है आप पैंतालीस हज़ार दो सौ वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। सीमाएं यहाँ पर पूर्व केन नदी, पश्चिम में देखेंगे तो बेतवा होगी, पाहुज नदियां हैं। उत्तर में देखें तो गंगा यमुना, दक्षिण विंध्य पर्वत हो। सम्मिलित जो रीजन होगा दक्षिण का पठारी में, इसमें बुंदेलखंड और बघेलखंड के भूभाग सम्मिलित हो जाते हैं और सामान्य ऊंचाई 300 मीटर के लगभग है। कुल स्थानों की ऊंचाई 450 मीटर से अधिक तथा मिर्जापुर सोनभद्र जिले के कुछ स्थानों पर कैमूर और सोनकर की पहाड़ियां लगभग 600 मीटर तक की ऊंची हैं। आगे बढ़ते हैं तो आपने दूसरा टॉपिक भी कवर कर लिया, उत्तर प्रदेश का भौतिक विभाजन देखा, तीन क्षेत्र आपने देखा बेसिकली, तीन प्राकृतिक प्रदेश रहे हैं। अब तीसरा जो टॉपिक है उत्तर प्रदेश की जलवायु से संबंधित है। उत्तर प्रदेश की जलवायु दृष्टि से उपोष्ण कटिबंध में आता है। किस कटिबंध में? उपोष्ण कटिबंध में आता है। यहाँ की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की है। तराई क्षेत्रों में यह नमी लिए रहती है और दक्षिण पठारी क्षेत्र में ग्रीष्म ऋतु में नमी बिल्कुल नहीं रहती है। वर्षा, भूभाग और मिट्टी की विशेषताओं के आधार पर उत्तर प्रदेश में नव कृषि जलवायु प्रदेशों की पहचान की गई है। तो आपसे अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु प्रदेश हैं, तो कृषि जलवायु जो रीजन प्रदेश हैं वो कितने हैं, आप संख्या के हिसाब से अक्सर पूछा जाता है, तो नौ लगाइएगा। कितने दोस्त? नव कृषि जलवायु प्रदेश उत्तर प्रदेश में। यही आपके एग्जाम में पूछे गए तथ्य हैं। कितने? नौ।
उत्तर प्रदेश जलवायु प्रदेश, तो आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश जिसके तहत तराई क्षेत्र आएगा जो कि 120 से लेकर के 180 मिनट वो सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा देखी जाती है। और यहाँ पर उत्तर पूर्वी पूर्वी उत्तर प्रदेश में 100 से लेकर 120 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है। वहीं पर साधारण आर्द्र एवं उष्ण प्रदेश में देखेंगे तो मैदानी क्षेत्र होगा जिसमें लगभग 80 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा यहाँ पर देखी जाती है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की ऋतुएं हैं, तो उत्तर प्रदेश मुख्यतः तीन ऋतु होगी, वर्षा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु और शीत ऋतु। कोपेन के अनुसार उत्तर प्रदेश में जलवायु का जो है वो शुष्क शीत वाला, कौन सा शुष्क शीत वाला मानसूनी प्रकार अर्थात सी डब्ल्यू जी मिलता है। सी डब्ल्यू जी शुष्क शीत वाला मानसूनी प्रकार है। वहीं पर थॉर्नथ्वेट के अनुसार उत्तर प्रदेश में सी बी डब्ल्यू अर्थात समशीतोष्ण उपार्द्र जलवायु का विस्तार मिलता है। अब आइए एक एक करके कवर करते हैं। बात करते हैं शीत ऋतु की। तो शीत ऋतु उत्तर प्रदेश की क्या है टाइमिंग, तो यह अक्टूबर से लेकर के फरवरी तक, अक्टूबर से लेकर के फरवरी तक। सर्वाधिक जो ठंडा महीना है वह जनवरी है, जैसे कि आज तीन जनवरी 2023 है, आप जानते हो ठंडी शुरू हो चुकी है। सर्वाधिक ठंडी जो महीना है वह जनवरी है उत्तर प्रदेश का। वर्षा के हिसाब से उत्तर पश्चिम से आने वाले चक्रवातों के जो कारण है, औसत की संख्या वो तीन से जो है तीन से पाँच के मध्य जो है चक्रवात हैं। कितने? तीन से पाँच चक्रवात जो है वो औसत संख्या है उत्तर पश्चिम से आने वाले। वहीं पर उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में वर्षा की जो मात्रा है वह सात से दस सेंटीमीटर है। सबसे कम जो वर्षा आप जानते हो वह यूपी में पश्चिमी रीजन में होता है, तो सात से दस सेंटीमीटर शीत ऋतु में। मैदानी क्षेत्र आप देखोगे तो औसत जो अधिकतम तापमान होगा मैदानी क्षेत्र का वह सत्ताईस पॉइंट टू डिग्री सेल्सियस है। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश के दक्षिण पठारी भाग में अधिकतम जो तापमान है वह अट्ठाईस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस है दक्षिण पठारी भाग में। वहीं पर उत्तर प्रदेश के पश्चिमी मैदान तथा पर्वतीय भागों का जो औसत न्यूनतम तापमान है वह दस डिग्री सेल्सियस यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। अब बात करते हैं ग्रीष्म ऋतु, उत्तर प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु से संबंधित। तो ग्रीष्म ऋतु का जो टाइमिंग है वो मार्च से जून के बीच है। अधिकतम जो गर्मी है वो झांसी में होती है ग्रीष्म ऋतु में। सबसे अधिक गर्मी झांसी में और आगरा में आपको देखने को मिलती है। तो झांसी और आगरा में सर्वाधिक गर्मी है ग्रीष्म ऋतु की। सबसे कम गर्मी जो है आपको बरेली में देखने को मिलती है। लू, तो ग्रीष्म ऋतु में पश्चिम की ओर से चलने वाली जो शुष्क एवं गर्म हवाएं हैं वह लू कहलाती हैं।
ग्रीष्म ऋतु में कुछ स्थानों पर अधिकतम जो तापमान है वो रिकॉर्ड तापमान सैंतालीस डिग्री सेल्सियस तापमान तक है। बुंदेलखंड क्षेत्र में सर्वाधिक औसत तापमान है, जिसका कारण कर्क रेखा के निकट होना है बुंदेलखंड रीजन का। अधिकतम औसत तापमान कितना है तो छत्तीस से उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि न्यूनतम जो है वो इक्कीस से तेईस होता है। ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक रिकॉर्ड तापमान जो हो देखा जाता है वो मई और जून के महीने में देखा जाता है। तो मई जून की गर्मी आप जानते ही हो। तो जलवायु में आपने दो ऋतुओं को कवर किया, शीत और ग्रीष्म ऋतु। अगली जो ऋतु है वो वर्षा ऋतु की बात हो रही है। अगली ऋतु क्या है? वर्षा ऋतु। इसकी जो टाइमिंग है जून के अंतिम सप्ताह से लेकर के अक्टूबर तक वर्षा ऋतु है। सर्वाधिक जो वर्षा होती है वह जुलाई एवं अगस्त माह में है और अधिकतम जो औसत तापमान है वर्षा ऋतु में वह बत्तीस से लेकर के चौंतीस डिग्री सेल्सियस की बात कर रहा है। न्यूनतम जो है पच्चीस होता है। उत्तर प्रदेश की अधिकांशतः जो मानसूनी वर्षा है वो दक्षिण पश्चिमी मानसून की बंगाल की खाड़ी शाखा से प्राप्त होती है। वर्षा की जो मात्रा है वह प्रदेश की संपूर्ण वर्षा का लगभग साठ परसेंट जो वर्षा है वो जुलाई और अगस्त माह में प्राप्त होती है। बंगाल की खाड़ी से उठने वाला जो मानसून है जो बिहार के मैदान से होता हुआ उत्तर प्रदेश में प्रवेश करता है और इसे पूर्वा कहा जाता है। तो इस तरह आपने उत्तर प्रदेश राज्य दृष्टि में टोटल तैंतीस टॉपिक में तीन टॉपिक आपने कवर कर लिया। नंबर वन उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, नंबर दूसरा टॉपिक उत्तर प्रदेश का भौतिक विभाजन, नंबर तीसरा जो टॉपिक रहा वह उत्तर प्रदेश की जलवायु। तो तीन टॉपिक आपने अभी तक कवर कर लिया है। अगला जो टॉपिक नंबर है टॉपिक नंबर होगा फोर, that is Uttar Pradesh की मिट्टियां। टोटल कितने कवर करने हैं? तैंतीस टॉपिक कवर करने हैं। मृदा या मिट्टी पृथ्वी की ऊपरी सतह पर मिलने वाले असंगठित पदार्थों की ऊपरी परत है जो चट्टानों के विखंडन एवं वियोजन तथा वनस्पतियों के अवसादों के योग से बनती हैं। किसी भी क्षेत्र की मृदाएं पैतृक पदार्थ यानी चट्टान, जलवायु दशाएं जैसे कि वर्षा, तापमान, ढाल की तीव्रता, वनस्पति और समय, चाहे वो दीर्घकालिक हो या अल्पकालिक, उन समय पर भी निर्भर करती हैं। प्रोफेसर वाडिया कृष्णन एवं मुखर्जी के वैज्ञानिक विश्लेषण के आधार पर उत्तर प्रदेश की मिट्टियों का विभाजन का जो तरीका है, तो विभाजन जो है वो गंगा के विशाल मैदान की नूतन और उपनूतन मिट्टियाँ, बुंदेलखंडी मिट्टियाँ या दक्षिण पठार की प्राचीन रवेदार और विंध्याचल शैल की मिट्टियाँ, गंगा के विशाल मैदान की नूतन और उपनूतन मिट्टियों में देखेंगे तो बांगर एवं पुरानी जलोढ़ मृदा का पाया जाना, खादर एवं नवीन जलोढ़ मृदा। तो जो बांगर मिट्टी है, बांगर मिट्टी की विशेषता क्या है? तो बांगर मिट्टी का पहला नाम तो इसके अन्य नाम जैसे कि दोमट मिट्टी, मटियार, बलुई दोमट, पुरानी जलोढ़, उपरहार मिट्टी के नाम से भी जो है वो जाना जाता है बांगर मिट्टी को। इसमें खनिज की जो प्रचुरता है बांगर मिट्टी में फास्फोरस एवं चूना पाया जाता है, जबकि नाइट्रोजन, पोटाश, जीवांश आदि पदार्थों की कमी होती है। जो बांगर मिट्टी का अन्य नाम है उपरहार मिट्टी, तो ये बेसिकली जो है उत्तर प्रदेश की पूर्वी भाग में बांगर मिट्टी को नाम दिया गया है उपरहार मिट्टी। उर्वरता की अगर बात करोगे खादर मिट्टी की, तो खादर मिट्टी की उर्वरता बांगर मिट्टी की अपेक्षा अधिक मात्रा में उर्वरा शक्ति होती है। खादर मिट्टी की विशेषता है कि हल्के रंग वाली, छिद्रयुक्त तथा महीन कणों वाली मिट्टी होती है। इसमें खनिज की उपलब्धता में चूना, पोटास, मैग्नीशियम तथा जीवांशों की अधिकता पाई जाती है, जबकि नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस पदार्थों की कमी होती है। खादर मिट्टी का जो विस्तार हो नदियों के बाढ़ वाले मैदानों में आपको मिलेगा। खादर मिट्टी का अन्य नाम नवीन जलोढ़, कछारी मिट्टी, सिल्ट बलुआ मिट्टी, मटियार दोमट मिट्टी आदि नाम से खादर मिट्टी को जाना जाता है। नेक्स्ट है मिट्टी, यानी उत्तर प्रदेश की जो मिट्टी से विशेष तथ्य, जैसे कि भाभर जो पर्वतीय क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में मोटी रेत, कंकड़ और पत्थर से निर्मित अत्यंत छिछली मिट्टी का पाया जाना, और वह क्षेत्र जहां नदियां क्या है लुप्त हो जाती हैं, भाभर पर्वतीय क्षेत्र है। उत्तर प्रदेश के गंगा यमुना दोआब और गंगा रामगंगा दोआब क्षेत्रों में जलोढ़ एवं कॉप मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में दोमट एवं बलुई मिट्टी को क्षेत्रीय भाषा में जो दिया गया नाम है सिक्का मिट्टी, करियाल मिट्टी एवं धनका मिट्टी। उत्तर प्रदेश की प्रमुख मिट्टियां जलोढ़ मृदाएं, पर्वतीय मृदाएं, लाल बलुई मृदा, तराई मिट्टी है, लवण प्रभावित मिट्टियां हैं, लाल यो पीली मृदाएं हैं, मिश्रित लाल एवं काली मृदाएं, मध्यम काली मृदाएं, कैल्शियम युक्त मृदाएं जो है उत्तर प्रदेश की प्रमुख मिट्टियां हैं, मृदाएं। बुंदेलखंडीय मृदा के जो प्रकार हैं यहाँ पर देखेंगे तो मृद बुंदेलखंडीय जो मृदा है इनके अन्य नाम होगा जैसे कि परवा या पड़वा मृदा, माड़ मृदा, माड़। तो अक्सर आपसे पूछा जाता है माड़ मृदा, माड़ मृदा के बारे में, तो बुंदेलखंडीय मृदा होगी, राकर मृदा, भोटा मृदा आदि। बुंदेलखंडीय मृदा क्षेत्र का जो विस्तार है वह जालौन, झांसी, ललितपुर और हमीरपुर में है। बुंदेलखंडीय जो मिट्टी है वह उत्तर प्रदेश की दक्षिणी पठार की मिट्टियां हैं।
लाल मिट्टी से संबंधित विशिष्ट तथ्य हैं। लाल मिट्टी का जो क्षेत्र है वो मिर्जापुर, सोनभद्र आदि जिलों में पाया जाता है। लाल मिट्टी में उगाई जाने वाली प्रमुख फसलें हैं गेहूं, चना एवं दलहन आदि। लाल मिट्टी में किसकी कमी होती है? तो नाइट्रोजन की कमी है, जीवाश्म, फास्फोरस और चूना खनिजों की कमी पाई जाती है। लाल मिट्टी का जो निर्माण है वो बालूमय लाल शैलों के अपक्षय द्वारा होता है। लाल मिट्टी का विस्तार बेतवा एवं धसान नदियों के जल प्लावित क्षेत्रों में मिलता है। इसके बाद जो है आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश क्षेत्रवार मृदा अपरदन की प्रकार हैं। तो उत्तरी क्षेत्र में किसी भी प्रकार का आपको मृदा अपरदन जो है देखने को नहीं मिलता है उत्तर प्रदेश में, लेकिन पश्चिमी क्षेत्र में देखेंगे तो अवनालिका अपरदन विशेष रूप से प्रभावी है, साथ ही साथ वायु अपरदन भी है। वहीं पूर्वी क्षेत्र में जलीय अपरदन होता है, परत अपरदन जो कि विशेष रूप से प्रभावी है पूर्वी क्षेत्र में। दक्षिण क्षेत्र में रेल अपरदन है जो कि विशेष रूप से प्रभावी है, साथ ही जलीय अपरदन भी है। अपरदन आप समझ रहे हो ना, मिट्टी का जो बहाव है, कटाव है, उड़ना, ये सब जो मिट्टी की किसी भी तरह मिट्टी का क्षय होना मृदा अपरदन होता है। महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। वायु अपरदन से उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक प्रभावित जो जिले हैं कौन से हैं? तो पश्चिमी क्षेत्र है, और पश्चिमी क्षेत्र में आप देखेंगे ऊपर देखा आपने पश्चिमी रीजन, और ये हो जाएगा मथुरा एवं आगरा। जलीय अपरदन में आप देखोगे तो पूर्वांचल यानी पूर्वी रहा और दक्षिणी छोर का जो है ये छोर रहा यूपी, तो पूर्वांचल और ये तो जलीय अपरदन से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जो क्षेत्र होगा वह हिमालय का क्या होगा? तराई प्रदेश होगा। उत्तर प्रदेश में टर्शियरी मिट्टी से संबंधित क्षेत्र कौन सा है? तो यह शिवालिक पहाड़ी क्षेत्र है। जलप्लावित नदी के किनारे पाई जाने वाली मिट्टी को उत्तर प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? ढूंढ मृदा के नाम से जाना जाता है। बुंदेलखंड क्षेत्र की जो काली मृदा है इसको किस नाम से जानते हैं? तो रेगुर, करेल या कपासी मृदा आदि नाम से जानते हैं। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर, और अगला पेज पर अगला जो आपका टॉपिक है, टॉपिक नंबर आपका फाइव होगा, that is Uttar Pradesh one एवं प्राकृतिक वनस्पतियां। उत्तराखंड के गठन के कारण उत्तर प्रदेश का जो अधिकांश वन्य क्षेत्र है उत्तराखंड में चला गया। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मात्र छः दशमलव पंद्रह प्रतिशत क्षेत्र, जो कि इंडियन जो फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है, Indian survey of forest report 2021, तो भारत वन स्थित रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश के मात्र छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत क्षेत्र जो है वो वनावरण है। वृक्षावरण क्षेत्र देखेंगे तो तीन दशमलव जीरो आठ परसेंट है, और वन और वृक्षावरण जो मिलाकर हो जाएगा वह हो जाएगा नौ दशमलव दो तीन प्रतिशत।
वन प्लस वृक्ष, तो वन वृक्ष आवरण नौ दशमलव दो तीन प्रतिशत है। वृक्षावरण क्षेत्र तीन दशमलव जीरो आठ परसेंट है, जबकि वन आवरण जो है वो छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। तो इंडियन फॉरेस्ट रिपोर्ट भी आपकी एग्जाम में देखने को मिलेगी। कब तक? 2023 में नई रिपोर्ट आएगी जो कि 24 तक पब्लिश होगी। तो 2023 में एग्जाम होंगे, इंडियन फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट को पढ़नी ही पड़ेगी। इसके बाद वन स्थित रिपोर्ट पढ़ने से पहले यहाँ पर जो है उत्तर प्रदेश की वन नीतियों को देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की प्रथम वन नीति कब की है? तो वर्ष उन्नीस सौ बावन है। ईयर भी पूछ लेगा, प्रथम वन नीति उत्तर प्रदेश तो उन्नीस सौ बावन, द्वितीय वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी। उत्तर प्रदेश वन नीति का जो संचालन है वह वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे से हो रहा है। वर्तमान जो स्थिति है वह राज्य वन नीति 2017 जो है वो लागू जो है। तो लेटेस्ट जो नीति चल रही है उत्तर प्रदेश वन नीति 2017, जो कि उत्तर प्रदेश वन नीति उन्नीस सौ अट्ठानबे के स्थान पर लागू है। तो सबसे पहले यदि पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में पहली वन नीति कब आई, तो वर्ष उन्नीस सौ बावन। उत्तर प्रदेश में वन नीति का संचालन कब प्रारंभ हुआ है? वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे। और वर्तमान में वर्ष 2017 वाली राज्य वन नीति उन्नीस सौ अट्ठानबे की जगह क्या है, लागू है। वनों से क्या क्या लाभ हैं? तो वनों से होने वाले लाभ, जैसे कि वन होगा तो भाई बीड़ी बनाने हेतु जो तेंदू वृक्ष है इसके पत्तों का प्रयोग किया जाता है। बीड़ी यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए बीड़ी बनाने हेतु किस वृक्ष के पत्तों का यूज होता है, तो तेंदू वृक्ष है। कत्था की प्राप्ति के लिए खैर वृक्ष का प्रयोग होता है। तो भाई वन आप लगाएंगे तो वहाँ पर आपको वृक्ष इस तरह के आपको मिलेंगे, लगाएंगे तो इस तरह का आपको लाभ देखने को मिल सकते हैं। रेलवे लाइनों के स्लीपरों के रूप में जो है साल, चीड़, सागौन, देवदार आदि वृक्षों का प्रयोग करके जो है स्लीपर बनाए जाते हैं, सीटें। इसके बाद इमारती लकड़ी के रूप में साल, सागौन का भी प्रयोग होता है। कागज उद्योग में बेंत एवं बांस का प्रयोग होता है। बिरोजा एवं तारपीन के तेल की प्राप्ति हेतु तो चीड़ वृक्ष के राल का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह आपको वनों के जो है वो लाभ देखने को मिलते हैं। उत्तर प्रदेश में वनों के प्रकार की अगर बात करोगे तो इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, उत्तर प्रदेश में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं और उष्णकटिबंधीय कटीली झाड़ियाँ। तो यदि आपसे एग्जाम में पूछ ले कि उत्तर प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं और चार ऑप्शन आपको दे दे, option A, option B, option C और ऑप्शन डी में लिखते उपरोक्त तो सभी, तो आप ऑप्शन लगाएंगे उपरोक्त सभी। इसके बाद पढ़ लेते हैं उत्तर प्रदेश वन स्थिति रिपोर्ट 2021।
उत्तर प्रदेश कुल वन आवरण जो क्षेत्र है वह चौदह हज़ार आठ सौ सत्रह दशमलव आठ नौ वर्ग किलोमीटर का है। उत्तर प्रदेश की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का जो वन आवरण है वह छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में अति सघन जो पाए जाते हैं तो अति सघन वन का प्रकार वन पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत है, जो कि कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का है। मध्यम सघन वन का जो प्रकार है कुल भौगोलिक क्षेत्र का वन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट है, जबकि खुले वन का जो प्रकार है वह तीन दशमलव तीन नौ प्रतिशत कुल भौगोलिक क्षेत्र का है। तो सबसे ज़्यादा जो है वो क्या है, खुले वन है। अति सघन का मतलब जो डेंसिटी की अगर बात की जाए, जैसे कि जो अति सघन वन होगा यहाँ पर आप जो वृक्षों का घनत्व होगा तो लगभग जो है सत्तर परसेंट से अधिक ही मिल देखने को मिलता है। मध्यम वन जो होंगे यहाँ पर आपको जो है इस तरह में जो वन होंगे इन वनों में जो वृक्षों का घनत्व होगा लगभग चालीस से सत्तर परसेंट के बीच मिलेगा, और दस से चालीस जो होगा खुले वन होंगे, बिल्कुल दस से चालीस परसेंट का घनत्व मिलेगा। और दस से कम होगा तो झाड़ियों में काउंट करोगे, झाड़ी होते हैं, वन होते ही नहीं। झाड़ियाँ हैं तो झाड़ियाँ का जो क्षेत्रफल है वह है पाँच सौ तिरसठ दशमलव तीन आठ वर्ग किलोमीटर है, जो कि कुल क्षेत्रफल कितना है पॉइंट टू थ्री प्रतिशत। भारत वन स्थित रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में जो अधिकतम वन क्षेत्र प्रतिशत वाले जिले हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। अधिकतम वन क्षेत्र प्रतिशत वाला जो जिला है वह है सोनभद्र, सबसे अधिक, उससे कम चंदौली है, फिर चित्रकूट है। तो टॉप थ्री है ये। न्यूनतम वन क्षेत्र सबसे कम भदोही है और सबसे अधिक वन प्रतिशत के मामले में सोनभद्र है, उससे ऊपर मैनपुरी, फिर थोड़ा देवरिया है। वहीं पर अधिकतम वन क्षेत्रफल क्षेत्रफल प्रतिशत अगर है तो वन क्षेत्र प्रतिशत में सोनभद्र है और न्यूनतम में भदोही है। तो क्षेत्र प्रतिशत में भी भदोही है और क्षेत्रफल में भी न्यूनतम भदोही है। तो न्यूनतम वाला याद रखो, बाकी ये आपको रैंक याद रखना है। एटलीस्ट टॉप थ्री या लोवेस्ट थ्री आपको याद रखने ही। तो टॉप वाले में आप देख सकोगे, चाहे प्रतिशत पूछा जाए चाहे क्षेत्रफल, आप सोनभद्र ही क्या है लगाएंगे। न्यूनतम में भी दोनों में क्या है, भदोही है। लेकिन अगर पूछा जाए तो यहाँ पर चंदौली आ जा रहा है, चित्रकूट है, लखीमपुर खीरी, मिर्जापुर, इस तरह हम देख पा रहे हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं, अधिकतम वन क्षेत्र प्रतिशत सोनभद्र, अधिकतम वन क्षेत्रफल सोनभद्र, न्यूनतम वन क्षेत्र प्रतिशत दोनों क्या है सब भदोही। आगे बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला है आपका उत्तर प्रदेश वन महोत्सव है। इससे संबंधित तथ्य है कि उत्तर प्रदेश वन महोत्सव का जो प्रारंभ है वह जुलाई उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ है। वन महोत्सव जो सप्ताह है उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव सप्ताह एक से लेकर के सात जुलाई को जो है प्रतिवर्ष जुलाई का प्रथम जो सप्ताह है वह मनाया जाता है। तो जुलाई के प्रथम सप्ताह में यानी एक से लेकर के सात जुलाई के मध्य उत्तर प्रदेश में हर साल वन महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। प्रारंभ इसका जुलाई उन्नीस सौ बावन में हुआ है। वन महोत्सव आंदोलन का जो मूल आधार है वह वृक्ष का अर्थ जल है, जल का अर्थ रोटी है और रोटी ही जीवन है। अगला फैक्ट है कि वनों पर जो आधारित उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योग एवं संबंधित जिला एवं क्षेत्र है। बेंत, फर्नीचर, माचिस, कत्था एवं प्लाईवुड उद्योग से संबंधित जो डिस्ट्रिक्ट है वो बरेली है, नजीबाबाद है और ज्वालापुर। तो आपके एग्जाम में जो पूछे जा चुके हैं माचिस के लिए बरेली, तो माचिस उद्योग के लिए बरेली जिला है। साथ ही कत्था एवं प्लाईवुड भी पूछा जा चुका है। तो प्लाईवुड, फर्नीचर ये वगैरह क्या है सब आपके, कत्था ये सब नजीबाबाद, ज्वालापुर, ठीक है। तो माचिस के लिए बरेली आपके एग्जाम में पूछा गया है, कत्था प्लाईवुड के लिए नजीबाबाद। कागज उद्योग के लिए सहारनपुर है, पूछा जा चुका है। लकड़ी के खिलौने के लिए सोनभद्र, वाराणसी एग्जाम में पूछा जा चुका है, लकड़ी खिलौने के लिए वाराणसी। खेल के सामान के लिए आगरा, मेरठ पूछे जाते हैं। तो खेल का सामान क्या है, मेरठ, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, पूछा गया है। बीड़ी, चीनी, मिट्टी के खिलौने, इन सभी के लिए है मिर्जापुर, झांसी, बरेली, सहारनपुर। तो ये ध्यान देना है, अगर लकड़ी के खिलौने की बात की जाएगी तो वाराणसी, सोनभद्र जाना है। वहीं पर चीनी मिट्टी के खिलौने की बात की जाएगी तो आप मिर्जापुर, झांसी, बरेली, तो खासकर आपको चीनी मिट्टी के खिलौने से संबंधित जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो मिर्जापुर पूछे गए हैं, झांसी पूछे गए हैं, ठीक है। सहारनपुर वगैरह आपका कागज़ के उद्योग के लिए पूछा गया है, लकड़ी की नक्काशी वगैरह के लिए। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है उत्तर प्रदेश में वनों से संबंधित महत्वपूर्ण कार्यक्रम एवं योजनाएं। तो उत्तर प्रदेश में सामाजिक वानिकी योजना का प्रारंभ वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में हुआ है, 1979 में। बांस रोपण एवं वन सुधार योजना उत्तर प्रदेश में वर्ष 2007-8 में प्रारंभ हुई है। वृक्षारोपण विस्तार योजना वर्ष उन्नीस वर्ष दो हज़ार सात आठ में भी जो है, तो बांस रोपण एवं वन सुधार योजना, वृक्षारोपण विस्तार योजना, साथ ही वृक्ष बंधु पुरस्कार योजना, इन सभी की जो शुरुआत है कब हुई है, 2007-8 में। और लखनऊ वृक्षारोपण परियोजना और सघन वृक्षारोपण कार्यक्रम कब का है, तो लखनऊ वृक्षारोपण 2004-5 का है, सघन वृक्षारोपण 2005-6 का है। वहीं पर वन श्रमिकों के कल्याण के लिए सामूहिक बीमा योजना का जो प्रारंभ है वह वर्ष उन्नीस सौ नवासी नब्बे ईस्वी में किया गया है। अगला जो फैक्ट संबंधित है वो है ग्रीन यूपी क्लीन यूपी। तो ग्रीन यूपी क्लीन यूपी का प्रारंभ 7 नवंबर वर्ष 2015 में की गई है, जिसकी विशेषता है कि 5 करोड़ से अधिक वृक्षारोपण का जो है वो रिकॉर्ड बनाया है। तो ग्रीन यूपी क्लीन यूपी का प्रारंभ 7 नवंबर 2015 को हुआ और प्रारंभ होने के बाद इसने जो है रिकॉर्ड बनाया 5 करोड़ से अधिक वृक्षारोपण का रिकॉर्ड।
और वित्तीय वर्ष 2019-20 में जो है वो साढ़े बाईस करोड़ पौधरोपण जो है वो संपन्न हुआ। तो 2015 में 7 नवंबर को स्टार्ट हुआ और 2019-20 आते आते क्या है, साढ़े बाईस करोड़ पौधरोपण संपन्न हुआ ग्रीन यूपी क्लीन यूपी के माध्यम से। तो टॉपिक पाँच कंप्लीट हुआ। अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक नंबर है सिक्स, उत्तर प्रदेश में वन्यजीव। देश के प्रथम वन्यजीव परिरक्षण संगठन की स्थापना उत्तर प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी। वन्यजीव परिरक्षण संगठन का प्रमुख कार्य प्रदेश में वन्य जीवों की सुरक्षा तथा आधुनिक एवं वैज्ञानिक पद्धति से सघन वन्यजीव प्रबंध, साथ ही राष्ट्रीय उद्यानों, वन्य विहारों एवं पक्षी विहारों का विकास करना है। उत्तर प्रदेश के बाघ अभ्यारण्य दिए हुए हैं। तो उत्तर प्रदेश के जो बाघ अभ्यारण्य है, दुधवा टाइगर रिजर्व है, पीलीभीत है और अमनगढ़ है। तो वर्तमान में टोटल जो है भारत में कितने हैं, चौवन टाइगर रिजर्व हैं दोस्त। और चौवनवा जो टाइगर रिजर्व है वह उत्तर प्रदेश रानीपुर टाइगर रिजर्व। कौन सा? रानीपुर। तो रानीपुर टाइगर रिजर्व जो कि चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट में होगा, चित्रकूट में, चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट में होगा और बुंदेलखंड रीजन का जो है पहला होगा। तो टोटल उत्तर प्रदेश में कितने टाइगर रिजर्व हैं? तो चार हैं, दुधवा, पीलीभीत, अमनगढ़ और रानीपुर टाइगर रिजर्व। तो चार टाइगर रिजर्व हैं उत्तर प्रदेश में। टोटल कितने हैं भारत में? चौवन टाइगर रिजर्व हैं। सबसे ज़्यादा जो है एमपी और महाराष्ट्र में है, जहां पर छः छः टाइगर रिजर्व देखने को मिलेंगे। तो यूपी स्पेशल याद रखिएगा चार टाइगर रिजर्व हैं। और उत्तर प्रदेश का जो पहला टाइगर रिजर्व है, आप जानते हो उत्तर प्रदेश में एक ही नेशनल पार्क है, दुधवा नेशनल पार्क, और इसी में जो है वो टाइगर रिजर्व घोषित किया गया दुधवा को। तो दुधवा टाइगर रिजर्व की घोषणा कब की गई है? उन्नीस सौ सत्तासी में। दुधवा आप जानते हो लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में है और दुधवा जो टाइगर रिजर्व है यह मुख्यतः लखीमपुर खीरी और बहराइच जिले में फैला हुआ है। और दुधवा ही टाइगर रिजर्व के अंदर आप देखेंगे दुधवा नेशनल पार्क हो जाएगा और किशनपुर वन्य जीव अभ्यारण्य भी है, कतरनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य आपको यहीं पर मिलेगा। बाकी आप टाइगर रिजर्व जानते हो भाई, टाइगर रिजर्व जो है वह नेचुरल जो प्राकृतिक स्थल होगा उस क्षेत्र को आप कहोगे जहां पर पूर्ण रूप से जो टाइगर है उनके संरक्षण के लिए जो है वो आरक्षित किए जाते हैं, ताकि वहाँ पर जो बाघ हैं अपने इच्छा अनुसार रह सकते हैं और शिकार कर सकते हैं। और जो टाइगर रिजर्व होता है वहाँ पर जो मानव गतिविधियाँ हैं पूर्ण रूप से क्या है, प्रतिबंधित तो होती हैं। और कोई भी अगर राज्य सरकार चाहे कि उस रीजन को जो है प्राकृतिक स्थल को टाइगर रिजर्व में घोषणा अगर करना चाहे तो उसके लिए जो है वह राज्य सरकार जो केंद्र का जो एक मंत्रालय होता है वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, और इसी मंत्रालय के अधीन जो है एक निकाय होता है N T C A, that is national tiger conservation authority, यानी राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण है। और इन्हीं की वेबसाइट पर आए जाएंगे तो आपको पूरा टाइगर रिजर्व की लिस्ट मिल जाएगी। तो जब राज्य सरकार को वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन निकाय यानी एन टी सी ए से जब अनुमोदन मिल जाता है तो टाइगर रिजर्व की घोषणा कर दी जाती है। तो ये कहानी है। इसके बाद आपसे एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है, एक होता है प्रोजेक्ट टाइगर। तो प्रोजेक्ट टाइगर की जो शुरुआत है वो कब की गई थी, ईयर अक्सर आपसे पूछा जाता है। तो प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर, ठीक है, तो अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में शुरुआत की गई थी प्रोजेक्ट टाइगर की। दैट टाइम जो प्राइम मिनिस्टर रहे इंदिरा गांधी, तो सब उन्हीं के कार्यकाल का है जो वन नीति वगैरह है, क्योंकि एनवायरनमेंट प्रेमी रही है। तो इन सब बातों को ध्यान देना है। तो वर्तमान में पूरे भारत में चौवन टाइगर रिजर्व हैं, चार उत्तर प्रदेश में है। पहला टाइगर रिजर्व आप जानते हो जो भारत ही नहीं पूरे एशिया का पहला नेशनल पार्क है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि उत्तराखंड में लोकेटेड है, उत्तराखंड में। और यही जो है उन्नीस सौ तिहत्तर जब प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ तो इसकी शुरुआत के तहत कॉर्बेट टाइगर रिजर्व जो है भारत का पहला टाइगर रिजर्व होगा। सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में है, छः छः है। अपने यहाँ उत्तर प्रदेश में चार टाइगर रिजर्व हैं। पहला टाइगर रिजर्व है दुधवा, उन्नीस सौ सतासी में घोषणा की गई, ठीक है। अच्छा, यहाँ नोटिफिकेशन अगर बात करोगे तो नोटिफाई जो किया गया घोषणा दुधवा की, ठीक है, तो दुधवा की घोषणा वर्ष दो हज़ार दस में की गई है। इसके बाद दूसरे नंबर पर अमनगढ़ को किया गया घोषित। अमनगढ़ टाइगर रिजर्व किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो यह बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में होगा और इसकी घोषणा वर्ष दो हज़ार बारह में की गई है। इसके बाद वर्ष दो हज़ार चौदह में पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, जो कि टी इंटू मल्टीप्लाई टू ये टाइगर पुरस्कार भी पा चुका है। इस बार तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व रहा, इसके पहले पीलीभीत ही रहा है। टी मल्टीप्लाई टू टाइगर को दुगना करने का पुरस्कार। तो पीलीभीत कब नोटिफाई किया गया? दो हज़ार चौदह में। और Pilibhit tiger reserve Pilibhit district में है। और दो हज़ार बाईस में चौथा जो टाइगर रिजर्व बना वह Ranipur tiger reserve Chitrakoot district में, बुंदेलखंड रीजन का पहला। तो ये सब टाइगर रिजर्व से संबंधित तथ्य रहे इंपॉर्टेंट। इसके अलावा कुछ और नोट कर लो कि भारत का सबसे बड़ा जो टाइगर रिजर्व है तो वह नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है आंध्र प्रदेश का। सबसे चौथा पूछा जाता है तो बोर टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र का होगा। और क्या पूछा जाता पूछा जा सकता है? पूछा जा सकता है कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? टाइगर मैन ऑफ इंडिया, तो टाइगर मैन ऑफ इंडिया एक रहे हैं आपके कैलाश सांखला, जो कि महान प्रकृतिवादी और संरक्षणवादी रहे हैं। नाम क्या? कैलाश सांखला।
कैलाश सांखला। तो कैलाश सांखला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया से जाना जाता है, ठीक है। बाकी टाइगर सेंसस अभी जो 2018 वाला रहा, जानते हो टाइगर सेंसस हर साल जो है, यानी हर प्रत्येक चार साल पर जो है टाइगर सेंसस रिलीज होता है। तो बाघ दिवस आप जानते हो उनतीस जुलाई को मनाया जाता है, तो उनतीस जुलाई को 2023 में आप देखिएगा 2022 वाला पब्लिश आपको मिलेगा, है ना, तो उसी दिन जनरली करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका टाइगर सेंसस। आप पढ़े हो 2018 रिपोर्ट के अनुसार भारत में जो टोटल टाइगर है 2967 है, दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है, सबसे ज़्यादा एमपी में है, ठीक है। तो ये सारे तथ्य हैं, अब ज़्यादा डिटेलिंग नहीं। अब आइए बढ़ते हैं आगे। यूपी स्पेशल को कवर करूँ, चार हैं याद रखिएगा, रानीपुर टाइगर रिजर्व को मिलाकर। रानीपुर लोकेटेड कहाँ है? चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट, अमनगढ़, बिजनौर, पीलीभीत, पीलीभीत, दुधवा, लखीमपुर। उत्तर प्रदेश के प्रमुख चिड़ियाघर हैं। नवाब वाजिद अली शाह जूलॉजिकल गार्डन कहाँ पर है? या लखनऊ में जो लोकेशन है चिड़ियाघर, जिसका नाम है नवाब वाजिद अली शाह जूलॉजिकल गार्डन। तो जो लखनऊ चिड़ियाघर आए होंगे यहाँ पर गए होंगे। दूसरा यहाँ पर कानपुर प्राणी उद्यान है। और तीसरा शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान कहाँ पर लोकेटेड है? तो यह गोरखपुर में है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पर हो सकता है आप पूछें कि टोटल उत्तर प्रदेश में चिड़ियाघर कितने हैं, तो टोटल जो है उत्तर प्रदेश में नौ चिड़ियाघर हैं दोस्तों। नौवां चिड़िया जो घर है वह शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान गोरखपुर का है। बरेली में भी चल रही है बात खुलने की, अगर वहाँ खुल जाता है तो दस हो जाएंगे, लेकिन अभी तक आप याद रखिए टोटल जो चिड़ियाघर हैं उत्तर प्रदेश में वह नौ चिड़ियाघर हैं। मान लो पूछ ले संख्या तो नौ चिड़ियाघर, ठीक है। नौवां ही जो है शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान गोरखपुर का है, ठीक है। आगे बढ़ो, अगला है आपका उत्तर प्रदेश की वन्य जीव विहार एवं संबंधित। तो उत्तर प्रदेश में टोटल वन्य जीव विहार ग्यारह हैं। कितने हैं दोस्त? ग्यारह वन्य जीव विहार हैं। तो सबसे पहले जो है जो स्थापित हुआ चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार, जो कि चंदौली डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड होगा, वर्ष होगा उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। तो एग्जाम में यदि पूछा जाता है उत्तर प्रदेश का सबसे पहला या सबसे पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, वन्य जीव विहार कौन सा है, तो होगा चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली डिस्ट्रिक्ट में। कब? वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। तो सबसे पहला यही है आपका। फिर उन्नीस सौ बहत्तर में जो है वो किशनपुर होता, उन्नीस सौ बहत्तर किशनपुर लखीमपुर खीरी का। इसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर कतरनिया घाट है, उन्नीस सौ सतहत्तर रानीपुर है, सतहत्तर में ही महावीर स्वामी रहे हैं उन्नीस सौ सतहत्तर। फिर सेवेंटी नाइन में जो है वो राष्ट्रीय चंबल होता है, ठीक है, उन्नीस सौ उन्यासी में राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव विहार आगरा इटावा। इसके बाद कैमूर होते हैं, कैमूर वन्य जीव विहार मिर्जापुर एवं सोनभद्र में लोकेटेड है और वर्ष होगा उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुआ।
उसके बाद दिया हुआ है हस्तिनापुर वन्य जीव विहार है, तो हस्तिनापुर वर्ष उन्नीस सौ छियासी है दोस्त, उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुआ। सोहागी है तो उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित हुआ। उन्नीस सौ अट्ठासी में सोहेलवा वन्य जीव विहार स्थापित होता है उन्नीस सौ अट्ठासी में। इसके बाद कछुआ बचा हुआ है, तो कछुआ जो है उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में स्थापित होता है। तो उत्तर प्रदेश में कितने वन्य जीव विहार हैं? ग्यारह वन्य जीव विहार हैं। पहला वन्य जीव विहार चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार है, जो कि उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित हुआ। और क्या पूछा जाता है कि सबसे बड़ा एरिया वाइज में अगर पूछा जाता है कि सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश का वन्य जीव विहार कौन सा है, तो याद रखने का तरीका याद रखो। हस्ती, हस्ती बोलते नहीं, तुम्हारी हस्ती कितनी बड़ी है, तो सबसे बड़ी हस्ती, तो हस्ती हस्तिनापुर। इस तरह ही याद रखिएगा दोस्त। एरिया अगर बात करोगे तो दो हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट तथ्य हो गया हस्तिनापुर का। उसके बाद यदि पूछा जाता है कि सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है, तो सबसे छोटा वन्यजीव विहार महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, जो कि ललितपुर में लोकेटेड है, जो कि इसका जो एरिया है वो पाँच दशमलव चार एक किलोमीटर का है दोस्त। तो इस तरह आपने वन्यजीव विहार कवर कर लिया। उत्तर प्रदेश में वन्यजीव विहार कितने हैं? ग्यारह वन्यजीव विहार हैं। सबसे पुराना कौन सा है? तो याद रखने का तरीका क्या है, लोग बोलते नहीं जनरली कि अब तो चंद लोग बचे हैं, है ना, चंद लोग तो बहुत पुराने हो गए, चंद ही लोग बचे हैं। तो चंद यानी चंद्रप्रभा, पुराना यानी सबसे पहला, तो याद रख लोगे ऐसे ट्रिक से। सबसे बड़ा कौन सा है? तो हस्ती बड़ी होती है, तो हस्ती की बात होगी जब भी लोग बस बोलते हैं कितनी बड़ी हस्ती है तुम्हारी, तो हस्तिनापुर याद रखिएगा। सबसे छोटा जो है वो ललितपुर लल्ला वाला होगा। छोटे बच्चे को जनरली बोलते हैं लाल लल्ला, ललितपुर का होगा, तो ये महावीर स्वामी वन्यजीव विहार है। और इससे ज़्यादा आप कब नहीं पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वन्यजीव विहार के बाद उत्तर प्रदेश में पक्षी विहार की बात की जा रही है। तो उत्तर प्रदेश में टोटल पक्षी विहार कितने हैं दोस्त? चौदह पक्षी विहार हैं। कितने? चौदह। सबसे पुराना, सबसे पहला जो है कौन सा पक्षी विहार है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो शहीद चंद्रशेखर आज़ाद, जिसका पुराना नवाब नवाबगंज पक्षी विहार रहा है, ये चंद्रशेखर आज़ाद के नाम से हो गया है। तो कहाँ पर लोकेटेड है? उन्नाव में है, और इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, उन्नीस सौ चौरासी। ठीक है, थोड़ा करते हैं कि चौदह का चौदह दिखे आपको। हाँ, तो उत्तर प्रदेश के पक्षी विहार चौदह हैं। सबसे पहला कब का बना है? तो सबसे पहला जो स्थापित हुआ है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में स्थापित हुआ दोस्त। तो सबसे पुराना, सबसे पहला हो गया नवाबगंज पक्षी विहार, जिसका अब नाम शहीद चंद्रशेखर आज़ाद है। दूसरा है समसपुर पक्षी वन्य जीव विहार है। तो समसपुर पक्षी वन्य जीव विहार उन्नीस सौ सत्तासी में स्टेब्लिश्ड हुआ, उन्नीस सौ सत्तासी में स्थापित हुआ।
पटना वन्य जीव विहार 1990 में स्टेब्लिश्ड हुआ। तो 1990 में बेसिकली तीन रहे हैं, एक तो आपका पटना रहा है, पार्वती रहा है और विजय सागर। तो 1990 में ये भी बना, 1990 में ये भी स्थापित हुआ। लाख बहोसी पक्ष वन्य जीव विहार, तो ये पक्षी विहार जो है 1988 का है, ठीक है। सांडी की बात करोगे, सांडी भी 1990 में है। तो 1990 में 14 है, 14 में 1990 में जो स्थापित हुए, सात उन्नीस सौ नब्बे में ही स्टेब्लिश्ड हो गए थे। तो सांडी भी रहा 1990 और ओखला भी 1990 में ही स्थापित हुआ और बखीरा भी 1990 कहाँ गया बखीरा, बखीरा ये है, तो ये भी बखीरा भी 1990 का है। एक 1990 में और रहा है समान, तो 1990 का समान भी है आपका, जो कि मैनपुरी में लोकेटेड हो। डॉक्टर भीमराव 2003 में स्थापित हुआ। जयप्रकाश नारायण सुराहताल पक्षी वन्यजीव विहार उन्नीस सौ इक्यानबे का है, उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापित हुआ। सबसे लेटेस्ट जो है 2016 का ये रहा है शेखा झील पक्षी वन्यजीव विहार अलीगढ़ में। और क्या बच रहा है, सूर सरोवर, तो सूर सरोवर जयप्रकाश उन्नीस सौ इक्यानबे के ही है, तो उन्नीस सौ इक्यानवे ये स्थापित हुए। तो सबके आपने ईयर वाइज देख लिए। तो आपके एग्जाम में पूछा क्या जाएगा कि उत्तर प्रदेश में कितने पक्षी विहार हैं, तो चौदह हैं। सबसे पुराना पक्षी विहार यदि पूछा जाता है तो नवाबगंज पक्षी विहार या शहीद चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार होगा, उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित हुआ। इसके बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो पक्षी विहार है लाखों में एक होगा, यानी लाख बहोसी है, जिसका एरिया जो है वो अस्सी दशमलव दो चार वर्ग किलोमीटर होगा। तो लाखों में एक यानी सबसे बड़ा लाख बहोसी, याद रखो इस तरह। और एरिया वाइज में सबसे बड़ा लाख बहोसी, सबसे छोटा जो है 2016 वाला लेटेस्ट है, यानी शेखा झील पन पक्षी वन्य जीव विहार, जिसका एरिया मात्र और मात्र एक वर्ग किलोमीटर भी नहीं है, आधा भी नहीं है, पॉइंट जीरो वर्ग किलोमीटर है दोस्त। ठीक है, तो आपके एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में कितने पक्षी विहार हैं, तो चौदह हैं। कौन सा पक्षी विहार किस जिले में लोकेटेड होगा, तो एरिया भी यानी जिला भी आपको मिलान करने को पूछ लेता है आपके एग्जाम में। सबसे पुराना कौन सा है, शहीद चंद्रशेखर है। सबसे बड़ा लाख बहोसी होगा और सबसे छोटा एरिया वाइज में शेखा झील पक्षी विहार अलीगढ़ वाला होगा। तो इस तरह आपको याद रखना है। तो शहीद चंद्रशेखर उन्नाव में है, समसपुर रायबरेली, पटना एटा में है, लाख बहोसी कन्नौज है, सांडी हरदोई होगा, ओखला गौतम बुद्ध नगर है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रतापगढ़ में होगा, विजय सागर महोबा है, पार्वती अर्गा गोंडा में है, सूर सरोवर इटावा में होगा, समान पक्षी मैनपुरी में होगा, बखीरा संत कबीर नगर है और शेखा झील अलीगढ़ होगा, जयप्रकाश नारायण बिहार से संबंधित सुराताल हो जाएगा।
यानी बलिया बिहार के आसपास, ठीक है। बलिया यूपी का ही है सबसे पूर्वी जिला। भाई यूपी में क्या पढ़ के आ रहे हो, सबसे पूर्वी जिला क्या है? बलिया होता है। सबसे उत्तरी जो है वो सहारनपुर रहा है, सबसे पश्चिमी देखोगे तो शामली रहा है, और सबसे नीचे जो डिस्ट्रिक्ट रहा सोनभद्र रहा। सोनभद्र चार राज्यों को छूने वाला, एमपी इधर से घेरे हुआ था, छत्तीसगढ़ रहा, झारखंड और बिहार रहा, चार राज्यों से घिरा हुआ। तो इस तरह याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नोट क्या दिया हुआ है, सिंपल सी बात है, आपको याद रखना है कि टाइगर रिजर्व की संख्या यहाँ पर तीन दी गई है। तो रानीपुर टाइगर रिजर्व चौवनवा है भारत का और उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व होगा चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट में, और बुंदेलखंड का पहला। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश की मछलियों की प्रमुख प्रजातियां हैं। तो उत्तर प्रदेश में मछली की प्रजातियों में क्या है? सिंघी, कट्टा, मत्स्य, मित, वित्तल, हिलसा, ईल, सौल, क्यूचिपा, तेगन, ट्राउट, पड़हिन, लाबी, रसेला, मृगाल है, मांगुर है, रोहू है। तो रोहू मांगुर आपने सुना होगा। इटावा सफारी पार्क के बारे में प्रमुख तथ्य है। इटावा सफारी पार्क की जो स्थापना है वो एशियाई शेरों को वैकल्पिक आवास उपलब्ध कराने हेतु स्थापित किया गया और यह पर्यटन विकास हेतु जो है स्थापित हुआ था। इटावा सफारी पार्क में जो प्रमुख जीव हैं, भालू मिलेंगे आपको, तेंदुआ, हाथी, हिरण, शेर। वन जीव संरक्षण हेतु योजनाएं क्या हैं उत्तर प्रदेश की? तो मयूर संरक्षण केंद्र जो कि वृंदावन एवं मथुरा में, कछुआ पुनर्वास योजना जो कि गंगा नदी प्रदूषण निवारण के लिए कछुओं के संरक्षण हेतु हेतु है, घड़ियाल प्रजनन एवं पुनर्वास योजना जो कि मगरमच्छ एवं घड़ियालों के संरक्षण हेतु योजना है। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। तो प्रदेश का सबसे पुराना वन्य जीव विहार का कौन सा है? तो ये चंदौली है जो कि चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार है, सब पढ़ के आ रहे हो अभी। प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश में एक ही नेशनल पार्क है, that is Dudhwa national park, Lakhimpur Kheri में लोकेटेड है। लखीमपुर खीरी आप जानते हो एरिया वाइज में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है लखीमपुर खीरी। वर्ष उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में बाघ परियोजना में ये शामिल हुआ है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान और नोटिफाई 2010 में हुआ। इसके बाद आप देखोगे 9 जून 2014 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बाघ अभ्यारण्य का दर्जा जो प्रदान किया गया है वो पीलीभीत वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो पीलीभीत चार हैं आप जानते हो, दुधवा हो गया आपका, इसके बाद अमनगढ़ 2012 में नोटिफाई होता है, 2014 में पीलीभीत और 2022 में जो है रानीपुर टाइगर रिजर्व है। तो Ranipur tiger reserve Chitrakoot district है, अमनगढ़ बिजनौर में है, Pilibhit tiger reserve Pilibhit district में होगा, दुधवा लखीमपुर खीरी है। अगला फैक्ट है कि प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह के प्रथम सप्ताह यानी एक से लेकर के सात अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? तो वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। तो वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह कब मनाया जाता है? अक्टूबर के माह के प्रथम सप्ताह में एक से सात अक्टूबर के मध्य। के महत्वपूर्ण फैक्ट रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। रामसर स्थल दिया है। रामसर स्थल के बाद पूरा ये टॉपिक कवर हो जाएगा। और इससे पहले यहाँ पर हम लोग वन्य जीव संबंधित थोड़ा और तथ्य देख ले। तो जैसे कि पूरे देश में जो प्रथम वन्यजीव परिरक्षण संगठन की स्थापना हुई थी तो वह उत्तर प्रदेश में हुई थी वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। तो देश के प्रथम वन्यजीव परिरक्षण संगठन की स्थापना उत्तर प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। और देश में जो वन्य जीवों की संरक्षण की सर्वोच्च संस्था है वह कौन सी है? तो भारतीय वन्य जीव बोर्ड होता है दोस्त, भारतीय वन्य जीव बोर्ड है। और भारतीय वन्य जीव बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? तो देश की प्राइम मिनिस्टर यानी वर्तमान में प्रधानमंत्री मोदी जी है। और इससे संबंधित आपका वन्य और प्राणी सुरक्षा अधिनियम भी पूछा जाता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर है आपका, ठीक है। तो आपसे ईयर भी पूछ लिया जाता है, वन्य प्राणी सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ कब का है? बहत्तर का है। प्रोजेक्ट टाइगर कब का है? उन्नीस सौ तिहत्तर का है, ठीक है। तो ये सब पूछे जाते हैं। और आप जानते हो बयालीसवां जो संविधान संशोधन किया गया, बयालीसवीं संविधान संशोधन के तहत वन तथा वन्य प्राणी, वन्य प्राणी, वन्य तथा वन्य प्राणी सब्जेक्ट को है किसमें शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन होता है और इसको समवर्ती सूची में डाल दिया जाता है। तो तीन सूचियां होती हैं, आप जानते हो, स्टेट की हो गई, सेंट्रल हो गई, तो सेंट्रल वाली यूनियन लिस्ट हो जाती है, स्टेट की हो जाती है, दोनों को मिला दो तो समवर्ती कंकरेंट लिस्ट होती है, ठीक है। तो ये हो गए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं रामसर स्थल की ओर। तो वर्तमान में पूरे भारत में कितने हैं? तो आज़ादी के पचहत्तरवां वर्ष पहले जो है टोटल जो है पचहत्तर भारत में रामसर स्थल हो गए हैं। कितने? पचहत्तर, ठीक है। तो यूपी अगर बात की जाए तो यूपी में जो है रामसर स्थल कितने हैं? तो दस रामसर स्थल हैं। पचहत्तर से पहले जो है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल हुआ करते थे, लेकिन जब टोटल पचहत्तर रामसर साइट हो गई पूरे भारत में तो सबसे ज़्यादा रामसर स्थल तमिलनाडु में हो गए, चौदह रामसर स्थल हैं तमिलनाडु में। तो पहले स्थान पर राज्य जो है वो तमिलनाडु का है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में वर्तमान में दस रामसर स्थल हैं। एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि कितने हैं, तो दस रामसर स्थल हैं। हो सकता है पूछ ले कौन सा रामसर स्थल किस जिले में लोकेटेड होगा, मिलान करने को भी पूछा जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश का लेटेस्ट जो है वो बखीरा पक्षी वन्यजीव विहार जो कि संत कबीर नगर में यह जून 2021 में शामिल हुआ है। तो दस को दस लिस्ट आप देख लीजिए। नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव का रामसर स्थल, पार्वती अर्गा गोंडा, समान पक्षी विहार मैनपुरी, समसपुर पक्षी विहार। तो आपने वन्यजीव और पश्चिमी बिहार याद है तो लोकेशन आप अपने आप याद कर लेंगे। समसपुर रायबरेली में है, सांडी हरदोई है, सरसई नवार इटावा होगा, सूर सरोवर आगरा है, कीठम झील, सूर सरोवर कीठम झील भी कभी कभी पूछ लेगा, मान लो कीठम झील तो सूर सरोवर है, कीठम झील है, ठीक है, कीठम झील, मान लो सूर सरोवर ने कीठम झील, तो यही है कीठम झील सूर सरोवर। इसके बाद जो है ऊपरी गंगा नदी ब्रिज घाट से नरोरा तक रामसर स्थल के रूप में है, मुजफ्फरनगर और बिजनौर की हैदरपुर भूमि है। तो ये दस रामसर स्थल हैं, इनको याद रखिए, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। तो इसी तरह आपने अभी तक जो है टॉपिक नंबर वन से लेकर थ्री, थ्री से चार से लेकर पाँच तक पूरा का पूरा आपने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अगला जो टॉपिक है वो टॉपिक नंबर है सेवन, that is Uttar Pradesh की नदियाँ। नदियों के उद्गम के स्रोत के आधार पर उत्तर प्रदेश की नदियों को तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। नंबर वन, हिमालय से निकलने वाली नदियाँ, दूसरा गंगा के मैदान से निकलने वाली नदियाँ और तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली नदियाँ। गंगा और यमुना उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदियाँ हैं। इनका बहाव उत्तर में हिमालय तथा दक्षिण में विंध्याचल द्वारा निर्धारित है। उत्तर प्रदेश की अन्य प्रमुख नदियों में घाघरा नदी, गोमती, चंबल, सोन, कर्मनासा, चंद्रप्रभा, रिहंद, बेलन एवं धसान उल्लेखनीय हैं। हिमालय पर्वत से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां गंगा, गंडक और राप्ती, रामगंगा, यमुना, काली, शारदा और घाघरा। दूसरा, मैदानी भाग से निकलने वाली उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां गोमती नदी, वरुणा, पांडो, सई, ईशन। तीसरा है प्रायद्वीपीय पठार। तो प्रायद्वीपीय पठार से निकलने वाली जो प्रमुख नदियां हैं उत्तर प्रदेश की, सोन नदी है, टोंस है, कन्हार नदी, रिहंद नदी, चंबल है, बेतवा है और केन नदी है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो हिमालय से निकलने वाली जो गंगा नदी है इसके बारे में विशेषता क्या है? तो गंगा नदी का जो उद्गम है कहाँ से है? तो यह गोमुख गंगोत्री हिमनद से निकलती है और उद्गम स्थान पर मुख्य धारा का जो नाम है गंगा का वह भागीरथी होता है। इसके बाद पंचप्रयाग में आप पढ़ते हो, इसमें आपका एक देवप्रयाग आता है। तो संयुक्त धारा जो भागीरथी एवं अलकनंदा है, तो भागीरथी एवं अलकनंदा, भागीरथी जब अलकनंदा में मिलती है तो वह देवप्रयाग में मिलती है, ठीक है। तो संयुक्त जो वहाँ का जो उद्गम स्थान, वहाँ से मुख्य धारा का जो नाम है वह भागीरथी है गंगा का। पंचप्रयाग में आप क्या पढ़ते हो, शॉर्टकट में आप देख लो, जैसे कि गंगोत्री ग्लेशियर है, तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकली गंगा, तो यहाँ जो गंगा होगी इसकी जो मुख्य धारा होगी इसका नाम क्या है? भागीरथी, भागीरथी। और अलकनंदा जो निकलती है वो संतोपथ ग्लेशियर से निकलती है, संतोपथ ग्लेशियर, संतोपथ हिमनद से निकली क्या? अलकनंदा, अलकनंदा।
तो अलकनंदा जो निकलती है यहाँ पर जो भागीरथी आकर के अलकनंदा में यहाँ पर मिलेगी, यह होगा देवप्रयाग, देवप्रयाग होगा। तो भागीरथी प्लस अलकनंदा देवप्रयाग में मिलेंगी। तो यहाँ से निकलते हुए गंगा निकल जाती है, है ना, गढ़ मुक्तेश्वर आ जाती है, यहाँ हरिद्वार एंटर करती है ऐसे। इसके बाद इसी अलकनंदा में जब मंदाकिनी आकर के मिलती है, कौन? मंदाकिनी। तो मंदाकिनी कहाँ पर मिलती है? तो जहाँ पर मंदाकिनी प्लस अलकनंदा, अलकनंदा यहाँ से निकली है तो अलकनंदा निकली और यहाँ से आई क्या? मंदाकिनी। और यहाँ पर जब मिलती है तो ये होता है रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग। तो तीन इसके बाएं साइड से यहाँ से जो है निकलती है क्या? धौली गंगा आई, धौली गंगा जो है मिलती है कहाँ पर? यहाँ पर। तो विष्णु प्रयाग होता है, क्या होता है? विष्णु प्रयाग। नंदाकिनी, नंदाकिनी, तो नंदाकिनी जब मिलती है अलकनंदा में तो नंदाकिनी प्लस अलकनंदा मिलकर क्या कहाँ पर बनेंगे? तो नंद प्रयाग होगा, ठीक है। और पिंडारी और पिंडार आकर के जब अलकनंदा से मिलेंगे तो यह हो जाएगा कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग। तो भागीरथी प्लस अलकनंदा देवप्रयाग, मंदाकिनी प्लस अलकनंदा रुद्रप्रयाग, नंदाकिनी प्लस अलकनंदा कर्णप्रयाग, माफ कीजिए नंदाकिनी प्लस अलकनंदा मिलेंगे तो नंदाकिनी नंदप्रयाग होगा, ठीक है। और कर्णप्रयाग जो होगा वह पिंडारी, पिंडारी या पिंडार से मिले तो कर्ण, और धौली प्लस अलकनंदा मिलेगा तो विष्णु प्रयाग होगा। तो पंच प्रयाग हैं, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गंगा नदी का उद्गम गंगोत्री हिमनद से निकलती है, वहां पर उसका निकलने का जो मुख्य धारा का नाम भागीरथी होता है। भागीरथी आकर के अलकनंदा में मिलती है, तो यह जो है देवप्रयाग में मिलती है। गंगा नदी का विस्तार उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में है। गंगा जो डेल्टा बनाती है वो बंगाल की खाड़ी में बनाती है। और गंगा नदी की लंबाई 1450 किलोमीटर है, जो कि उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। तो उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा नदी है, जिसकी लंबाई 1450 किलोमीटर की है। गंगा नदी की तटीय शहर कौन से हैं? तो फर्रुखाबाद, कन्नौज, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, मिर्जापुर, गाजीपुर आदि हैं। और गंगा नदी उत्तर प्रदेश में अब निकली, वहाँ भागीरथी गंगोत्री हिमनद से भागीरथी के रूप में अलकनंदा से आकर के मिली देवप्रयाग में। उसके बाद हरिद्वार होते हुए गढ़मुक्तेश्वर पहुंचती है। जिसके बाद उत्तर प्रदेश में जो है किस डिस्ट्रिक्ट से इंटर करती है उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में जो है बिजनौर डिस्ट्रिक्ट से जो है उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है।
आइए देख लेते हैं गंगा नदी की जो प्रमुख सहायक नदियां हैं, जिसमें उत्तरी किनारे से मिलने वाली जो सहायक नदियां हैं गंगा की वो हो जाएंगी रामगंगा, गोमती है, घाघरा है, गंडक है और कोसी नदी है। जबकि दक्षिण किनारे से मिलने वाली नदियां यमुना नदी है, गंगा की सहायक नदी, टोंस है और सोन नदी है। तो उत्तरी किनारे से गंगा से मिलने वाली नदियां रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, बागमती हैं तथा दक्षिण किनारे से मिलने वाली नदियां टोंस एवं सोन नदी हैं। बढ़ते हैं आगे। उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें, उससे पहले जो नदियां उनकी विशेषता देख लेते हैं। और तो गंगा का आपने कवर किया, यमुना। यमुना नदी, यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद से बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल से निकलती है। यमुना का जो अपवाह क्षेत्र यानी जो बहती है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली तथा उत्तर प्रदेश में। यमुना नदी की सहायक नदियां हैं चंबल जो कि इटावा के पास, बेतवा हमीरपुर के पास और केन नदी बांदा भोजहा के पास। यमुना नदी के किनारे अवस्थित प्रमुख उत्तर प्रदेश के शहर हैं मथुरा शहर यमुना नदी के किनारे, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी, हमीरपुर, कौशाम्बी। तो आपसे कालपी अक्सर पूछ लिया जाता है। यमुना नदी के बाद है राप्ती नदी। राप्ती नदी का उद्गम स्थल है रुकुमकोट नेपाल से। राप्ती की प्रमुख सहायक नदी है रोहिणी नदी। राप्ती का जो संगम होगा वह घाघरा नदी से मिलेगी बरहज नामक स्थान पर देवरिया जिले में। तो यमुना हो गया, गंगा हो गया, राप्ती। अब बात करते हैं घाघरा नदी की। घाघरा नदी, घाघरा नदी का उद्गम स्थल है मापचा चुंगो हिमनद तिब्बत से। घाघरा की सहायक नदियां करनाली, सिख, टीला, सेटी, बेरी, राप्ती, योम छोटी गंडक है। घाघरा नदी का अन्य नाम है सरयू नदी। तो जो घाघरा नदी आगे जाकर के बाराबंकी होते हुए जब इंटर करती है कहाँ, अयोध्या में, तो अयोध्या में ही नाम होता है सरयू। तो सरयू नदी के किनारे अवस्थित प्रमुख नगर है अयोध्या। और घाघरा नदी आगे जाकर के गंगा नदी से छपरा बिहार में क्या है, मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं शारदा नदी की। शारदा नदी का उद्गम स्थल है कुमाऊं हिमालय मिलाम हिमनद से होता है। इसके बाद मैदान में इंटर करती है शारदा नदी ब्रह्मदेव स्थल के निकट।
शारदा नदी का जो प्रारंभिक नाम है वह काली गंगा या गौरी गंगा। और शारदा नदी की विशेषता है कि सांप की भांति टेढ़े मेढ़े मार्ग से होकर प्रवाहित होती है। और शारदा नदी पीलीभीत उत्तर प्रदेश और नेपाल के मध्य प्राकृतिक सीमा बनाती है और इसका जो संगम है वो घाघरा नदी से मिलती है बरहम घाट के निकट। अगली नदी है गोमती नदी। कौन सी गोमती? गोमती नदी का उद्गम स्थल है फुलहार झील पीलीभीत जिले में। तो फुलहार झील कहाँ से निकलती है? तो फुलहार झील से, जो कि अक्सर आप जानते हो गोमत ताल, ठीक है, कहीं कहीं आपको हो सकता लिखा हो गोमत ताल। तो फुलहार जो झील यानी गोमत ताल से जो है गोमती नदी का उद्गम होता है कहाँ? पीलीभीत जिले में। इसका अपवाह क्षेत्र तो पीलीभीत से निकलती है। पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर एवं गाजीपुर आदि हैं। गोमती नदी के किनारे पर अवस्थित प्रमुख शहरों जैसे कि लखनऊ, सुल्तानपुर, जौनपुर आदि, ठीक है। और गोमती नदी की सहायक जो प्रमुख नदियां आप जानते हो, सई नदी है, जोमकाई है, है ना, चूहा, सरयू, गिरी, कल्याणी, कथना, ये सभी क्या हैं? गोमती नदी की सहायक नदियां हैं। संगम जो होता है वो गंगा नदी से गोमती नदी का संगम कैथी गाजीपुर में हो जाता है। अगला फैक्ट है आपका बेतवा नदी और केन नदी से संबंधित। बेतवा नदी, तो बेतवा नदी का उद्गम कुमारा गांव रायसेन मध्य प्रदेश से होता है। उत्तर प्रदेश में बहती जो है बेतवा नदी झांसी डिस्ट्रिक्ट औरैया है, जालौन है, हमीरपुर है। और बेतवा नदी जो है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में यमुना नदी से मिल जाती है। सांस्कृतिक जो नाम है बेतवा नदी का वह बेत्रवती नाम है। बेतवा नदी पर स्थित प्रमुख बांध जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, राजघाट बांध। और राजघाट बांध का नाम अन्य है रानी लक्ष्मीबाई सागर। बात करते हैं केन नदी का, तो केन नदी का जो उद्गम है वह कैमूर पहाड़ी है। और कैमूर पहाड़ी का जो उपनाम है आप जानते हो कर्णवती, यानी कैमूर पहाड़ी से निकलने वाली है, ठीक है। तो केन नदी, जैसे यहाँ पर आप बेतवा नदी का एक सांस्कृतिक नाम देखते हो बेत्रवती, तो केन नदी का जो एक उपनाम है वो है कर्णवती, और ये कैमूर की पहाड़ी से निकलती है। केन नदी का जो संगम है वह यमुना नदी से मिल जाती है बांदा डिस्ट्रिक्ट में भोजहा के निकट। आगे बात करते हैं चंबल नदी की। तो चंबल नदी, चंबल नदी का जो उद्गम है वह जनापाव पहाड़ी महू मध्य प्रदेश से होता है।
चंबल नदी की विशेषता है इसकी अवनालिका अपर्दन एवं बीहड़ों के लिए प्रसिद्ध है चंबल नदी। चंबल नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं काली, सिंध, पार्वती, बनास। ये सभी किसकी नदियां हैं सहायक? चंबल नदी की सहायक नदियां हैं। और चंबल नदी का जो सीमा निर्धारण है वह मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा राजस्थान के मध्य है। तो चंबल नदी के साथ सीमा बनाने वाले जो राज्य हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। चंबल नदी पर स्थित जो प्रमुख बांध हैं गांधी सागर बांध, इंपॉर्टेंट गांधी सागर बांध किस नदी पर? चंबल। राणा प्रताप सागर बांध है, जवाहर बांध जो कि चंबल नदी पर लोकेटेड है। और चंबल नदी का जो संगम है वह यमुना नदी से मिल जाती है इटावा जिले में आकर। बात करते हैं टोंस नदी की, तो टोंस नदी का जो उद्गम है वो तारमा कुंड कैमूर श्रेणी मध्य प्रदेश से है। और टोंस नदी की प्रमुख सहायक नदी है बेलन। टोंस नदी का संगम गंगा नदी से मिलती है, यह सिरसा प्रयागराज में। और बांध से पहले जो झीलें हैं उनको देख लेते हैं, नदियों से संबंधित तथ्य आपने कवर कर लिए। तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलें हैं जो कि कीठम है, सूर सरोवर झील आगरा में लोकेशन है, गौर झील रामपुर में है, बड़ा ताल गोखुर शाहजहांपुर है, बरुआ सागर झील झांसी में है, कुंद्रा समुद्र झील उन्नाव में, मदन सागर झील महोबा में लोकेशन है, टांडा दरी यानी दरार गर्त मिर्जापुर में है, बेला सागर जो कि एक कृत्रिम झील है ये महोबा डिस्ट्रिक्ट में है, बलिया, बलिया में झील जो है सुरहा ताल है, लखनऊ में प्रसिद्ध झील करेला है, तो करेला झील कहाँ है? लखनऊ में। समसपुर झील कहाँ है? रायबरेली है। राधाकुंड कहाँ? मथुरा में है। बल्लापारा झील कानपुर में है। राजा का बांध झील कहाँ पर है? सुल्तानपुर में है। औंधी ताल जो है यह वाराणसी में है, तो औंधी ताल आपको पूछा जाता है, अक्सर मोती झील पूछा जाता है, तो कानपुर शहर। समसपुर झील ये सब आप पढ़ते हो। सुरहा ताल पूछ लिया जाता है, गोखुर झील शाहजहांपुर कीठम पूछा ही जाता है। तो ये सभी झीलें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगला आप देख लो चित्तौरा झील, तो चित्तौरा झील जो है यह बहराइच में है। दरवन झील अंबेडकर नगर में है। रामगढ़ ताल तो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, रामगढ़ ताल गोरखपुर की है। शेखा झील अलीगढ़ में है। तो आपने प्रमुख नदियां देखा और प्रमुख झीलें देखी। आप उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध देख लेते हैं। झांसी जिले में स्थित प्रमुख बांध हैं।
परीक्षा बांध, तो परीक्षा बांध किस नदी पर बना है? बेतवा नदी पर। पथराई बांध जो कि पथराई और सुखनाई नदी पर बना हुआ है। माता टीला बांध तो यह भी बेतवा नदी पर है। सुकुमा डुकमा बांध यह बेतवा नदी पर है। तो सुकुमा डुकमा, माता टीला और परीक्षा राजघाट ये सभी आपको बेतवा नदी पर मिलेंगे। जबकि पथराई जो होगा वह नाम से ही पथराई और सुखनाई नदी पर बना हुआ बांध है। आगे देखते हैं, मिर्जापुर में बांध जो प्रमुख है जिरगो नदी पर बना हुआ है, जिरगो बांध। अहरौरा बांध गराई नदी पर बना हुआ है। मेजा बांध इंपॉर्टेंट पूछा जाता है तो यह बेलन नदी पर है। अधवा बांध अधवा नदी पर है। सिरसी बांध जो है ये बखेर नदी पर बना हुआ है। ललितपुर में स्थित प्रमुख बांध हैं जामिनी बांध जामिनी नदी पर है, रोहिणी बांध रोहिणी नदी पर, शहजाद बांध शहजाद नदी पर, गोविंद सागर जो है ये शहजाद नदी पर है, सजनाम बांध सजनाम नदी पर और राजघाट बांध बेतवा नदी पर है। तो राजघाट अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। इसके बाद अन्य प्रमुख बांध हैं उत्तर प्रदेश के, जैसे कि गढ़वा जो बांध है या चित्रकूट जिले में है। मुसाखंड, मुसाखंड बांध चंदौली जिले में कर्मनासा नदी पर बना हुआ है। कन्हर बांध सोनभद्र जिले में कन्हर नदी पर है। चंद्रप्रभा बांध चकिया चंदौली में चंद्रप्रभा नदी पर है। सलारपुर बांध जो कि महोबा में कदरिया नदी पर बना है। मौदहा बांध है हमीरपुर में बिरमा नदी पर। दोस्त इस तरह आपने प्रमुख नदियां, झीलें और प्रमुख बांध कवर कर लिए हैं। अब अगला जो टॉपिक है वह टॉपिक नंबर है एट, उत्तर प्रदेश की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। तो प्रमुख नदी घाटी परियोजना नंबर वन आप देख रहे हैं राजघाट बांध परियोजना है, जो कि राजघाट बांध परियोजना से लाभान्वित होने वाले जो होंगे उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है और राजघाट बांध परियोजना बेतवा नदी पर बनी हुई है। रामगंगा परियोजना है, तो रामगंगा जो परियोजना है यह उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के निकट कालागढ़ उत्तराखंड में स्थित है। गोकुल बैराज परियोजना है, जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है, गोकुल बैराज परियोजना। तो गोकुल बैराज परियोजना मथुरा में लोकेटेड है, यमुना नदी पर बना है और बिल्कुल ये आपसे पूछा जाता है किस लिए है। ये एक पेयजल विद्युत परि पेयजल जो है ये परियोजना है, पेयजल पेयजल के लिए, जो कि अक्सर यही पूछा जाता है आपसे। इसके बाद गंडक परियोजना है, तो गंडक परियोजना उत्तर प्रदेश एवं बिहार जो कि नेपाल भी इसमें सम्मिलित है। गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना तो गोविंद बल्लभ पंत सागर प्रमुख जो नदी घाटी परियोजनाओं में है और यह पिपरी सोनभद्र में स्थित है। अब आइए गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले उत्तर प्रदेश के प्रमुख जिले हैं। तो गोरखपुर, महाराजगंज, कुशीनगर और देवरिया गंडक परियोजना से लाभान्वित होने वाले उत्तर प्रदेश के प्रमुख जिले हैं। अब आइए अगला टॉपिक देखते हैं। टोटल तैंतीस टॉपिक कवर कर रहे हैं और टॉपिक नंबर नौवां है ये उत्तर प्रदेश की विद्युत परियोजनाएं। तो उत्तर प्रदेश में विद्युत क्षमता इकतीस जुलाई 2022 तक कुल जो संस्थापित क्षमता है वह इकतीस हज़ार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट की है, जिसमें तो कुल संस्थापित जो क्षमता है कितने मेगावाट की है, तो यह इकतीस हज़ार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट। तापीय ऊर्जा पच्चीस हज़ार आठ सौ बयासी दशमलव एक चार मेगावाट, परमाणु ऊर्जा चार सौ चालीस मेगावाट है। जल विद्युत का देखेंगे तो जल विद्युत ऊर्जा जो है यहाँ पर पाँच सौ एक दशमलव साठ मेगावाट है और वहीं पर नवीकरणीय ऊर्जा जो क्षमता है वह चार हज़ार चार सौ तिरासी दशमलव छः पाँच मेगावाट की है। तो उत्तर प्रदेश में आप देख रहे हैं कुल संस्थापित ऊर्जा कितनी है, इकतीस हज़ार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट है, जिसमें टोटल जो है तापीय ऊर्जा से कितना है पच्चीस हज़ार समथिंग है, जल से जो है पाँच सौ एक है और चार सौ चालीस परमाणु ऊर्जा का है और इसमें इकतीस में देखेंगे तो चार हज़ार चार सौ तिरासी दशमलव छः पाँच जो है मेगावाट नवीकरणीय ऊर्जा है। कुल कितनी है, इकतीस हज़ार तीन सौ सात दशमलव दो नौ मेगावाट। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी द्वारा उत्तर प्रदेश में संस्थापित संयंत्र। तो अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन एनटीपीसी द्वारा संस्थापित संयंत्र है या संयंत्र नहीं है, तो आपको मालूम होना चाहिए। तो एनटीपीसी द्वारा उत्तर प्रदेश में स्थापित संयंत्र में सिंगरौली जो कि सोनभद्र में स्थापित है, रिहंद भी सोनभद्र में है, औरैया औरैया डिस्ट्रिक्ट टांडा जो है अम्बेडकर नगर में है और दादरी गौतम बुद्ध नगर में स्थापित जो है ये राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम है। अब इसमें भी आपसे पूछा जाता है, ऊंचाहार रायबरेली में है, तो इसमें आपसे पूछा जाएगा कौन सा गैस आधारित है और कौन सा कोयला आधारित है। तो औरैया जो है ये आपका क्या है, गैस आधारित संयंत्र होगा। इसके अलावा गैस प्लस कोयला, गैस प्लस कोयला आधारित जो है दोनों, ठीक है, वो कौन है, तो दादरी। तो दादरी जो है गैस प्लस कोयला दोनों है, औरैया गैस आधारित संयंत्र है, बाकी जो बचते हैं आपकी वो कोयला आधारित संयंत्र हो जाती है। तो औरैया गैस आधारित है, दादरी गैस एवं कोयला आधारित है तथा शेष कोयला आधारित ताप संयंत्र है। अगला फैक्ट आ रहा है कि उत्तर प्रदेश की राज्य विद्युत उत्पादन निगम के ताप विद्युत संयंत्र जो कि निर्माणाधीन सहित इसमें इंक्लूड है। तो अनपरा अनपरा जो ताप विद्युत संयंत्र है या सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। यह गवर्नमेंट हो जाएंगी आपकी, एनटीपीसी द्वारा है, तो उत्तर प्रदेश राज्य के हैं ये विद्युत उत्पादन निगम के। तो अनपरा सोनभद्र में, हरदुआगंज अलीगढ़ में है, ओबरा सोनभद्र में है, परीक्षा आपका झांसी में है, परीक्षा बांध याद आ रहा होगा झांसी बेतवा नदी पर, पनकी कानपुर में है और जवाहर जो है आपका एटा में है। तो इस तरह आपने टॉपिक नंबर नाइन कंप्लीट किया, that is Uttar Pradesh की बहुउद्देशीय जो विद्युत परियोजनाएं रही है। चलिए अगला जो टॉपिक है वो उत्तर प्रदेश की खनिज संसाधन है। टॉपिक नंबर दस है। टोटल टॉपिक तैंतीस टॉपिक कवर करने हैं। उत्तर प्रदेश में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में हुई। डायस्पोर भंडारण में उत्तर प्रदेश का भारत में दूसरा स्थान है। उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना तेईस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को की गई थी। प्रथम खनिज नीति दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में आई। खनिज विकास को उद्योग का दर्जा जो है प्राप्त करने के लिए। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम का जो प्रमुख क्षेत्र है वह ललितपुर है और हीरा का प्रमुख क्षेत्र बांदा एवं मिर्जापुर है। सोनभद्र जिले में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज चूना पत्थर, पोटास, संगमरमर, पाइराइट्स, डोलोमाइट्स, कोयला, सोना आदि। ललितपुर जिले में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज तांबा है, बॉक्साइट है, सोना, पायरोफाइलाइट, लौह अयस्क, uranium, rock phosphate, granite, diaspore. Jhansi जिले में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज डायस्पोर, एस्बेस्टस, डायस्पोर है, एस्बेस्टस है, फेल्सपार हो गया, पोटास लवण है, सेल खड़ी, तो सेल खड़ी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, जिप्सम, तो यह उत्तर प्रदेश की झांसी जिले में मिलते हैं। मिर्जापुर जिले में पाए जाने वाले खनिज एंडालुसाइट है, कैल्साइट हो गया, फायर क्ले अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है, हीरा है, संगमरमर हो गए, एस-, एस्बेस्टस यहाँ भी है, चूना पत्थर है और सैंड स्टोन है। तो खासकर आपसे जो एग्जाम में पूछा जाता है अक्सर वो फायर क्ले हो गया, सैंड स्टोन और चूना पत्थर। आगे बढ़ते हैं, अगला है खनिज के बाद उत्तर प्रदेश में उद्योग। That is topic number होगा इलेवन। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानबे ईस्वी से वैश्वीकरण एवं उदारीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाने के साथ आर्थिक नीतियों के स्वरूप एवं गठन में पर्याप्त परिवर्तन हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रदेश में निवेश की आदर्श स्थितियों के सृजन हेतु विभिन्न नीतियों का निर्धारण किया है, जिनका लक्ष्य निजी क्षेत्र की सहभागिता को प्रोत्साहन देना है। उत्तर प्रदेश में विशेष आर्थिक क्षेत्र सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक स्थिति के अनुसार अधिसूचित जो एस ई जेड है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन की संख्या इक्कीस है।
सैद्धांतिक स्वीकृत प्राप्त एसईजेड की संख्या केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश में एक है। औपचारिक स्वीकृत प्राप्त एसईजेड की संख्या टोटल कितनी है औपचारिक, तो औपचारिक जो है वो चौबीस है, जबकि संचालित जो विशेष आर्थिक जोन जो क्षेत्र है ऑपरेशन यानी संचालित जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है वह टोटल कितने हैं, चौदह हैं। उद्योग क्षेत्र से संबंधित प्रमुख तथ्य जैसे कि रेल पहिया कारखाना उत्तर प्रदेश में कहाँ है, रायबरेली है। उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है, जबकि भारत का मैनचेस्टर क्या है, अहमदाबाद है। और दक्षिण भारत का जो मैनचेस्टर है आप जानते हो कोयम्बटूर को, तो भारत में तीन मैनचेस्टर हैं। प्रथम चीनी मिल उत्तर प्रदेश में प्रतापपुर देवरिया जिले में उन्नीस सौ तीन में स्थापित की गई। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है, हथकरघा है। भारत स्टील रोलिंग मिल कहाँ पर है, यह मुजफ्फरनगर में है। कानपुर जिले में स्थित प्रमुख औद्योगिक स्थापना उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड उन्नीस सौ अट्ठावन में कानपुर में स्थापित हुआ। उत्तर प्रदेश औद्योगिक सहकारी संघ यूपी का कहाँ पर है, तो यह कानपुर में उन्नीस सौ बावन में स्थापित हुआ। उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम जो कि अब प्राधिकरण हो गया है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में कानपुर में हुई। उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम कहाँ पर है, तो यह भी कानपुर में है, उन्नीस सौ चौवन में स्थापित हुआ। लखनऊ जिले में स्थित प्रमुख औद्योगिक संस्थान तो प्रादेशिक औद्योगिक व पूंजी निवेश निगम लखनऊ पिकअप उन्नीस सौ बहत्तर। स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड लखनऊ में है। अगला है कि उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स निगम लिमिटेड कहाँ पर है, यह भी लखनऊ में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई। उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड की स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ छियासठ में की गई थी। टाटा मोटर्स ट्रक प्लांट कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में, तो यह भी लखनऊ में लोकेटेड है। बढ़ते हैं आगे, अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख लघु एवं कुटीर उद्योग। तो दरी निर्माण के लिए सीतापुर है, बरेली, आगरा, अलीगढ़, इटावा, मिर्जापुर, शाहजहांपुर। गलीचा निर्माण तो आगरा, वाराणसी, भदोही, मिर्जापुर। दिया सलाई उद्योग के लिए बरेली अक्सर पूछा जाता है आपसे। सहारनपुर, प्रयागराज, मेरठ, रामपुर है। चीनी मिट्टी के बर्तन तो खुर्जा बुलंदशहर जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, इसके अलावा गाजियाबाद भी है। औषधि निर्माण की बात करोगे तो यह कानपुर, झांसी, लखनऊ, सहारनपुर, तो अक्सर एग्जाम में आपसे लखनऊ पूछ लिया जाता है। हथकरघा एवं सूती वस्त्र के लिए देखोगे तो मेरठ है, टांडा, मऊ, देवबंद, धामपुर, सिकंदराबाद, मगहर, मुबारकपुर है।
लकड़ी का फर्नीचर तो हाथरस, वाराणसी, सहारनपुर, तो लकड़ी की नक्काशी के लिए अक्सर पूछ लेते हैं आपसे सहारनपुर, बरेली। लकड़ी के खिलौने के लिए देखोगे तो लखनऊ है, वाराणसी अक्सर पूछ लिया जाता है। खेल का सामान मेरठ, आगरा, तो दोनों अक्सर पूछे जाते हैं। पीतल और कलई के बर्तन तो मुरादाबाद है, वाराणसी है, मिर्जापुर, फर्रुखाबाद, हाथरस, अतरौली, शामली, हापुड़ और बड़ौत है। वहीं पर पीतल की मूर्तियों के लिए आपका मथुरा जाना जाता है। जरी और चिकन पर गोटे का जो काम है लखनऊ, वाराणसी है, तो लखनऊ अक्सर पूछ लिया जाता है। इत्र एवं सुगंधित तेल के लिए आपका कन्नौज फेमस है, कन्नौज पूछा जाता है। गाजीपुर है, जौनपुर है, लखनऊ, प्रयागराज भी है। मिट्टी के खिलौने की बात करोगे तो ये आगरा है, गोरखपुर है। जबकि लकड़ी खिलौने का क्या देखा आपने, वाराणसी, ठीक है, और लकड़ी की नक्काशी सहारनपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योग एवं संबंधित जिले यहाँ पर देखेंगे तो बनारस लोकोमोटिव वर्क्स अक्सर पूछ लिया जाता है, तो यह मंडुआडीह वाराणसी में है। कृत्रिम अंग निर्माण लिमिटेड कानपुर में है। Bharat pumps and compressors limited Naini Prayagraj में है। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज कहाँ पर है, तो यह नैनी प्रयागराज में है। ऑप्ट्रान कैपेसिटर लिमिटेड कहाँ पर है, लखनऊ में है। उर्वरक कारखाना फूलपुर प्रयागराज में है, अक्सर ये भी पूछ लिया जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे उत्तर प्रदेश जिले, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित प्रमुख औद्योगिक संस्थान तो हिंडाल्को इंडस्ट्रीज एल्युमिनियम का रेणुकूट सोनभद्र में है। सिंगरौली कोयला खान सिंगरौली, तो ये अक्सर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीनों पूछे जाते हैं। सीमेंट कारखाना चुर्कियों में डाला है। अगला है आपका वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट प्रमुख उत्पाद संबंधित जो जिले हैं, तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना कब शुरू की गई है जानते हो, 24 जनवरी 2018 को। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत जरी जरी जरदोजी का जो काम है वो उन्नाव है, कासगंज बदायूं में होता है, चंदौली है, बरेली है, शाहजहांपुर है। गुड़ का बात करोगे तो गुड़ के लिए अयोध्या है, मुजफ्फरनगर है। कौशाम्बी केला के लिए है, बलरामपुर दाल के लिए, आंवला का प्रतापगढ़ अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है। गोंडा दाल का है। सिद्धार्थनगर काला नमक चावल महोत्सव जो होता है यहाँ पर काला नमक चावल के लिए है सिद्धार्थनगर। मूंज उत्पाद के लिए प्रयागराज है, सुल्तानपुर है, अमेठी है। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत जो इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट रहे हैं साथ ही जिले संबंधित आपने कवर किया। आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक होगा टॉपिक नंबर बारह होगा, उत्तर प्रदेश में पशुपालन एवं दुग्ध विकास। उत्तर प्रदेश तत्कालीन संयुक्त प्रांत में पशुपालन विभाग की पृथक रूप से स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में की गई थी। वर्तमान में प्रदेश की ग्रामीण अर्थव्यवस्था को और अधिक सुदृढ़ करने के उद्देश्य से विभागीय कार्यक्रमों को स्वरोजगार के माध्यम से जोड़कर कृषि के साथ पशुपालन बेहतर योगदान कर रहा है, जिसका प्रमुख जिसका प्रदेश की अर्थव्यवस्था में योगदान छः दशमलव तीन प्रतिशत है और यह दो हज़ार इक्कीस बाईस की अग्रिम अनुमान में है, जो कि चालू कीमतों पर है। जीबीए केंद्र के लिए होगा तो यहाँ पर ग्रास वैल्यू एडेड में स्टेट का हो जाएगा जी एस बी ए, तो चालू कीमतों पर है इक्कीस बाईस के अग्रिम अनुमान के अनुसार छः दशमलव तीन प्रतिशत। पशुपालन एवं दुग्ध विकास का योगदान अर्थव्यवस्था में। उत्तर प्रदेश में पशुपालन, उत्तर प्रदेश में पशुधन विकास के चार प्रमुख आयाम हैं। नंबर वन है उन्नत पशु प्रजनन, दूसरा पशु पोषण है, तीसरा पशु प्रबंधन और पशु स्वास्थ्य। तो चार हैं प्रमुख आयाम उत्तर प्रदेश में पशुधन विकास के। उन्नत प्रजनन, उन्नत पशु प्रजनन है, पशु पोषण हो गया, पशु प्रबंधन और स्वास्थ्य। बीसवीं पशुधन जो गणना रही है, बीसवीं पशु गणना 2019 संबंधी उत्तर प्रदेश के प्रमुख तथ्य हैं और यहीं से आपके एग्जाम में एक प्रश्न पूछ लिए जाएंगे। तो उत्तर प्रदेश में कुल पशु अड़सठ मिलियन जो कि देश में पहले स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में कुल गोवंशीय पशु जो है वह 19 मिलियन के साथ देश में दूसरे स्थान पर है। तो पशुधन में आप देखेंगे तो कुल पशुओं की संख्या में भी क्या है, उत्तर प्रदेश नंबर वन है। गोवंशीय पशु में भी नंबर वन है, उन्नीस मिलियन के साथ यहाँ पर दूसरे स्थान पर हो जाता है। उत्तर प्रदेश में कुल महिवंशीय महिषवंशीय जो पशु हैं बफेलोज, यह तैंतीस मिलियन के साथ देश में पहले स्थान पर हैं। उत्तर प्रदेश में बकरियां जो है चौदह दशमलव पाँच मिलियन, जो कि राजस्थान एवं पश्चिम बंगाल के बाद तीसरे स्थान पर है। तो बकरियों के मामले में सबसे ज़्यादा राजस्थान, फिर बंगाल है, उसके बाद उत्तर प्रदेश का स्थान है। वहीं पर उत्तर प्रदेश में भेड़ों की कुल संख्या एक मिलियन है। उत्तर प्रदेश में सूकरों की संख्या पॉइंट फोर वन मिलियन है। तो यह बीसवीं पशुगणना दो हज़ार उन्नीस संबंधी जो है रिपोर्ट रही है। और महत्वपूर्ण तथ्य को देखते हैं तो देश में उत्तर प्रदेश का दुग्ध उत्पादन में स्थान पहला है। उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति दूध उत्पादन उपलब्धता अनुमानित जो है वो तीन सौ सत्तासी ग्राम प्रतिदिन, वो भी दो हज़ार उन्नीस बीस के आंकड़ों के अनुसार है। उत्तर प्रदेश में सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ सात ईस्वी में सहकारी दुग्ध समिति की स्थापना कटरा इलाहाबाद में की गई थी, जिसका अब नाम प्रयागराज हो गया है। उत्तर प्रदेश दुग्ध अधिनियम कब पारित हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन फ्लड के चरण, तो उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन फ्लड का पहला चरण उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर रहा, दूसरा चरण उन्नीस सौ इक्यासी से पचासी और तीसरा चरण पचासी से छियानवे। प्रमुख उत्पादन संबंधी आंकड़े हैं उत्तर प्रदेश उन्नीस बीस के अकॉर्डिंग। तो अंडा उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में नौवां स्थान है। ऊन उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में आठवां स्थान, जबकि राजस्थान का पहला स्थान है। दुग्ध उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में पहला स्थान है। मांस उत्पादन में उत्तर प्रदेश का देश में पहला उत्पादन पहला स्थान है। मांस उत्पादन में तो मांस में पहला है, दुग्ध में पहला है, अंडा में उत्पादन में नौवां है, ऊन उत्पादन में आठवां है, राजस्थान पहला है।
तो इसी के साथ टॉपिक नंबर आपका बारह कंप्लीट होता है। टॉपिक नंबर तेरह है उत्तर प्रदेश की प्रमुख जो जनजातियां हैं, तो इसको आप सेंसस में ऑलरेडी कवर कर चुके हो, फिर भी आप यहाँ पर एक बारी कवर कर लो अच्छे से। भारत की कुल अनुसूचित जनजातियों की संख्या एक दशमलव जीरो नौ प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या का पॉइंट यहाँ पर जीरो यानी वन पॉइंट जीरो नाइन प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, जबकि वहीं पर उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में एसटी का जो पॉपुलेशन है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 पॉइंट सिक्स प्रतिशत है। तो भारत की जो पॉपुलेशन है उसका कितना है, 1.09 उत्तर प्रदेश में है, जबकि उत्तर प्रदेश की अगर तुलना करोगे उत्तर प्रदेश तो उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन का मान एक परसेंट भी नहीं है, पॉइंट सिक्स परसेंट है। राष्ट्रपति की संविधान अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश आदेश उन्नीस सौ सड़सठ के तहत उत्तर प्रदेश उत्तराखंड सहित पांच जनजातियों भोटिया, बुक्सा, जौनसारी, राजी, योमथारू को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया था उन्नीस सौ सड़सठ में उत्तराखंड सहित, क्योंकि उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग कब हुआ तो उत्तराखंड जो पहाड़ी रीजन रहा उसको अलग कर दिया गया उत्तरांचल, और उसका नाम उत्तराखंड, तो यह 9 नवंबर 2000 ईस्वी को क्या है अलग बना था। उत्तराखंड के पृथक होने के बाद वर्ष 2003 के संशोधन आदेश द्वारा 10 अन्य जनजातियों को भी अनुसूचित जनजाति का दर्जा प्रदान किया गया। आइए अब देखते हैं उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातीय समूह। तो उत्तर प्रदेश में जो है जनजातियों का प्रमुख समूह गोंड है, बुक्सा है, थारू है, राजी है, जौनसारी है, बैगा है, खरवार है। जौनसारी जनजाति की विशेषता क्या है? तो जौनसारी जनजाति उत्तर प्रदेश की होगी। इनके जो प्रमुख उत्सव हैं भिक्षु है, पांचुई और दियाई। प्रमुख नृत्य जौनसारी जनजाति द्वारा रासो, घूमसू, धी, घुंसा, शराई, अंडे, कांडे, झेला, घोड़ो तथा जंगबाजी, ये जौनसारी जनजाति के प्रमुख नृत्य हैं। अगला है आपका बुक्सा या भोक्सा जनजाति, जो कि उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रमुख तथ्य हैं इससे। तो भोक्सा या बुक्सा जनजाति जो है इसका जो प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश के कहाँ पाई जाती है, बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में। अक्सर आपको मिलाने को पूछ लिया जाता भी है। बुक्सा बोक्सा जनजाति के प्रमुख जो आराध्य हैं वो चामुंडा देवी हैं। इसका तखत देखोगे तो बुक्सा जनजाति की पंचायत का सर्वोच्च व्यक्ति जो है वो कौन होता है, तखत कहलाता है। बुक्सा जनजाति का जो संबंध है वह पटवार राजपूत घराने से है। तो यह राजपूत घराने पर पटवार राजपूत घराने से संबंध जो है बुक्सा जनजाति का है। अर्थव्यवस्था का इनका जो मुख्य आधार है बुक्सा भोक्सा जनजाति का, यह बेसिकली कृषि है। अगला है आपका सोनभद्र में पाई जाने वाली प्रमुख जनजातियां। तो सोनभद्र में पाई जाने वाली प्रमुख जनजातियां पहाड़िया है, बैगा है, पनखा है, पनिका है, अगरिया, पटारी, भुइयां, भुइन्ना है ना, भुइयां भी है, भुइन्ना भी है, चेरो आदि।
माहीगीर जनजातीय समुदाय उत्तर प्रदेश में ओबीसी सूची में शामिल है। माहीगीर जनजाति जो है ओबीसी सूची में शामिल। इनके प्रमुख जो क्षेत्र है बिजनौर जिला होगा माहीगीर का। प्रमुख जो धर्म है इनका माहीगीर जनजाति का वह इस्लाम को मानते हैं। अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार इनका मछली पकड़ना। नोट क्या है कि ज्ञातव्य है कि स्वतंत्रता पूर्व के अभिलेखों में इन्हें मुस्लिम जनजाति के रूप में अभिहित किया गया है, तथापि वर्तमान में यह भारत के किसी भी राज्य में जनजाति के रूप में अनुसूचित नहीं है। तो माहीगीर जनजाति इस्लाम धर्म को जो है वो प्रमुख मानने वाले हैं। बिजनौर जिला है, मछली पकड़ना अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है और वर्तमान में भारत के किसी भी राज्य में जनजाति के रूप में बेसिकली क्या है, अनुसूचित नहीं है। अगला है आपका थारू जनजाति। थारू जनजाति का जो निवास है वह गोरखपुर का तराई रीजन आ जाता है और थारू जनजाति का जो प्रमुख वंश है वह किरात वंश से संबंधित है। शारीरिक इनका जो संरचना है, थारू जनजाति के लोग छोटा कद है, तो थारू बेसिकली उत्तराखंड रीजन भी टच कर जाता है, वहाँ भी आपको थारू मिल जाएंगे। छोटा कद, पीला रंग और चौ चौड़ी मुखाकृति है। इनका मुख्य भोजन बेसिकली चावल है। भवन निर्माण तो ये लकड़ी के लट्ठों तथा नरकुलों से इनके अपना भवन निर्माण करते हैं। संयुक्त जो परिवार प्रथा इनमें है। शोक पर्व तो अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है कौन सी जनजाति हो दिवाली को शोक पर्व के रूप में मनाती है, तो यह थारू जनजाति है। बदला विवाह का प्रचलन इनमें है। बदला विवाह तो एक बदला विवाह है, एक होता है आपका बहु विवाह। तो बहु विवाह जो प्रचलन है आपको जौनसारी जनजाति में मिलेगा, जबकि बदला विवाह ये थारू जनजाति का है। थारू जनजाति का प्रमुख त्यौहार है बजहर और प्रमुख परियोजना थारू विकास परियोजना दो अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी को जो है प्रारंभ की गई। थारू जनजाति के लिए प्रमुख योजना है थारू विकास परियोजना। खरवार जनजाति से संबंधित तथ्य, तो खरवार जनजाति का उत्तर प्रदेश में देखोगे तो सोनभद्र है, देवरिया है, बलिया, गाजीपुर एवं वाराणसी है, जबकि इनका मूल जो निवास है वह पलामू झारखंड माना जाता है। खरवार जनजाति के प्रमुख देवता बदहुश बनसंती, दूल्हा देव, घमसान, गोरैया है। खरवार जनजाति का प्रमुख नृत्य जो है वो कर्मा है। अक्सर आपसे पूछ लिया जाता है कर्मा जो है किसका है, तो ये बेसिकली सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट से संबंधित है और खरवार जनजाति से है। खरवार जनजाति का उपजातियां हैं तो सूरजवंशी हैं, पदबंदी, दौलतबंदी, खेरी राउत, मोगती, मोझायली, गोंजू और आर्मिया आदि। प्रमुख महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं जनजातियों से संबंधित, जो कि अक्सर एग्जाम में आपसे पूछे भी जाएंगे। तो जनसंख्या के आधार पर उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जो जनजातीय समूह का क्रम है, तो उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा जनजातीय जो समूह है गोंड है, इसके बाद खरवार है, फिर थारू है और अकॉर्डिंग टू सेंसस टू इलेवन है डाटा। तो सबसे ज़्यादा बड़ा, बड़ा जो जनजातीय समूह है कौन सा सर्वाधिक? गोंड है, गोंड, फिर खरवार, फिर थारू है। थारू जनजाति के लोगों को शिक्षा प्रदान करने हेतु सरकार द्वारा महाविद्यालय की स्थापना जो की गई थी वह लखीमपुर खीरी में की गई। उत्तर प्रदेश राज्य के अनुसूचित जाति विकास निगम द्वारा दो हज़ार एक दो में लागू की गई योजना कौन सी थी? यह सैनिटरी मार्ट योजना है, जिसका उद्देश्य सिर पर मैला ढोने पर रोक के बाद बेरोजगार हुए लोगों को रोजगार प्रदान करना था। तो इस तरह आपने जनजाति समूह से जो उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजाति रहा, टॉपिक नंबर थर्टीन आपने कवर कर लिया। चलिए अगला टॉपिक है उत्तर प्रदेश परिवहन तथा संचार। प्रदेश में अवसंरचना विकास हेतु सड़क मार्गों तथा संचार सुविधाओं के विकास को प्रमुख प्राथमिकता दी जा रही है। उत्तर प्रदेश में परिवहन के प्रमुख साधन सड़क, रेल, वायु एवं जल हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम राष्ट्रीयकृत परिवहन पंद्रह मई उन्नीस सौ सैंतालीस से प्रारंभ हुआ। उत्तर प्रदेश में 2020-21 के अकॉर्डिंग कितने डाकघर हैं? तो सत्रह हज़ार छः सौ पैंसठ डाकघर हैं। कुल दूरदर्शन केंद्र तीन हैं, आकाशवाणी केंद्र तेरह हैं। सर्वप्रथम हवाई डाक सेवा उत्तर प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इलाहाबाद से नैनी से प्रारंभ हुई। उत्तर प्रदेश राज्य राजमार्ग प्राधिकरण दो हज़ार चार है। उत्तर प्रदेश में कुल सड़क मार्ग की जो कुल लंबाई वह सात सौ सत्रह हजार किलोमीटर। प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक बारह हज़ार दो सौ पैंतालीस किलोमीटर। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई की दृष्टि से देश में दूसरा स्थान रखता है। उत्तर प्रदेश से होकर गुजरने वाला सबसे जो लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है वह एनएच नेशनल हाईवे उन्नीस है, जो कि दिल्ली से कोलकाता। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में की गई थी। अगला नेक्स्ट है आपका यमुना एक्सप्रेस वे के बारे में। तो यमुना एक्सप्रेस वे की जो कुल लंबाई है वह एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच तीन सात किलोमीटर है, जो कि ग्रेटर नोएडा से आगरा तक। यमुना एक्सप्रेस वे, जिसका पूर्व नाम ताज एक्सप्रेस वे रहा, इसके अंतर्गत आने वाले जिले गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस एवं आगरा हैं। नेक्स्ट गंगा एक्सप्रेस वे, जिसकी जो कुल लंबाई वो पाँच सौ चौरानबे किलोमीटर की होगी। इसे लाभान्वित होने वाले जिले मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ एवं प्रयागराज होंगे। गंगा एक्सप्रेसवे की विशेषता क्या है कि उत्तर प्रदेश की पश्चिमी भाग यानी मेरठ को पूर्वी भाग प्रयागराज से जोड़ने हेतु प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी गई है।
अगला है आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे, जिसकी कुल लंबाई 302 किलोमीटर की है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे से लाभान्वित होने वाले जिले आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर नगर, हरदोई, उन्नाव एवं लखनऊ हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, जिसकी कुल लंबाई 341 किलोमीटर लगभग है, गाजीपुर से लखनऊ के मध्य विकसित किया गया है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। इससे लाभान्वित होने वाले जिले लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अम्बेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ एवं गाजीपुर हैं। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, जिसकी लंबाई दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सात किलोमीटर है, चित्रकूट जिले के भरतकूप स्थित गोंडा गांव से झांसी प्रयागराज राष्ट्रीय मार्ग से प्रारंभ होगा। लाभान्वित जिले चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालौन, औरैया होते हुए इटावा के कोडरेल गांव के निकट आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से जुड़ जाएगा। इसका शिलान्यास उनतीस फरवरी 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे, इसकी लंबाई इक्यानवे दशमलव तीन पाँच दो किलोमीटर है। लाभान्वित होने वाले जिले होंगे गोरखपुर, आजमगढ़, अंबेडकर नगर एवं संत कबीर नगर। निर्माण इसकी जो लागत होगी वह पाँच हज़ार आठ सौ छिहत्तर दशमलव छः सात करोड़ रुपए। विशेषता क्या है? यह गोरखपुर जिले के जैतपुर बाईपास को आजमगढ़ जिले के सलारपुर में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे से जुड़ेगा। अब उत्तर प्रदेश में रेल परिवहन की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में देश का सर्वाधिक लंबा रेल मार्ग जो कि लगभग इक्यानवे सौ किलोमीटर है, जो पूरे भारतीय रेल नेटवर्क का चौदह परसेंट है। उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर में लोकेटेड है। उत्तर प्रदेश में कुल रेल प्रभाग जो डिवीजन है वह नौ है। केंद्रीय रेल विद्युतीकरण संगठन का मुख्यालय प्रयागराज में है। प्रदेश में प्रथम रेलगाड़ी जो चलाई गई अठारह सौ उनसठ ईस्वी में इलाहाबाद से कानपुर, जिसका नाम प्रयागराज हो गया है। तो उत्तर प्रदेश में सबसे, भारत में तो अठारह सौ तिरपन में चली मुंबई टू ठाणे, लेकिन उत्तर प्रदेश में अठारह सौ उनसठ ईस्वी में प्रयागराज से कानपुर। राष्ट्र की पहली जो सेमी हाई स्पीड ट्रेन है इसका नाम है गति शक्ति। क्या नाम है? गतिमान एक्सप्रेस है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर मध्य रेलवे लाइन क्षमता उपयोग जो है लगभग डेढ़ सौ प्रतिशत है उत्तर प्रदेश का। प्रयागराज को उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय जो बनाया गया वर्ष उन्नीस वर्ष दो हज़ार तीन में बनाया गया। रेलवे की सवारी डिब्बों यानी कोच के निर्माण का जो कारखाना है उत्तर प्रदेश में वह लालगंज रायबरेली में है। भारत का सर्वाधिक लंबा रेलवे यार्ड कहाँ पर स्थित है? यह उत्तर प्रदेश में स्थित है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, मुगल सराय। उत्तर प्रदेश वायु परिवहन व अन्य तथ्य प्रमुख दिए हैं, तो इसके पहले आप जल परिवहन का देख लो।
तो सड़क परिवहन, अब जल परिवहन में क्या है? तो देश का सबसे लंबा जो राष्ट्रीय जलमार्ग है वह राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक है। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या जो कि प्रयागराज से हल्दिया तक की है और इसकी जो कुल लंबाई है वो 1620 किलोमीटर जो कि गंगा नदी से होकर गुजरती है। तो देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग जो है वह यूपी में है, ठीक है, यानी यूपी से स्टार्ट होता है, प्रयागराज से हल्दिया तक जाता है, नेशनल वाटरवे वन। आगे देखते हैं, अगला है उत्तर प्रदेश वायु परिवहन संबंधित अन्य प्रमुख तथ्य हैं, जैसे कि पैरा पैरा टूपर्स ट्रेनिंग स्कूल कहाँ पर उत्तर प्रदेश में? आगरा में है। नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र बमरौली प्रयागराज में है। भारतीय वायुसेना का एयरपोर्ट बख्शी का तालाब लखनऊ। भारतीय सेना का एयरपोर्ट झांसी एयरपोर्ट है। आदित्य बिरला ग्रुप ने निजी हवाई अड्डा जो विकसित किया है वह म्योरपुर सोनभद्र में। सामरिक महत्व का वायुसेना का जो हवाई अड्डा है यह गोरखपुर में लोकेटेड है। नेक्स्ट है फ्लाइंग स्कूल के रूप में विकसित जो एयरपोर्ट है वह बी आर अंबेडकर एयरपोर्ट मेरठ का। इंदिरा गांधी नेशनल एविएशन है अमेठी, फुर्सतगंज रायबरेली है। अलीगढ़ एयरपोर्ट है और सैफई एयरपोर्ट भी फ्लाइंग स्कूल के रूप में विकसित एयरपोर्ट है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में वायु परिवहन। तो सबसे पहले देखते हैं प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों को। तो चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अमौसी हवाई अड्डा लखनऊ, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बाबतपुर हवाई अड्डा है वाराणसी का। तो आपसे मिलान करने को पूछ लेगा, ठीक है, अमौसी हवाई अड्डा डाल देगा या चौधरी चरण सिंह आपको लखनऊ लगाना होगा। बाबतपुर हवाई अड्डा पूछ लेगा या लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो यह वाराणसी। कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कुशीनगर में। नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट जो कि निर्माणाधीन है तो जेवर गौतम बुद्ध नगर में है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि निर्माणाधीन है तो ये फैजाबाद हवाई अड्डे का उन्नयन करके जो है बनाया जा रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बाद उत्तर प्रदेश के प्रमुख हवाई अड्डे, तो बमरौली हवाई अड्डा प्रयागराज में है, चकेरी हवाई अड्डा कानपुर में, खेरिया हवाई अड्डा आगरा में, सरसावा हवाई अड्डा सहारनपुर, हिंडन हवाई अड्डा गाजियाबाद में, ललितपुर हवाई अड्डा ललितपुर में, झांसी हवाई अड्डा झांसी में होगा, महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा गोरखपुर में, आईआईटी कानपुर हवाई अड्डा, कल्याणपुर हवाई अड्डा कल्याण यानी कानपुर में होगा, आईआईटी कानपुर हवाई अड्डा कानपुर, सिंपल सी बात, कल्याणपुर पूछा जाता भी कानपुर। बरेली हवाई अड्डा बरेली में और फुर्सतगंज हवाई अड्डा अमेठी में।
अगला जो टॉपिक नंबर है वो टॉपिक नंबर है पंद्रह, उत्तर प्रदेश में कृषि। तो कृषि संबंधी उत्तर प्रदेश के प्रमुख तथ्य हैं। उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु प्रदेश हैं? नौ हैं। चकबंदी योजना उत्तर प्रदेश में कब लागू? उन्नीस सौ चौवन। किसान मित्र योजना कब की है? अठारह जून दो हज़ार एक की। ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना कब की है? दो हज़ार नौ की। किसान रथ योजना कब की है? यह दो हज़ार दस ग्यारह। उत्तर प्रदेश में ऊर्जा शहर योजना की शुरुआत वर्ष दो हज़ार आठ में हुई। किसान बही योजना उन्नीस सौ बानवे। सबसे पुरानी नहर उत्तर प्रदेश की कौन सी है? तो पूर्वी यमुना नहर अठारह सौ तीस में स्टेब्लिश। सबसे बड़ी नहर कौन सी है उत्तर प्रदेश की? शारदा नहर है। उत्तर प्रदेश में राज्य दुग्ध परिषद की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई। उत्तर प्रदेश गोकुल पुरस्कार योजना किससे संबंधित है? गोकुल पुरस्कार योजना दुग्ध उत्पादन से। उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति दुग्ध उत्पादकता दो हज़ार उन्नीस बीस के अकॉर्डिंग तीन सौ सत्तासी ग्राम प्रतिदिन है। उत्तर प्रदेश के कृषि निर्यात जोन है तो आलू के लिए आगरा है, आम के लिए निर्यात जोन सहारनपुर है और आम के लिए लखनऊ भी है। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के क्षेत्रफल एवं साधनों का प्रतिशत वार विवरण दिया है अठारह उन्नीस के अकॉर्डिंग। तो सबसे ज़्यादा जो सिंचाई है उत्तर प्रदेश में वो नलकूप ट्यूबवेल से होती है। दूसरे नंबर पर नहर है, तीसरे नंबर पर कुआं है, चौथे पर तालाब झील आदि से होती है, अदर में आ जाते हैं पॉइंट एट परसेंट। तो सबसे ज़्यादा सिंचाई किसका है? तो सबसे ज़्यादा सिंचाई का साधन यहाँ पर उत्तर प्रदेश में नलकूप है। इसके बाद देखोगे तो मक्के की सर्वाधिक जो उत्पादकता है उत्तर प्रदेश में हरदोई जिले में है। मक्के की फसल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र कहाँ पर पाया जाता है? कन्नौज में। सर्वाधिक मक्का उत्पादक वाला जिला कौन सा है? तो मक्का का सर्वाधिक उत्पादक वाला जिला बहराइच है, जबकि मक्के की सर्वाधिक उत्पादकता तो कम एरिया में ज़्यादा, इसमें हरदोई है, जबकि सर्वाधिक मक्का उत्पादक जिला कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है बहराइच में होता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में सिंचाई में जो है दो हज़ार अठारह उन्नीस से संबंधित विशिष्ट तथ्य, तो कुल सृजन योग्य सिंचाई जो क्षमता है यह तीन सौ अठहत्तर लाख हेक्टेयर है। सकल सिंचाई क्षमता का उपयोग दो सौ सत्तानवे लाख हेक्टेयर होता है। शुद्ध सिंचित क्षेत्र का शुद्ध बोए गए क्षेत्र से प्रतिशत जो है सत्तासी परसेंट है। सकल सिंचित क्षेत्रफल देखोगे तो दो सौ सोलह दशमलव आठ लाख हेक्टेयर है। वहीं पर शुद्ध सिंचित जो क्षेत्रफल है एक सौ तिरालीस दशमलव नौ लाख हेक्टेयर और शुद्ध बोया गया जो क्षेत्र है फल है वह एक सौ पैंसठ दशमलव चार लाख हेक्टेयर का है। और सर्वाधिक उत्पादन देखोगे अरहर का, तो अरहर का सर्वाधिक उत्पादन जो है आपको फतेहपुर में उत्तर प्रदेश की मिलेगा, जबकि अरहर का सर्वाधिक जो क्षेत्र मिलेगा प्रति हेक्टेयर तो सर्वाधिक क्षेत्र बांदा में होगा, सर्वाधिक उत्पादन फतेहपुर में है, जबकि उत्पादकता सर्वाधिक उत्पादकता यानी प्रति हेक्टेयर में तो इटावा में देखने को मिलेगी अरहर का। तो आपने देखा सर्वाधिक उत्पादकता मक्के की हरदोई, उत्पादन सबसे ज़्यादा बहराइच। मक्के की देखोगे तो फसल के अंतर्गत क्षेत्रवार में कन्नौज नंबर वन है। अरहर की बात करोगे तो अरहर में सबसे ज़्यादा उत्पादन फतेहपुर में, सबसे अधिक जो क्षेत्रफल देखोगे हिसाब से तो बांदा में, प्रति हेक्टेयर सर्वाधिक उत्पादकता में इटावा है अरहर का। अब उत्तर प्रदेश में रबी की प्रमुख फसलें हैं गेहूं, जौ, तंबाकू, सरसों, आलू, लाही, मटर, चना। उत्तर प्रदेश में खरीफ की कुछ प्रमुख फसलें तो खरीफ की गन्ना हो गई, कपास है, चावल है, धान, बाजरा, ज्वार। वहीं पर जायद की प्रमुख फसलों में प्याज आ जाता है, तंबाकू है, खरबूजा है, काशी फल है, ककड़ी है, तरबूज है। तो तरबूज खरबूजा दोनों जायद में आ गए। जौ, जौ से संबंधित विशेष तथ्य क्या है कि जौ की फसल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र में देखोगे तो जौ जो है आपको सर्वाधिक क्षेत्रफल के हिसाब से देखोगे तो झांसी है। प्रति हेक्टेयर सर्वाधिक यानी सर्वाधिक उत्पादकता के मामले में एटा है। सर्वाधिक जौ फसल उत्पादन में जो है वो एटा है, उत्पादकता और उत्पादन दोनों में एटा है। क्षेत्रफल के हिसाब से जो है वो झांसी का आता है जौ में, यानी सर्वाधिक जो है जितना एरिया झांसी का है जिसमें कृषि में मामले में तो जौ जो है सबसे ज़्यादा बोई जाती है, और बोया सबसे ज़्यादा, पैदा सबसे ज़्यादा हुआ एटा में ही, उत्पादन भी वही एटा में ही होता है। उत्तर प्रदेश में बाजरा की अगर बात की जाए तो बाजरा सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में बाजरा का वो आगरा में होता है। तो बाजरा आगरा, उत्पादन के मामले में बाजरा आगरा में है। क्षेत्रफल के हिसाब से बदायूं है, उत्पादकता के मामले में मैनपुरी है। उत्तर प्रदेश में चावल से संबंधित प्रमुख तथ्य, तो उत्पादन सबसे अधिक चावल का कहाँ होता है? शाहजहांपुर में होता है। उत्पादकता महोबा में है और क्षेत्रफल के हिसाब से आजमगढ़ में बोया जाता ज़्यादा। उत्तर प्रदेश में जायद की प्रमुख फसलें हो ही गईं। उत्तर प्रदेश में गेहूं से संबंधित है तो गेहूं सबसे ज़्यादा उत्पादन हरदोई में होता है। उत्पादकता जो है सबसे अधिक बागपत में है। क्षेत्रफल के हिसाब से देखोगे तो सबसे ज़्यादा बोया भी जाता है और उत्पादन भी कहाँ होता है? हरदोई में। लेकिन उत्पादकता बहुत कम निकली ज़्यादा, तो ये आपका प्रति हेक्टेयर उत्पादकता में बागपत है। ज्वार संबंधी उत्तर प्रदेश की प्रमुख तथ्य, तो ज्वार के मामले में सर्वाधिक जो उत्पादन है तो उत्पादन प्लस क्षेत्रफल, सर्वाधिक क्षेत्रफल फसल का और उत्पादन बांदा में होता है, जबकि उत्पादकता आपको सोनभद्र में देखने को मिलती है ज्वार की। अगला पेज, उत्तर प्रदेश में केले से संबंधित प्रमुख बातें हैं। तो केले की जो प्रमुख किस्में हैं, मालभोग केले की किस्म हो गई, चीनी भी केले की किस्म है, दूध सागर है, अधेश्वर है, अल्फान और चंपा, ये सभी किसके हैं? केले की प्रमुख किस्म हैं। एग्जाम में आपसे पूछ ले कि उत्तर प्रदेश में केले की प्रमुख किस्मों में से कौन सा नहीं है, अल्फान की जगह सल्फान दे दे तो आप क्या है, सल्फान हटा दोगे।
अगला तथ्य है उत्तर प्रदेश में आम से संबंधित प्रमुख तथ्य। तो प्रमुख उत्पादक आम के जो जिले हैं उत्तर प्रदेश के लखनऊ है, बरेली, मेरठ, वाराणसी, सहारनपुर आदि। प्रमुख किस्में एवं उत्पादन, तो स्टेट आम के मामले में सहारनपुर मेरठ है, लंगड़ा आम के लिए मेरठ है, दशहरी आम के लिए मलिहाबादी क्षेत्र लखनऊ है। उत्तर प्रदेश में फूलों की कृषि से संबंधित प्रमुख जिले, फूलों की कृषि से संबंधित प्रमुख जिले तो प्रयागराज है, लखनऊ है, जहां पर आपको फूलों की कृषि देखने को मिलेगी। तो प्रयागराज, लखनऊ, जौनपुर, मिर्जापुर, वाराणसी, कन्नौज। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य आपको उत्तर प्रदेश की अमरूद की प्रमुख किस्में, तो सुरखा जो है ये अमरूद की किस्म है, सुरखा अमरूद किस्म हो गई, लखनऊ उनचास या सरदार, ये सब क्या है, अमरूद की किस्म है। ललित हो गया, इलाहाबादी सफ़ेदा, ये हो गई प्रमुख किस्में अमरूद की। उत्तर प्रदेश में पान की जो है प्रमुख किस्में, पान, पान तो बनारसी पान आपने सुना ही होगा, खाई की पान बनारस वाला, तो बनारसी हो गया। इसके अलावा आप जानते हो पान जो है बेसिकली उत्तर प्रदेश का जो जिला है वो महोबा जाना जाता है, महोबा। तो यहाँ पर आपको पान की देखोगे तो बनारसी हो गया, कपूरी है, देशावरी है, कलकतिया पान, रामटेक, मगही, सांची, बंगला, तो बंगला कलकतिया मीठा है, मीठा पान, महोबा है ये पान के लिए महोबा, कपूरी, तो ये आम की प्रमुख किस्में हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे 2020-21 के चतुर्थ अग्रिम अनुमान के अनुसार प्रमुख फसलों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश की भारत में स्थिति। तो चावल के मामले में उत्तर प्रदेश में जो उत्पादन है टन में वो चतुर्थ अग्रिम अनुमान है बीस इक्कीस का, ठीक है, तो देश में स्थान दूसरा है। गेहूं के मामले में पहला स्थान है, कुल खाद्यान्न में प्रथम है, गन्ना के मामले में भी प्रथम है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य कृषि से संबंधित देखते हैं। पान का प्रयोग एवं प्रशिक्षण केंद्र उत्तर प्रदेश में महोबा में लोकेटेड है, पान के लिए प्रसिद्ध महोबा ही है। उत्तर प्रदेश का प्रमुख जो आंवला उत्पादक जिला है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, प्रतापगढ़, या आंवला में कौन से विटामिन है, है ना, विटामिन सी किससे संबंधित आंवला, तो अक्सर बार बार पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लीची उत्पादक जिले, तो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर मेरठ में लीची है। अमरूद का उत्पादन मुख्यतः जो है आपको प्रयागराज, कौशाम्बी आदि जिलों में देखने को मिलता है। आलू निर्यात जोन अभी पढ़ के आ रहे हो आगरा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की एकमात्र अफीम फैक्ट्री, तो अफीम मतलब गांजा, गांजा गाजीपुर, इस तरह थोड़ा रिलेट करना है। और प्रदेश में पुष्प इत्र, पुष्प इत्र जो बनाया जाता है कन्नौज, तो इत्र के लिए कन्नौज, पान के लिए महोबा, इस तरह आप देखते हैं, पढ़ते हैं, कई बार आप पढ़ चुके होंगे। डिटेल में आपको पढ़ना है तो UP GK youth publication by online study kingdom, बारह घंटे के मैराथन प्रश्न उत्तर plus to the point note को कवर कीजिएगा। ये चित्रात्मक प्रस्तुति का सीरीज है। और इसी के साथ टॉपिक नंबर आपने पंद्रह कृषि से संबंधित तथ्यों को कवर कर लिया चित्रात्मक प्रस्तुति के साथ। तो अभी तक पंद्रह टॉपिक कवर किए जा चुके हैं, टोटल तैंतीस टॉपिक कवर कर।
तो टॉपिक नंबर 16 है ये, उत्तर प्रदेश का इतिहास। तो ये चित्रात्मक प्रस्तुति का सीरीज चल रहा है। यदि आपको डिटेल में टू द पॉइंट साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उत्तर प्रदेश में जितने भी एग्जाम हुए हैं उनका सॉल्यूशंस व्याख्या सहित आपको मिल जाएगा। सिंपली आपको चैनल पर जाना है, होम पेज पर आपको वीडियो मिल जाएगा। 12 घंटे का मैराथन आप कवर कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को ही कवर कर लीजिए अच्छे से। तो आइए उत्तर प्रदेश का इतिहास कवर करते हैं। प्राचीन काल में गंगा के मैदान में स्थित उत्तर प्रदेश का क्षेत्र मध्य देश कहलाता था। मध्य देश जो कि आधुनिक उत्तर प्रदेश नाम है, इसमें कुरु, पांचाल, काशी, कोसल, सूरसेन, चेदि, वत्स तथा मल्ल 8 महाजनपद स्थापित थे। तो एंशिएंट हिस्ट्री में आप कवर करते हो महाजनपद, 16 महाजनपद हैं, उनमें से जो है आधे यानी 8 महाजनपद उत्तर प्रदेश में है। उत्तर वैदिक संस्कृति का मुख्य केंद्र मध्य देश था। उत्तर पश्चिम से आने वाले आक्रमणकर्ताओं के रास्ते में पड़ने के कारण तथा दिल्ली और पटना के मध्य के उपजाऊ मैदान का हिस्सा होने के कारण उत्तर प्रदेश का इतिहास उत्तर भारत के इतिहास से अभिन्न संबंध है। तो पीसीएस आर ओ आर ओ में भी पूछा जा चुका है कि उत्तर प्रदेश में जो है कितने महाजनपद थे, 16 महाजनपद में, तो याद रखना है 8। लूसेंट की बुक पहले मैंने देखी थी, वहाँ पर साथ दिया था, हो सकता कुछ अपडेट वगैरह किए हो, तो लूसेंट और कवर कर रहे हैं तो वहाँ पर साथ ही दिया, आप 8 करिएगा अच्छे से। प्राचीन काल महत्वपूर्ण बिंदु। उत्तर प्रदेश के प्राचीन काल संबंधी महत्वपूर्ण साक्ष्य हैं जो कि आप एंशिएंट हिस्ट्री में कवर करते हो, जैसे कि ताम्र पाषाणी, ताम्र पाषाणी जो संस्कृति है मेरठ और सहारनपुर से प्राप्त है। ताम्रकांस्य संस्कृति आलमगीरपुर मेरठ उत्तर प्रदेश जो कि हिंडन नदी पर है, और बड़ा गांव एवं हुलास जो कि दोनों सहारनपुर में, यहाँ से भी जो है ताम्र सांस्कृतिक ताम्रकांस्य संस्कृति के साक्ष्य देखने को मिले। पुरापाषाण का सभ्यता तो सोनभद्र, मिर्जापुर, प्रयागराज, बेलन घाटी, चंदौली, चकिया। तो यहाँ पर आपको आलमगीरपुर जो कि मेरठ, जैसे ही आप पढ़ते हो सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार आप देखते हो तो कहाँ से कहाँ तक है, उत्तर पूर्वी पश्चिमी जो छोर है, तो हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार जो यहाँ पर आलमगीरपुर दिया हुआ है, यह सबसे जो है पूर्वी विस्तार है। तो सबसे पूर्वी में आप देखोगे तो आलमगीरपुर होगा यूपी का, जो कि हिंडन नदी पर लोकेटेड। तो हिंडन नदी के किनारे हो गया आलमगीर उत्तर प्रदेश। इसके बाद सबसे जो उत्तरी है वह जम्मू कश्मीर का जो मांडा है, मांडा, तो मांडा जे एन के में है। यह किस नदी के किनारे, तो चिनाब नदी है। पश्चिमी, पश्चिमी जो छोर है यह आपका बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है और स्थल जो है वो है सुतकांगेडोर। और नदी कौन सी है, तो यहाँ पर जो है वो दाश्क नदी है। एंशिएंट हिस्ट्री में आप कवर किए होंगे। इसके बाद जो सबसे साउथ का है दैमाबाद महाराष्ट्र का है।
दैमाबाद महाराष्ट्र जो कि किस नदी पर होगा? तो ये आपका जो है नर्मदा नदी पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेलन नदी घाटी, बेलन नदी घाटी के पुरास्थलों की जो खोज एवं खुदाई है, तो खोज की अगर बात करोगे तो प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देशन में जो है इसकी खुदवाई कराई गई थी खोज। पुरास्थल जो है बेलन नदी घाटी का पुरास्थल लोहदा नाला, जहाँ से प्राप्त उपकरण है पाषाण उपकरण हो गए, एक अस्थि निर्मित मातृदेवी की प्रतिमा मिली थी बेलन नदी घाटी से। आगे बढ़ते हैं। अगला है उत्तर प्रदेश में से संबंधित मध्य पाषाणकालीन जो साक्ष्य है, तो सराय नाहर राय प्रतापगढ़ में है। यहाँ से मानव अस्थिपंजर मिले, चौदह शवाधान जिसमें मृतक का जो सिर था वह पश्चिम दिशा की ओर, तो चौदह धामाधान के साक्ष्य हो गए, मानव अस्थिपंजर है। आठ गर्त चूल्हे कहाँ से मिले हैं? तो सराय नाहर प्रतापगढ़ से। महदहा प्रतापगढ़ से क्या क्या मिले हैं? मानव अस्थिपंजर, सिल लोढ़े मिले हैं, गर्त चूल्हे मिले हैं, शवाधान एवं आवास के साक्ष्य मिलते हैं। चौपानी मांडू प्रयागराज मेजा से क्या मिला है? झोपड़ी का साक्ष्य, मिट्टी के बर्तन के साक्ष्य। दमदमा, तो दमदमा प्रतापगढ़ से इकतालीस शवाधान मिले, हड्डी ओम सिंह के साक्ष्य मिले हैं, आभूषण के और गर्त चूल्हे के। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट दिया है उत्तर प्रदेश में दो राजधानियों वाले महाजनपद, ये मल्ल है, कौशल है, पांचाल है, उत्तर प्रदेश में स्थित हैं, तो दो राजधानियों वाले महाजनपद हैं, ठीक है। एंशिएंट हिस्ट्री में आप जब डिटेल से कवर करते हो तो आपको मालूम होना चाहिए जो मल्ल है, तो मल्ल जो महाजनपद है ये जो है नौ कुलों का एक जो है गढ़संघ हुआ करता था, जो पूर्वी उत्तर प्रदेश की जैसे कि देवरिया और गोरखपुर के आसपास जो है वो विस्तृत था। गोरखपुर और देवरिया के आसपास जो रीजन रहे। तो मल्ल की बेसिकली दो शाखाएं रही हैं, दो जनपद आप कह सकते हैं, राजधानियां। तो एक की राजधानी जो हुआ करती थी वो कुशीनारा थी, आप पढ़ते हो इस एनसीईआरटी में आप डिटेल में। तो मल्ल की हो गई यानी जो कुशीनारा थी, जो कि वर्तमान में आजकल कुशीनगर या कसिया तक विस्तृत आप कह सकते हो। और दूसरी जो राजधानी थी मल्ल की वो पावा, जिसका वर्तमान में नाम देखोगे तो फाजिल नगर है। इसके बाद कौशल की आप बात करोगे तो कौशल जानते हो एक शक्तिशाली राज्य हुआ करता था, जिसमें वर्तमान टाइम में जो है आप देखेंगे तो अयोध्या है, गोंडा है, गोरखपुर, बहराइच जो रीजन है उनकी जो क्षेत्र में शामिल हो जाते हैं। तो दो राजधानियां आप पढ़ते हो तो कौशल की जो एक राजधानी थी वो अयोध्या थी, अयोध्या थी, और दूसरी जो राजधानी थी वो थी श्रावस्ती, है ना। एनसीईआरटी में आप अच्छे से कवर करते हो तो मालूम होगा आपको, जिसका नाम आजकल आधुनिक जो नाम है सहित महत के रूप में की गई है। तो दूसरी राजधानी रही है। पांचाल की बात करोगे तो पांचाल का जो बेसिकली रीजन है वो गंगा यमुना दोआब का जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है इसमें समाहित रहे, जिसमें एक रोहिलखंड आ जाएंगे।
तो बेसिकली इसमें भी आप देखेंगे तो उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल, उत्तरी पांचाल की जो राजधानी थी वो अहिछत्र, ठीक है, मिलान करने को भी आपसे पूछ लिया जाता है एग्जाम, राजधानी और महाजनपद। तो उत्तरी पांचाल की क्या हो जाएगी, अहिछत्र हो जाएगी, जो कि आज बार आजकल देखोगे जो नगर होगा आधुनिक वो रामनगर, जो कि बरेली में लोकेटेड होगा। दक्षिणी पांचाल की राजधानी, दक्षिणी पांचाल की राजधानी क्या, काम्पिल्य, ठीक है, काम्पिल्य, जो कि आपको कहाँ पर मिलेगा, फर्रुखाबाद डिस्ट्रिक्ट में, यूपी में। इसके बाद बात की जाए कुरु की, तो कुरु का जब विस्तार है मेरठ से दिल्ली तक रहा। इसकी राजधानी देखेंगे तो इंद्रप्रस्थ और हस्तिनापुर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम साक्ष्य वाला स्थल जो कि नवीनतम खोजों के आधार पर है, लहुरादेव। तो कृषि का जो प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है उत्तर प्रदेश के लहुरादेव से मिलता है। लहुरादेव कहाँ पर है, तो संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में लोकेटेड होगा। और यह आठ हजार ईसा पूर्व से नौ हजार ईसा पूर्व के मध्य चावल का साक्ष्य प्राप्त हुआ है लहुरादेव से। तो कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य या चावल का साक्ष्य पूछा जाए तो आप लहुरादेव लगाओगे आधुनिक खोज के आधार पर। मेहरगढ़, तो मेहरगढ़ जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है, गेहूं का प्राचीनतम साक्ष्य जो है यहाँ से प्राप्त हुआ है लगभग सात सौ ईसा पूर्व से। जबकि प्राचीनतम जो चावल का साक्ष्य है यह स्थल जो है कोहलाडीवा प्रयागराज जिले में बेलन नदी के तट पर स्थित, यहाँ से पैंसठ सौ ईसा पूर्व के चावल की भूसी के साक्ष्य मिले हैं ऐसा माना जाता है। तो प्राचीनतम अगर पूछा जाए आधुनिक चावल का साक्ष्य कहाँ से मिलेगा तो आप लहुरादेव जाओगे। आप पढ़ते हो घटना चक्र वगैरह आप कवर जब करते हो एंशिएंट हिस्ट्री तो आपको डिटेल में मिल जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे दोस्त, तो आधुनिक चावल साक्ष्य मिलेगा तो आप लहुरादेव लगाएंगे, प्राचीनतम साक्ष्य के लिए आप मेहरगढ़ लगाएंगे। आगे देखो आलमगीरपुर है। आलमगीरपुर जो है कपास उपजाने का साक्ष्य आलमगीरपुर से मिला है और हड़प्पाकालीन वस्तुएं जो प्राप्त हुई हैं वो आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश है। अच्छा, आप पीसीएस एग्जाम में पूछा भी गया है, जैसे कि आप पढ़ते हो मांडा, तो मांडा जो है जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। अगर पूछ लिया जाए मांडी तो मांडी यूपी में होगा, ये पीसीएस में पूछा जा चुका है। आगे देखते हैं, सोलह महाजनपदों में से आठ महाजनपद उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो संबंधित कौन होंगे उत्तर प्रदेश के आठ सोलह में से? तो आप यहाँ पर देख लो, कुरु है, पांचाल है, काशी है, कौशल है। तो कुरु, पांचाल, कौशल और मल्ल, ये दो राजधानी वाला आपने कवर कर लिए। वत्स है, चेद है, सूरसेन है। कौशल महाजनपद अवस्थिति जो है अवध रीजन होगा। उल्लेख जो है कौशल महाजनपद का उल्लेख जो है शतपथ ब्राह्मण में किया गया है। कौशल महाजनपद की राजधानी उत्तरी देखोगे तो साकेत अयोध्या और दक्षिणी जो है श्रावस्ती, जो कि श्रावस्ती में जिले कौन से है तो स्थल आधुनिक नाम।
वहीं पर मल्ल की बात करोगे तो रीजन देवरिया गोरखपुर हो जाएगा। राजधानी जो है कुशी नगर कसिया तथा पावा पडरौना। पांचाल, तो पांचाल का जो रीजन है वह बदायूं बरेली फर्रुखाबाद राजधानी। उत्तरी पांचाल जो है अहिछत्र है और दक्षिणी काम्पिल्य है। सूरसेन, तो सूरसेन की राजधानी क्या है? मथुरा है, क्षेत्र मथुरा के निकट आसपास जो है। वत्स, वत्स की राजधानी क्या है? कोशम, यानी कौशाम्बी आपको देखने को मिलता है, वर्तमान कौशाम्बी रीजन, तो कौशाम्बी ही आपको देखने को मिलेगा पेपर में मिलान करने को। प्रयागराज से समीप जो स्थल है आसपास वत्स है। तो सोलह महाजनपद उनसे संबंधित तथ्य देखिए आगे बढ़ते हैं। तो खासकर जो यूपी पीसीएस आरओ आरओ को एग्जाम देने वाले हैं उनके एग्जाम में बीस से बाईस प्रश्न पूछे जाएंगे यूपी स्पेशल, तो अच्छे से कवर कीजिए। बाकी पीसीएस प्रीलिम्स में अभी दो दो तीन साल का जो ट्रेंड आपको देखने को मिल रहा है, दो से तीन से प्रश्न ज़्यादा नहीं पूछा जा रहा है, तो प्रश्न का ट्रेंड बदल भी सकता है। तो अगर गेनिंग रेशियो के हिसाब से पढ़ाई करेंगे तो यूपी स्पेशल को आप पीसीएस वाले ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। टाइम बचता है तो आप अच्छे से रिवाइज कीजिए, लेकिन जो आर ओ ए आर ओ वाले हैं वो बिल्कुल नहीं छोड़ना है। बीस से बाईस नंबर पूछा ही जाना है। बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति और महापरिनिर्वाण तीनों संपन्न कहाँ पर हुए? वैशाख पूर्णिमा को। गौतम बुद्ध ने सर्वाधिक काल व्यतीत कहाँ पर किए थे? कौशल राज्य में। चेदी महाजनपद की राजधानी सुक्तिमती, जो कि बांदा के समीप है, तो शोथिवती या सुक्तिमती। पुष्यमित्र द्वारा किए गए दो अश्वमेध यज्ञों का साक्ष्य जो मिलता है उत्तर प्रदेश में, वह अयोध्या अभिलेख में आपको मिलता है। शुंगों, कुषाणों तथा गुप्त शासकों से संबंध अवशेष जो प्राप्त हुए थे वह अंतरजी खेड़ा से प्राप्त हुए थे। अगला फैक्ट अयोध्या के बारे में थोड़ा है, तो अयोध्या का जो प्राचीन नाम था वह था आयाजसा। क्या था? आयाजसा। अशोक द्वारा एक स्तूप का जो निर्माण है वह अयोध्या में किया गया। आदिनाथ सहित पांच तीर्थंकरों की जन्मभूमि अयोध्या है। अयोध्या में जन्मे जैन तीर्थंकरों के नाम दिए गए हैं, तो भगवान अनंतनाथ जो कि चौदहवें तीर्थंकर, भगवान सुमितनाथ पंचम तीर्थंकर, भगवान अभिनंदननाथ चतुर्थ तीर्थंकर, भगवान अजितनाथ द्वितीय तीर्थंकर और भगवान ऋषभनाथ प्रथम तीर्थंकर। जो जैन तीर्थंकरों में कौन कौन से? पहले, दूसरे, चौथे, पांचवें और चौदहवें, इनका जन्म जो है अयोध्या में हुआ। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण जैन तीर्थ स्थल। तो कौशाम्बी छठे तीर्थंकर भगवान पद्म प्रभु से संबंधित। कांकड़ी जो है यह नौवें तीर्थंकर भगवान सुविध नाथ यानी पुष्पदंत का निवास स्थल माना जाता है देवरिया में। महोबा की बात करोगे तो यह गोखर पहाड़ पर चौबीस तीर्थंकरों की प्रतिमाओं हेतु विख्यात है महोबा। वहीं पर श्रावस्ती की बात की जाए तो यह तृतीय तीर्थंकर भगवान संभवनाथ से संबंधित एवं विख्यात शोभनाथ मंदिर से संबंधित स्थल है। देवगढ़ यह जैन मूर्तियों एवं शिल्पकला हेतु तथा देवताओं के किले के रूप में विख्यात देवगढ़। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अहिछत्र की।
अहिछत्र, तो अहिछत्र से प्राप्त साक्ष्य मित्र उपाधि वाले राजाओं के सिक्के, गुप्तकालीन यमुना की एक मूर्ति की प्राप्ति अहिछत्र से। अहिछत्र शासक अच्युत समुद्रगुप्त द्वारा पराजित हुआ था। अगला है आपका कन्नौज। तो कन्नौज का पूर्व नाम क्या? कान्यकुब्ज। यहाँ से साक्ष्य जो मिले हैं, पहली बस्ती उत्तरी काले पालिशदार मृदभांड काल से कुषाण युग तक की प्राप्ति। कन्नौज पर आधिपत्य के लिए त्रिपक्षीय जो संघर्ष हुए हैं, तो राष्ट्रकूट शासकों ने, गुर्जर प्रतिहारों ने और पाल शासकों ने जो है कन्नौज पर आधिपत्य के लिए संघर्ष किए। नोट क्या है? तो कन्नौज पर सर्वाधिक समय तक गुर्जर प्रतिहारों ने शासन किया था। अगला तथ्य है कपिलवस्तु से संबंधित। तो कपिलवस्तु शाक्य गणराज्य की राजधानी बौद्ध काल के समय में थी। कपिलवस्तु का जो नामकरण है वो कपिल ऋषि का वास स्थान होने के कारण कपिलवस्तु नाम पड़ा। काशी, तो काशी का उल्लेख जो मिलता है वह अथर्ववेद में मिलता है। काशी की स्थापना दियोदास ने किया था और यह आपको महाभारत के अनुसार जानकारी मिलती है। काशी की जो राजधानी है वह वाराणसी है। बाकी काशी के बारे में आप पढ़ते हो, सबसे प्राचीन नगरी है काशी। हर्षवर्धन, तो हर्षवर्धन द्वारा जो प्रमुख आयोजन किया जाता प्रति पांचवें वर्ष, कहाँ पर? प्रयाग में। तो यह महामोक्ष परिषद का आयोजन होता था। तो हर्षवर्धन के द्वारा कराया जाता था महामोक्ष परिषद का आयोजन प्रति पांचवें वर्ष प्रयागराज में, प्रयाग में, ठीक है। हर्षवर्धन से संबंधित लेख यहाँ पर आपको ताम्र दानपत्र लेख बांसखेड़ा से प्राप्त, जो कि ब्राह्मी लिपि और संस्कृत भाषा में लिखित मिलते हैं। प्रमुख बातें हैं तो हर्ष के हस्ताक्षरों की अनुलिपि उत्कीर्ण यहाँ पर आपको मिलता है। लेख आगे देखते हैं। अगला फैक्ट है श्रावस्ती से संबंधित। तो यह व्यापारिक केंद्र हुआ करता था उत्तरापथ, दक्षिणापथ तथा मध्यपथ का श्रावस्ती। श्रावस्ती से जो अभिलेख मिले या कनिष्क के दो अभिलेख प्राप्त हुए हैं। श्रावस्ती की विशेषता क्या है? तो यहाँ पर साहूकार अनाथ पिंडक ने जेतवन महाविहार यानी श्रावस्ती में बौद्धों को अनुदान दिया। श्रावस्ती जो है आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक मक्खलीपुत्र गोशाल की यहाँ पर जन्मभूमि है श्रावस्ती। अगला फैक्ट अशोक के अभिलेख से संबंधित है। तो मिर्जापुर, मिर्जापुर से जो है जो अहरौरा अभिलेख, तो यह लघु शिलालेख है। लघु स्तंभ लेख सारनाथ एवं कौशाम्बी, राजकीय घोषणाएं लघु स्तंभ लेख पर उल्लिखित, तो यह अशोक के अभिलेख से है। महामात्रों, महामात्रों को संघ भेद रोकने का जो आदेश है वह सांची एवं सारनाथ के लघु स्तंभ लेख में मिलती है जानकारी। रानी का अभिलेख, तो यह अशोक की रानी करुआ की द्वारा दान दिए जाने का उल्लेख जो है वो मिलता है रानी का अभिलेख।
आगे देखते हैं, अगला है देवगढ़। तो देवगढ़ से संबंधित तथ्य हैं। तो देवगढ़ बेसिकली क्या है, ललितपुर उत्तर प्रदेश में मिलेगा रीजन। साक्ष्य यहाँ पर जो मिले हैं गुप्त काल के विशेष स्थापत्य और मूर्तिकला के साक्ष्य मिलते हैं देवगढ़ से। देवगढ़ में प्रमुख मंदिर है तो दशावतार मंदिर, जो कि आपसे पूछ लिया जाता है अक्सर एग्जाम में, तो दशावतार मंदिर देवगढ़ में है। विशेषता यहाँ पर क्या है, प्रमुख मंदिर दशावतार की, यहाँ पर चार मंडप वाला मंदिर है जो कि बारह मीटर ऊंचा शिखर का है, दशावतार मंदिर। अगला है उत्तर प्रदेश में भीतर गांव का मंदिर। तो भीतर गांव का मंदिर गुप्तकालीन मंदिर है और यह कानपुर में है। और मंदिर की विशेषता है कि इसका जो निर्माण हुआ केवल ईंटों से किया गया है। और इसकी विशेषता है शिखर का होना ऊंचा चबूतरा है, छत जो है इसका भीतर गांव मंदिर का वह पिरामिड के आकार का है। इसके बाद है सारनाथ। तो सारनाथ से संबंधित प्रमुख तथ्य, सारनाथ का पूर्व नाम इसीपत्तन मिगदाव, यह आपको ऋषिपत्तन मिगदाव भी देखने को मिल सकता है। सारनाथ की विशेषता क्या है, यहाँ पर भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश दिया जिसको आप धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हो। अशोक द्वारा सिंह शीर्ष स्तंभ का निर्माण सारनाथ में कराया गया, जो कि स्वतंत्र भारत के राज चिन्ह में अपनाया गया है। हुएनसांग के समय यह थेरवाद का प्रमुख केंद्र के रूप में प्रसिद्ध सारनाथ हुआ। सारनाथ में प्रमुख जो स्तूप है वह गुप्तकालीन धमेक स्तूप जो कि फाह्यान द्वारा विस्तृत उल्लेख यहाँ पर मिलता है। बढ़ते हैं अगले पेज पर। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश का मध्यकाल से संबंधित। तो आगरा से संबंधित प्रमुख तथ्य है, आगरा की स्थापना पंद्रह सौ चार ईस्वी में सुल्तान सिकंदर लोदी द्वारा की गई। इसकी जो अवस्थिति है आगरा की यमुना नदी के तट पर अवस्थित है। विशेषताएं क्या आगरा की है, तो आगरा जो है मुगल काल में शिक्षा का केंद्र हुआ करता था। नील की खेती के लिए प्रसिद्ध आगरा। सिकंदरा नामक स्थान पर अकबर के मकबरे का निर्माण हुआ। मुसम्मन बुर्ज से महिलाओं द्वारा पशु युद्ध को देखना। नूरजहां द्वारा इतमादौला के मकबरे का निर्माण आगरा में। यूरोपियन यात्री तो राल्फ फिंच एवं बर्नियर ऐसे यूरोपियन यात्री थे जो कि आगरा के वैभव की प्रशंसा की थी। अगला फैक्ट है कड़ा, जो कि प्रयागराज के निकट स्थित है कड़ा। तो कड़ा से संबंधित प्रमुख तथ्य क्या है, सल्तनत काल में एक महत्वपूर्ण इक्ता था कड़ा। देवगिरी के अभियान को प्रारंभ करने का स्थल है कड़ा। संत मलूक दास की जन्मस्थली है कड़ा। जलालुद्दीन खिलजी के समय कड़ा का सूबेदार अलाउद्दीन खिलजी हुआ करता था। और कड़ा की अवस्थिति जो है वो प्रयागराज के निकट गंगा नदी के तट पर है। और देखते हैं आगे उत्तर प्रदेश मध्यकालीन प्रमुख तथ्य। जौनपुर, तो जौनपुर की स्थापना जो की गई थी मोहम्मद तुगलक, जो कि जौना खां था नाम, तो मोहम्मद तुगलक की याद में फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जौनपुर की स्थापना की गई थी। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा अधिकार स्थापित किया गया था कोयल पर।
1545 ईस्वी में कालिंजर के सैन्य अभियान के दौरान बारूद विस्फोट से मृत्यु हो गई थी। किसकी? शेरशाह सूरी की। सरकी सल्तनत के दौरान जौनपुर को क्या कहा जाता था? सिराज ए हिंद। तो अक्सर आपसे एग्जाम में पूछ भी लिया जाता है सिराज हिंद के नाम से, तो जौनपुर है। 1613 ईस्वी में झांसी की स्थापना जो की गई थी ओरछा शासक वीर सिंह बुंदेला के द्वारा। अकबर के नवरत्नों में शामिल बीरबल बीरबल जो थे वह कालपी उत्तर प्रदेश से थे। गढ़कुंडार में खंगार राज्य की स्थापना जो की गई थी वह पृथ्वीराज के सेनानायक खेत सिंह द्वारा। अकबर ने प्रयाग की पुनः स्थापना कर उसका नाम जो रख दिया था वह इलाहाबाद था, तो अब भी अब वर्तमान में क्या कर दिया गया? प्रयागराज। लखनऊ का अंतिम जो नवाब था वह नवाब वाजिद अली शाह था। सल्तनत काल में बदायूं की स्थिति जो थी वह सर्वाधिक महत्वपूर्ण इकता हुआ करती थी। शेख निजामुद्दीन औलिया एवं इतिहासकार बदायूनी का जो संबंध था वह बदायूं से था। लखनऊ, तो लखनऊ जो है बेसिकली कथक नृत्य का केंद्र और प्रमुख जो इमारतें हैं लखनऊ में इमामबाड़ा है, भूल भुलैया है, छतर मंजिल आदि। आगे बढ़ते हैं। अगला संबंध है उत्तर प्रदेश का फतेहपुर सीकरी है। तो फतेहपुर सीकरी की क्या है? शेख सलीम चिश्ती के कारण जो है पवित्र भूमि की मान्यता है फतेहपुर सीकरी की। यहाँ पर जो है सलीम यानी जहांगीर की जन्मस्थली है फतेहपुर। 1571 से लेकर के 1585 ईस्वी तक मुगल साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी फतेहपुर सीकरी। स्थापत्य के उदाहरण यहाँ पर फतेहपुर सीकरी के क्या है? शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है, बुलंद दरवाजा लोकेटेड है, जामा मस्जिद भी है, जोधाबाई का महल है, बीरबल का महल है और पंचमहल है। ये सब फतेहपुर सीकरी में आपको मिलते हैं देखने को। मध्यकाल के बाद अब उत्तर मध्यकाल देखते हैं। उत्तर मध्यकाल से महत्वपूर्ण बिंदु संबंधित, तो अवध एवं पूर्वी उत्तर प्रदेश के जिलों पर जो शासन हुआ करता था वह अवध के नवाब का। बुंदेलखंड क्षेत्र जो स्थापित था वह मराठों के अंतर्गत स्थापित था। 1707 ईस्वी में जब औरंगजेब की मृत्यु होती है तो वहां से लेकर के सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी जो कि पलासी के युद्ध होता है, तो औरंगजेब की मृत्यु से लेकर पलासी के युद्ध तक वर्तमान उत्तर प्रदेश में स्थापित जो स्वतंत्र राज्य थे वह पांच राज्य थे। मेरठ तथा बरेली के उत्तर प्रदेश में स्थित राज्य जो था वह नाजिद खान नामक पठान नेता का था। दोआब क्षेत्र में रोहिलखंड राज्य स्थापित जो था वह रोहिलों के अंतर्गत था। मध्य दोआब का राज्य जो स्थापित था वह फर्रुखाबाद की बंगरा पठानों के अंतर्गत। आसफुद्दौला से संबंधित प्रमुख तथ्य, तो आसफुद्दौला जो कि आसफुद्दौला जो थे वह सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में शुजाउद्दौला की मृत्यु के पश्चात नवाब घोषित किए गए थे। मुहर्रम मनाने के लिए लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण करवाया था आसफुद्दौला ने। इमामबाड़ा का निर्माण किसने कराया था? आसफुद्दौला ने। साथ ही आसफुद्दौला से संबंधित तथ्य जो है वह फैजाबाद की संधि है सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी की, जो कि बनारस का क्षेत्र अंग्रेजों को सौंपा गया था फैजाबाद की संधि के तहत।
अठारह सौ आठ ईस्वी में अवध के नवाब सादत अली द्वारा अंग्रेजों को सुरक्षा की गारंटी हेतु जो सौंपे गए क्षेत्र रहे हैं वह है कानपुर, इटावा, एटा, गोरखपुर, रोहिलखंड, इलाहाबाद और फतेहपुर। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में आसफुद्दौला की मृत्यु के पश्चात अवध का जो नवाब बना था वह सादत अली था सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। अठारह सौ तीन ईस्वी में मराठों को पराजित करके अलीगढ़ एवं आगरा पर जो अधिकार कर लिया था वह लॉर्ड लेक था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एवं उत्तर प्रदेश, तो अठारह सौ सत्तावन से संबंधित उत्तर प्रदेश इतिहास से संबंधित जो प्रमुख तथ्य हैं, तो मंगल पांडे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित, तो विद्रोह जो था वो बैरकपुर कलकत्ता की चौंतीसवीं देसी सैनिक छावनी में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को हुआ था विद्रोह। निवासी जो थे मंगल पांडे वो बलिया उत्तर प्रदेश के रहे हैं। और इस समय जो है गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग रहे हैं। विरोध जो किया था मंगल पांडे ने वो एनफील्ड राइफलों के लिए नए प्रकार के कारतूसों के प्रयोग हेतु विरोध किया था। इसके बाद इनको फांसी जो होती है वो आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को बैरकपुर में और लेफ्टिनेंट हेनरी बाग पर गोली चलाने हेतु फांसी दी जाती है। अगला संबंधित तथ्य मेरठ से प्रमुख तथ्य है, तो अठारह सौ सत्तावन से जो है विद्रोह का जो प्रारंभ होता अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वह दस मई अठारह सौ सत्तावन को। इसके बाद ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को जो क्रांतिकारी रहे दिल्ली पहुंचते हैं, बहादुर शाह द्वितीय के नेतृत्व में दिल्ली पर जो है वो अधिकार करते हैं, जो कि आप डिटेल में एंशिएंट जब जो आप ट्वेल्थ वाली जो आप पढ़ते हो आधुनिक भारत का इतिहास आप पूरा डिटेल में पढ़ते हो, यहाँ पर चित्रात्मक प्रस्तुति है, बस एक फैक्ट के रूप में आप देखते चलिए, है ना। बाकी आप पढ़ते हो तो बहादुर शाह द्वितीय जो है दिल्ली में आराम कर रहे होते हैं, वहाँ पर भी पहुँचते हैं क्रांतिकारी लोग और उनकी अगुवाई में जो है दिल्ली पर जो है अधिकार करते हैं। आगे देखिए नोट क्या दिया हुआ है। नोट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो विस्तार है इटावा, मैनपुरी, एटा, मथुरा, शाहजहांपुर, बदायूं, आजमगढ़, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, बाराबंकी, वाराणसी, फतेहपुर, हाथरस आदि छोटे छोटे नगरों एवं कस्बों तक भी हो गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो स्थान नेतृत्वकर्ता अक्सर आपसे पूछ लिया जाता है, मिलान करने को भी देते थे एग्जाम में। तो बरेली से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व खान बहादुर खान किया, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ से बेगम बेगम हजरत महल, कानपुर की बात करोगे तो नाना साहब यानी नाना धोधोपंत, फैजाबाद से मौलवी अहमद उल्लाह शाह, इलाहाबाद से लियाकत अली ने नेतृत्व किया था। लखनऊ की थोड़ा डिटेल में देखोगे तो लखनऊ का नेतृत्व आप पढ़ के और बेगम हजरत महल ने किया। और यहाँ पर जो परिणाम रहा जो कि आप जानते हो, विद्रोह के दमन करता तो रहे हैं, क्रांति को जो दबाया वो कैंपबेल रहे, तो कैंपबेल द्वारा इक्कीस मार्च अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को लखनऊ पर पुनः कब्जा कर लिया गया।
कानपुर की बात करोगे तो कानपुर में जो है, कानपुर से जो नेतृत्व किया था वह नाना साहब द्वारा। नवंबर अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहियों द्वारा जनरल विंडहम को पराजित किए जाने से संबंधित रहा और विद्रोह को दबा यहाँ पर भी जो है कॉलिन कैंपबेल द्वारा जो है विजित किया गया। 6 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह को दबा दिया गया। तात्या टोपे तो अक्सर एग्जाम इनसे पूछ लिया जाता है मूल नाम इनका, तो तात्या टोपे का मूल नाम रामचंद्र पांडुरंग रहा। रणनीति इनकी जो थी वह गनीमी कावा रणनीति थी। तो एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि गनीमी कावा रणनीति या छापामार रणनीति की संबंधित कौन है, तो तात्या टोपे, रामचंद्र पांडुरंग। इनको फांसी जो है अठारह अप्रैल अठारह सौ उनसठ ईस्वी को हो गई। आगे बढ़ते हैं, प्रमुख तथ्य देखते हैं। महारानी लक्ष्मीबाई के विरुद्ध आक्रमण का नेतृत्व करने वाला जो अंग्रेज था जनरल ह्यूरोज था। जून अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में इलाहाबाद पर पुनः अधिकार जो कर लिया गया था वो कैप्टन नील द्वारा। संयुक्त प्रांत जिसका वर्तमान में नाम उत्तर प्रदेश है, तो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में स्थानीय जनता ने भाग लेना प्रारंभ किया था। तो अगस्त अठारह सौ सत्तावन को महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा द्वारा कंपनी के हाथों से सत्ता ब्रिटिश क्राउन द्वारा अधिकृत कर लिया गया था, तो एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं उत्तर प्रदेश का आधुनिक इतिहास। पढ़ते हैं अलीगढ़ के बारे में। तो अलीगढ़ तो सर सैयद अहमद खां द्वारा अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मोहम्मडन एंग्लो एयर ओरिएंटल विद्यालय की स्थापना, जिसका अब आज नाम क्या हो गया है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय। तो इसका पहले जब नाम हुआ, इसकी स्थापना किसने की थी, सर सैयद अहमद खां द्वारा अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। उस समय नाम क्या था, मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल विद्यालय, जिसका आधुनिक नाम अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है। इनके द्वारा मुस्लिमों की स्थिति सुधारने के लिए अलीगढ़ आंदोलन का संचालन भी किया गया था सर सैयद अहमद खां द्वारा। अगला फैक्ट दिया गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन जो कि बम्बई में हुआ था, तो उत्तर प्रदेश से शामिल जो प्रतिनिधि थे इसमें इसमें शामिल होने वाले प्रतिनिधि में देखोगे तो गंगा प्रसाद वर्मा, प्राणनाथ पंडित, मुंशी ज्वाला प्रसाद, लाला बैजनाथ, बाबू जमुना दास, बाबू शिव प्रसाद चौधरी, रामकली चौधरी और जानकीनाथ घोषाल। तो यह उत्तर प्रदेश के प्रमुख जो शामिल प्रतिनिधि रहे प्रथम जो अधिवेशन हुआ था, ठीक है, अठारह सौ पचासी। बाकी आप डिटेल में पढ़ते हो। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो दूसरा अधिवेशन हुआ वो कलकत्ता में अठारह सौ छियासी ईस्वी में हुआ। सार्वजनिक सेवाओं से जुड़े प्रश्नों पर विचार करने हेतु गठित सत्रह सदस्यीय जो समिति रही, तो यहाँ पर इस समिति में उत्तर प्रदेश से पांच सदस्य शामिल थे। इसमें गंगा प्रसाद वर्मा, प्राणनाथ, हामिद अली, नवाब रजा अली खान, मुंशी काशी प्रसाद।
शामिल रहे हैं पांच सदस्य उत्तर प्रदेश के। अगला फैक्ट दिया गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में हुए कुछ प्रमुख अधिवेशन एवं उनके अध्यक्ष। तो उत्तर प्रदेश का इतिहास से संबंधित आपको आर ओ ए आर ओ में दो से तीन प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं और पीसीएस में अगर पूछ भी लेंगे तो एक प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो उत्तर प्रदेश में कुछ प्रमुख अधिवेशन हुए हैं, यहाँ पर अगर आप देखेंगे मेरठ, तो मेरठ में 1946 में हुआ जिसकी अध्यक्षता आचार्य जे बी कृपलानी ने किया। बनारस, तो बनारस अधिवेशन 1905 का रहा है जिसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने किया। कानपुर, तो कानपुर जो है 1925 में जिसकी अध्यक्षता श्रीमती सरोजिनी नायडू ने किया था। तो गांधी जी के बाद वाला 1924 गांधी जी का बेलगाम में रहा, एक ही बार की थी अध्यक्षता। आगे देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में उनकी अध्यक्ष लखनऊ में हुआ, तो लखनऊ में यहाँ पर देख रहा थे तीन बार ही हुआ है। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में रमेश चंद्र दत्त द्वारा जो है की गई अध्यक्षता। 1916 अंबिका चरण यानी एसी जो मजूमदार रहे अंबिका चरण मजूमदार ने अध्यक्षता की। 1936 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसके बाद इलाहाबाद में या प्रयागराज वर्तमान नाम, तो यहाँ पर भी आपको तीन अधिवेशन देखने को मिले। अठारह सौ अट्ठासी में जॉर्ज यूल ने किया, अठारह सौ बानबे में डब्ल्यू सी बनर्जी और 1910 ईस्वी में सर विलियम वेडरबर्न। बढ़ते हैं आगे। बाकी एमसीक्यू यदि आपको करना है तो 12 घंटे वाली मैराथन कवर कीजिए, पूरा आपको उत्तर प्रदेश से विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न डिटेल में मिल जाएंगे व्याख्या सहित। अगला फैक्ट दिया गया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष 1916 का जो अधिवेशन रहा लखनऊ में, तो इसकी विशेषता क्या थी? कांग्रेस और मुस्लिम लीग का अधिवेशन रहा है, तो एक साथ जो है वो मिल गए थे मुस्लिम लीग और कांग्रेस। कांग्रेस लीग का समझौता हुआ, अध्यक्ष यहाँ पर एसी मजूमदार रहे हैं। कांग्रेस के प्रांतीय सम्मेलन में शामिल प्रमुख नेता हैं जो प्रांतीय सम्मेलन रहा, तो मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू, मौलाना हसरत मोहानी, जवाहरलाल नेहरू, हकीम अजमल खान, स्वामी श्रद्धानंद। नोट क्या है कि अक्टूबर 1920 ईस्वी में उत्तर प्रदेश कांग्रेस का प्रांतीय जो सम्मेलन रहा वह डॉक्टर भगवान दास की अध्यक्षता में मुरादाबाद में आयोजित किया गया था। और जो मुरादाबाद में आयोजित किया गया था 1920 में अक्टूबर में कांग्रेस का प्रांतीय सम्मेलन, तो डॉक्टर भगवान दास की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। और इसमें जो शामिल प्रमुख नेता रहे कौन कौन? मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, महात्मा गांधी, मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू, मौलाना हसरत मोहानी है, जवाहरलाल नेहरू, हकीम अजमल खान और स्वामी श्रद्धानंद। आगे बढ़ते हैं दोस्त। असहयोग आंदोलन है, ठीक है, और चौरी चौरा, चौरी चौरा संबंधित देख लो तथ्य। तो चौरी चौरा जो घटना आप जानते हो, ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश में घटित 4 और फरवरी 1922 को प्रसिद्ध जो घटना है वो भीड़ द्वारा एक पुलिस स्टेशन को जला दिया जाना, जिसमें 23 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हुई थी। चौरी चौरा घटना की विशेषता क्या रही कि 12 फरवरी 1922 को गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा की गई चौरी चौरा घटना के बाद। तो 4 फरवरी को घटना घटित होती है। और घटना घटित जानते हो जब आप डिटेल में जब पढ़ते हो आधुनिक भारत का इतिहास, तो आपको पता चल जाता कोई घटना घटित हो और जो है जिसमें अंग्रेजों को मौका मिले लाठीचार्ज वगैरह अपना शुरू करें सब, क्योंकि गांधी जी का उधर चल रहा था मूवमेंट नॉन कोऑपरेटिव असहयोग आंदोलन, वायलेंस का इंतजार कर रहे थे। तो गांधी जी बोले ना, अब हम समाप्त करते हैं अपना आंदोलन। तो 12 फरवरी 1922 को गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा की गई। असहयोग आंदोलन के दौरान काशी विद्यापीठ से राष्ट्र रत्न शिवप्रसाद गुप्ता द्वारा स्थापित काशी विद्यापीठ की स्थापना हुई। अवध प्रांत के किसानों द्वारा गैर कानूनी उगाही के विरुद्ध आंदोलन भी हुआ असहयोग आंदोलन के दौरान। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट है लखनऊ के संबंध में प्रमुख तथ्य है। तो अगस्त 1928 ईस्वी को सर्वदलीय सम्मेलन का आयोजन लखनऊ में किया गया, जहां पर राजा महमूबा महमूदाबाद के भव्य महल के बाग में आयोजन हुआ था। नवंबर 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन का लखनऊ में बहिष्कार जो किया गया, जिसका नेतृत्व पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 ईस्वी में की गई, जिसकी अध्यक्षता जिसके अध्यक्ष जो रहे सी आर दास रहे, चितरंजन दास। स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में इलाहाबाद में की गई, जिसका वर्तमान नाम प्रयागराज है। और स्थापना में जो शामिल रहे हैं सी आर दास और मोतीलाल नेहरू रहे हैं। और अध्यक्ष कौन? सी आर दास और महासचिव मोतीलाल नेहरू। तो पीसीएस वगैरह में कई बार पूछा गया स्वराज पार्टी के महासचिव या अध्यक्ष कौन रहे स्थापना के टाइम। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से संबंधित प्रमुख तथ्य हैं। तो प्रथम गोल जो प्रथम सम्मेलन रहा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का, यह कानपुर में दिसंबर 1925 में रहा, जिसकी अध्यक्षता पेरियार ने की। और स्थापना जो है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की वह सितंबर 1924 ईस्वी में जो है, जो एक पत्रकार रहे सत्य भक्त द्वारा जो है की गई भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना। अगला तथ्य है उत्तर प्रदेश किसान सभा 1918। तो उत्तर प्रदेश किसान सभा 1918 की स्थापना हुई थी 1918 में उत्तर प्रदेश किसान सभा की। इसमें जो सदस्य रहे हैं गौरी शंकर मिश्र रहे, मदन मोहन मालवीय और इंद्र नारायण द्विवेदी। तो एग्जाम में पूछ ले कि उत्तर प्रदेश किसान सभा की स्थापना जो 1918 में हुई थी, निम्नलिखित में से कौन सदस्य शामिल नहीं था? तो तीनों में चार नाम होंगे, तीनों को आप एलिमिनेट करना, जो बचेगा उसको आंसर कर देना। इस तरह एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है आपका एका आंदोलन। एका आंदोलन एका आंदोलन स्थान कहाँ पर है? यह लखनऊ के समीपवर्ती क्षेत्र में वर्ष 1920-22 के मध्य जो है एका आंदोलन हुआ। एका आंदोलन का नेतृत्व मदारी पासी ने किया था। एका आंदोलन का विस्तार सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, हरदोई, फतेहपुर, फर्रुखाबाद तक रहा। एका आंदोलन का उद्देश्य किसानों के बीच सांप्रदायिक एकता को बनाए रखना तथा जमींदारों के शोषण का विरोध करना था। नेक्स्ट है करबंदी आंदोलन। तो करबंदी जो आंदोलन हुआ था, जिसका नेतृत्व जवाहरलाल नेहरू ने किया था इलाहाबाद में। इसके सहयोगी जो सदस्य रहे जयप्रकाश नारायण, साथ ही साथ लाल बहादुर शास्त्री।
अगला फैक्ट आपसे संबंधित यहाँ पर जो है वह हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन है। हिंदुस्तान एचआरए की जो स्थापना है 1924 ईस्वी में कानपुर में की गई थी। इसका नेतृत्व चंद्रशेखर आज़ाद ने किया। इसमें सदस्य जो शामिल रहे हैं सचिंद्र नाथ सान्याल, योगेश चंद्र चटर्जी, रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी इत्यादि। ये एक एचआरए है, दूसरी एचएसआरए भी है, तो एचएसआरए भी देख लो। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन है। इसकी स्थापना 1928 ईस्वी में फिरोज शाह कोटला मैदान दिल्ली में की गई और जिसमें भगत सिंह की सलाह पर एचएसआरए में सोशलिस्ट शब्द जो है जोड़ा गया। इसका उद्देश्य रहा है भारत में एक समाजवादी गणतंत्रवादी राज्य की स्थापना करना। चंद्रशेखर आज़ाद से संबंधित तथ्य, जो चंद्रशेखर आज़ाद की जो मृत्यु है 27 फरवरी 1931 ईस्वी को शहादत स्थल अल्फ्रेड पार्क जो कि प्रयागराज इलाहाबाद में है, जिसका नाम चंद्रशेखर आज़ाद पार्क, तो पुलिस से मुकाबला करते हुए स्वयं को गोली मारकर शहीद हुए थे 27 फरवरी 1931। आगे देख लेते हैं, संयुक्त प्रांत में जो समाजवादी दल का नेतृत्व करता थे वह कमलन पति त्रिपाठी और तारापद भट्टाचार्य संपूर्णानंद। तो ये संयुक्त प्रांत में समाजवादी दल का नेतृत्व करता रहे हैं संपूर्णानंद, कमलापति और तारा पद भट्टाचार्य। इसके बाद है इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग। तो इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू ने की थी। अखिल भारतीय किसान सम्मेलन, तो अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का आयोजन वर्ष 1936 ईस्वी में लखनऊ में रहा। अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का नेतृत्व करता रहे हैं प्रोफेसर एन जी रंगा। तो ये आपकी पीसीएस में पूछा जा चुका है। तो प्रोफेसर एन जी रंगा महासचिव रहे हैं। इंदुलाल कन्हैया लाल याज्ञिक जो है स्वामी सहजानंद सरस्वती अध्यक्ष रहे हैं। तो अखिल भारतीय किसान सम्मेलन कहाँ? लखनऊ में। कब? 1936 में। अध्यक्षता किसने? स्वामी सहजानंद। महासचिव प्रोफेसर एन जी रंगा और इसमें शामिल इंदुलाल कन्हैयालाल याज्ञिक भी थे। अगला फैक्ट है आपका आधुनिक भारत के संदर्भ में उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रमुख तथ्य हैं। और इससे पहले जो है यहाँ पर आपको एक फैक्ट छूट रहा है, that is Kakori कांड। तो काकोरी कांड देख लीजिए। काकोरी जो है कांड का नाम आप जानते हो बदल दिया गया है। अब ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। 9 अगस्त 1925 को लखनऊ के निकट काकोरी में क्रांतिकारियों ने ट्रेन डकैती कर सरकारी खजाने को लूटा। इसमें शामिल जो रहे हैं बेसिकली आप जानते हो ये चारे जो कि कानपुर में स्थापना हुई थी 1924 में। कांड में शामिल व्यक्तियों कांड से संबंधित सजा, तो कांड की जगह हो गया क्या? Train action. राम प्रसाद बिस्मिल फांसी जिनको गोरखपुर में मिली, अशफाक उल्ला खां फांसी फैजाबाद, राजेंद्र लाहिड़ी फांसी गोंडा में, रोशन सिंह को फांसी नैनी इलाहाबाद में मिला, रामप्रसाद खत्री दीर्घकालीन कारावास दिया गया, मन्मथनाथ गुप्त को दीर्घकालीन कारावास मिला। इस कांड में क्रांतिकारियों की तरफ से मुकदमा चंद्रभान गुप्त ने लड़ा और श्री गुप्त बाद में 7 दिसंबर 1960 से 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे हैं।
बढ़ते हैं आगे अगले पेज पर। अगला फैक्ट है आधुनिक भारत के संदर्भ में उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रमुख तथ्य हैं। तो 9 अप्रैल 1938 ईस्वी को गांधी जी द्वारा मद्य निषेध को सर्वप्रथम लागू करने के लिए चुने गए जिले जो रहे हैं एटा एवं मैनपुरी रहे हैं। स्वतंत्र शासन की स्थापना की घोषणा जो की गई थी वो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के छात्रों के द्वारा की गई थी। राष्ट्रीय सरकार का गठन सर्वप्रथम जो किया गया था वह बलिया में किया गया था। अक्सर एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है, जिसका नेतृत्व किया था चित्तू पांडे। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संयुक्त प्रांत में कांग्रेसी सरकार का जो गठन हुआ वह पंडित गोविंद बल्लभ पंत के नेतृत्व में हुआ, जो कि उत्तर प्रदेश की क्या है पहले मुख्यमंत्री भी। आगे बढ़ते हैं। अगला जो फैक्ट दिया गया है वह परीक्षा उपयोगी तथ्य है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में उन्नीस सौ सैंतालीस तक कुल अधिवेशन जो हुए कितने? नौ। अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में इलाहाबाद की कांग्रेस अधिवेशन में रुकावट डालने का जो प्रयत्न किया था गवर्नर ऑकलैंड काल्विन ने। अक्टूबर उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में आगरा में हुए उत्तर प्रदेश कांग्रेस सम्मेलन में ब्रिटेन के ब्रिटेन के जो युवराज रहे प्रिंस ऑफ वेल्स की भारतीय यात्रा के बहिष्कार का जो निर्णय लिया गया था मौलाना हसरत मोहानी की अध्यक्षता में। खिलाफत कमेटी की बैठक में खिलाफत आंदोलन के प्रस्ताव को जो पास किया गया था वह जून उन्नीस सौ बीस ईस्वी में इलाहाबाद में। लखनऊ के निकट काकोरी में क्रांतिकारियों ने ट्रेन डकैती पर कर सरकारी खजाने की जो लूट लिया, यानी काकोरी जो ट्रेन एक्शन हुआ यह नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश का नामकरण से संबंधित। अंग्रेजी राज्य की स्थापना के प्रथम चरण में यह प्रांत अवध की अतिरिक्त बंगाल प्रेसिडेंसी का एक हिस्सा था और इसे सुविधानुसार पश्चिमी प्रांत के नाम से जाना जाता था। अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में आगरा प्रेसिडेंसी का निर्माण कर इसे बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग कर दिया गया। तो अठारह सौ छत्तीस ईस्वी में इसका नाम उत्तर पश्चिमी प्रांत, जिसका मुख्यालय आगरा हुआ करता था। इसके बाद अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में आगरा से मुख्यालय ट्रांसफर कर दिया जाता है इलाहाबाद। फिर अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में उत्तर पश्चिमी प्रांत का नाम बदल दिया जाता है, उत्तर पश्चिमी कर दिया जाता है। उत्तर पश्चिमी प्रांत से नाम क्या कर दिया जाता है? उत्तर पश्चिमी प्रांत प्लस आगरा और अवध इसी में इंक्लूड कर दिया जाता है। फिर इसके बाद अठारह सौ सतहत्तर के बाद आता है उन्नीस सौ दो और उन्नीस सौ दो ईस्वी में उत्तर पश्चिमी प्रांत आगरा और अवध से नाम बदलकर आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत कर दिया जाता है। फिर आता है उन्नीस सौ सैंतीस और उन्नीस सौ सैंतीस में इसका नामकरण हो जाता है संयुक्त प्रांत, जिसका मुख्यालय लखनऊ हो जाता है। इसके बाद वर्ष आता है उन्नीस सौ पचास आज़ादी के बाद का, तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को उत्तर प्रदेश का जो है गठन हो जाता है। तो उत्तर प्रदेश राज्य का गठन चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, इसलिए वर्ष दो हज़ार अठारह से जो है वो चौबीस जनवरी को आप क्या है हर साल उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में भी मना रहे हो। तो ये हो गए उत्तर प्रदेश नामकरण से संबंधित प्रमुख तथ्य। अगला है उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रमुख तथ्य है। तो उत्तर प्रदेश दिवस का प्रारंभ चौबीस जनवरी दो हज़ार अठारह।
उत्तर प्रदेश गणतंत्र राज्य कब घोषित हुआ? 26 जनवरी 1950 को, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को क्या है, संविधान लागू हुआ। राजधानी लखनऊ, तो राजधानी लखनऊ कब बनी? तो इलाहाबाद जो है पहले हुआ करता था लखनऊ, तो इलाहाबाद से लखनऊ कब कर दिया गया राजधानी? 2 नवंबर 1925 ईस्वी को। उसके बाद आप जानते हो उत्तर प्रदेश से अलग हो गया, उत्तरांचल के तौर उत्तराखंड का गठन कर दिया गया 9 नवंबर 2000 ईस्वी को, सत्ताईसवें राज्य के रूप में उत्तराखंड बन गया उत्तर प्रदेश से अलग होकर के। तो इसी के साथ आपका पूरा उत्तर प्रदेश से संबंधित जो इतिहास से संबंधित फैक्ट रहा, ऐतिहासिक फैक्ट आपने कवर कर लिया। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक रहा है उत्तर प्रदेश इतिहास से संबंधित, जो कि आपको एग्जाम देखने को मिलेंगे ही, एक प्रश्न ही मिले चाहे। अगला जो टॉपिक है वो आपका उत्तर प्रदेश पर्यटन, टॉपिक नंबर सत्रह होगा। चलिए अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर है सत्रह। टोटल कितने कवर कर रहे हैं? तैंतीस टॉपिक। तो सोलह नंबर टॉपिक इतिहास को आपने कवर कर लिया, उत्तर प्रदेश ऐतिहासिक तथ्य। अब पर्यटन से संबंधित तथ्यों को कवर करते। योगों की प्राचीन परंपरा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में बहुत से ऐसे स्थल हैं जिनका धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व है। बहुत से ऐसे स्थल भी हैं जिन्हें तीर्थ नहीं कहा जा सकता, परंतु ऐतिहासिक और पर्यटन की दृष्टि से उनका बड़ा महत्व है। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विभाग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी। मैत्रीय परियोजना का संबंध किससे है? तो मैत्रीय परियोजना का संबंध बौद्ध स्थलों के विकास हेतु है। पर्यटन संबंधी पेइंग गेस्ट योजना उत्तर प्रदेश में कब शुरू हुई? यह वर्ष उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी में। उत्तर प्रदेश का पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई? तो उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। उत्तर प्रदेश में पर्यटन निदेशालय की स्थापना कब हुई है? वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब मिला है? तो प्रथम पर्यटन नीति वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे के तहत। उत्तर प्रदेश की नई पर्यटन नीति कब की है? तो वर्ष 2018 चल रही है। माननीय कांशीराम पर्यटन प्रबंध संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? यह लखनऊ में है, चिन्हाट में। बढ़ते हैं आगे। अगला है उत्तर प्रदेश की जो स्थल हैं यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल स्मारक। तो यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाले स्मारक जो है उन्नीस सौ तिरासी में ताजमहल को शामिल किया गया। उन्नीस सौ तिरासी में आगरा किला को भी शामिल किया गया। तो आगरा किला और ताजमहल यूनेस्को की विश्व धरोहर स्मारक में शामिल हैं। तो ताजमहल, आगरा का किला और फतेहपुर सीकरी को उन्नीस सौ छियासी में। इसके अलावा यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक अमूर्त, तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल धरोहर एक तो वर्ष 2008 में रामलीला को शामिल किया गया और कुंभ मेला की जो कि लेटेस्ट है 2017 में शामिल किया गया है। तो यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल 2018 में रामलीला और दो दो हज़ार आठ में रामलीला है और 2017 में कुंभ मेला है। और तीन जो है वो स्मारक हैं विश्व धरोहर सूची में। तिरासी में जो है आगरा का किला हो गया और ताजमहल है वो फतेहपुर सीकरी को उन्नीस सौ छियासी में। इसके बाद उत्तर प्रदेश की जो हेरिटेज आर्क यहाँ पर देख पा रहे हैं, आगरा आप देख पा रहे हैं, लखनऊ हो गया, वाराणसी है, ठीक है। तो आगरा, लखनऊ और वाराणसी। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक तत्व, यानी आपका ये टॉपिक नंबर हो जाएगा अट्ठारह, तैंतीस टॉपिक कवर करने। तो अट्ठारह नंबर टॉपिक क्या है? उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक तत्व। उत्तर प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान हैं। उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी की स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में की गई थी। इसके बाद उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई, जिसका पूर्व नाम उत्तर प्रदेश संगीत नाट्य भारती था उन्नीस सौ तिरसठ में। उत्तर प्रदेश में कुषाण एवं गुप्त युगीन संस्कृति का एकमात्र संग्रहालय कहाँ पर है? मथुरा में है। भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना 1975 में लखनऊ में की गई। राष्ट्रीय कथक संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? लखनऊ में है। जनजाति एवं लोक कला संस्कृति संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर? लखनऊ में। तबला एवं सितार का जो आविष्कार किया वह उत्तर प्रदेश की अमीर खुसरो ने। कला एवं शिल्प महाविद्यालय कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश का कला एवं शिल्प महाविद्यालय लखनऊ में 1911 में स्थापित किया गया। उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार कहाँ पर है? यह लखनऊ में है। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इलाहाबाद में स्थापित हुआ और उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में लखनऊ स्थानांतरित कर दिया गया। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में राजकीय अभिलेखागार कहाँ पर है? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है और उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में संस्थापित हुआ। उत्तर प्रदेश जैन विद्या शोध संस्थान कहाँ पर है? तो यह लखनऊ में है। उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब हुई है? चलचित्र, तो उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई, जब भारतीय नाट्य अकादमी भी हुई थी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में। इसके बाद उत्तर प्रदेश में भारतीय कला भवन की स्थापना उन्नीस सौ बीस ईस्वी में वाराणसी में हुई। भारत खंड संस्कृत विश्वविद्यालय भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय कब? 2022 में। और इसका जो पूर्व नाम था वो मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक थी और 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। तो मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक की स्थापना 1926 में हुई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में नाम बदल कर इसका भारत खंडी संगीत संस्थान रखा गया था उन्नीस सौ छाछठ में। वर्तमान में इसको जो है भारत खंडी संस्कृत विश्वविद्यालय का दर्जा मिल गया अब 2022 में। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट संबंधित है उत्तर प्रदेश के जो उत्सव महोत्सव एवं उनसे संबंधित जिले हैं। तो उत्तर प्रदेश में सरधना महोत्सव मेरठ में होता है। झांसी महोत्सव जो कि आयुर्वेद महोत्सव है तो ये झांसी में होता है। ताज महोत्सव, राम बारात उत्सव, सुलह कुल उत्सव जो कि हिंदू मुस्लिम एकता की बात करता है। तो ये एक उत्सव है, उत्सव हिंदू मुस्लिम एकता, एक मेला होता है हिंदू मुस्लिम एकता के लिए मेला, तो नवचंदी मेरठ में होता है, ठीक है। ये आगरा हो गया सुलह कुल उत्सव। कल्कि महोत्सव संभल में है। लखनऊ महोत्सव लखनऊ में होता है। कबीर उत्सव संत कबीर नगर में। बौद्ध महोत्सव कुशीनगर में होता है। बुद्ध महोत्सव सारनाथ में व गंगा महोत्सव वाराणसी में। त्रिवेणी महोत्सव व वाटर स्पोर्ट महोत्सव कहाँ पर होता है? तो त्रिवेणी संगम यानी प्रयागराज। कजली महोत्सव कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में महोबा में होता है। सोन महोत्सव से सोनभद्र होगा। कन्नौज पर्यटन उत्सव, तो कन्नौज पर्यटन उत्सव कन्नौज होगा। लठमार होली जो कि बरसाना में व यमुना महोत्सव मथुरा में होता है। सैफई महोत्सव इटावा में होता है। बिठूर गंगा महोत्सव बिठूर यानी कानपुर नगर में। बौद्ध महोत्सव कहाँ पर? तो श्रावस्ती में। एक बौद्ध महोत्सव हो गया श्रावस्ती वाला और ये बौद्ध महोत्सव कुशीनगर में भी। कंपिल महोत्सव व बौद्ध महोत्सव, तो बौद्ध महोत्सव आप देख पा रहे हैं फर्रुखाबाद भी है, श्रावस्ती भी है और कुशीनगर भी है। तो ये हो गए उत्तर प्रदेश के उत्सव महोत्सव एवं उनसे संबंधित जिले। बढ़ते हैं आगे। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले हैं, उनसे संबंधित जिले हैं। तो आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नवचंदी मेला मेरठ में। तो यह हिंदू मुस्लिम एकता की बात करता है, मेला है। तो R O A R O P C S R O A R O P C S prelim 2021 में पूछा गया है। नवचंदी मेरठ मेला, ठीक है, तो कहाँ पर होता? मेरठ में। ध्रुपद मेला वाराणसी में। नककटैया मेला जो कि रथ यात्रा और ध्रुपद, ये सभी क्या है? वाराणसी में होंगे। शाकंभरी देवी मेला सहारनपुर, विंध्याचल देवी मेला मिर्जापुर में, हरिदास जयंती वृंदावन मथुरा में, बटेश्वर मेला जो कि एक पशु मेला है और ऊँट मेला है, तो यह नवरात्र, गणसौर मेला, कैलाश मेला, ये सभी आगरा में होंगे। सोरो मेले का आयोजन काशगंज में होता है। सैयद सालार उर्स मेला बहराइच में लगता है। रामायण मेला चित्रकूट में होता है। ढाई घाट मेला शाहजहांपुर में होता है। खिचड़ी मेला, तो खिचड़ी मेला गोरखपुर में, देवी पाटन मेला बलरामपुर में, परिक्रमा मेला अयोध्या व रामायण मेला अयोध्या में होंगे। तो परिक्रमा और रामायण मेला कहाँ पर हो जाएंगे? अयोध्या। गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर, गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़ में, बलसुंदरी देवी मेला जो कि अनूप शहर बुलंदशहर में होता है, और शिल्प मेला हो गया, महाकुंभ मेला जो कि हर बारह साल पर लगता है, और अर्ध कुंभ मेला, तो अर्ध कुंभ मेला आप जानते हो अर्ध को हटा करके यहाँ पर कुंभ कर दिया गया है। योगी जी आते हैं और कहते हैं अर्ध नहीं होगा, अब कुंभ मेला होगा, कुंभ और महाकुंभ। तो कुंभ मेला छः वर्ष का होगा। माघ मेला देखोगे तो प्रतिवर्ष माघ में होता है। तो ये सभी क्या हो जाएंगे? शिल्प मेला, महाकुंभ मेला बारह वर्ष वाला, कुंभ मेला छः वर्ष वाला और माघ मेला, ये सभी जो है प्रयागराज से संबंधित होंगे। फाल्गुन मेले का आयोजन रामपुर में होता है। ददरी मेला, तो ये भी एक पशु मेला है, जैसे कि बटेश्वर हो गया आपका आगरा वाला, तो यह ददरी मेला बलिया का, ये भी पशु मेला है। कालिंजर मेला बांदा का हो गया। देवा शरीफ मेला बाराबंकी में लगता है। बेरिया घाट मेला हरदोई में लगता है। गोला गोकर्णनाथ मेला लखीमपुर खीरी में, मनकपुर मेला, रामनगरिया मेला, श्रृंगार श्रृंगी रामपुर मेला व श्रावणी मेला, ये सभी फर्रुखाबाद में लगते हैं। नोट क्या है कि उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष लगभग बाईस सौ पचास मेले के आयोजन होता है। तो उत्तर प्रदेश में लगभग जो है हर साल कितना बाईस सौ पचास मेले का आयोजन होता है, जिसमें कि सर्वाधिक मेले का आयोजन मथुरा में छियालीस मेले प्रति वर्ष होता, ठीक है, तो छियासी, ठीक है। तो यदि एग्जाम में पूछा जाता है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मेले का आयोजन कहाँ पर होता है, तो आप कहोगे मथुरा में। फिर कानपुर हमीरपुर है सेवेंटी नाइन है, झांसी अठहत्तर है, आगरा बहत्तर है, फतेहपुर में सत्तर होते हैं। इस तरह आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ से फैक्ट आपके क्या निकल के आ रहा है कि सर्वाधिक मेले का आयोजन उत्तर प्रदेश में मथुरा में होता है, प्रतिवर्ष छियासी और लगभग जो है बाईस सौ पचास मेले का आयोजन होता है उत्तर प्रदेश में हर साल। अब बढ़ते हैं सांस्कृतिक उत्सव संबंधित तथ्य देख लिया उत्तर प्रदेश का। अब हो गया अगला जो टॉपिक नंबर है वो टॉपिक नंबर होगा उन्नीस, ठीक है। तो टॉपिक उन्नीस ने इसको आप हटा ही दो, ये भी सांस्कृतिक उत्सव में भी आप शामिल कर लोगे क्योंकि ये भी शायद सांस्कृतिक ही तत्व होंगे। तो मेले के बाद आप यहाँ पर देखो उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य एवं संबंधित क्षेत्र है जो कि अक्सर पूछ भी लिया जाता है मिलान करने को आप।
तो कर्मा जो नृत्य है यह मिर्जापुर और सोनभद्र जिले से संबंधित होगा। कार्तिक गीत बुंदेलखंड का है, सायरा नृत्य बुंदेलखंड में होता है। धोबिया राग नृत्य जो है ये पूर्वी उत्तर प्रदेश का है। दीपावली नृत्य बुंदेलखंड का है। चौरसिया नृत्य जौनपुर का, नटवरी नृत्य पूर्वी उत्तर प्रदेश का, राई नृत्य बुंदेलखंड का, पाई डंडा नृत्य बुंदेलखंड, चरकुला नृत्य ब्रजभूमि का। यदि इन सबको आपको डिटेल में पढ़ना है, कर्मा नृत्य कब होता है, पाई डंडा नृत्य कब किया जाता है, इसके लिए आपको 12 घंटे वाली मैराथन अच्छे से कवर कीजिए, जहां पर डिटेल में मिलेगा। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो यूथ पब्लिकेशन वाली बुक 20 चैप्टर एक ही वीडियो में 12 घंटे का मैराथन आपको मिल जाएगा, जहां पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी अच्छे से कवर कर पाएंगे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश की लोकगीत व संबंधित क्षेत्र हैं। तो आल्हा जो लोकगीत है बुंदेलखंड रीजन का है, बिरहा पूर्वांचल का है, कजरी मिर्जापुर, रसिया जो है यह ब्रज, ब्रजभूमि क्षेत्र के हैं। अगला दिया है उत्तर प्रदेश के मुख्य नाट्य संस्थाएं व संबंधित जिले हैं। तो मध्यम नाट्य संस्थान कहाँ पर उत्तर प्रदेश में? गाजीपुर में। अभिनय ज्योति संस्थान ये आपको वाराणसी में मिलेगा। स्वास्तिक मथुरा में है, रूपांतर गोरखपुर में, नेहरू बाल भवन प्रयागराज में, श्री नाट्यम वाराणसी में, साधना नाट्य कला केंद्र गाजियाबाद में, यायावर लखनऊ में है और भारतीय नाट्य जन नाट्य संघ आगरा में है। अगला है उत्तर प्रदेश की भाषा विभाग और संबंधित स्थान। तो उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान कहाँ पर है? तो यह लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश सिंधी अकादमी कहाँ पर है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश पंजाबी अकादमी कहाँ पर है? तो लखनऊ में। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान तो यह भी लखनऊ में। हिंदुस्तानी एकेडमी कहाँ पर है? तो प्रयागराज में है। और उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम कहाँ पर है? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी कहाँ पर है? लखनऊ में है। स्वर्गीय फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी कहाँ पर है? यह लखनऊ में है। तो आप देख पा रहे हैं, सिर्फ सिर्फ हिंदुस्तानी एकेडमी को छोड़ दो जो कि प्रयागराज में है, बाकी सभी जो भाषा विभाग संबंधित संस्थान है उनको आप लखनऊ आंख मूंद के लगा देना। उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान, सिंधी अकादमी, पंजाबी अकादमी, हिंदी संस्थान हो गया, उर्दू अकादमी हो गया, फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी, ये सभी लखनऊ। हिंदुस्तानी एकेडमी केवल प्रयागराज में है, बाकी सभी लखनऊ में। और इस तरह आपने टॉपिक नंबर 18 कंप्लीट किया। अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर है 19, उत्तर प्रदेश साहित्य एवं साहित्यकार।
तो वृंदावन लाल वर्मा देखेंगे साहित्य, इनका साहित्य है मृगनयनी झांसी की रानी। कबीरदास का साखी सबद रमैनी है। हरवंश राय बच्चन का मधुशाला मधुबाला निशा निमंत्रण। जैनेन्द्र कुमार के हैं साहित्य संचय, परख, सुनीता, फांसी, एक रात, ध्रुव यात्रा, एक दिन। तो एक रात एक दिन सभी किसके? जैनेन्द्र कुमार के। वातायन ये किसका है? जैनेन्द्र कुमार आदि। सूरदास का सूरसागर है, साहित्य लहरी है। राहुल सांकृत्यायन की वोल्गा से गंगा तक है। महावीर प्रसाद द्विवेदी की साहित्य देखोगे तो सरस्वती, जो कि एक मासिक पत्रिका का संपादन करती थी। रैदास का देखोगे तो बाबी नामक फुड़कल छंदों की रचना है। कारवां गुजर गया किसका है? तो यह गोपाल दास सक्सेना नीरज का। चौखे चौपदे, पद्म प्रसून, प्रिय प्रवास, वैदेही, वनवास, पारिजात आदि ये सभी पंडित अयोध्या प्रसाद उपाध्याय हरि अवध की हैं। रानी केतकी की कहानी किसका है? तो यह मुंशी इंसा अल्लाह खां का। महादेवी वर्मा का साहित्य देखेंगे तो निहार है, रश्मि है, नीरजा है, सांध्य गीत, यामा, स्मृति की रेखाएं हैं। मैथिली शरण गुप्त की, जो कि एक राष्ट्र कवि किनको उपाधि मिली, यह साकेत, यशोधरा, जयद्रथ बध, भारत भारती। तो भारत भारती किसका है? मैथिली शरण गुप्त का। द्वापर भी मैथिली शरण गुप्त। भारतेंदु हरिश्चंद्र, तो इनका भारत दुर्दशा है, प्रेम तरंग है, चंद्रावली, कश्मीर कुसुम, कवि वचन सुधा पत्रिका जो रही, ये सभी भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित होंगे। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आज्ञेय का कौन सा है? तो शेखर एक जीवनी किसकी है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आज्ञेय की। मलिक मोहम्मद जायसी की क्या है? पद्मावत हो गई, अखरावट है, आखिरी कलाम। प्रताप नारायण मिश्र की हठी हमीर है। हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा भालभट्ट की आत्मकथा है। सुमित्रानंदन पंत का कौन सा? तो वीणा हो गया, ग्रंथि है, युगांतर है, उत्तरा है, पल्लव ग्राम्य आदि। जयशंकर प्रसाद का क्या? कामायनी है, कंकाल है, ईरावती है, तितली है, ध्रुव स्वामिनी। डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विधान है, चीन की राज्य क्रांति, भारत का देशी राज्य, सम्राट हर्षवर्धन, महात्मा गांधी, समाजवाद आदि किसके हैं? डॉक्टर संपूर्णानंद के। इसके बाद आप देखोगे मुंशी प्रेमचंद का कौन सा? गबन हो गया, गोदान है, सेवा सदन, कर्मभूमि, रंगभूमि, निर्मला आदि प्रमुख उपन्यास हैं। बड़े भाई साहब, पंच परमेश्वर, पूस की रात, ईदगाह, शतरंज के खिलाड़ी, कफन, नमक का दरोगा आदि प्रसिद्ध कहानियां हैं मुंशी प्रेमचंद की। तो इस तरह आपने टॉपिक नंबर उन्नीस कवर किया, साहित्य एवं साहित्यकार। अगला जो टॉपिक नंबर है वो है बीस, जो कि उत्तर प्रदेश की पत्रकारिता से संबंधित है। तो उत्तर प्रदेश हिंदी पत्रकारिता एवं संबंधित प्रकाशन क्षेत्र है। उदंत मारतंड, उदंत मारदंड की संपादक पंडित युगल किशोर शुक्ल हैं और इसका प्रकाशन कलकत्ता से हुआ करता था। बनारस अखबार यह उत्तर प्रदेश से प्रकाशित पत्रों में पहला हिंदी पत्र है। तो उत्तर प्रदेश का पहला जो हिंदी पत्र है कौन सा है? बनारस अखबार है और इसका प्रकाशन वाराणसी से होता था। ब्रह्म ज्ञान प्रकाश जो कि केशव चंद्र सेन द्वारा और इसका प्रकाशन बरेली से होता था। सर्वोपकारक एवं ज्ञान प्रकाश तो यह है आगरा से जो है इसका प्रकाशन होता था। तो ब्रह्म ज्ञान प्रकाश केशव चंद्र सेन द्वारा है जो कि बरेली से होता था। और ज्ञान प्रकाश और सर्वोपकारक, तो सर्वोपकारक एवं ज्ञान प्रकाश ही आगरा से प्रकाशन होता था इस पत्र का। प्रजाहित पत्र का प्रकाशन इटावा से होता था। आनंद का दम्बिनी इसकी संपादक बंद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है और इसका प्रकाशन मिर्जापुर से होता था। आज, तो आज की संपादक शिवप्रसाद गुप्त और यह एक पत्र राष्ट्रीय आंदोलन 1920 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक रहा, जो कि समग्र दस्तावेज के रूप में। सूरज प्रकाश के संपादक गणेशी लाल थे और प्रकाशन आगरा से होता था। सर्वहितकारक जिसकी संपादक शिवनारायण थे, इसका प्रकाशन आगरा से। तत्वबोधनी की संपादक गुलाब शंकर और प्रकाशन बरेली से। भारत पत्रिका का प्रकाशन लखनऊ से हिंदू एवं उर्दू दोनों भाषाओं में होता था। तो इस तरह आपने कवर किया पत्रकारिता से संबंधित तथ्यों को। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश उर्दू पत्रकारिता एवं संबंधित तथ्य। पहले आपने किया हिंदी खबर, अब उर्दू से संबंधित। तो हिंदी भाषी प्रांतों का नगरी नागरी लिपि में उर्दू मिश्रित पहला जो हिंदी पत्र है वह बनारस अखबार है और इसका प्रकाशन 1845 में राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने निकाला था। कामरेड तथा हमदर्द अखबार का प्रकाशन मौलाना मोहम्मद अली जौहर द्वारा। उत्तर प्रदेश से प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार, इंपॉर्टेंट, उर्दू का पहला जो अखबार है प्रकाशित यह जो है सदरुल है, जो कि उत्तर प्रदेश की प्रकाशन विभाग के अनुसार सदरुल है। जबकि अखबार प्रकाशन अठारह सौ अड़तालीस में आगरा से, संपादक देखोगे तो प्रोफेसर सीफेंग आगरा कॉलेज के रहे। तो उर्दू का पहला जो प्रकाशित अखबार है वो है सदरुल। अगला दिया है कि असदुल अखबार जो है जो कि साप्ताहिक है और इसका प्रकाशन आगरा से मुंशी कमरुद्दीन द्वारा होता था। लखनऊ से प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार, लखनऊ से प्रकाशित, तो उत्तर प्रदेश से प्रकाशित होने वाला उर्दू का पहला अखबार है सदरुल, जबकि लखनऊ से प्रकाशित होने वाला उर्दू का पहला अखबार है लखनऊ अखबार और इसका प्रकाशन लालजी द्वारा होता था। भारत में प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार कौन सा है? तो भारत में उर्दू का पहला अखबार जाम ए जहानुमा है। उत्तर प्रदेश में पहला उर्दू का सदरुल है। लखनऊ में उत्तर प्रदेश लखनऊ का पहला है लखनऊ अखबार।
तो भारत में प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार जाम ए जहानुमा है, जिसका प्रकाशन 1822 में कलकत्ता से हुआ और इसकी संपादक सदा सुखलाल उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर के निवासी थे। तो इस तरह आपने उत्तर प्रदेश उर्दू पत्रकारिता उनसे संबंधित तथ्यों को कवर किया और इसी 50 पेज के साथ पूरा का पूरा टॉपिक नंबर आपका 20 कंप्लीट हो जाता है। चलिए अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर 21 है। कौन सा टॉपिक? टॉपिक नंबर 21। कितने कवर करने हैं टोटल? 33 टॉपिक के साथ पूरा कवर हो जाएगा। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उत्तर प्रदेश का प्रशासनिक ढांचा। भारतीय संविधान के तहत उत्तर प्रदेश में एक विधानमंडल की व्यवस्था की गई है, जिसका निर्माण राज्यपाल एवं दो सदनों यानी कि विधानसभा और विधान परिषद से मिलकर होता है। जैसे कि आप सेंटर के लिए पढ़ते हो कि पार्लियामेंट के तीन अंग हैं, संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। इसी तरह यहाँ पर जो है विधानमंडल के तीन अंग होंगे, राज्यपाल होंगे, विधान परिषद होगा और विधानसभा। राज्य की कार्यपालिका जो शक्ति है वह राज्यपाल में निहित होती है आर्टिकल एक सौ चौवन के अनुसार। इसका प्रयोग वह संविधान के अनुसार या तो स्वयं अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करता है। तो कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? राज्यपाल में। आर्टिकल कौन सा है? एक सौ चौवन नंबर। तो आइए राज्यपाल के पद एवं योग्यता आदि संबंधी प्रमुख तथ्यों को देखते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति होती है। तो एक सौ आर्टिकल 155 नंबर है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक अपना पद धारण करता है। प्रसाद पर्यंत यानी प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट। तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक, अर्थात राष्ट्रपति की इच्छा है, जब तक चाहे राष्ट्रपति तब तक वो राज्यपाल रहेंगे उस राज्य के। पद ग्रहण की तिथि से इनकी जो कार्य अवधि है वह पाँच वर्ष का होता है। तो कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन जब चाहे तब राष्ट्रपति क्या है, पद से हटा सकते हैं, क्योंकि प्रसाद पर्यंत धारण कर रहे हैं पद, राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार जब चाहे तब हटा भी सकते हैं। राज्यपाल पद हेतु न्यूनतम जो आयु है वह पैंतीस साल होनी चाहिए। राज्यपाल पद हेतु भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। कहीं कहीं आपसे पूछ लेंगे ऑप्शन में भारत का जन्म से नागरिक, तो जन्म से नहीं, बस नागरिक होना अनिवार्य है तथा किसी लाभ के पद पर न हो। लाभ लाभ में कौन काउंट होंगे, तो ये सारी चीज़ें जब आप क्वालिटी डिटेल में पढ़ते हो तो आर्टिकल नंबर जब 102 पढ़ते हो तो लाभ का पद जो डिफाइन करने की बात की गई वो पार्लियामेंट के पास पावर दे दी गई। और पार्लियामेंट में बैठते कौन है? पॉलिटिशियन, लोक प्रतिनिधि। तो वहाँ जो मंत्री लोग होते हैं वो अपने आप को लाभ के पद पर नहीं गिनते। समझ पा रहे हैं आप? चलिए तो आइए आगे बढ़ते हैं।
अगला फैक्ट है, राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में उच्च न्यायालय के उपलब्ध ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेता है। तो सिंपल सी बात है, आर्टिकल नंबर एक सौ उनसठ में यह बात कही गई है कि राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है। तो राज्यपाल को शपथ जो है स्टेट के जो हाई कोर्ट होते हैं तो हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे वो शपथ दिलाते हैं। अगर मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित हों तो जो ज्येष्ठतम न्यायाधीश होगा वह शपथ दिलाएगा। राज्यपाल को राज्य कार्यपालिका की शक्ति के अंतर्गत किसी अपराध में अथवा किसी विधि के विरुद्ध दोष सिद्धि व्यक्ति के दंड को क्षमा, प्रविलंबन, विराम या परिहार करने का अथवा दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण का अधिकार है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, और आर्टिकल जब आप 72 पढ़ते हैं जहाँ पर जो है राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति है, तो राज्यपाल राष्ट्रपति में अंतर इतना ही है कि राष्ट्रपति जो है मृत्यु की जो सज़ा है, फांसी की जो सज़ा है उसको माफ़ कर सकते हैं, लेकिन राज्यपाल के पास ये पावर नहीं होती है। तो राज्यपाल के पास जो शक्ति है आर्टिकल नंबर एक सौ इकसठ कहता है। इसके बाद राज्यपाल राष्ट्रपति को संबोधित त्यागपत्र देकर अपना पद त्याग सकता है। तो राज्यपाल जब चाहें अपना, अगर आप इस्तीफा देना चाह रहे हैं, त्याग देना चाह रहे हैं, तो त्यागपत्र सीधे जी किसको देंगे, राष्ट्रपति को संबोधित त्यागपत्र देकर अपना पद त्याग सकते हैं। राज्यपाल की सहायता के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में गठित एक मंत्रिपरिषद होती है। यह मंत्रिपरिषद ऐसे मामलों को छोड़कर जिनमें विधान के अंतर्गत राज्यपाल को स्वविवेक से निर्णय लेना हो, शेष सभी कार्यों में उसकी सहायता करती है। कौन? मंत्रिपरिषद। जैसे कि आप राष्ट्रपति के बारे में पढ़ते हो तो राष्ट्रपति को जो है सारी सहायता, सब कुछ जो है दिशा निर्देश जो कैबिनेट देता है उसी के हिसाब से राष्ट्रपति करते हैं। कुछ ऐसे मामले हैं जिनको राष्ट्रपति की स्वविवेक पर छोड़ा गया है। इसी तरह यहाँ पर भी है, स्टेट में भी कि मंत्रिपरिषद होती है, मंत्रिपरिषद की जो है सलाह पर जो कार्य है उनकी सहायता से करते हैं राज्यपाल। आर्टिकल नंबर एक सौ तिरसठ में बात कही गई है। ठीक है, तो जिस तरह वहाँ पर आप सेंटर में देखते हो राष्ट्रपति नाम मात्र के होते हैं, बल्कि जो वास्तविक पावर है वह प्रधानमंत्री के पास होती है। पर्दे के पीछे प्रधानमंत्री ही होते हैं, आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि कैबिनेट कौन, तो कैबिनेट की अध्यक्षता कौन करता है, प्रधानमंत्री करते हैं। तो प्रधानमंत्री के इशारे पर पूरा काम होता है। इसी तरह आप स्टेट में देखोगे कुछ मामलों को छोड़ करके राज्यपाल का जो वेतन है वह तीन लाख पचास हजार रुपये प्रति माह होता है। अन्य परि, प्रमुख परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं।
पहले है कि सुश्री मायावती एकमात्र राजनीतिज्ञ है जिन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद को चार बार सुशोभित किया है और चार अलग अलग कार्यकाल में सुशोभित किया है, यानी लगातार चार बार नहीं, अलग अलग कार्यकाल में बात की गई। तो सबसे अधिक बार, और उत्तर प्रदेश की जानते हो दो ही महिला मुख्यमंत्री, एक सुचेता कृपलानी, दूसरी बहन कुमारी सुश्री मायावती। उत्तर प्रदेश की वर्तमान राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं, जो कि 29 जुलाई 2019 से अब तक बनी हुई हैं। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री, जो कि देश में किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री के तौर पर श्रीमती सुचेता कृपलानी रहे, जिनका कार्यकाल 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक था। तो उत्तर प्रदेश में दो ही महिला मुख्यमंत्री अभी तक हुई हैं, एक है सुचेता कृपलानी और दूसरी है बहन कुमारी मायावती। उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन है? तो श्रीमती सरोजिनी नायडू हैं और साथ ही साथ भारत की प्रथम महिला राज्यपाल भी। तो चाहे भारत की प्रथम महिला राज्यपाल पूछा जाए, चाहे उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल, तो भारत की पहली महिला राज्यपाल जब होंगी तो सिंपल सी बात किसी स्टेट में ही होंगी, तो वो अपना प्यारा उत्तर प्रदेश रहा है। इनका जो समय है वह 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस यानी आज़ाद देश जब हुआ वहाँ से लेकर के 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक। चौधरी चरण सिंह एवं विश्वनाथ प्रताप सिंह ऐसे व्यक्ति हैं जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे और भारत के प्रधानमंत्री पद को भी सुशोभित किया। तो उत्तर प्रदेश के दो ऐसे मुख्यमंत्री कौन? एक चौधरी चरण सिंह, दूसरे विश्वनाथ प्रताप सिंह, बीपी सिंह। चौधरी चरण सिंह के बारे में आप एक तथ्य और पढ़ते हो, वो कौन से ऐसी प्रधानमंत्री जो कभी संसद ही नहीं गए? तो यही है चौधरी चरण सिंह। अगला है मोहम्मद शफी कुरैशी, दो बार उत्तर प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल रहे हैं। यदि एग्जाम में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के दो बार उत्तर प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल रहे, तो मोहम्मद शफी कुरैशी। उत्तर प्रदेश के तीन राजनीतिज्ञों को तीन बार उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनने का जो सौभाग्य प्राप्त हुआ है वह कौन है? तो नंबर वन है चंद्रभान गुप्त, दूसरा है एन डी तिवारी, नारायण दत्त तिवारी और तीसरे हैं मुलायम सिंह यादव। इन्होंने मुख्यमंत्री के पद को तीन बार सुशोभित किया। और इनमें से जो चंद्रभान गुप्त रहे हैं और नारायण दत्त तिवारी, ये चार काल कार्यों को, जिनमें दो लगातार थे, तो ये चार कार्यकालों में प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। तो याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मुख्यमंत्री बहन कुमारी मायावती। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला जो फैक्ट है, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल दिए हैं वर्ष 1921 से लेकर के अब तक।
संयुक्त प्रांत, तो उत्तर प्रदेश से पहले नाम हुआ करता था उत्तर प्रदेश का संयुक्त प्रांत। 24 जनवरी 1950 ईस्वी को उत्तर प्रदेश जो है तौर पर गठन किया गया राज्य का। तो संयुक्त प्रांत के टाइम पर 3 जनवरी 1921 से लेकर 31 दिसंबर 1922 तक सर हरकोर्ट यानी स्पेंस बटलर रहे हैं, तो स्पेंसर बटलर हो गए। उसके बाद सर विलियम यस मैरिस, जिनका कार्यकाल 21 दिसंबर 1922 से 14 जनवरी 1928 तक के कार्यकालों में। सर अलेक्जेंडर फिलिप्स मुडीमैन 15 जनवरी 1928 से 17 जून 1928। सर विलियम मैलकम हैले 10 अगस्त 1928 से 5 दिसंबर 1934 तक चार कार्यकालों में। सर हैरी ग्राहम हेग 6 दिसंबर 1934 से 6 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस तक दो कार्यकालों में। इसके बाद सर मॉरिस गार्नर हाइलेट 7 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस से 6 दिसंबर 1945। इसके बाद हैं सर फ्रांसिस वार्नर वाइली, तो 7 दिसंबर 1945 से लेकर के 14 अगस्त 1947 तक। तो इतने फैक्ट आपको बिल्कुल याद नहीं रखने हैं, आपको यहाँ पर याद रखना है दोस्त नंबर वन, संयुक्त प्रांत के पहले जो राज्यपाल रहे या सर हरकोर्ट स्पेंसर बटलर 3 जनवरी 1921 से 31 दिसंबर 1922 तक। ज़्यादा से ज़्यादा आप इनको याद रख लीजिए। इसके बाद आज़ाद होने से पहले, भारत आज़ाद होने से पहले कौन रहे हैं? तो सर फ्रांसिस वार्नर वाइली 7 दिसंबर 1945 से 14 अगस्त 1947 तक। तो इनको याद रख लीजिए, नंबर वन और नंबर सेवन, इनको याद रखो बस। उसके बाद आपको याद रखना है आज़ादी के बाद। तो आज़ादी के बाद हो या पूरे भारत में हो, पहली महिला राज्यपाल या पहली राज्यपाल या उत्तर प्रदेश की पहले राज्यपाल, तो आज़ादी के बाद आती हैं श्रीमती सरोजिनी नायडू, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक राज्यपाल पद सुशोभित किया। इसके बाद पहले जो कार्यवाहक के तौर पर आते हैं राज्यपाल उत्तर प्रदेश के, वो हैं श्री बीबी मलिक, 3 मार्च उन्नीस सौ उनचास से एक मई उनचास, एक मई उन्नीस सौ उनचास। तो आज़ादी के बाद अगर पूछा जाता है उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल, तो हो सकता है कंफ्यूज हो जाए आप, तो आपको ऑप्शन के हिसाब से भी चूज करना होगा, क्योंकि R O A R O P C S में भी पूछे जा चुके प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल कौन रहे हैं उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ है? 24 जनवरी 1950 ईस्वी को।
तो उस समय यदि आप देखोगे तो श्री एच पी मोदी होते हैं उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल के तौर पर। उत्तर प्रदेश का क्योंकि गठन हुआ है 24 जनवरी 1950 का, तो एच पी मोदी जो बने रहे 2 मई उन्नीस सौ उनचास को आते हैं और 25 जनवरी 1950 तक। और उत्तर प्रदेश का गठन कब है? 24 जनवरी 1950 को। इसीलिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अब उत्तर प्रदेश को देखोगे तो उत्तर प्रदेश में यहाँ पर आपको पहले नंबर पर एच पी मोदी दिख रहे हैं, 26 जनवरी 1950 से लेकर के 1 जून उन्नीस सौ बावन तक। तो उत्तर प्रदेश का गठन 24 जनवरी 1950 को होता है। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को अपना संविधान भी लागू हो जाता है। तो 26 जनवरी 1950 से 1 जून उन्नीस सौ बावन तक। तो एच पी मोदी को बिल्कुल नहीं भूलना, याद रखना है। श्रीमती सरोजिनी नायडू की याद रखना है। तो उत्तर प्रदेश गठन के पहले पूछा जाए या संविधान लागू होने के पहले पूछा जाए तो आप एच पी मोदी बताओगे। संविधान लागू होने के बाद उत्तर उत्तर प्रदेश के गठन होने के बाद भी आप क्या लगाओगे? तो एच पी मोदी ही होंगे। इसके बाद श्री के एम मुंशी आते हैं। तीसरे नंबर पर श्री वी वी गिरी की बात होती है, वाराहगिरी, वेंकटगिरी। फिर उसके बाद डॉक्टर बी रामकृष्ण राव हैं, श्री विश्वनाथ दास हैं, डॉक्टर बी गोपाल रेड्डी हैं। ठीक है, आप इनको देख पा रहे हैं चित्रात्मक प्रस्तुति में कौन है डॉक्टर बी गोपाल रेड्डी, ये हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। श्री शशिकांत वर्मा, अब ये देख पा रहे हैं आप इनको, चेहरा वही नहीं इनका दिख रहा है, ये बोल रहे हैं हम चेहरा नहीं दिखाएंगे, चलिए कोई नहीं। ये कार्यवाहक रहे हैं पहले, उत्तर प्रदेश के पहले कार्यवाहक राज्यपाल के तौर पर आप देख पा रहे हैं श्री शशिकांत वर्मा। श्री अकबर अली खान रहे आठवें, फिर डॉक्टर एम चेन्ना रेड्डी, श्री गणपत राव देवजी तापसे, श्री चंदेश्वर प्रसाद नारायण सिंह हैं, मोहम्मद उस्मान आरिफ हैं, श्री बी सत्यनारायण रेड्डी हैं, श्री मोतीलाल वोरा होते हैं तेरहवें। और चौदहवें नंबर पर आप देखोगे दूसरे कार्यवाहक के तौर पर आ रहे हैं श्री मोहम्मद शफ़ी कुरैशी, श्री रमेश भंडारी, श्री मोहम्मद शफ़ी कुरैशी, फिर ये इन्होंने कार्यवाहक का रूप लिया। श्री सूरज भान, श्री विष्णुकांत शास्त्री, श्री दुशरथन अग्रवाल हैं, श्री टी बी राजेश्वर आते हैं, श्री बी एल जोशी हैं और फिर उसके बाद कार्यवाहक के तौर पर डॉक्टर अजीज कुरैशी रहे हैं, श्री राम नाइक रहे हैं। और वर्तमान में कौन है? तो उनतीस जुलाई 2019 से अब तक श्रीमती आनंदीबेन पटेल हैं। कौन सी है? तो ये बीसवें नंबर की है। और यहाँ पर जो दिया गया है राज्यपालों का जो कार्यकाल है वह राजभवन उत्तर प्रदेश की वेबसाइट के अनुसार यहाँ पर आपको देखने को मिला है। बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश विधान परिषद एवं विधानसभा संबंधित प्रमुख तथ्य हैं।
पहले बात करते हैं जिनको आप उच्च सदन के तौर पर भी जानते हो। उच्च सदन निम्न सदन संविधान में कहीं भी मेंशन नहीं है, बस बोला जाता है, क्योंकि वहां पर थोड़ा वरिष्ठ लोग आ जाते हैं, पाँच साल का अंतर हो जाता है। जैसे कि लोकसभा की बात करोगे तो तीस साल, राज्यसभा के लिए पैंतीस साल। इसी तरह यहाँ पर भी विधायकी के चुनाव लड़ना है तो पच्चीस साल, विधान परिषद के सदस्य बनना है तो तीस साल, इसलिए थोड़ा उच्च हो जाता है। बाकी संविधान में ऐसा कहीं मेंशन नहीं है, संविधान के जानकार ने अपना बुक में छाप दिए हैं। बात करते हैं विधान परिषद की, तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद में कुल छह सदस्यों की आ, कुल जो सदस्यों की संख्या है वह कितनी है? तो विधान परिषद सीटों की संख्या उत्तर प्रदेश में सौ है, सौ। तो विधान परिषद उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की सीटें सौ हैं। विधान परिषद एक अस्थायी सदन होता है, इसका विघटन नहीं होता है, क्योंकि विधायक आप बनोगे पाँच साल के लिए बांधते हो, पाँच साल बाद विघटित हो जाती है विधानसभा, लेकिन यह एक स्थायी सदन, इसका विघटन कभी नहीं होता है। लेकिन इसके जो सदस्य होते हैं इनका कार्यकाल फिक्स होता है, छः साल का होता है और छः वर्ष बाद जो टर्म इनमें खत्म हो जाता है। तो प्रत्येक दो वर्ष पर जो है विधान परिषद के जो सदस्य हैं एक तिहाई सदस्य सेवा जो है वो सेवानिवृत्त यानी रिटायर होते रहते हैं। तो प्रत्येक दो साल पर एक तिहाई सदस्य, कार्यकाल इनके सदस्य का छः साल है। बाकी इसका विधान परिषद एक स्थायी सदन है, विघटित नहीं होता है। भारतीय संविधान के अनुसार विधान परिषद का गठन या समापन राज्य विधानसभा के संकल्प अथवा प्रस्ताव पर संसद द्वारा किया जाता है और यह बात आर्टिकल नंबर एक सौ उनहत्तर में कही गई है। तो राज्यपाल का यानी राज्य विधान परिषद का सृजन करना है या समापन करना है, तो स्टेट हो, स्टेट जैसे कि अभी आपने देखा होगा जब पश्चिम बंगाल का चुनाव हुआ, दीदी ओ दीदी, तो वहाँ पर ममता बनर्जी जो है फिर जीत गई। जब जीत गई तो वो चाह रहे उनके यहाँ विधान परिषद है नहीं, क्योंकि आप जानते हो अपने प्यारे भारत में छः ऐसे राज्य हैं जहाँ पर द्विसदनीय व्यवस्था है, यानी विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद भी है। एक अपना यूपी है, दूसरा बिहार है, तीसरा महाराष्ट्र है, नीचे चले जाना कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है। तो छः हैं ऐसे जहाँ पर विधान परिषद भी एग्जिस्ट करती है। तो आंध्र प्रदेश में बात हो रही कि समाप्त किया जाए, वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी चाह रही कि हमारे यहाँ भी हो, तो इनके यहाँ विधान पर विधानसभा में मेजॉरिटी है, अपने यहाँ पास करा देंगी, लेकिन संसद में कौन मेजॉरिटी है? मोदी जी के पास, यानी बीजेपी के पास, तो वहाँ से भी पास होना क्या है, जरूरी है। तो भारतीय संविधान के अनुसार विधान परिषद का गठन या समापन राज्य विधानसभा के संकल्प प्रस्ताव पर संसद द्वारा किया जाता है। तो ममता बनर्जी अपने यहाँ पास करा देंगी, फिर मोदी के पास वहाँ जाएगा, अपना वहाँ से जो करना होगा करेंगे। तो इस तरह यहाँ पर बताया गया है। चलिए, विधान परिषद विधानसभा द्वारा पारित किसी विधेयक को प्रथम बार तीन माह तक तथा दूसरी बार एक माह तक रोके रख सकती है।
तो स्टेट में यदि कोई बिल विधानसभा द्वारा पारित हो जाता है, कोई भी बिल हो, कौन सा बिल ना हो, मनी बिल यानी धन विधेयक को छोड़ दो, मनी बिल को अगर छोड़ दोगे तो कोई भी बिल होगा वह जब विधान सभा द्वारा पारित हो जाता है उसके बाद विधान परिषद में जाएगा। तो विधान परिषद पहली बार जो है तीन माह तक वो रोक ले, यानी फिर विचार विमर्श के लिए तीन माह तक रोके, उसके बाद फिर वापस करे कि फिर विचार विमर्श इस पर कीजिए, इसमें थोड़ा आप चेंज करिए बिल में। अगर वापस कर देती है, विधानसभा में आती है, फिर विधानसभा से फिर दूसरी बार जाता है कि विधान परिषद में फिर पास किया जाए, तो विधान परिषद के बाद दूसरी बार एक माह तक रोके रखने की पावर है, बस एक माह तक। तो पहली बार तीन माह तक, दूसरी बार एक माह तक। मनी बिल की यहाँ पर बात नहीं होती है, क्योंकि मनी बिल जानते हो, जैसे कि आप राज्यसभा में और लोकसभा में भी और राज्यसभा में पढ़ते हो कि लोकसभा के पास पावर होती मनी बिल के संबंध में, मनी बिल अपना पास कर लो, राज्यसभा के पास भेज दो, चौदह दिन के अंदर चाहे एक्सेप्ट करें ना करें, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, मान लिया जाएगा पास। उसी तरह यहाँ पर भी आप देखोगे विधानसभा से मनी बिल पास हुआ, विधान परिषद में गया, करे ना करे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, चौदह दिन बाद एक्सेप्ट मान लिया जाएगा पास। जैसे कि आधार जो पास हुआ तो मनी बिल के तौर पर तो पास किया गया था। चलिए आगे देखते हैं। संयुक्त प्रांत विधान परिषद के प्रथम सभापति, संयुक्त प्रांत की बात की जा रही यहाँ पर, यानी 24 जनवरी 1950 से पहले की बात है, 1921 के बाद की। तो संयुक्त प्रांत विधान परिषद, विधान परिषद के प्रथम जो सभापति वह डॉक्टर सर सीताराम। उत्तर प्रदेश विधान परिषद के प्रथम सभापति श्री चंद्रभाल। तो यदि आपसे पूछा जाए संयुक्त प्रांत के, तो आप सर सीताराम को लगाओगे, और विधान परिषद के प्रथम सभापति उत्तर प्रदेश का पूछा जाए तो आप श्री चंद्रभाल को लगाओगे। वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधान परिषद की सभापति कुंवर मानवेंद्र सिंह, तो कुंवर मानवेंद्र सिंह ठीक है, जो कि प्रोटेम स्पीकर भी हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधान परिषद में नेता सदन, तो नेता सदन यानी डिप्टी जो CM Keshav Prasad Maurya. Party simple सी बात भाई, नेता सदन भाजपा के होंगे। उत्तर प्रदेश विधान परिषद में नेता विरोधी दल, विरोधी दल कौन है? तो लाल बिहारी यादव, और ये सपा के रहे हैं भाई, विरोधी दल होंगे तो विरोधी दल लाल यानी सपा जानते हो बड़ी पार्टी रही मेरे बच्चे में, तो ये रहे हैं 27 मई 2022 से 6 जुलाई 2022 तक। इसके बाद फिर 7 जुलाई को रिटायर हो जाते हैं। 12 जो सदस्य रहे उनका कार्यकाल होता है समाप्त।
छह वर्ष पूरे किए होंगे, समाप्त हो गए। अब इन्हीं बारह में से कुछ सपा के भी रहे हैं। अब जब सपा के रहे हैं तो भाई नेता विरोधी दल अगर बनना है तो जितनी सीटें हैं उसका एक एक बटे दस तो होना चाहिए कोरम के लिए। अब मान लीजिए सौ सीटें हैं, मान लीजिए क्या है ही उत्तर प्रदेश में सौ सीटें, तो विधान परिषद के सौ सीटें हैं तो कम से कम दस जो है विधान परिषद के सदस्य तो होने ही चाहिए। लेकिन सपा के नहीं थे, नौ ही हो गए घटकर, तो इसलिए जो है वर्तमान में कोई है नहीं नेता विरोधी दल, क्योंकि कोरम नहीं पूरा कर पा रहे। तो अंतिम पूछा जाए तो बताइएगा, अगर वर्तमान में पूछा जाए तो कोई नहीं है, इतना बताइएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं विधान सभा की। तो राज्य विधायिका के तीन अंग, राज्यपाल को आपने कवर कर लिया, विधान परिषद को कवर कर लिया, अब देख लेते हैं विधानसभा को। चलिए विधानसभा, तो उत्तर प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? चार सौ तीन है, ठीक है। बाकी आप जानते हो लोकसभा में अस्सी सीटें हैं और राज्यसभा में इकतीस सीटें हैं और सौ विधान परिषद, चार सौ तीन विधानसभा। विधानसभा सदस्य संबंधित निर्वाचन क्षेत्रों के वयस्क मतदाताओं यानी जिनकी उम्र अठारह वर्ष या उससे अधिक हो चुकी है, उनके द्वारा प्रत्यक्ष रूप से एमएलए का चुनाव होता है। मंत्रिपरिषद राज्य की विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक विधानसभा सीट प्रयागराज में है, तो सर्वाधिक जो एमएलए बनकर आते हैं उत्तर प्रदेश में वह प्रयागराज जिले से हैं बारह, तथा सबसे कम विधानसभा सीट वाला जिला उत्तर प्रदेश का चित्रकूट है, हमीरपुर है, ललितपुर है, महोबा है, श्रावस्ती है, जहां से दो दो विधायक चुनकर के आते हैं। विधानसभा का जो कार्य संचालन है, तो विधानसभा का कार्य संचालन विधानसभा अध्यक्ष करते हैं और अगर उन वो अनुपस्थित हैं तो उपाध्यक्ष के द्वारा संचालन होता है विधानसभा का। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन है, जिनका कार्यकाल इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर के दस अगस्त उन्नीस सौ पचास ईस्वी तक रहा है। विधानसभा के सर्वाधिक तीन बार अध्यक्ष कौन रहे हैं? तो सर्वाधिक तीन बार विधानसभा अध्यक्ष रहने वाले श्री आत्माराम गोविंद खेर एवं श्री केसरीनाथ त्रिपाठी रहे, सर्वाधिक तीन बार। श्री बनारसी दास एवं श्री श्रीपति मिश्र उत्तर प्रदेश विधानसभा के ऐसे अध्यक्ष थे जो प्रदेश के मुख्यमंत्री भी बने। कौन? बनारसी दास और श्रीपति मिश्र। तो विधानसभा अध्यक्ष बने, उसके बाद मुख्यमंत्री भी बने। उत्तर प्रदेश विधानसभा के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? सो सतीश महाना जी हैं। आगे बढ़ते हैं। अब उत्तर प्रदेश का जो विधान परिषद है, विधान परिषद की जो सभापति है उनसे संबंधित तथ्य, उनका कार्यकाल यहाँ पर देखेंगे। डॉक्टर सर सीताराम, तो ये उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस से बारह मार्च उन्नीस सौ सैंतीस रहे, फिर बारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस से नौ मार्च उन्नीस सौ उनचास तक। श्री चंद्रभाल दस मार्च उन्नीस सौ उनचास से पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास तक, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से पाँच मई उन्नीस सौ अट्ठावन तक। रघुनाथ विनायक धुलेकर हैं बीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन से पाँच मई उन्नीस सौ चौंसठ तक। श्री दरबारी लाल शर्मा हैं पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौंसठ से पाँच मई उन्नीस सौ अड़सठ तक। श्री वीरेंद्र स्वरूप हैं पंद्रह मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर से पाँच मई उन्नीस सौ चौहत्तर, फिर ग्यारह जून उन्नीस सौ चौहत्तर से छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ अस्सी तक। फिर श्री वीरेंद्र बहादुर सिंह चंदेल रहे जिनका समय छः अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी से पाँच मई उन्नीस सौ बयासी, फिर तीन मार्च उन्नीस सौ तिरासी से पाँच मई उन्नीस सौ अट्ठासी तक। फिर इसके बाद छः अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से सात मार्च उन्नीस सौ नब्बे तक श्री जगदीश चंद्र दीक्षित, पाँच जुलाई उन्नीस सौ नब्बे से छः जुलाई उन्नीस सौ बानवे तक श्री शिव प्रसाद गुप्ता, श्री नित्यानंद स्वामी पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे से आठ नवंबर दो हज़ार तक, चौधरी सुखराम सिंह यादव रहे तीन अगस्त दो हज़ार चार से पंद्रह जनवरी दो हज़ार दस तक, श्री गणेश शंकर पांडे इक्कीस जनवरी दो हज़ार दस से पंद्रह जनवरी दो हज़ार सोलह तक, श्री रमेश यादव ग्यारह मार्च दो हज़ार सोलह से तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक। और वर्तमान में आप जानते हो जो कि प्रोटेम स्पीकर के तौर पर हैं श्री कुंवर मानवेंद्र सिंह, जो आप अभी कवर करके आ रहे हो। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट जो दिया है उत्तर प्रदेश की राज्यसभा और लोकसभा संबंधी तथ्य हैं। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की जो सीटें हैं वह इकतीस सीटें हैं, तो टोटल थर्टी वन सीट है राज्यसभा की। लोकसभा की सदस्य संख्या कितनी है? तो लोकसभा की अस्सी सीटें हैं। राज्यसभा का जो कार्यकाल है वो आप जानते हो छः वर्ष का होता है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। उत्तर प्रदेश में जो लोकसभा की सीटें हैं तो लोकसभा सीटों में अस्सी सीटों में सत्रह जो सीटें हैं वह क्या है, एससी के लिए आरक्षित हैं, एससी के लिए। और एसटी के लिए अस्सी सीटों में कोई भी सीट नहीं है एसटी के लिए, क्योंकि आप पॉपुलेशन सेंसस जब 2011 के अकॉर्डिंग पढ़ते हो तो टोटल जो यूपी की पॉपुलेशन आप देखते हो उन पॉपुलेशन में मात्र पॉइंट तो पॉइंट सिक्स है, एक परसेंट भी नहीं है। तो सीटों की संख्या कोई भी आरक्षित नहीं है लोकसभा में एसटी की, जबकि एससी की कितनी सत्रह सीटें हैं। कौन कौन सी वो सत्रह सीटें हैं यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इनकी लिस्ट है। ना से नगीना है, बुलंदशहर है, हाथरस है, आगरा, शाहजहांपुर, हरदोई, मिस, मिश्रिख, मोहन लालगंज, इटावा, जालौन, कौशाम्बी, बाराबंकी, बहराइच, बांसगांव, लालगंज, मछली शहर और राबर्टगंज। तो ये ऐसे सत्रह हैं जो कि आरक्षित सीटें हैं एससी के लिए लोकसभा में। आगे बढ़ते हैं, मुख्यमंत्री के बारे में पढ़ते हैं।
मुख्यमंत्री राज्य के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद के समस्त निर्णयों तथा प्रशासन एवं विधान के लिए प्रस्तावित उन मामलों की जानकारी भी राज्यपाल को देता है जिनकी सूचना राज्यपाल स्वयं मांगते हैं, और यह बात अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में कही गई। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री पंडित गोविंद बल्लभ पंत थे और किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री की जो नियुक्ति है वह राज्यपाल द्वारा की जाती। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल। राज्यपाल मुख्यमंत्री के परामर्श पर अन्य जो मंत्री हैं उनकी नियुक्ति करते हैं राज्यपाल। मंत्रिपरिषद राज्य की विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। जैसे कि आप सेंटर में देखते हो कैबिनेट लोकसभा के, इसी तरह स्टेट में जनता का जो दरबार है विधानसभा, इसके प्रति जो है उत्तरदायी होती है सामूहिक रूप से। नारायण दत्त तिवारी उत्तर प्रदेश के ऐसे एकमात्र राजनीतिज्ञ थे जिन्होंने उत्तर प्रदेश के अलावा एक दूसरे राज्य उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पद को भी सुशोभित किया है। और एन डी तिवारी हो गए, मुलायम सिंह, इन्होंने क्या तीन बार पद ग्रहण किया है। और सबसे अधिक बार कौन? यूपी के मुख्यमंत्री बहन कुमारी मायावती। चौधरी चरण सिंह, विश्वनाथ प्रताप सिंह उत्तर प्रदेश के ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जो भारत के प्रधानमंत्री के पद को भी सुशोभित किया। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, चौधरी चरण सिंह, राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, चंद्रशेखर एवं अटल बिहारी वाजपेयी उत्तर प्रदेश के ऐसे राजनीतिज्ञ थे जो भारत के प्रधानमंत्री रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी निवासी तो नहीं है, लेकिन लोक जो सभा वाराणसी है वहां से प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। अब आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश की जो मुख्यमंत्री की लिस्ट है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं पंडित गोविंद वल्लभ पंत हैं, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक। तो उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत। फिर संपूर्णानंद है, चंद्रभान गुप्त है, सुचेता कृपलानी, तो ये पहली महिला मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश की। चंद्रभान गुप्त है, चरण सिंह है, चंद्रभान गुप्त हो गए, चरण सिंह, त्रिभुवन नारायण सिंह हो गए नौवें। फिर कमलापति त्रिपाठी है, हेमवंत हेमवती नंदन बहुगुणा, नारायण दत्त तिवारी, तो एन डी तिवारी, यही जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बाद भी किसी और के मुख्यमंत्री यानी उत्तराखंड के रहे हैं। राम नरेश यादव हो गए, बनारसी दास, विश्वनाथ प्रताप सिंह, तो बीपी सिंह जो कि मुख्यमंत्री यूपी बने, फिर प्रधानमंत्री भी बने थे। श्रीपति मिश्र है, नारायण दत्त तिवारी, तो यही वीर बहादुर सिंह हो गए, नारायण दत्त तिवारी हैं, मुलायम सिंह यादव हो, कल्याण सिंह आते हैं, फिर मुलायम सिंह आते हैं। फिर सुश्री बहन कुमारी मायावती जी आती हैं, तीन जून उन्नीस सौ पंचानवे को पहली बार इंटर करती हैं, फिर सुश्री बनती हैं।
फिर कल्याण सिंह आते हैं, फिर राम प्रकाश गुप्त, राजनाथ सिंह भी हो जाते हैं जो कि वर्तमान में भारत सरकार के रक्षा मंत्री। सुश्री मायावती जी आ जाती हैं, फिर मुलायम सिंह, फिर मायावती जी। तो मायावती एक, दो, तीन और चार, तो सर्वाधिक बार यही रही हैं। फिर अखिलेश यादव जी आते हैं, फिर अपने बाबा जी आ जाते हैं योगी जी, और 2019 मार्च 2017 को सीएम बनते हैं। फिर लगातार आप जानते हो दूसरी बार बने और चौंतीस साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया, लगातार दो बार कोई नहीं बना था। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सर्वाधिक बार कौन, मायावती जी देख रहे हैं। तेईसवें नंबर की बनी मुख्यमंत्री, चौबीसवें भी बनी, अट्ठाईसवें नंबर पर भी बनी थी, तीसवें नंबर पर भी मुख्यमंत्री बनी थी। मुलायम सिंह तीन बार रहे हैं, मुलायम सिंह हो गए तीन बार, तो तीन लोग रहे हैं तीन बार। ये हो गए आपके एन डी तिवारी, तो एन डी तिवारी मुलायम सिंह तीन बार हो गए। एक और कौन, गुप्त जी हैं, चंद्रभान गुप्त जी, तो ये भी तीन बार रहे। सर्वाधिक बार चार बार बहन कुमारी मायावती। आगे बढ़ते हैं दोस्त, बाकी दो लोग जो है आपके चरण सिंह और बीपी सिंह। चौधरी चरण सिंह, बीपी सिंह क्या है, मुख्यमंत्री बने, फिर प्रधानमंत्री भी बने थे, और अपने बाबा जी का तो जलवा कायम ही है अभी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रियों का कार्यकाल राज्य विधानसभा की वेबसाइट के अनुसार दिए गए हैं। व्यक्ति के अनुसार योगी आदित्यनाथ राज्य के इक्कीसवें, तो ये तथ्य आपके लिए इंपॉर्टेंट है। व्यक्ति के अनुसार अगर देखोगे तो इक्कीसवें मुख्यमंत्री होंगे व्यक्ति के अनुसार। जैसे कि अब मायावती जी चार बार मुख्यमंत्री रही, तो नंबर के हिसाब से चार रही, लेकिन व्यक्ति के हिसाब से तो एक ही रही हैं। इसी यहाँ पर बात की गई है। तो व्यक्ति के अनुसार देखेंगे तो इक्कीसवें मुख्यमंत्री। ध्यातव्य है कि योगी आदित्यनाथ ने 25 मार्च 2022 को मुख्यमंत्री की अपने दूसरे कार्यकाल हेतु पुनः शपथ ग्रहण किए हैं। 21 फरवरी से 23 उन्नीस सौ अट्ठानवे के दौरान राज्यपाल द्वारा जगदम्बिका पाल को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई थी, लेकिन बाद में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इनकी नियुक्ति को अवैध घोषित कर दिया गया था। तो इस एग्जाम में पूछ लिया जाए आपसे कि कौन से ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जिनको राज्यपाल द्वारा नियुक्ति तो कर दी, लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अवैध घोषित किया, तो वो थे जगदम्बिका पाल। पंडित गोविंद वल्लभ पंत 17 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस से 2 नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस तक और 1 अप्रैल 1946 से 25 जनवरी 1950 तक संयुक्त प्रांत के प्रीमियर रहे। उनसे पहले नवाब मोहम्मद अहमद खान अहमद सैद खान जो कि नवाब सतारी थे, तो 3 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस से 16 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस के दौरान संयुक्त प्रांत के प्रथम प्रीमियर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री के पद से पहले प्रीमियर नाम था, और छब्बीस जनवरी पद लेकर के अब मुख्यमंत्री के तौर पर आप देख रहे हो नहीं पद प्रीमियर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट जो दिया गया है उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष से संबंधित बातें हैं। तो उत्तर प्रदेश के प्रथम जो विधानसभा अध्यक्ष हैं पुरुषोत्तम दास टंडन रहे इकतीस सात उन्नीस सौ सैंतीस से। तो डेट आपसे नहीं पूछी जानी है, पूछ लेंगे कि उत्तर प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन रहे हैं, तो पुरुषोत्तम दास टंडन। इसके बाद श्री नफीसुल हसन है, श्री आत्माराम गोविंद खेर, श्री जगदीश शरण अग्रवाल, श्री मदन मोहन वर्मा, श्री आत्माराम गोविंद खेर, श्री आत्माराम गोविंद खेर। आठवें श्री वासुदेव सिंह बनारसी दास हैं, नियाज हसन, धर्म सिंह, श्रीपति मिश्र, श्री हरिकिशन श्रीवास्तव, केसरीनाथ त्रिपाठी, धनीराम वर्मा, केसरीनाथ त्रिपाठी, केसरीनाथ त्रिपाठी, बरखूराम वर्मा, श्री माता प्रसाद पांडे, श्री सुखदेव राजभर, फिर माता प्रसाद पांडे आते हैं। इसके बाद जो है श्री हृदय नारायण दीक्षित रहे हैं और वर्तमान में याद रखना सतीश महाना। तो पहले पुरुषोत्तम दास टंडन और वर्तमान में सतीश महाना है। तो इस तरह आपने पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश से संबंधित जो प्रशासनिक राजनीतिक ढांचा रहा आपने कंप्लीट कर लिया है। अगला जो टॉपिक होगा 22 नंबर पंचायती राज सिस्टम उत्तर प्रदेश का। तो अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर है 22, that is Uttar Pradesh Panchayati Raj system. भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्वों के तहत अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायतों की स्थापना के लिए आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया गया है। स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने के उद्देश्य से संयुक्त प्रांत पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पारित कर वर्ष उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में ग्राम सभाओं की स्थापना की गई। तो कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि राज्यों को पंचायत गठन करने का जो बात कही गई कौन से आर्टिकल में संविधान है, तो संविधान का आर्टिकल नंबर 40 है। ठीक है, तो राज्य का नीति निदेशक तत्व है, तो directive principle of state policy आप जो कवर करते हो पॉलिटी में आर्टिकल नंबर 36 से लेकर के 51 तक बात करता है। भाग की अगर बात की जाए तो तीसरा भाग आपका हो जाता है मूल अधिकार का। इसके बाद चौथा जो पार्ट है वो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है, फोर ए जो है आपका आ जाता है वो मूल अधिकार का आता है, यानी मूल अधिकार हो गया 3 में, मूल कर्तव्य हो जाएगा आपका फोर ए में और 4 में डीपीएसपी है। तो आर्टिकल 36 लेकर 51 तक बात की जाती है। तो आर्टिकल नंबर 40 की बात यहाँ पर की गई है। राज्यों को पंचायतों की स्थापना करने के लिए आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया गया है, आर्टिकल नंबर 40। साथ ही साथ एग्जाम में पूछ लिया जाए कि पंचायती राज अधिनियम, तो उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था लागू करने के उद्देश्य से संयुक्त प्रांत पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पारित कर उन्नीस सौ उनचास में ग्राम सभाओं की स्थापना की बात की गई। उत्तर प्रदेश में पंचायत की प्रथम बार स्थापना कब हुई है? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को।
पंचायतों के सदस्य अथवा प्रधान या अन्य पदाधिकारियों के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तो 21 वर्ष की उम्र होती है। जो आप 21 वर्ष कंप्लीट कर चुके हों या आप उससे ऊपर हों तो आप पंचायत के सदस्य, यानी जो जनरली गांव में आप देखते हो तो ग्राम पंचायत सदस्य यानी पंची का चुनाव बोलते हैं लोग, तो एक ग्राम सभा होती है और उस ग्राम सभा में इलेक्शन जो होता है वो ग्राम प्रधान का इलेक्शन हो जाता है। तो ग्राम प्रधान का चुनाव लड़ना 21 वर्ष उम्र होनी चाहिए। और ग्राम प्रधान के अलावा छोटे छोटे वार्ड में गांव में जो बटे हुए होते हैं, इन गांव में जो है यहाँ पर पंचायत सदस्य यानी पंची का चुनाव लड़ते हैं, तो ये हो जाते हैं पंचायत सदस्य। तो इसकी भी उम्र सीमा कितनी? 21 वर्ष। इसके बाद ग्राम सभा के अलावा अगल अगल बगल कुछ जोड़ देते हैं, दूसरे गांव से कुछ एरिया ले लेते हैं, कुछ इस गांव से ले लेंगे, तो एक क्षेत्र बना देंगे, क्षेत्र पंचायत सदस्य हो जाएंगे, जिनको आप बीडीसी के तौर पर जानते हो, यानी ब्लॉक डेवलपमेंट जो कमेटी मेंबर होते हैं, इनकी बात की जाती है। तो इन सभी के यदि आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी सीमा, उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए? 21 वर्ष या उससे अधिक। और इनका जो चुनाव होता है वो प्रत्यक्ष रूप से होता है। इसमें वोटिंग कौन करने जाएंगे? तो ग्राम पंचायत में जिनका नाम जो है मतदाता सूची में होगा, मतदाता सूची में नाम उन्हीं का होगा जिनकी उम्र सीमा 18 वर्ष या उससे अधिक हो। तो वही बात यहाँ पर की गई है। आगे बढ़े, उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम से संबंधित तथ्य हैं। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश के आधार पर विकेंद्रीकरण के सिद्धांतों के अनुरूप उत्तर प्रदेश क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम 1961 को क्रियान्वित किया गया। विकेंद्रीकरण, अब जैसे केंद्रीकरण क्या होता है? सेंटर, ठीक है, फिर राज्य हैं, फिर डिस्ट्रिक्ट आते हैं। अब जैसे उत्तर प्रदेश का ले लोगे तो उत्तर प्रदेश हो जाएगा, फिर मंडल है, मंडल के तहत जिले आते हैं, जिले के तहत तहसील हैं, ब्लॉक हैं, ब्लॉक के अंदर फिर तहत आ जाएंगे ग्राम पंचायत। तो ऊपर से यहाँ पर सेंट्रलाइजेशन की बात की जाती नीचे, और विकेंद्रीकरण यानी डिसेंट्रलाइजेशन जो होगा वह नीचे से जाएगा। यानी यदि गांव का विकास करोगे तो गांव का विकास होगा, तो फिर ब्लॉकों का विकास हो जाएगा, ब्लॉक के तहसील से हो जाएंगे विकास, तहसीलों भी जब विकास डेवलप होंगे हर तहसीलें तो डिस्ट्रिक्ट हो जाएगा। इस तरह यहाँ पर विकेंद्रीकरण की बात की जाती है। तो याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम कब का है? 1961 है, और यह बलवंत राय मेहता की सिफारिशों के आधार पर उपर्युक्त अधिनियम के अनुसार, यानी उत्तर प्रदेश क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम, क्षेत्र पंचायत जो सदस्य होते हैं वही बीडीसी की यहाँ पर बात की गई है, BDC block development committee member. तो ब्लॉक डेवलपमेंट कमेटी मेंबर जो होते हैं, इन्हीं में से कोई उस ब्लॉक के अंदर एक दो तीन चार पांच लोग जो भी अपना इलेक्शन लड़ना चाहें, बीडीसी मेंबर चुनाव लड़ते हैं, तो एक कोई इसी में से कोई जब चुन लिया जाता है, दैट इज ब्लॉक प्रमुख बन जाता है। और जिला पंचायत सदस्य, तो जिला पंचायत सदस्य का भी क्या है, जनता के द्वारा चुनाव होता है। और इन्हीं जिला पंचायत सदस्यों में से कोई एक जो है, दो चार लोग जो अभी अपना इलेक्शन लड़ना चाहें अध्यक्षी पद के लिए, तो अध्यक्षी का पद क्या हो जाता है, अप्रत्यक्ष रूप से, और जिला पंचायत सदस्य प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा चुने जाते हैं। तो ऐसे तथ्य आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से कौन किसका चुनाव करता है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन कई बार एग्जाम में आपसे पूछा गया है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में भाग नौ में अनुच्छेद तीन दो सौ तिरालीस ए से लेकर के, तो दो सौ तिरालीस यहाँ पर आपको दो सौ तिरालीस लिखिए, तो दो सौ तिरालीस से लेकर के दो सौ तिरालीस सौ तक पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश पंचायत विधि संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे बनाया गया, जो 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रदेश में प्रवृत्त हुआ। इसके द्वारा संयुक्त प्रांत इसके द्वारा संयुक्त प्रांत पंचायती राज नियम अपेक्षित संशोधन किए गए। इसके पश्चात भी इसमें कई बार जो है संशोधन किए गए। पंचायतों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे से कराया जा रहा है। तो यदि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश में पहली बार राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा पंचायतों का चुनाव कब कराया गया या कब से कराया जा रहा है, तो वर्ष होगा उन्नीस सौ पंचानबे। उत्तर प्रदेश में अधिसूचना दिनांक तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानबे के द्वारा पंचायतों एवं नगरीय निकायों के चुनाव कराने हेतु राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई। तो राज्य निर्वाचन आयोग की कब हुई, तो अधिसूचना जारी की गई तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानबे के द्वारा। इसी के तहत जो है पंचायती राज चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई। पंचायतों को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करने एवं स्वशासन की इकाई के रूप में सक्षम बनाने के लिए संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची के कार्यों को पंचायतों को हस्तांतरित किया गया। तो ग्यारहवीं अनुसूची जब आप देखते हो तो ग्यारहवीं अनुसूची की तरह कई बार आपसे पूछ लिया जाए कितने सब्जेक्ट दिए गए हैं, तो उनतीस विषय जो है दिए गए हैं और उन्हीं उनतीस विषयों पर ग्राम पंचायतों को क्या है कार्य करना होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो तथ्य है वह उत्तर प्रदेश में जो पंचायती राज व्यवस्था है वह त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है, बलवंत राय मेहता समिति के अनुसार। उन्हीं की अनुशंसा पर त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई है। तो कौन कौन से त्रिस्तरीय हैं? पहला लेवल यहाँ पर आप देख पा रहे हो ग्राम पंचायत है, क्षेत्र पंचायत है और तीसरा यहाँ पर जिला पंचायत देखने को मिल रहा है। जिला पंचायत, तो जिला पंचायत का गठन जो है प्रत्येक जिले में जो है गठन किया जाता है जिला पंचायत का। जिला पंचायत के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं द्वारा किया जाता है।
सदस्यों का चुनाव कौन? क्षेत्र पंचायत सदस्य। क्षेत्र पंचायत सदस्य जो गांव से बेसिकली बिलोंग करते होंगे उनको मालूम होगा बीडीसी का इलेक्शन होता है, ब्लॉक डेवलप कमेटी में मेंबर। तो ब्लॉक डेवलपमेंट कमेटी मेंबर हो गए तो क्षेत्र पंचायत सदस्यों का चुनाव भी क्या है, प्रत्यक्ष रूप से होता है। भाई गांव में होंगे वही तो जानेंगे कि ग्राम पंचायत पढ़ रहे हो, जो शहर में होंगे अपना वो म्यूनसिपालिटी से संबंधित तथ्यों को जानते होंगे। प्रत्येक क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख तथा एक उप प्रमुख एवं सदस्य होते हैं। प्रमुख तथा उप प्रमुख का चुनाव सदस्यों द्वारा अपने बीच से किया जाता है। यानी क्षेत्र, तमाम जो क्षेत्र हैं उत्तर प्रदेश में, जरूरी नहीं है कि ही ग्राम सभा में जो है हो सकता है उस ग्राम सभा में गांव है, लगे हुए हैं गांव, ठीक है, तो पता चला यहाँ से कुछ गांव ऐड कर दिए इस ग्राम सभा से, कुछ गांव यहाँ से ऐड कर दिए इस ग्राम सभा से, और उसको बना दिया क्षेत्र, तो क्षेत्र पंचायत सदस्य यहाँ से निकलेंगे। तो इस तरह जो है किया जाता है क्षेत्र पंचायत का चुनाव। तो क्षेत्र पंचायत चुनाव जो है जनता के द्वारा चुने जाते हैं। इन्हीं बीडीसी मेंबर्स में से दो चार लोग अपना ब्लॉक प्रमुख के लिए इलेक्शन लड़ लेते हैं और इन्हीं बीडीसी मेंबर्स के द्वारा वोट किया जाता है। तो अप्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर बात की गई है। तो प्रमुख हों या उप प्रमुख हों, इन सभी का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है। अध्यक्ष की बात की जाए तो अध्यक्ष हो गए या उपाध्यक्ष हो गए, इनका भी चुनाव अपने ही सदस्यों यानी कि जो जिला पंचायत सदस्य होती जो कि जनता के द्वारा चुन के जाते हैं, तो उन्हीं सदस्यों में से अपना एक उपाध्यक्ष, एक जो है अध्यक्ष चुन लिया जाता है। तो अप्रत्यक्ष रूप से ये हो गए, प्रत्यक्ष रूप से सदस्य हो गए जिला पंचायत की। और ग्राम पंचायत की बात करोगे तो ग्राम पंचायत में प्रधान हो या ग्राम पंचायत सदस्य हो, इनका चुनाव भी क्या है, प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा ही किया जाता है। कौन करेगा? जिनकी उम्र अट्ठारह वर्ष हो, साथ ही साथ उनका नाम मतदाता सूची में होना चाहिए। आगे देखते हैं, ग्राम पंचायत का अध्यक्ष ग्राम प्रधान होता है। ग्राम पंचायतों का गठन यथासंभव एक हजार की आबादी पर कर दिया जाता है। तो ग्राम पंचायत का गठन जो है मिनिमम कितना, कम से कम एक हज़ार की आबादी होनी चाहिए, तब जो है ग्राम पंचायत का गठन किया जा सकता है। ग्राम प्रधान एवं ग्राम पंचायत के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा के मतदाताओं द्वारा होता है। तो प्रत्यक्ष रूप से उप प्रधान चुनाव जो होगा तो ग्राम प्रधान का चुनाव भी होता है। ग्राम प्रधान के साथ साथ जो वार्ड बते होते हैं गांव में, है ना, विभिन्न वार्ड, तिन्हीं वार्डों में से जो ग्राम पंचायत सदस्य बन चुन के निकलते हैं यहाँ से, तो इन्हीं सदस्यों में से कोई एक उप प्रधान चुन लिया जाता है। तो उप प्रधान का चुनाव क्या है, इनडायरेक्टली होता है, प्रत्यक्ष रूप से। ग्राम पंचायतों के चुने हुए सदस्यों द्वारा उप प्रधान का चुनाव होता है। ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर होता है। तो यदि उस ग्राम सभा की जो ग्राम पंचायत है, ग्राम सभा जो है, उसमें यदि पॉपुलेशन एक हज़ार तक जनसंख्या है तो उसमें नौ जो है सदस्य चुने जा सकते हैं। और एक हज़ार से अधिक है आबादी गांव की, किंतु दो हज़ार से कम है तो ग्यारह सदस्य का चुनाव होगा, यानी ग्यारह वार्ड में बढ़ जाएंगे गांव, उसी में से चुनाव हो जाएगा पंची का।
दो हज़ार से अधिक है तो तेरह सदस्य और तीन हज़ार से अधिक आबादी है तो पंद्रह सदस्य बन सकेंगे। तो ये तथ्य आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा यहाँ पर आप देख लो, ये जो त्रिस्तरीय पंचायती राज सिस्टम है उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर आप जानते हो अगर जनता द्वारा जो चुने हुए आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाते हैं प्रधान। कौन? प्रधान। और सचिव के तौर पर जो होते हैं वह बीडीओ होते हैं, जो आप जानते हो पी ट्रिपल एस सी के माध्यम से, जो कि अभी हाल ही परीक्षा भी होने वाली है। That is village development officer है, ग्राम विकास अधिकारी, यानी कि सेक्रेटरी भी कहते हैं। तो ग्राम सचिव वो आजकल कम से कम आप जानते हो पाँच पाँच जो है ग्राम सभा को संभाल रहे हैं। वीडियो वीडियो की वैकेंसी ऐसी चल रही, समझ रहे हैं आप, एक एक वीडियो के अंदर पाँच पाँच ग्राम पंचायतें। तो यहाँ पर सचिव के तौर पर कौन होते हैं? तो जनता द्वारा चुन लिए गए प्रधान अध्यक्ष हो गए। सरकार के द्वारा यहाँ पर कौन बैठते हैं? बीडीओ हो जाते हैं, ग्राम विकास अधिकारी। यहाँ पर आप बात करोगे क्षेत्र पंचायत, तो क्षेत्र पंचायत पर जो खंड होता है, ब्लॉक जो होता है, तो वहाँ पर जो है सरकार के अधिकारी जो होते हैं मेन यहाँ पर सचिव के तौर पर वो होते हैं बीडीओ, है ना, जो पीसीएस के थ्रू जो आप लोग आज जाते हैं, that is block development officer, खंड विकास अधिकारी, बीडीओ। तो बीडीओ हो गए सरकार की तरफ से, एज सचिव जनता के तौर पर यहाँ पर जो है ब्लॉक प्रमुख बैठते हैं। तो यहाँ पर जनप्रतिनिधि ब्लॉक प्रमुख हो गए। जिला लेवल पर देखोगे तो जिला लेवल पर कौन होता? जनप्रतिनिधि के तौर पर यहाँ पर जिला पंचायत अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, जिला पंचायत अध्यक्ष। ऑफिसर के तौर पर, सचिव के तौर पर यहाँ पर जो होंगे वो होंगे पंचायती राज अधिकारी या सीडीओ, चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर, मुख्य विकास अधिकारी बैठते हैं, ठीक है। तो ये है सिनेरियो, आगे देखते हैं। बाकी आप जानते हो सीडीओ वगैरह जो होते हैं नौ नए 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 आते हैं बढ़िया। आइए से सेलेक्ट होकर के आइए देखिए भाई आगे। ग्राम पंचायत की बैठक अक्सर पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में। ग्राम पंचायत का सचिव ग्राम विकास अधिकारी होता है। एक ग्राम विकास अधिकारी वर्तमान में पांच ग्राम पंचायतों का कार्य देखता है। आप देख पा रहे हैं वीडियो कमी है, पांच पांच ग्राम पंचायत देख पा रहे हैं, वीडियो वैकेंसी फिल ही नहीं हो रही है, पेपर ही नहीं चल रहे हैं अभी। दो लगातार बैठकों के बीच दो मास से अधिक का अंतर नहीं होगा, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। दो लगातार बैठकों के बीच दो मास से अधिक का अंतर नहीं होगा। ग्राम पंचायत की बैठक की बात की जा रही, दो मास, वो भी किसकी? दो लगातार बैठकों के बीच। कार्य संपादन हेतु ग्राम पंचायत की बैठक सामान्यतः प्रत्येक मास में कम से कम एक बार होना चाहिए। किसी ग्राम पंचायत की प्रथम बैठक उस ग्राम पंचायत के गठन के तीस दिन के भीतर होना अनिवार्य है, अनिवार्य। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ग्राम सभा की बैठक। तो प्रथम बैठक जो ग्राम सभा की खरीफ की बैठक, जो कि खरीफ की फसल कटने की तुरंत बाद आहूत होगी।
द्वितीय जो होगी वह बैठक रबी की बैठक, जो रबी की फसल कटने के तुरंत बाद संपन्न होगी। तो प्रतिवर्ष आपसे यह फैक्ट आपसे एग्जाम में बार बार पूछा गया है कि प्रतिवर्ष सामान्य जो बैठक है ग्राम सभा की वह कितनी हो होनी चाहिए, तो साल भर में कम से कम दो बैठकें होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं। ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया कानून में दिया गया है, संविधान में प्रोविजन है भैया, लेकिन एक बार जो बन गया वो तो पाँच साल के लिए राजा। वोट मांगने के टाइम घर घर, बनने के बाद बहुत कम ही लोग जाते होंगे, जनता ही जाती है। ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया क्या दिया हुआ है? ग्राम प्रधान को हटाने हेतु ग्राम पंचायत द्वारा एक विशेष बैठक बुलाई जाती है, जिसकी पंद्रह दिन पूर्व सूचना देनी अनिवार्य होती है। तो आप बुला रहे हो लोगों को हटाने के लिए, तो जब आप बैठक बुला रहे हो विशेष बैठक, तो आप पंद्रह दिन पहले सूचना दे दो। जब सूचना दे दिए उसके बाद क्या हो रहा है, ग्राम प्रधान को हटाने के लिए बुलाई गई विशेष बैठक के लिए गणपूर्ति, इसके लिए भी क्या है, कोरम होना चाहिए। तो गणपूर्ति का होना आवश्यक है, जो उस ग्राम सभा के उस ग्राम सभा के एक तिहाई सदस्यों से कम नहीं होगा। अब ग्राम सभा सदस्य में कौन आएंगे? जो वोट नहीं वो भी दौड़ के आएंगे क्या? ग्राम सभा सदस्य में जिनकी मतदाता सूची में नाम है और जिन्होंने वोट दिया है तो वही लोग आए अपना। जरूरी नहीं उन्होंने वोट दिया, लेकिन मतदाता सूची में नाम होना चाहिए, तो ग्राम सदस्य में आप काउंट हो जाओगे इसके परिप्रेक्ष्य में। तो गणपूर्ति होना आवश्यक है। गणपूर्ति के लिए एक तिहाई सदस्यों से कम नहीं होना चाहिए। मान लीजिए किसी ग्राम सभा की आबादी कितनी है, बारह सौ है, बारह सौ आबादी है, तो अगर आप प्रधान को हटाने के लिए बुला रहे हो तो अगर आपके पक्ष में आ गए कितने लोग, कम से कम वन थर्ड अर्थात चार सौ, चार सौ लोग आ गए कि हाँ हम चाह रहे हैं, तो बैठक में आए कितने, चार सौ लोग, तब आप मान लोगे आपकी बैठक सही है। अब ये चार सौ लोग जब आ गए, यदि बैठक में गणपूर्ति या अपेक्षित बहुमत न होने के कारण प्रधान को हटाने हेतु प्रस्ताव पारित न हो सके तो उसी प्रधान को हटाने के लिए दूसरा इस प्रकार का प्रस्ताव उस बैठक के एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जा सकता। अब इसको समझने से पहले आप इस तथ्य को देख लो। तो ग्राम सभा की बैठक बुलाए, बारह सौ की आबादी है, चार सौ लोग हो गए, गणपूर्ति कोरम हो गया कोटा। कोटा जब पूरा हुआ तो इस बैठक में ग्राम सभा के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रधान को हटाया जा सकता है। तो बैठक में बैठक में कितने लोग हैं, चार सौ, गणपूर्ति पूर्ण हो गया कोरम आपका। तो चार सौ लोग जो आए हैं इनमें उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रधान को हटाया जा सकता है। तो इन चार सौ में मतदान भी करें, साथ ही साथ उपस्थित भी हों, तो इसका क्या है, टू थर्ड होना चाहिए। तब आप प्रक्रिया संपन्न कर लोगे प्रधान को हटाने की। बाकी सब ये किताबी बातें हैं, प्रैक्टिकली आप जो है देखते नहीं होगे। आगे बढ़ते हैं।
हाँ, उसके बाद यहाँ पर जो कहा गया है, यदि बैठक में गणपूर्ति या अपेक्षित बहुमत न होने के कारण प्रधान को हटाने हेतु प्रस्ताव पारित न हो सके तो उसी प्रधान को हटाने के लिए आप दूसरी बार सोच रहे हो, दूसरी बार अविश्वास प्रस्ताव लेकर आ रहे हो। तो पाँच साल के लिए एक बार बने प्रधान, पाँच साल के लिए राजा हो। मान लीजिए आप इलेक्शन बाद जीत गए, उसके बाद कुछ दिन बाद फिर लेके आ रहे हो आप प्रस्ताव, तो मान लीजिए एक साल बीत ही गया था, अब दूसरी साल लेके आ रहे हो प्रस्ताव, तो अब इसके बीच में एक साल का अंतर होना चाहिए, यानी आप जो है एक साल रोकने के बाद ही दूसरा अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हो। यही बात यहाँ पर की गई है, एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जा सकता है। बढ़ते हैं दोस्त आगे। और पंचायतों से संबंधित कुछ तथ्य दिए गए अभियान वगैरह, जैसे कि राजीव गांधी पंचायत सशक्तिकरण अभियान हो गया, बहुउद्देशीय पंचायत भवन या भारत निर्माण राजीव गांधी सेवा केंद्रों का निर्माण, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया समग्र ग्रामीण विकास योजना के अंतर्गत आंतरिक गलियों में सी, सीसी रोड हो गया या केसी केसी ड्रेन तथा इंटरलॉकिंग स्टाइल्स की स्थापना, भू मुक्ति एवं जीवन रक्षा गारंटी योजना, पिछड़ा क्षेत्र अनुदान निधि कार्यक्रम है, प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में अंत्येष्टि स्थलों का विकास। तो ये सब जो अभियान दिए हैं, ये जो विकास कार्यक्रम है डेवलपमेंट से संबंधित, इन्हीं के तहत जो है क्या है, फंड जाता है। तो उन फंड का एलोकेशन इन्हीं योजनाओं के कार्यक्रम के तहत क्या है, प्रधान और सेक्रेटरी मिलकर अपना खर्च करते हैं ग्राम पंचायत के विकास के लिए, है ना। बाकी आप समझ रहे हो। ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम स्वच्छ भारत अभियान है, पंचायती राज पदाधिकारी एवं कर्मियों का प्रशिक्षण कार्यक्रम, राज्य वित्त आयोग एवं चौदहवीं वित्त आयोग की संस्तुतियों के आधार पर ग्रामीण स्थानीय निकायों को अनुदान देता है। तो राज्य वित्त आयोग का गठन आप जानते हो राज्यपाल के द्वारा हर पाँच साल पर किया जाता है, तो ये भी आप पॉलिटी में पढ़ते हो। बढ़ते हैं आगे। उत्तर प्रदेश में प्रथम राज्य वित्त आयोग का गठन वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में किया गया था। राज्य वित्त आयोग का गठन प्रत्येक पाँच वर्ष पर आर्टिकल कौन सा है, तो आर्टिकल नंबर दो सौ तिरालीस आई है। दो सौ तिरालीस आई के तहत यह बात की गई है कि हर पाँच वर्ष पर राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाएगा। गठन कौन करता है? सिंपल सी बात, राज्यपाल साहब। संप्रति संप्रति नगर निकायों को कुल विभाज्य पूल का साठ प्रतिशत तथा पंचायती राज संस्थाओं को चालीस प्रतिशत दिया जा रहा है। पांचवा उत्तर प्रदेश राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष आनंद मिश्रा हैं और इसका गठन 2005 में रहा। उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस यथा संशोधित धारा बत्तीस का के प्रावधानों के अंतर्गत राज्यपाल प्रत्येक पाँच वर्ष पर राज्य वित्त आयोग का गठन करेंगे। पंचायती राज संस्थाओं के अंश से बीस परसेंट जिला पंचायत, दस परसेंट क्षेत्र पंचायत तथा सत्तर परसेंट ग्राम पंचायतों को दिया जाता है। तो आप अब समझ रहे हैं प्रधानी के फंड में कितना पैसा जा रहा होगा। यानी यदि कोई डिस्ट्रिक्ट है तो उन डिस्ट्रिक्ट में अगर एक करोड़, एक करोड़ क्या सौ करोड़ मान लो जाता है, तो सौ करोड़ में एक करोड़ तो जाएगा किनके पास भाई, एक डिस्ट्रिक्ट में एक जिला पंचायत अध्यक्ष होंगे, तो सौ करोड़ में बीस करोड़ चला गया जिला पंचायत अध्यक्ष के फंड के लिए। और उसके बाद उसमें क्षेत्र पंचायत यानी अगर ब्लॉक की बात करोगे, मान लीजिए पाँच ब्लॉक हैं, तो सौ का दस परसेंट दस का दस करोड़, दस करोड़ जाएगा इन पांच ब्लॉकों के माध्यम से, यानी दो दो करोड़ लगभग जाएंगे। बचा सत्तर करोड़। अगर इस डिस्ट्रिक्ट में सत्तर ग्राम सभाएं होंगी, ग्राम पंचायत, तो एक एक करोड़ चला जाएगा लगभग। इस हिसाब से आबादी के हिसाब से अपना फंड जाता है। कोई ग्राम पंचायत तीन हज़ार की आबादी मोर देन है, किसी में एक हज़ार से ज़्यादा है, तो अपने हिसाब से उस तरह एलोकेशन होता है। बढ़ते हैं आगे। प्रमुख परीक्षा उपयोगी तथ्य उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में नवीनतम यानी छठे पंचायत आम चुनाव अप्रैल 2021 में चार चरणों में संपन्न हुआ है। ये आप जानते हो कोरोना के 2020 में होना था, लेकिन कोरोना की वजह से 2021 में खिसक गया। समझ पा रहे हैं आप? तो 2021 में हुआ चुनाव, चार चरणों में संपन्न हुआ था। ये चुनाव कुल पचहत्तर जिला पंचायतों, कुल आठ सौ छियासी क्षेत्र पंचायतों तथा पाँच हजार आठ यानी अट्ठावन हजार एक सौ छिहत्तर ग्राम पंचायतों के लिए कराए गए थे। तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में जो ग्राम पंचायतें हैं अट्ठावन हजार एक सौ छिहत्तर, आठ सौ छब्बीस क्षेत्र पंचायत, पचहत्तर जिला पंचायत हैं। उत्तर प्रदेश में अधिसूचना दिनांक तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानबे के द्वारा पंचायती एवं नगरीय निकायों के चुनाव कराने हेतु राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई है। पंचायतों का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी से कराया जा रहा है। तो आप जानते हो राज्य के चुनाव के तहत जो पंचायती राज सिस्टम, म्यूनिसिपैलिटी वगैरह, इन सबका चुनाव कौन कराता है? सिंपल सी बात, राज्य निर्वाचन आयोग कराएगा। बढ़ते हैं आगे दोस्त। अगली जो बात है वो नगर निकाय से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में नगर निकाय के प्रकार, तो नगर निकाय के बारे में आप देख लीजिए। निगम निकाय प्रणाली के लिए विशेष व्यवस्था के लिए विशेष विशेष व्यवस्था के लिए विशेष व्यवस्था, नगर निगम निकाय प्रणाली के लिए विशेष व्यवस्था क्या की गई? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन म्युनिसिपालिटी से संबंधित संविधान, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा भाग नौ का, तो नौ में क्या है आपका पंचायती राज है, और नौ ए में क्या हो जाएगा? म्युनिसिपालिटी हो जाएगा। तो भाग नौ का के तहत संविधान में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से लेकर के दो सौ तिरालीस ओ तक आपने क्या देखा? पंचायती राज का, ग्राम पंचायतों का। अब आप जो है दो सौ तिरालीस ओ के बाद आएगा पी, तो पी से लेकर के दो सौ तिरालीस जेड जी तक म्युनिसिपालिटी से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। भाग कौन सा होगा? नौ ए होगा।
निगम में निर्वाचित होने वाले सदस्यों की कुल जो संख्या है वह साठ से कम तथा एक सौ दस से अधिक नहीं हो सकती है। उत्तर प्रदेश नगर निगम अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में अधिनियमित पारित किया गया। ठीक है, तो अधिनियमित कब हुआ है? यह है उन्नीस सौ उनसठ का। पूछ ले एक्ट एक्ट वर्ष वगैरह वगैरह कभी पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो याद रखो। और निर्वाचित जो सदस्य निगम में है, सदस्यों की जो संख्या है साठ से कम तथा एक सौ दस से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी मिनिमम साठ मैक्सिमम एक सौ दस। उत्तर प्रदेश में नगरीय स्वायत्त शासन संयुक्त प्रांत नगर पालिका अधिनियम उन्नीस सौ सोलह के तहत वर्ष उन्नीस सौ सोलह में प्रारंभ किया गया। नगर निकाय, तो नगर निकाय के प्रकार कितने हैं? तो नगर निगम हो गए, जो कि आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में सत्रह नगर निगम है। नगर पालिका परिषद हो गया और नगर पंचायतें हो गई। नगर पंचायत कितनी है? तो नगर पंचायत कितनी हो जाएंगी? तो पाँच सौ सत्रह है, आप जानते हो। नगर पंचायत, अच्छा ये नगर पं-, नगर पालिका परिषद है, तो नगर पंचायत कितने? पाँच सौ सत्रह हैं और नगर पालिका परिषद जो है आपकी दो सौ है। आइए एक एक करके देखते हैं। नगर निगम में एक मेयर, एक उप मेयर व तीन प्रकार के सभासद होते हैं। तो एक मेयर, एक उप मेयर। मेयर का जो निर्वाचन वह प्रत्यक्ष रूप से वयस्क जनता द्वारा होता है। मेयर पाँच वर्ष हेतु चुने जाते हैं तथा पद धारण तिथि से दो वर्ष तक उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। कितने वर्ष तक? दो वर्ष तक। एक बार चुनाव हो गया, बन गए तो आप दो साल इंतजार करिए, उसके बाद लाइए। यदि दो वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है और वह पारित नहीं होता है तो फिर आप पुनः तिथि से दो वर्ष जो है इंतजार करिए। तो प्रधानी के चुनाव में आप लाइए, लेकिन वहाँ पर एक साल का अंतर के बाद फिर लाइए आप। लेकिन यहाँ चुनाव होने के दो वर्ष बाद आप बिल्कुल बिल्कुल बीच में आप कुछ नहीं कर सकते, और अंतर भी दो वर्ष के बाद। तो मेयर उप मेयर हो गए। सभासदों में तीन प्रकार के सभासद होते हैं, निर्वाचित, मनोनीत और पदेन। पदेन सदस्यों के अंतर्गत नगर क्षेत्र वाले लोकसभा एवं राज्यसभा सदस्य तथा विधानसभा एवं विधान परिषद सदस्य आते हैं। नगर पालिका परिषद है तो नगर पालिका का प्रादेशिक क्षेत्र राज्यपाल द्वारा अधिसूचित किया जाता है, राज्यपाल द्वारा। नगर पंचायत, आगे बढ़ते हैं और अगला जो टॉपिक होगा वो टॉपिक नंबर ट्वेंटी थ्री होगा, that is न्याय व्यवस्था। तो आपने टॉपिक ट्वेंटी टू अच्छे से कवर कर लिया, that is Panchayati Raj system, जिसमें आपने ग्राम पंचायत और म्युनिसिपैलिटी को कवर किया है। तो अगला टॉपिक आपका उत्तर प्रदेश की न्याय व्यवस्था से संबंधित है, टॉपिक नंबर ट्वेंटी थ्री। भारतीय संविधान में अनुच्छेद दो सौ चौदह से लेकर के दो सौ सैंतीस तक न्याय प्रशासन के उत्तरदायित्व का प्रावधान देखने को मिलता है। यानी जब आप संविधान पढ़ते हो तो संविधान में आप जानते हो टोटल कितने भाग हैं, तो बाईस भाग हैं। कितने दोस्त? बाईस भाग हैं। तो बाईस भाग में पार्ट फाइव आप जो पढ़ते हो यूनियन की बात करता है, यूनियन की, ठीक है, संघ की। इसके बाद जो पार्ट सिक्स है, पार्ट सिक्स जो बात करता है वह स्टेट की बात करता है, राज्य की।
पार्ट सेवन जो था आपके सिलेबस में, वो मतलब कि संविधान में वो रिपील्ड किया जा चुका है आर्टिकल दो सौ उनतीस। पार्ट सेवन आपके संविधान में नहीं है। तो ये जो पार्ट सिक्स है स्टेट, स्टेट में आर्टिकल नंबर एक सौ बावन से लेकर के दो सौ सैंतीस तक बात की जाती है, जो कि राज्य से संबंधित जो भी बातें होंगी संविधान में प्रावधान वो देखने को मिलेगा। तो पार्ट सेवन, पार्ट सिक्स के अंदर आपको छः चैप्टर मिलते हैं। जैसे चैप्टर वन की अगर बात करोगे जो कि जनरल की बात करता है, जहां पर आपको देखने को डेफिनेशन मिलती है। चैप्टर नंबर टू देखोगे, चैप्टर नंबर टू यहाँ पर आपको एग्जीक्यूटिव देखने को मिलता है। एग्जीक्यूटिव का आर्टिकल एक सौ तिरपन से लेकर स्टार्ट करोगे, एक सौ तिरपन गवर्नर ऑफ स्टेट की बात करता है, इसके बाद एक सौ सड़सठ तक है। जैसे कि ड्यूटीज ऑफ चीफ मिनिस्टर है ना, रिस्पेक्ट फंक्शनिंग जो गवर्नर एक्सेट्रा। छः चैप्टर हैं। तो चैप्टर जो तीसरा आप देखोगे तो स्टेट लेजिस्लेटिव की यहाँ पर बात की गई है। तो स्टेट लेजिस्लेचर के कौन से आर्टिकल होंगे, आर्टिकल एक सौ अड़सठ से स्टार्ट होगा और बात करेगा आर्टिकल नंबर दो सौ बारह तक। चैप्टर नंबर फोर देखोगे तो फोर में जो है वो पावर होगी, किसकी, लेजिस्लेटिव पावर जो गवर्नर की है। जैसे कि आप अध्यादेश वाला जो राष्ट्रपति का वन ट्वेंटी थ्री पढ़ते हो, इस तरह यहाँ पर आर्टिकल दो सौ तेरह आपको देखने को मिलेगा, गवर्नर का जो अध्यादेश होगा चैप्टर नंबर फोर में दो सौ तेरह। इसके बाद जो चैप्टर नंबर फाइव होगा और सिक्स होगा, तो चैप्टर नंबर फाइव में आप देखेंगे जो कि हाई कोर्ट स्टेट की बात, राज्यों के जो उच्च न्यायालय है उनके संबंध में आपको देखने को मिलता है। और यह आर्टिकल आपको दो सौ चौदह से स्टार्ट होगा, दो सौ इकतीस तक बात करेगा, दो सौ इकतीस तक। इसके बाद चैप्टर जो सिक्स होगा आपका वह दो सौ बत्तीस से लेकर दो सौ बत्तीस तो आपके हाई रिपील्ड किया जा चुका है, तो दो सौ तैंतीस से लेकर के चैप्टर सिक्स जो होगा वो दो सौ तैंतीस से लेकर के दो सौ सैंतीस तक बात करेगा, ठीक है, दो सौ सैंतीस तक। तो राज्य के जो उच्च न्यायालय दो सौ चौदह से लेकर दो सौ इकतीस होंगे। इसके बाद जो भी होगा आपका चैप्टर नंबर सिक्स में जो सबऑर्डिनेट कोर्ट होते हैं उनकी बात की जाती है, दो सौ तैंतीस से लेकर के दो सौ सैंतीस तक बात। तो वहीं पर यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है दो सौ चौदह से लेकर के दो सौ सैंतीस तक राज्य के जो कोर्ट है और जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है उनकी यहाँ पर बात की जाती है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ये चित्रात्मक प्रस्तुति है, ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करना है। खासकर जो पीसीएस वाले हैं कमेंट करते हैं कि पीसीएस के लिए कौन सी सीरीज़ कवर करें। तो पीसीएस में प्रीलिम्स की अगर बात की जाए तो पीसीएस प्रीलिम्स में आपको यूपी जीके से दो से तीन प्रश्न आपको प्रीवियस जो भी दो तीन साल से पेपर हो रहे हैं आयोग के द्वारा, दो से तीन प्रश्न ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। तो पीसीएस वाले अपना इस पर ज़्यादा समय बर्बाद ना करें। इसको यदि लास्ट में भी देख लेंगे एग्जाम के पहले एक सरसरी निगाह से या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही कवर करके चले जाएंगे तो काम बन जाएगा, लेकिन यूपी का करंट अफेयर्स कवर करना है अच्छे से।
चार से छः प्रश्न आपको देखने को मिल जाते हैं, तो छः से सात प्रश्न मिलेंगे आपको, लेकिन स्टैटिक जीके का मात्र दो से तीन प्रश्न, इससे ज़्यादा नहीं। प्रीवियस प्रीलिम्स पेपर उठा के देखेंगे पीसीएस वाले, तो जैसे कि जनसंख्या कितनी उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा, भारत में किस राज्य की रही, ये सब पूछ लेते हैं जनरली। लेकिन जो R O A R O U P P C S R O A R O का जो पेपर होने वाले हैं, उनकी यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो बारह घंटे का यूथ पब्लिकेशन मैराथन कवर कीजिए, साथ साथ घटना चक्र को अच्छे से कवर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ प्रश्न आपको बाईस से तेईस प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे आर ओ ए आर ओ में यूपी से। तो यूपी स्पेशल बाईस से तेईस प्रश्न, समझ पा रहे हैं, एक सौ चालीस में बाईस से तेईस प्रश्न कम मार्जिन नहीं रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना मूलतः अठारह सौ छाछठ ईस्वी में सदर दीवानी अदालत के स्थान पर उत्तर पश्चिमी प्रांतों हेतु उच्च न्यायालय के रूप में आगरा में की गई थी। कहाँ पर? आगरा में शुरुआती में। फिर उसको अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इलाहाबाद जो है ट्रांसफर किया गया तथा उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में इसका नाम परिवर्तित कर इलाहाबाद उच्च न्यायालय किया गया। तो आया तो अठारह सौ उनहत्तर में, नाम क्या था? उत्तर पश्चिमी प्रांतों हेतु उच्च न्यायालय। इसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस में इसका नाम परिवर्तित करके इलाहाबाद उच्च न्यायालय कर दिया जाता है। और स्थानांतरण जो है जो किया गया आगरा से कब? तो अठारह सौ उनहत्तर में। नामकरण इलाहाबाद उच्च न्यायालय जो किया गया उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति की जाती है। तो हाई कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। हाई कोर्ट के यानी जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है अपना उत्तर प्रदेश का, इसका एक खंडपीठ भी है जो कि लखनऊ में है। तो पहले कैसरबाग में हुआ करता था, अब जो है इसका खंडपीठ ट्रांसफर कर दिया, बढ़िया अच्छी बिल्डिंग तैयार हो गई उच्च न्यायालय की लखनऊ में, पॉलिटेक्निक के पास, फैजाबाद, फैजाबाद यानी अयोध्या लखनऊ, फैजाबाद का नाम परिवर्तित हो गया अब अयोध्या लखनऊ। इस रोड पर आपको यहाँ पॉलिटेक्निक के पास देखने को मिलेगा। उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय भी होता है। तो अभिलेख जो न्यायालय है, आर्टिकल कौन सा है? सुप्रीम कोर्ट वाला। तो सुप्रीम कोर्ट का यानी supreme court to be a court of record जो होगा आर्टिकल नंबर वह एक सौ उनतीस होगा। इसी तरह आप यदि हाई कोर्ट की बात करेंगे तो इसका भी आर्टिकल होगा अभिलेख न्यायालय का भी। तो हाई कोर्ट के मामले में आर्टिकल नंबर दो सौ पंद्रह है अभिलेख न्यायालय की, यानी जो भी डिसीजंस वगैरह आते हैं आपको देखने को वही परम सत्य होते हैं। तो उनका भी रिकॉर्ड क्या है? उच्च न्यायालय एक अभिलेखीय न्यायालय भी होता है। तो आर्टिकल दो सौ पंद्रह में बात की गई है, जैसे कि आप सुप्रीम कोर्ट का एक सौ उनतीस पढ़ती हो, पूछा भी गया है आपके एग्जाम में, इसलिए यहाँ पर आर्टिकल जो है मेंशन कर दिया गया। न्यायाधीशों की स्वीकृति जो संख्या है वह एक सौ साठ है, जो कि देश के किसी भी जो उच्च न्यायालय है उनसे अधिक है। तो यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए कि किस उच्च न्यायालय में सर्वाधिक न्यायाधीशों की स्वीकृति संख्या है, जो कि एक सौ साठ है, वह है उच्च न्यायालय कहाँ का? इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश। इलाहाबाद हाई कोर्ट में सबसे अधिक न्यायाधीशों की संख्या है एक सौ साठ।
उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा राज्य के राज्यपाल के परामर्श से की जाती है। एवं न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी परामर्श लिया जाता है। तो जो कि ये सब बातें आप पॉलिटी में अच्छे से कवर कर चुके होंगे। बढ़ते हैं आगे। उच्च न्यायालय की देखरेख में प्रदेश के जनपदों में स्थापित न्यायालय, तो किस तरह के न्यायालय होते हैं हाई कोर्ट की देखरेख में प्रदेश की? तो अतिरिक्त जिला तथा सत्र न्यायालय होंगे, जिला तथा सत्र न्यायालय होगा, सिविल जज जूनियर डिवीजन और सिविल जज सीनियर डिवीजन और लघुवाद न्यायालय। अगला जो फैक्ट दिया है वह है उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा दो भागों में विभाजित किया गया है। अभी जुडिशरी की सर्विस भी जो आपका एग्जाम पीसीएस के द्वारा हो रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो भागों में विभाजित है उत्तर प्रदेश जुडिशरी सिस्टम। तो जुडिशियल सर्विस में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा है, तो इस सेवा के अंतर्गत मुंसिफ, मजिस्ट्रेट और लघुवाद स्मॉल केसेस न्यायाधीश जो है आते हैं। जबकि उच्चतर न्यायिक सेवा यानी हायर जुडिशियल सर्विसेज में तो उत्तर प्रदेश उच्चतर न्यायिक सेवा के अंतर्गत सिविल एंड सेशन जज, जिन्हें अब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज भी कहा जाता है। तो न्यायिक सेवा दो भागों में है, सिविल न्यायिक सेवा है और उच्चतर न्यायिक सेवा है। तो हायर जुडिशियल सर्विस में कौन जाएंगे? तो इनमें वो जज आते हैं जो कि सिविल एंड सेशन जज कहेंगे, तो सी जिन्हें कि अब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्त। पारिवारिक न्यायालय उत्तर प्रदेश का, तो उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जनपद में पारिवारिक न्यायालय का गठन भी किया गया है। कुटुंब न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अधीन जनपद आजमगढ़, मेरठ, अयोध्या, आगरा, बरेली, मुरादाबाद, गोरखपुर, वाराणसी, झांसी में एक एक तथा प्रयागराज, लखनऊ एवं कानपुर के नगर में दो दो पारिवारिक न्यायालय स्थापित किए गए हैं। पारिवारिक न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध अपील केवल उच्च न्यायालय में की जा सकती है। पारिवारिक न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध यदि आपको अपील करना है तो केवल और केवल हाई कोर्ट और कम से कम दो न्यायाधीशों के पीठ इन अपीलों को सुनने में सक्षम है। अगला तथ्य दिया गया है, न्याय व्यवस्था से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं। महिलाओं के विरुद्ध आपराधिक मुकदमे के शीघ्र निस्तारण हेतु प्रत्येक जनपद में एक फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन भी किया गया है। केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा अन्वेषित वादों की सुनवाई हेतु जनपद लखनऊ में सीबीआई के चार अतिरिक्त न्यायालय तथा जनपद गाजियाबाद में सीबीआई के दो अतिरिक्त न्यायालय अर्थात कुल छह विशेष अतिरिक्त न्यायालयों का गठन किया गया है। तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सीबीआई द्वारा जो अन्वेषित वादों की सुनवाई हेतु कहाँ पर है, तो चार तो लखनऊ में मिल जाएंगे आपको, तो चार सीबीआई में अतिरिक्त चार न्यायालय लखनऊ में और दो जो होंगे वह गाजियाबाद में, तो टोटल छह अतिरिक्त विशेष न्यायालय हैं।
रासुका आपने बहुत नाम सुना होगा। रासुका एवं गैंगस्टर एक्ट के अधीन मामलों की सुनवाई विशेष न्यायालय में होती है। अधीनस्थ न्यायालयों की क्षमता को बढ़ाने तथा न्यायालयों की प्रशासनिक कर्तव्य में सहायता देने हेतु प्रदेश के प्रत्येक जनपद में एक कोर्ट मैनेजर तथा उच्च न्यायालय इलाहाबाद में दो तथा खंडपीठ लखनऊ में एक कोर्ट मैनेजर के पद का सृजन किया जा चुका है। तो यह जो टॉपिक है वह जुडिशियल सर्विसेज से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि पीसीएस द्वारा पूछे जाएंगे। विचाराधीन मुकदमों की भारी संख्या को समाप्त करने तथा मुकदमों के शीघ्र निस्तारण के उद्देश्य से राज्य मुकदमा नीति तैयार की गई है। सर्वोच्च न्यायालय के वर्ष 2017 के दिशा निर्देश के अनुरूप वर्तमान या पूर्व सांसदों एवं विधायकों के मामलों की त्वरित सुनवाई हेतु उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में विशेष एमपी एमएलए न्यायालय का गठन भी किया गया है। कहाँ? प्रयागराज में। प्रदेश में प्रथम चरण में तेईस जनपदों में अस्थायी लोक अदालतों का गठन किया गया तथा तेईस अन्य जनपदों में अस्थायी लोक अदालतों का गठन भी किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में कार्यरत अभियोजन अधिकारियों, सहायक अभियोजन अधिकारियों, जिला शासकीय अधिवक्ताओं, सहायक जिला शासकीय अधिवक्ताओं को doctor Bhimrao Ambedkar police academy Moradabad, IIM Lucknow, विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ तथा न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान लखनऊ में प्रशिक्षित किया जा रहा है। तो यहाँ से आप ये भी जनरल नॉलेज के तौर पर देख पा रहे हैं कि जैसे कि जो प्रशिक्षण होता है, जैसे कि जो यूपीपीसीएस के थ्रू बनते हैं डीएसपी वगैरह, तो उनकी जो ट्रेनिंग होती है, जैसे आईपीएस जाते हैं कहाँ पर, सरदार वल्लभ भाई पटेल एकेडमी में। इसी तरह यहाँ पर भी आप देखेंगे डीएसपी वगैरह बनते हैं doctor Bhimrao Ambedkar police academy Moradabad. ठीक है, तो ये बेसिकली इसके लिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पर। बाकी आप यहाँ आईआईएम लखनऊ है, विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ कहाँ पर है, तो ये भी आप ज्ञान पा रहे हैं, जान देख पा रहे हैं नॉलेज के हिसाब से विधि विज्ञान प्रयोगशाला लखनऊ में है। न्यायिक जो प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान ये भी लखनऊ में है, है ना। तो इस तरह आप देख पा रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। अगला फैक्ट है कि भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामलों की विवेचना हेतु मंडल स्तर पर अपार सत्र न्यायाधीश स्तर के न्यायालय मेरठ, बरेली, लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर में सृजित किए गए हैं। तो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामलों की विवेचना हेतु मंडल स्तर पर जो अपर सत्र न्यायाधीश स्तर के न्यायालय हैं, कहाँ पर? मेरठ, बरेली, लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर में सृजित किए गए हैं। अगला फैक्ट दिया गया है, बयालीसवां संविधान संशोधन है। तो न्यायिक व्यवस्था में संविधान संशोधन बयालीसवां जो रहा है वह किस तरह प्रभावित किया, यहाँ पर देखिएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में अनुच्छेद उनतालीस का के तहत राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का उपबंध किया गया है। तो आर्टिकल नंबर उनतालीस का कई बार आपसे पूछा भी गया है कि समान न्याय और विधिक निःशुल्क विधिक सहायता का आर्टिकल कौन सा होगा? तो आर्टिकल है थर्टी नाइन ए, उनतालीस का है। इसी के तहत राज्य सरकार द्वारा उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में विधिक सेवा प्राधिकरण नियम, विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी पारित किया गया। क्योंकि समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का उपबंध आपके संविधान में किया गया है, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, तो राज्य की जिम्मेदारी भी बन जाती है। तो इसी के तहत जो राज्य सरकार है इनके द्वारा उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी पारित किया गया। इस अधिनियम के द्वारा राज्य स्तर पर उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरणों की स्थापना की गई है। लोक अदालतों के माध्यम से ये प्राधिकरण न्यायालय में एवं न्यायालय से बाहर लंबित समस्त प्रकार के विवादों को समाप्त करने तथा निर्बल वर्गों को निःशुल्क विधिक सेवा उपलब्ध कराए जाने की अग्रसर हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट दिया गया है, लोक आयुक्त परीक्षा उपयोगी तथ्य है। लोक आयुक्त तो कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है कि लोकायुक्त की स्थापना कब की गई उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में उत्तर प्रदेश लोकायुक्त तथा उप लोकायुक्त अधिनियम उन्नीस सौ पचहत्तर पारित किया गया है। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की संस्तुतियों के आधार पर उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त तथा उप लोकायुक्त विधेयक उन्नीस सौ पचहत्तर को राष्ट्रपति के द्वारा दो सौ एक के अधीन अनुमति प्रदान की गई है। तो उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त की स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई है। कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी गया है। यह कार्यपालिका के प्रभाव से मुक्त तथा स्वतंत्र होता है। लोकपाल, लोकायुक्त, लोकपाल तो सेंटर के लिए, यहाँ पर लोकायुक्त, ठीक है। तो लोकायुक्त जो होंगे वह बिल्कुल स्वतंत्र रहेंगे, तो कार्यपालिका के प्रभाव से मुक्त तथा स्वतंत्र हैं। लोकायुक्त अधिनियम के अंतर्गत दो प्रकार के परिवाद यानी शिकायत तथा अभिकथन प्रस्तुत किए जाते हैं। लोक सेवकों के सेवानिवृत्ति होने पर उनके देयकों के भुगतान न होने से संबंधित प्रकरण शिकायत के अंतर्गत आते हैं। राज्य सरकार के विभाग के किसी लोक सेवक द्वारा पद के दुरुपयोग या भ्रष्टाचार से संबंधित परिवाद को भी अभिकथन कहते हैं। तो अभिकथन क्या होगा? राज्य सरकार के विभाग के किसी लोक सेवक द्वारा पद के दुरुपयोग, पद के दुरुपयोग या भ्रष्टाचार से संबंधित जो विवाद परिवाद होंगे उनको क्या कहेंगे आप? अभिकथन। न्यायालय, महालेखाकार, उत्तर प्रदेश विधानमंडल, लोक सेवा आयोग, निर्वाचन केंद्रीय सरकार के किसी प्रभाग, ग्राम सभा के प्रधान, राज्यपाल सचिवालय के कर्मियों तथा मुख्यमंत्री को लोकायुक्ति कार्य परिधि से मुक्त रखा गया है। तो लोकायुक्ति ने आपके एग्जाम में यदि पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन लोकायुक्ति कार्य परिधि से बाहर होंगे, अब आपके एग्जाम में आपके ऑप्शन में मिल जाए केंद्र, केंद्रीय सरकार के किसी प्रभाग, तो सिंपल सी बात भाई लोकायुक्त स्टेट के लिए होंगे तो सरकार के किसी भी प्रभाग होंगे जो भाग बाहर हो जाएंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन जो होंगे। ग्राम सभा के जो प्रधान हैं ये भी लोकायुक्त के अधीन नहीं रहेंगे, इनकी कार्यपरिधि से बाहर से मुक्त रखा गया है। राज्यपाल हो गए, उत्तर प्रदेश का विधानमंडल हो गया, लोक सेवा आयोग हो गए, पब्लिक सर्विस कमीशन है, है ना, न्यायालय हो गए, महालेखाकार हैं, सचिवालय के जो कर्मचारी हैं, सचिवालय समझ रहे हैं आप, सेक्रेटरीट आरओ बन जाओ जाके बैठो वहां पर, लोकायुक्त की कार्य परिधि से मुक्त रखा गया है। मुख्यमंत्री। बढ़ते हैं आगे, तो ये फाइट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कौन परिधि में आएंगे कौन नहीं आएंगे, तो कौन नहीं आएंगे इनको याद रखो, बाकी जो बचेंगे वो आएंगे। आगे क्या बोला जा रहा है, लोक आयुक्त की परिधि में न केवल मंत्रीगण, तो मंत्रीगण तो आएंगे ही, राज्य के मंत्रीगण हो गए, विधानमंडल के सदस्य, विधानमंडल नहीं आएगा लेकिन विधानमंडल के सदस्य होंगे वो परिधि में आएंगे, शासन के सभी अधिकारी हो जाएंगे, कर्मचारीगण आते हैं, वरन स्वयंशासी संस्थाएं, निगम परिषदों के अध्यक्ष व कर्मचारीगण भी आते हैं। ऐसे समस्त लोक सेवकों के विरुद्ध शिकायतों एवं अभिकथनों को प्रस्तुत करने का अधिकार समस्त नागरिकों को प्राप्त है। कोई भी नागरिक हो उसको अधिकार प्राप्त है, शिकायत जाकर लोक सेवक के विरुद्ध कर सकता है लोक आयुक्त में। शिकायतों के अन्वेषण के उपरांत, यानी अन्वेषण जांच जब होगी, शिकायतों की जांच के उपरांत अपेक्षित कार्यवाही हेतु शासन को संस्तुति भेजने का अधिकार लोकायुक्त के पास प्राप्त है। न्यायमूर्ति विशंभर दयाल 14 सितंबर 1977 से लेकर के 13 सितंबर उन्नीस सौ बयासी ईस्वी तक उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे। यदि एग्जाम में पूछा जाता है लोकायुक्त की स्थापना कब हुई, 1975 में। प्रथम जो लोकायुक्त रहे उत्तर प्रदेश के वो थे न्यायमूर्ति विशंभर दयाल। इतना याद रखिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, पूछा भी गया है आपके एग्जाम में। उत्तर प्रदेश के वर्तमान लोकायुक्त न्यायमूर्ति संजय मिश्रा हैं। तो पहले रहे विशंभर दयाल और लेटेस्ट जो आपके हैं वर्तमान में वो हैं संजय मिश्रा, न्यायमूर्ति यानी जज संजय मिश्रा। उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त का कार्यकाल छह वर्ष का था, जिसे मार्च 2012 में संशोधित करके आठ वर्ष कर दिया गया है। तो कार्यकाल छह वर्ष का हुआ करता था, लेकिन बाद में संशोधन किया गया और कार्यकाल जो लोकायुक्त उत्तर प्रदेश का, इसका कार्यकाल आठ वर्ष का कर दिया गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में तीन उप लोकायुक्त हैं, जिनके नाम शंभू सिंह यादव, दिनेश कुमार सिंह और सुरेंद्र कुमार यादव हैं। तो एक लोकायुक्त हो गए वर्तमान में संजय मिश्रा, पहले जो रहे हैं वह थे विश्वम्भर दयाल। वर्तमान में एक लोकायुक्त संजय मिश्रा और तीन उप लोकायुक्त हैं, शंभू सिंह यादव हैं। तो दो यादव हो जाएंगे, शंभू सिंह यादव, सुरेंद्र कुमार यादव, और एक यहाँ पर सिंह हैं दिनेश कुमार सिंह। तो इस तरह याद रखिएगा, लेकिन आपसे जो पूछा जाएगा वो लोकायुक्त ही पूछ लिए जाएंगे, that is Sanjay Mishra. बाकी यहाँ पर देख सकते हैं, पहले जो न्यायमूर्ति लोकायुक्त रहे हैं वह 14 सितंबर 1977 से 13 सितंबर 1982 तक न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल थे। तो पहले को आप याद रखिए और वर्तमान में जो है सातवें इनको याद रखिए। तो सातवें नंबर के हैं, एग्जाम में पूछ ले उत्तर प्रदेश के सातवें, वर्तमान हटा दे, सातवें पूछ लें तो न्यायमूर्ति संजय मिश्रा बताइए। दूसरे हैं न्यायमूर्ति मिर्जा मोहम्मद मुर्तजा हुसैन, तीसरे कैलाशनाथ गोयल, चौथे राजेश्वर सिंह, पांचवीं सुधीर सिंह सुधीर चंद्र वर्मा, छठे एन के मेहरोत्रा और सातवें वर्तमान में न्यायमूर्ति संजय मिश्रा। अगला जो फैक्ट है उत्तर प्रदेश सूचना आयोग है, अधिनियम 2019 में हुए संशोधन के तहत इस अधिनियम की धारा 16(1 के अनुसार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त तथा राज्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित अवधि यानी 65 वर्ष उनकी उम्र हो या कार्यकाल 3 वर्ष हो, जो भी पहले हो वह कंप्लीट कर लेंगे। तो सिंपल सी बात याद रखना है, उत्तर प्रदेश सूचना आयुक्त या राज्य सूचना आयुक्त का जो कार्यकाल होता है उम्र सीमा 65 वर्ष या 3 साल 3 वर्ष जो पहले हो। राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त न्यायमूर्ति यम ए खान थे। तो पहले जो उत्तर प्रदेश की मुख्य सूचना आयुक्त रहे हैं न्यायमूर्ति यम ए खान थे, जिन्होंने मई 22 मार्च 2006 को पदभार ग्रहण किया तथा 9 जुलाई 2000 को आठ को इस पद पर रहे हैं। तो इतना ही याद रखना है। पहले कौन? न्यायमूर्ति यम ए खान, उत्तर प्रदेश के पहले सूचना आयुक्त मुख्य यम ए खान, कार्यकाल 65 वर्ष या 3 साल जो पहले हो। वर्तमान में राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त भावेश कुमार सिंह हैं, जो कि 6 फरवरी 2021 से अभी तक बने हुए हैं। इससे पहले जावेद उस्मानी रहे हैं तथा उनसे पहले रंजीत सिंह इस पद पर बने रहे। तो वर्तमान में याद रखो भावेश कुमार सिंह पहले मुख्य सूचना आयुक्त यम ए खान थे, वर्तमान में भावेश कुमार सिंह हैं। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त तथा राज्य सूचना आयुक्त पुनः नियुक्ति के पात्र नहीं होते। एक बार रिटायर हो गए, 3 वर्ष 3 साल तक कार्यकाल या 65 वर्ष उम्र जो पहले हो, रिटायर होने के बाद पुनः नियुक्ति के पात्र नहीं होते हैं मुख्य सूचना आयुक्त, साथ ही साथ राज्य सूचना आयुक्त। तथापि राज्य सूचना आयुक्त मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर हेतु नियुक्ति के पात्र हैं।
यानी जो एक बार मुख्य सूचना आयुक्त बन गया वो रिटायर हो गया तो वह दोबारा मुख्य सूचना आयुक्त नहीं बनेगा। इसके बाद जो सूचना आयुक्त होंगे तो दोबारा सूचना आयुक्त के लिए पदभार ग्रहण नहीं कर सकते हैं, लेकिन इनका प्रमोशन यानी ये अपना आगे जा सकते हैं, मुख्य चुनाव मुख्य सूचना आयुक्त बन सकते हैं, लेकिन दोबारा यानी पुनः नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 कई बार पूछा गया, एक्ट कब का है? तो आरटीआई एक्ट 2005 का है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 15 के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा 14 सितंबर 2005 को गठित किया गया था। तो उत्तर प्रदेश सूचना आयोग का गठन कब हुआ है? तो 14 सितंबर 2005 को, और जो आरटीआई एक्ट है 2005 की धारा 15 के अंतर्गत। तो बस इतना याद रखो, एक्ट कब का है, स्थापित कब हुआ, दैट्स इट. पहले कौन थे? एम ए खान थे। वर्तमान में कौन है? भावेश कुमार सिंह है। कार्यकाल पैंसठ साल या तीन वर्ष जो पहले हो। मुख्य सूचना आयुक्त और राज्य के जो सूचना आयुक्त हैं, तो सूचना आयुक्त हों या मुख्य सूचना आयुक्त हों, दोबारा नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे, लेकिन जो सूचना आयुक्त हैं वह मुख्य सूचना आयुक्त बन सकते हैं, लेकिन पुनः जो है आप सूचना आयुक्त नहीं बन सकते। आगे बढ़ती है। अगला फैक्ट है राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब का है? उन्नीस सौ तिरानवे। तो इसका जो सेक्शन नंबर है 21, सेक्शन नंबर 21 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 7 अक्टूबर 2002 ईस्वी को किया गया है। तो आपको यहाँ पर क्या याद रखना है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब का है? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी का, क्योंकि एक्ट का ईयर भी कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछने को मिलता ही है। धारा याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया है? तो 7 अक्टूबर 2002 ईस्वी को इंपॉर्टेंट है। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में एक जो है संशोधन किया गया 2019 में। संशोधन के बाद अब राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल है वह 3 वर्ष या 70 वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो होता है, तथा वह पुनः नियुक्ति के पात्र होते हैं। पुनः नियुक्ति के पात्र तो राज्य मानवा, लेकिन सूचना आयुक्त के बारे में आप क्या पढ़ रहे हो? सूचना आयुक्त या मुख्य सूचना आयुक्त क्या है? 65 वर्ष या 3 साल। यहाँ पर 3 साल तो है, 3 वर्ष, लेकिन उम्र क्या है यहाँ पर? 70 वर्ष। तो यहाँ पर पुनः नियुक्ति के लिए पात्र होते हैं, जबकि जो मुख्य सूचना आयुक्त है राज्य के या सूचना आयुक्त वह क्या है, पुनः नियुक्ति के पात्र नहीं होते हैं। लेकिन राज्य मानवाधिकार की आयोग के जो अध्यक्ष होंगे वह पुनः नियुक्ति के पात्र होंगे।
उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के जो प्रथम अध्यक्ष रहे हैं वो थे न्यायमूर्ति एपी मिश्रा, जो 10 अक्टूबर 2002 से लेकर के 31 अगस्त 2006 तक इस पद पर बने रहे। तो टाइम पीरियड को नहीं याद रखना, बस याद रखना है कि उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो न्यायमूर्ति एपी मिश्रा पहले रहे हैं। इसके बाद आप देख पा रहे हैं कि पिछले जो अध्यक्ष थे राज्य मानवाधिकार आयोग के, वह थे न्यायमूर्ति सैयद रफत आलम, जो कि 7 अप्रैल 2016 से 7 अगस्त 2020 तक इस पद पर बने थे। तो इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है, पहला आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है एपी मिश्रा पहले। इसके साथ ही साथ मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब का है, उन्नीस सौ तिरानवे का। उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 7 अक्टूबर 2002 को हुआ है। यहाँ पर जो उम्र सीमा है वह 3 वर्ष है, कार्यकाल 3 वर्ष है, उम्र सीमा 70 वर्ष है। तो जो पहले आपका हो जाए, मान लीजिए 68 ईयर पर बनते हैं, कार्यकाल 3 वर्ष का है, तो अब ये मान लीजिए 70 वर्ष के हो गए तो कार्यकाल 2 ही साल का पूरा होगा। 70 वर्ष पूरा कर लिए तो 70 वर्ष पर रिटायर हो जाएंगे, 2 साल ही हो जाएगा। मान लीजिए 65 साल पर होते हैं, नियुक्ति हो जाती है, तो 65 साल नियुक्ति हुई 3 वर्ष के लिए तो 68 साल पर रिटायर हो जाएंगे, 3 वर्ष पूरा हो जाएगा। तो यानी जो पहले हो, ये बात आप समझ पा रहे होंगे। 4 जून 2021 को इलाहाबाद उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण को राज्य मानवाधिकार का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उन्हें 5 जून 2021 को पदभार ग्रहण किया है। ठीक है, तो बस इतना याद रखो वर्तमान में कौन है, तो न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। पहले थे एपी मिश्रा। बस इतना याद रखो, कार्यकाल 3 वर्ष या 70 वर्ष जो आयु पहले हो आपकी। अधिकार संरक्षण उन्नीस सौ तिरानवे है, गठन उत्तर प्रदेश का 7 अक्टूबर 2002 को हुआ। आगे बढ़ते हैं। अगला है राज्य महिला आयोग। क्या उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के बारे में है? यह है इनका लोगो, यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर मोटो, यहाँ पर देख पा रहे हैं मोटो क्या है, शक्ति, सुरक्षा और मुस्कान राज्य महिला आयोग का है उत्तर प्रदेश। राज्य महिला आयोग का पुनर्गठन उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के अधिनियम 2004 के अंतर्गत 26 अप्रैल 2013 को किया गया है। 26 अप्रैल 2013 को। उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष बिमला बाथम है, 6 अगस्त 2018 से बनी हुई है। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य आपका कानून व्यवस्था। कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश। लखनऊ एवं गौतम बुद्ध नगर में पुलिस आयुक्त प्रणाली को लागू किया गया 13 जनवरी 2020 को। कानपुर नगर एवं वाराणसी में पुलिस आयुक्त प्रणाली को लागू किया गया मार्च 2021 में। प्रदेश सरकार द्वारा महिलाओं को तत्काल पुलिस सहायता हेतु 1090 हेल्पलाइन सेवा प्रारंभ की गई 5 नवंबर 2012 को। वुमेन सिक्योरिटी एप्लीकेशन 1090 की शुरुआत वर्ष 2014 में की गई। पुलिस आयुक्त प्रणाली है।
तो इस प्रणाली के तहत जिला मजिस्ट्रेट की शक्तियों को अपर पुलिस महानिदेशक एडीजी के स्तर के पुलिस आयुक्त यानी कमिश्नर को सौंप दिया जाता है, जो कि उस जिले शहर के निर्धारित क्षेत्र की एकीकृत पुलिस कमान संरचना का प्रमुख और कानून व्यवस्था के लिए उत्तरदायी होता है। तो पुलिस कमिश्नर जब प्रणाली लागू हो जाती है तो जो मजिस्ट्रेट की शक्तियां रहीं उनको जो है कुछ शक्तियां जो है पुलिस महानिदेशक एडीसी स्तर या जो पुलिस आयुक्त कमिश्नर उनको सौंप दिया जाता है। तो पुलिस के पास थोड़ा पावर और आ जाती है। ठीक है, तो ऊपर ऊपर समझो, आगे बढ़ते हैं। अब कारागार एवं प्रशासन सुधार है, तो उत्तर प्रदेश कारागार का यहाँ पर लोगों आप देख पा रहे हैं। प्रदेश में संचालित जो केंद्रीय कारागार हैं वो छः हैं। कितने हैं केंद्रीय कारागार? छः हैं। छः कौन कौन से यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। वर्तमान में प्रदेश में बंदियों के निरुद्धीकरण व सुधार हेतु तो विभिन्न श्रेणी की संचालित कारागारों की संख्या जो है वो चौहत्तर है, जो कि 28 फरवरी 2022 की स्थिति के अनुसार है। प्रदेश तथा अन्य प्रदेशों के कारागार कर्मियों की प्रशिक्षण हेतु जो संस्थान है वो संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पर? लखनऊ में। प्रदेश यानी उत्तर प्रदेश हो गया, ये जो अन्य प्रदेश इनके कारागार कर्मियों की प्रशिक्षण हेतु जो संस्थान कहाँ पर है तो ये संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान है लखनऊ में। कारागारों में उत्पादित वस्तुओं की विक्रय एवं प्रदर्शन हेतु जिले जेल डिपो जो स्थापित है वो कहाँ पर है? तो ये अमीनाबाद लखनऊ में है। तो सब उत्तर प्रदेश कैपिटल में है, लखनऊ में। तो प्रदेश में जो संचालित छह केंद्रीय कारागार हैं, एक बार यहाँ पर आप सरसरी निगाह से देख लीजिए। केंद्रीय कारागार आगरा, स्थापना अठारह सौ चौवन, बरेली अठारह सौ सैंतीस में, फतेहगढ़ में अठारह सौ अड़सठ है, नैनी प्रयागराज में अठारह सौ उनहत्तर में, वाराणसी में स्थापना अठारह सौ सतहत्तर में। इसके बाद जो केंद्रीय कारागार बरेली दूसरा, तो बरेली में दो है, दूसरा जो है वह जनवरी 2017 में खुली नई जिला जेल को केंद्रीय कारागार द्वितीय का दर्जा दिया गया। तो केंद्रीय कारागार बरेली में दो हैं, ठीक है, तो बरेली में दो हो गए, आगरा में एक हो गया, तीन हो गया प्रयागराज में, वाराणसी में पाँच हो गए, फतेहगढ़ छः, तो छः केंद्रीय कारागार हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला जो है अन्य परीक्षा उपयोगी तत्व को कंप्लीट करके न्याय व्यवस्था टॉपिक को कंप्लीट करते हैं। वर्तमान में यानी 28 फरवरी 2022 तक अपडेटेड है। इसके अनुसार यहाँ पर देखोगे तो प्रदेश में छह केंद्रीय कारागारों के अतिरिक्त बासठ जिला न्याय कारागार, दो उप कारागार जो कि देवबंद और महोबा में, चार विशेष कारागार आदर्श नगर, आदर्श कारागार लखनऊ, नारी बंदी निकेतन लखनऊ, केंद्रीय महिला केंद्रीय कारागार बरेली, किशोर किशोर सदन बरेली, ये क्रियाशील हैं। नारी बंदी निकेतन लखनऊ जिसकी स्थापना अठारह सौ सड़सठ में हुई, एवं महिला केंद्रीय कारागार बरेली के अतिरिक्त अलीगढ़ तथा फैजाबाद जो कि इसका नाम अयोध्या है, यहाँ पर महिला कारागार स्थापित किए गए हैं।
एक वर्ष से अधिक अवधि, एक वर्ष से अधिक अवधि के सिद्ध दोष अल्पवयस्क बंदी जिनकी उम्र उन्नीस वर्ष से कम है, इनको तेईस वर्ष की आयु तक किशोर सदन बरेली स्थापना, बरेली में जो है निरुद्ध किया जाता है। उपर्युक्त के अतिरिक्त केंद्रीय कारागार नैनी एवं सत्रह जिला कारागार परिसरों में पृथक अल्पवयस्क कारागार स्थापित है। पर्यवेक्षक एवं प्रशासनिक सुगमता की दृष्टि से प्रदेश के कामगारों को छह कारागार परिक्षेत्रों दड़ी, आगरा, मेरठ, बरेली, लखनऊ, प्रयागराज तथा गोरखपुर में विभाजित किया गया है। कारागारों में निरुद्ध निरक्षर बंदियों को साक्षर किए जाने हेतु, यानी पढ़ाना है अगर कारागार जो बंदी हैं तो एक पढ़ाए एक तथा नया सवेरा कार्यक्रम सभी कारागारों में संचालित है। तो नया सवेरा कार्यक्रम किससे संबंधित एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो ये कारागारों में जो निरुद्ध निरक्षर बंदी उनको साक्षर किए जाने हेतु है नया सवेरा कार्यक्रम। आतंकवादी हमलों से निपटने हेतु प्रदेश में एक commando training school Anaura Lucknow में बनाया जा रहा है। तो आतंकवादी हमलों से निपटने हेतु प्रदेश में एक कमांडो, ठीक है, तो जो कमांडो ट्रेनिंग स्कूल है कहाँ पर, तो यह अनौरा लखनऊ में बनाया जा रहा है। जबकि अंतरिम व्यवस्था के रूप पुलिस लाइन परिसर कल्ली मोहनलालगंज लखनऊ में कमांडो ट्रेनिंग स्कूल का संचालन किया जा रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से स्वतंत्रता संग्राम सेनानी पेंशन अथवा अनुदान योजना प्रारंभ की गई है। कालांतर में पेंशन अनुदान हेतु पेंशन नियमावली प्रख्यापित की गई जो छह अगस्त उन्नीस सौ पचहत्तर से प्रभावी है। लोकतंत्र रक्षकों जो कि आपातकाल के दौरान लोकतंत्र की रक्षा में योगदान देने वाले हैं, इनको सम्मान राशि एवं अन्य सुविधाएं प्रदान किए जाने हेतु उत्तर प्रदेश लोकतंत्र सेनानी सम्मान अधिनियम दो हज़ार सोलह लाया गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों एवं उनके आश्रितों को बीस हजार एक सौ छिहत्तर रुपये प्रतिमाह पेंशन तथा लोकतंत्र रक्षक सेनानियों आश्रितों पति पत्नी यथास्थिति को पंद्रह हजार रुपये प्रतिमाह सम्मान राशि प्रदान की जाती है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद की स्थापना फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी, जिसके पदेन अध्यक्ष मुख्यमंत्री होते हैं। उत्तर प्रदेश स्वतंत्रता सेनानी कल्याण संस्थान लखनऊ की स्थापना छिहत्तर सतहत्तर में की गई थी। प्रदेश के वृद्ध एवं निराश्रित स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए आवास एवं भोजन की व्यवस्था कराने के उद्देश्य से लखनऊ में एक सेवा सदन की स्थापना की गई है। और इसी के साथ पूरा आपका उत्तर प्रदेश न्यायिक व्यवस्था का टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। Topic number twenty two complete. Total कितने कवर करने हैं? तैंतीस टॉपिक। अगला टॉपिक है, टॉपिक नंबर है ट्वेंटी फोर, उत्तर प्रदेश की प्रमुख स्थल। आगरा स्थित लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी में। राधा स्वामी संप्रदाय के अनुयायियों का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दयालबाग आगरा में। उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना और सबसे बड़ा, तो सबसे पुराना और सबसे बड़ा बहुउद्देशीय संग्रहालय कहाँ पर है? तो यह लखनऊ में है। That is राज्य संग्रहालय और इसकी स्थापना वर्ष अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में की गई थी। प्रयाग का नाम इलाहाबाद रखा किसने था? अकबर ने। और फिर योगी आदित्यनाथ जी आते हैं और इलाहाबाद का नाम फिर प्रयागराज हो जाता है। मुगल सम्राट अकबर का मकबरा स्थित कहाँ पर है? तो यह सिकंदरा आगरा में। वृंदावन स्थित गोविंद देव के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जयपुर के महाराजा मानसिंह ने। अयोध्या में जन्मे कुल पांच जैन तीर्थंकर जिन्होंने जैन धार्मिक मूल्यों का प्रचार किया, तो वह थे अयोध्या में जन्मे ऋषभदेव, अजितनाथ, अभिनंदन, सुमितनाथ और अनंतनाथ। उत्तर प्रदेश के प्रमुख संग्रहालय एवं उनकी स्थापना वर्ष। राज्य संग्रहालय जो कि सबसे बड़ा सबसे पुराना है, उत्तर प्रदेश का भी देख के आ रहे हो, सबसे बड़ा और सबसे पुराना बहुउद्देशीय संग्रहालय है। तो राज्य संग्रहालय लखनऊ में स्थापित हुआ अठारह सौ तिरसठ में। राजकीय संग्रहालय मथुरा में अठारह सौ चौहत्तर में। राजकीय संग्रहालय झांसी का उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में। अंतर्राष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय एवं आर्ट गैलरी कहाँ पर? अयोध्या में स्थापना हुई है उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में। राजकीय बौद्ध संग्रहालय गोरखपुर का उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुआ। लोक कला संग्रहालय लखनऊ का उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। जनपदीय संग्रहालय सुल्तानपुर की स्थापना उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। राजकीय बौद्ध संग्रहालय कुशीनगर की स्थापना उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी में। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कन्नौज की स्थापना उन्नीस सौ छियानबे ईस्वी। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय मेरठ की स्थापना हुई उन्नीस सौ सत्तानबे में। राजकीय जैन संग्रहालय मथुरा वाला ये दो हज़ार तीन में स्थापित हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय रामपुर उन्नीस सौ अट्ठानबे ईस्वी में। कालका बिंदादीन महाराज की ड्योढ़ी व कथक संग्रहालय कहाँ? लखनऊ में स्थापित कब हुआ? दो हज़ार सोलह में। लाल बहादुर शास्त्री स्मृति संग्रहालय वाराणसी का दो हज़ार अठारह में स्थापित हुआ। भारत कला भवन बीएचयू वाराणसी कब स्थापित हुआ? उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। राजकीय बौद्ध संग्रहालय पिपरहवा सिद्धार्थनगर दो हज़ार नौ में स्थापित हुआ। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय फर्रुखाबाद का जो कि निर्माणाधीन है। बाल संग्रहालय कन्नौज में यह भी निर्माणाधीन है। तो इस तरह आपने उत्तर प्रदेश के प्रमुख संग्रहालय एवं स्थापना वर्ष कवर किया। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला तथ्य प्रमुख दर्शनीय स्थल है और उनसे संबंधित जिले। तो कौन सा दर्शनीय स्थल किस जिला में है? ताजमहल कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश आगरा में। वृंदावन मंदिर मथुरा में है। खान काह रसीदिया मैनपुरी में। भगवान वाराह मंदिर कहाँ पर है? तो सोरो कासगंज में। रूमी दरवाजा कहाँ पर? लखनऊ में। गोला गोकर्णनाथ मंदिर कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी में। चक्र तीर्थ नैमिषारण्य कहाँ पर है? सीतापुर में।
उत्तर प्रदेश में आनंद भवन कहाँ पर है? तो यह प्रयागराज में है। कड़क शाह बाबा की मजार कहाँ पर है? कौशाम्बी में। बावनी इमली शहीद स्थल कहाँ पर है? यह फतेहपुर में है। फांसी इमली शहीद स्थल कहाँ पर है? तो बावनी इमली शहीद स्थल फतेहपुर में और फांसी इमली शहीद स्थल प्रयागराज में है। शहीद स्थल छावनी बस्ती में है। कनक भवन कहाँ पर है? अयोध्या में, तो कई बार ये पूछा गया है। सप्तमातृका की प्रतिमा कहाँ पर है? कन्नौज में है। जेके मंदिर कई बार आपसे पूछा गया है, तो यह कानपुर नगर में है। दिगंबर जैन मूर्तियां कहाँ पर है? तो वासई किले से प्राप्त, जो कि इटावा में है। तो जेके मंदिर आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। कनक भवन पूछा गया है, रूमी दरवाजा पूछा गया है और नैमिषारण्य सीतापुर वाला ये पूछा गया आपका। कई बार आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। ताजमहल है, वृंदावन मत मंदिर है, भगवान बाराह मंदिर भी पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं। शुक्ल तालाब कहाँ पर लोकेटेड है? या कानपुर देहात में। गोरखनाथ मंदिर गोरखपुर में होगा। बौद्ध स्तूप तो कुशीनगर एवं पिपरहवा सिद्धार्थ नगर में, तो ये पूछा गया है। बाबा सोमनाथ जी का मंदिर कहाँ? देवरिया में। संत कबीर निर्माण स्थल मगहर संत कबीर नगर में। माथा कुंवर बुद्ध प्रतिमा कुशीनगर में है। दशावतार मंदिर देवगढ़ ललितपुर में। हरिदेव जी मंदिर गोवर्धन मथुरा में। लाडली जी जो कि राधा मंदिर है, तो लाडली लाडली जी जो कि राधा मंदिर है, तो यह कहाँ पर? मथुरा में होगा। अवघड़नाथ मंदिर मेरठ में है। मुगल घाट फर्रुखाबाद, भृगु मंदिर बलिया, लोधेश्वर महादेव मंदिर बाराबंकी में, विंध्यवासिनी मंदिर मिर्जापुर में पूछा गया है आपसे। व्यास टीला एवं नरसिंह टीला जालौन में। दान तीर्थ कहाँ पर है? हस्तिनापुर में, यानी दान तीर्थ हस्तिनापुर मेरठ का। शाकंभरी देवी मंदिर कई बार पूछा गया आपके एग्जाम में, तो यह सहारनपुर में है। भारद्वाज आश्रम एवं अक्षयवट कहाँ पर है? प्रयागराज में है। भीतरगांव गुप्तकालीन मंदिर पूछा गया आपके एग्जाम में, तो यह कानपुर में है। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। जायसी स्मारक कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? रायबरेली में। अशफाक उल्ला खां की मजार कहाँ पर है? तो शाहजहांपुर में है। चाइना मंदिर, आप समझ पा रहे हैं, इंडिया में चाइना मंदिर है, चीन नहीं है, चाइना। चाइना मंदिर कहाँ पर है? तो यह श्रावस्ती में है। रानी महल झांसी में है। मकरबई मंदिर महोबा में। कामदगिरी पर्वत चित्रकूट में। कालिंजर दुर्ग बांदा में पूछे गए हैं सब। रजा लाइब्रेरी रामपुर में। सिबली एकेडमी आजमगढ़। देवी पाटन मंदिर बलरामपुर, एग्जाम में पूछा गया है आपसे। पार्वती अर्गा अभ्यारण्य तो आपसे मिलान करने को पूछा ही जाता है। रेणुकेश्वर महादेव मंदिर सोनभद्र में। सीताकुंड घाट सुल्तानपुर में। सीतामढ़ी धार्मिक स्थल भदोही। चौरासी गुंबद कालपी जालौन में।
बेला देवी मंदिर प्रतापगढ़ में, एजाज अली हाल बिजनौर में है। शुक्रताल का प्राचीन शिव मंदिर मुजफ्फरनगर में है। धानापुर शहीद स्मारक चंदौली। लॉर्ड कार्नवालिस का मकबरा कहाँ पर है? ये आपसे पूछा गया है कई बार। यह कार्नवालिस का जो मकबरा है तो गाजीपुर में गाड़ दिए थे इनको, है ना। चलिए आगे देखते हैं। महर्षि दधीचि आश्रम सीतापुर में है। छेमकली देवी मंदिर, पद्मावती सती मंदिर, जयचंद का किला एवं हाजी शरीफ दरगाह कन्नौज में है। नंदीग्राम भरतकुंड, शीश महल एवं नागेश्वरनाथ राम जन्मभूमि मंदिर, कनक भवन राम जन्मभूमि मंदिर, मणि पर्वत वाल्मीकि रामायण भवन अयोध्या में। सैयद शाह अब्दुल रज्जाक की दरगाह बाराबंकी में है। महर्षि दुर्वासा आश्रम कहाँ पर है? यह प्रयागराज में है। कुंतेश्वर मंदिर कहाँ पर है दोस्त? उत्तर प्रदेश में बारंग बाराबंकी जिले में है। माता राजराजेश्वरी मंदिर उन्नाव में है। तो इस तरह आप टॉपिक नंबर 24 कंप्लीट कर लेते हैं। अगला जो टॉपिक है टॉपिक नंबर 25 है और ये है उत्तर प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान एवं नक्षत्रशालाएं। तो आइए एक एक करके देखते हैं। भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में है। इसकी स्थापना वर्ष 1926 ईस्वी में मैरिस कॉलेज के नाम से की गई थी। बाद में नाम बदलकर भारत खंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय रखा गया। तो किनके नाम पर? संगीतकार पंडित विष्णु नारायण भारत खंडे के नाम पर। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 26 मार्च उन्नीस सौ ईस्वी को इसे अपने नियंत्रण में ले लिया गया और डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित होने तक यह एक शासकीय संस्था के रूप में गतिशील रहा। और बाद में 24 अक्टूबर 2000 ईस्वी को यूजीसी द्वारा इसको डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित किया गया। वर्ष 2022 में इसे भारत खंडित संस्कृति विश्वविद्यालय में परिवर्तित कर दिया गया है। अगला है राज्य ललित कला अकादमी। राज्य ललित कला अकादमी कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में लखनऊ में होगा। स्थापना 8 फरवरी उन्नीस सौ बासठ को उत्तर प्रदेश शासन की संस्कृत विभाग की पूर्णतः वित्तपोषी स्वायत्तशासी इकाई के रूप में स्थापना की गई है। अगला दिया है उत्तर प्रदेश सिंधी अकादमी, तो यह कहाँ पर है? लखनऊ में है। स्थापना उन्नीस सौ में की गई है। इसका उद्देश्य सिंधी भाषा के प्रचार प्रसार, विकास, संरक्षण एवं संवर्धन हेतु है। उत्तर प्रदेश पंजाबी अकादमी, तो इसकी स्थापना 5 मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को की गई थी। राज्य संग्रहालय लखनऊ, स्थापना अठारह ईस्वी में लखनऊ डिवीजन के तत्कालीन कमिश्नर कर्नल एल्बर्ट द्वारा स्थापित की गई थी। अठारह ईस्वी में यह प्रांतीय संग्रहालय के रूप में लाल बारादरी में व्यवस्थित हुआ और उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में इसका नाम प्रांतीय संग्रहालय के स्थान पर राज्य संग्रहालय रखा गया।
अगला इंस्टीट्यूट आपका जो संस्थान है यह भारतीय नाट्य अकादमी है, जो कि लखनऊ गोमती नगर में आईसीआई इंस्टीट्यूट के बगल में स्थित है, पास में। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई। इसका उद्देश्य हिंदी भाषी प्रांतों में प्रतिभावन एवं आकांक्षी युवक युवतियों को नाट्य कला में प्रशिक्षण देने हेतु है। तो भारतीय नाट्य अकादमी कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, लखनऊ में है, स्थापना भी कई बार पूछा गया उन्नीस सौ पचहत्तर में। उत्तर प्रदेश लोकायुक्त की स्थापना भी कब की गई? उन्नीस सौ पचहत्तर में, पिछले लेक्चर में की गई। जनजातीय एवं लोक कला संस्कृति संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में है। उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्थापना का उद्देश्य उत्तर प्रदेश के जनजातीय एवं लोक संस्कृति के संरक्षण, संवर्धन एवं प्रदर्शन करना रहा। अगला है उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इलाहाबाद में, जिसका वर्तमान नाम प्रयागराज हो गया है, किया गया था। सेंट्रल रिकॉर्ड्स ऑफिस के रूप में स्थापित है, परंतु उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में इसे लखनऊ स्थानांतरित कर दिया गया। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार लोकेटेड कहाँ पर है? लखनऊ में है। इलाहाबाद में उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में स्थापना हुई थी और उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में इसको ट्रांसफर किया गया लखनऊ। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना तेरह नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को की गई थी। अगला है आपका राष्ट्रीय कथक संस्थान, तो कहाँ पर? लखनऊ में है। संस्कृति विभाग के अंतर्गत स्वायत्तशासी संस्थान के रूप में वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम लखनऊ में है। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी को इसकी स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य संस्कृत, पाली एवं प्राकृत भाषाओं तथा उनकी साहित्य के समुचित संरक्षण, प्रोत्साहन एवं विकास हेतु रहा। नेक्स्ट है आपका हिंदुस्तानी एकेडमी। तो हिंदुस्तानी एकेडमी प्रयागराज में है। स्थापना बाईस जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को की गई थी। उद्घाटन उन्नीस उनतीस मार्च उन्नीस सौ सत्ताईस। तो आपसे पूछा जाएगा स्थापना, स्थापना याद रखो बाईस जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को हिंदुस्तानी एकेडमी की स्थापना प्रयागराज में की गई थी। उद्देश्य इसका क्या है? भारतीय भाषाओं सहित हिंदी, उर्दू, ब्रजभाषा, अवधी के साहित्य संरक्षण, विकास एवं उन्नति हेतु। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान, इसकी स्थापना तीस दिसंबर उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी को की गई। और इसी के साथ टॉपिक नंबर ट्वेंटी फाइव आपका कंप्लीट हो जाता है। अगला जो टॉपिक नंबर है ट्वेंटी सिक्स है, उत्तर प्रदेश में शिक्षा। तो उत्तर प्रदेश शिक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई है? वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी।
उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में रायबरेली एवं गोरखपुर में। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की स्थापना कब हुई है? वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। Doctor Ambedkar institute of technology for handicap कहाँ पर है? तो कानपुर में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में की गई थी। हृदय रोग संस्थान एवं जेके कैंसर संस्थान कहाँ पर है? तो यह कानपुर में है। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो यह सैफई इटावा में। उत्तर प्रदेश भाषा विभाग की स्थापना कब हुई है? उत्तर प्रदेश भाषा विभाग की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की गई उत्तर प्रदेश में? उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में। उर्दू प्रदेश की द्वितीय राजभाषा कब घोषित की गई है? कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, तो यह उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में की गई है। और संस्कृत यहाँ पर दिया आप, ये आप देख रहे हो हिंदी संस्थान, तो हिंदी संस्थान की भी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य चिकित्सा एवं प्रौद्योगिकी शिक्षण संस्थान है। उत्तर प्रदेश में मेडिकल कॉलेज कितने हैं? तो इकतीस मेडिकल कॉलेज हैं। कितने? थर्टी वन है। इसमें नर्सिंग, फार्मेसी, आयुर्वेदिक, होम्यो, यूनानी कॉलेज सम्मिलित नहीं है। उत्तर प्रदेश में राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज कितने हैं? तो राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज यानी स्टेट गवर्नमेंट जो इंजीनियरिंग कॉलेज है वह बारह हैं। कितने राजकीय पॉलिटेक्निक है उत्तर प्रदेश में? कितने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक हैं? तो स्टेट गवर्नमेंट के पॉलिटेक्निक जो हैं वो एक सौ छाछठ हैं। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों की संख्या कितनी है? तो राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों की संख्या उत्तर प्रदेश में ही तीन सौ पाँच है। तो कितने आईटीआई हैं? तो तीन सौ पाँच आईटीआई हैं। कितने पॉलिटेक्निक? एक सौ छाछठ हैं। कितने राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज? बारह हैं। और मेडिकल कॉलेज कितने हैं उत्तर प्रदेश में? इकतीस हैं, जिसमें नर्सिंग, फार्मेसी, आयुर्वेदिक, होम्यो, यूनानी कॉलेज सम्मिलित नहीं है। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख शिक्षण संस्थान एवं संबंधित स्थापना और अधिसूचना वर्ष। केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं उत्तर प्रदेश में? छः है और यह तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस की स्थिति के अनुसार है, यानी तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस तक का डाटा है। तो छह केंद्रीय जो विश्वविद्यालय हैं कौन कौन से हैं? इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज, जिसकी स्थापना अठारह सौ सत्तासी में, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में उन्नीस सौ सोलह में स्थापना हुई, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ का उन्नीस सौ बीस में स्थापित हुआ, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ में है, उन्नीस सौ छियानवे में बना, राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय अमेठी और इसकी स्थापना 2013 में अधिनियम पारित करके किया गया। रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्व कृषि विश्वविद्यालय झांसी में है जिसकी स्थापना 2014 में हुई है। तो केंद्रीय विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कितने हैं दोस्त? छह केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। और उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्रयागराज का है, जिसकी स्थापना अठारह सौ सतासी ईस्वी में की गई थी। डीम्ड विश्वविद्यालय, तो उत्तर प्रदेश के डीम्ड विश्वविद्यालय जैसे कि नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय प्रयागराज 2008 में स्थापित हुआ। शोभित अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान मेरठ में 2006 में बना। जेपी सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नोएडा 2004, संतोष विश्वविद्यालय गाजियाबाद 2007 में, Indian veterinary research institute Izzatnagar Bareilly, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि कहाँ पर लोकेटेड है। Indian veterinary research institute Izzatnagar Bareilly में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में की गई थी। दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट आगरा में है, उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित हुआ। केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान वाराणसी में उन्नीस सौ अट्ठासी में। Sam Higginbottom university of agriculture technology and sciences, जिसका पूर्व नाम इलाहाबाद एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट, जो कि वर्ष 2000 में यूजीसी द्वारा डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त किया। आगे बात करते हैं बाईस तेईस अगस्त 2022 तक की स्थिति के अनुसार उत्तर प्रदेश में टोटल जो निजी विश्वविद्यालय हैं वह तैंतीस हैं। कितने हैं दोस्त? तैंतीस निजी विश्वविद्यालय हैं। सरसरी निगाह से आप एक बार देख लीजिए कितने हैं, तैंतीस हैं। कौन कौन से हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटीज आप देख पा रहे हैं। आई I L M विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा में 2022 में बना। यूनाइटेड विश्वविद्यालय प्रयागराज 2021, महायोगी गोरखनाथ विश्वविद्यालय गोरखपुर में 2021 में, एफ एस विश्वविद्यालय फिरोजाबाद 2021, बेनेट विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा, बरेली अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बरेली, एरा विश्वविद्यालय लखनऊ, आई I M T विश्वविद्यालय मेरठ, ये सभी जो है 2016 में बने। जेएस विश्वविद्यालय शिकोहाबाद 2015 में, महर्षि सूचना प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय लखनऊ 2013 में, संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ पर है? मथुरा में 2016 में, श्री राम मेमोरियल विश्वविद्यालय बाराबंकी 2016 में, ग्लोकल विश्वनाथ ग्लोकल विश्वविद्यालय सहारनपुर में 2012 में, जेपी विश्वविद्यालय अनूप शहर बुलंदशहर में 2014 में स्टेब्लिश हुआ। रामा विश्वविद्यालय कानपुर में, जिसकी स्थापना 2014 में हुई। इसके बाद है शोभित विश्वविद्यालय सहारनपुर 2012 में, जगतगुरु रामभद्राचार्य दिव्यांग विश्वविद्यालय चित्रकूट में। तो आपसे जो पूछा जाता है वो दिव्यांग विश्वविद्यालय इंपॉर्टेंट है। आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में यूपी के एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि दिव्यांग जो विश्वविद्यालय कहाँ पर लोकेटेड है, तो यह है, नाम है इसका पूरा जगत गुरु रामभद्राचार्य दिव्यांग विश्वविद्यालय, जो कि 2001 में बना, स्थापित हुआ और यह चित्रकूट में है। लोकेशन याद रखिए दिव्यांग विश्वविद्यालय का। इसके बाद है गलगोटियस विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2011 में, शिवनाडार विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2011 में, एमएटी है नोएडा में है 2005 में, जेएलए विश्वविद्यालय मथुरा का 2010 में स्थापित हुआ, यूनिवर्सिटीज विश्वविद्यालय बरेली 2010, मोनाद विश्वविद्यालय हापुड़ का 2010 में, मंगलायतन विश्वविद्यालय अलीगढ़ का 2006 में, मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय रामपुर का 2006 में बना, तीर्थंकर महावीर विश्वविद्यालय मुरादाबाद में 2008 में स्थापित हुआ, शारदा विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा का 2009 में, स्वामी विवेकानंद सुभारती विश्वविद्यालय मेरठ 2008, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा में 2010 में स्थापित। वहीं पर बाबी यानी बीबीडी जो है बाबू बनारसी दास विश्वविद्यालय लखनऊ का 2010 में स्थापित हुआ। आईएफटीएम विश्वविद्यालय मुरादाबाद 2010 में, इंटीग्रल यूनिवर्सिटी लखनऊ में है 2004 में, श्री वेंकटेश्वरा विश्वविद्यालय गजरौला अमरोहा में 2010 में स्थापित हुए। तो टोटल जो निजी संस्थान है, निजी विश्वविद्यालय हैं उत्तर प्रदेश के, वह 33 हैं। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। यूनिवर्सिटीज़ के अलावा आप देखेंगे राज्य के जो विश्वविद्यालय हैं और यूजीसी की वेबसाइट पर ये आपको डीम्ड विश्वविद्यालय के तौर पर दर्शाए गए हैं। अभी भी कौन सा है? लखनऊ यूनिवर्सिटी है, तो इसकी स्थापना 1921 में लखनऊ में। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर उन्नीस सौ सत्तासी, छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर 1965 में बना, स्थापित हुआ। अब जो जैसे जो पूर्वांचल के होंगे जौनपुर के आसपास, जो बीए वगैरह अपना कर रहे होंगे वहाँ से कर रहे होंगे, इस तरह थोड़ा आप देखिए। लखनऊ के आसपास दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा 1927, आचार्य नरेंद्र देव कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय यह अयोध्या में उन्नीस सौ चौहत्तर, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या उन्नीस सौ पचहत्तर में, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी 1975 में, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुआ। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी में उन्नीस सौ अट्ठावन में, चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर में उन्नीस सौ पचहत्तर में, महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली में उन्नीस सौ पचहत्तर में, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ उन्नीस सौ चौहत्तर में वाराणसी में, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ में उन्नीस दो हज़ार पाँच में स्थापित हुआ। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ 2018 में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भाषा विश्वविद्यालय लखनऊ 2010 में। डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय लखनऊ में 2008 में। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय प्रयागराज 2016 में। उत्तर प्रदेश टंड राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज में, तो आपसे एग्जाम अक्सर एग्जाम ये भी पूछा जाता है फैक्ट, राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ पर है? यह प्रयागराज में है और 2004 में स्थापित हुआ है। पूर्व में यह डीम्ड विश्वविद्यालय के रूप में वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में स्थापित किया गया था, डीम्ड विश्वविद्यालय के रूप में। फिर 2004 में यह मुक्त विश्वविद्यालय राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के रूप में स्थापित हुआ। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ में 2001 में। उत्तर प्रदेश पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गो अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? मथुरा में है, 2001 में बना। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय मेरठ 2000 ईस्वी। गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय ग्रेटर नोएडा 2002 ईस्वी। उत्तर प्रदेश किंग जॉर्ज दंत विज्ञान विश्वविद्यालय लखनऊ में 2004 में। केजीएमयू है तो किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय लखनऊ 2004। बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बांदा 2010 में। मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय गोरखपुर 2013 में। सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु सिद्धार्थनगर में 2015 में। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा 2016 में। हरकोर्ट बटलर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर में 2016 में। जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय बलिया 2016 में। अटल बिहारी वाजपेयी चिकित्सा विश्वविद्यालय 2018 में। भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय लखनऊ 2022 में। तो 2022 में संस्कृत विश्वविद्यालय बना। नोट क्या दिया है कि मूलतः वर्ष 1926 में इसकी स्थापना हुई थी as a marriage college of music के नाम से। कब? 1926 में। फिर 1966 में इसका नाम भारत खंडित संगीत संस्थान, संगीत संस्थान। फिर 2002 ईस्वी में इसको, माफ कीजिए 2000 ईस्वी में इसको यूजीसी द्वारा डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया गया। इसके बाद प्रीवियस ईयर में यानी 2022 में इसको भारत खंड संस्कृति विश्वविद्यालय में परिवर्तित कर दिया गया। यह इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए। नोट है कि यूजीसी की साइट पर इसे वर्तमान में भी डीम्ड विश्वविद्यालय के रूप में दिखाया गया है। किसको? भारत खंडी संस्कृत विश्वविद्यालय।
आगे देख लेते हैं कि जो उत्तर प्रदेश में निर्माणाधीन प्रस्ताव, तो आइए प्रमुख निर्माणाधीन प्रस्तावित राज्य विश्वविद्यालय को कवर करते हैं। माँ शाकंभरी, तो ये जो निर्माणाधीन है और ये प्रस्तावित है, ये आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। जो लिस्ट दे रखी है, जो मैंने बताया आपको, उन्हीं को दो चार को पढ़ लेना है, बाकी आपको नहीं पढ़ना है। बाकी एक सरसरी निगाह से देख लीजिए कहाँ पर कौन सा लोकेटेड है, बाकी कुछ नहीं पूछा जाने वाला है। लेकिन ये जो प्रमुख निर्माणाधीन प्रस्तावित हैं, यही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के जो अपकमिंग एग्जाम है, माँ शाकंभरी विश्वविद्यालय, तो यह जो है प्रस्तावित है सहारनपुर में होगा। मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय, तो यह आपके एग्जाम में पूछे भा जा चुका है, तो यह मेरठ में होगा। उत्तर प्रदेश पुलिस और फॉरेंसिक साइंस विश्वविद्यालय, तो यह लखनऊ में, ये भी पूछा जा चुका आपके एग्जाम में। महायोगी गुरु गोरखनाथ आयुष विश्वविद्यालय, ये भी पूछा गया है। राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ में होगा। प्रयागराज डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय प्रयागराज में होगा, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। महाराजा सुहेलदेव राज्य विश्वविद्यालय कहाँ पर होगा? आजमगढ़ में। तो ये आपकी तथ्य इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही जरूरी है। और इसी के साथ आपका टॉपिक नंबर 26 कंप्लीट होता है। अगला जो टॉपिक है टॉपिक नंबर 27, टोटल तैंतीस कवर करने हैं। तैंतीस टॉपिक के साथ पूरा उत्तर प्रदेश राज्य दृष्टि कंप्लीट हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख शोध संस्थान को कवर करते हैं दोस्त। केंद्रीय औषधीय एवं सुगंध पौधा संस्थान यानी central institute of medicinal and aromatic plants, यह कहाँ पर है? तो यह लोकेटेड जो है संस्थान कहाँ पर? लखनऊ में। तो याद रखिएगा, केंद्रीय औषधीय एवं सुगंध पौधा संस्थान यानी central institute of medicinal and aromatic plants CIMAP कहाँ पर है? लखनऊ में। भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान भी लखनऊ में। Indian institute of toxicology research यह भी आपका लखनऊ में है। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में। राष्ट्रीय शर्करा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो एन एस I जो है ये कानपुर में है। Birbal Sahni institute of palaeobotany कहाँ पर है? लखनऊ में है। Indian institute of handloom technology कहाँ पर है? तो ये आपका वाराणसी में है। जितने भी आपको देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं, बीरबल साहनी हैंडलूम हो गया, अनुसंधान वनस्पति हो गया, विश्वविज्ञान औषधि अनुसंधान, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये सभी आपके एग्जाम में पूछे गए हैं दोस्त, तथ्य बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। वेटनरी भी आपका पूछा गया है जो कि बरेली इज्जतनगर है।
कई बार आपको मिलान करने को पूछ लेता है, वन लाइनर में लोकेशन पूछ लेगा। तो भारतीय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय चिकित्सा अनुसंधान संस्थान इज्जत नगर बरेली, राष्ट्रीय कृषि अनुवानिकी अनुसंधान केंद्र लख झांसी में है। केंद्रीय पक्षी केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान यह Izzat Nagar Bareilly. Indian Institute of Vegetable Research कई बार एग्जाम में आपसे पूछा गया है, पीसीएस वगैरह में भी बार बार पूछा जाता है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान जिसका पूर्व नाम केंद्रीय आम अनुसंधान स्टेशन रहा, ये है लखनऊ में। इंडिया इंडियन इंस्टीट्यूट ये वाराणसी हैंडलूम हो गया। गन्ना अनुसंधान संस्थान संस्थान यह लखनऊ में है। यहीं पर अगर परिषद पूछ लेता परिषद तो आप जो है शाहजहांपुर जाते हैं। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है। हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान प्रयागराज में है। न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। National Bureau of Fish Genetic Resources Lucknow में। Indian Grain Storage Management and Research Institute Hapur में है। राष्ट्रीय सांस्कृतिक संपदा संरक्षण अनुसंधानशाला लखनऊ में। गोविंद वल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान प्रयागराज में है। भारतीय कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान भदोही में है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कई बार पूछा गया है कि आपका झांसी में है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान मथुरा में। कोशिकीय एवं निवारण अर्बुद शास्त्र संस्थान नोएडा में है। Central Pulp and Paper Research Institute कई बार पूछा गया है और ये आपका सहारनपुर में है। राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान नोएडा में है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल्स कहाँ पर है? तो ये एन आई बी जो है नोएडा में है। अनुसंधान अभिकल्प एवं मानक संगठन that is Research Design and Standard Organisation भारतीय रेलवे का लखनऊ में है। इसके बाद VV Giri national labour institute कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट बहुत ही जरूरी है, नोएडा में है VV Giri national labour institute. और इसी के साथ आपका टॉपिक नंबर 27 प्रमुख शोध संस्थान कंप्लीट होता है। अगला टॉपिक नंबर है 28 और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख पार्क एवं सिटी। तो आइए एक एक करके कवर करते हैं। उत्तर प्रदेश में डिफेंस पार्क कहाँ पर है? तो यह कानपुर में है, झांसी में है, लखनऊ में है। क्षेत्रीय साइंस सिटी कहाँ पर है? लखनऊ में। ट्रोनिका सिटी उत्तर प्रदेश गाजियाबाद में है। सरस्वती हाईटेक सिटी कहाँ पर उत्तर प्रदेश में? प्रयागराज में। ट्रांस दिल्ली सिग्नेचर सिटी कहाँ पर है? गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश में लेदर पार्क कहाँ पर है? आगरा में है।
टेक्सटाइल एवं होजरी पार्क कहाँ पर है दोस्त? कानपुर में है। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है? यह वंथरा उन्नाव में है। इसके बाद मेगा फूड पार्क कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? या बहेड़ी राय बरे, बहेड़ी बरेली में, बरेली में। Software technology park of India Uttar Pradesh में software technology park of India कहाँ पर लोकेटेड है? तो नोएडा में है, प्रयागराज में है, मेरठ आदि में। नाइट सफारी पार्क उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? ग्रेटर नोएडा में। जैव प्रौद्योगिकी पार्क उत्तर प्रदेश में, तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क आपकी पीसीएस में पूछा गया है, लखनऊ में है। थीम पार्क उत्तर प्रदेश पर्यटन संबंधी थीम पार्क कहाँ पर है? आगरा में। वेब सिटी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश में एग्रो पार्क कहाँ पर है? तो बाराबंकी में है, वाराणसी में है। सोलर सिटी कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ पर? तो इस कार्यक्रम जो है आगरा में हुआ, प्रयागराज में और मुरादाबाद में होता है सोलर सिटी कार्यक्रम। रक्षा औद्योगिक गलियारा कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? तो उत्तर प्रदेश डिफेंस कॉरिडोर जो है, रक्षा जो औद्योगिक गलियारा है, अलीगढ़, आगरा, झांसी, चित्रकूट, कानपुर और लखनऊ में। कहाँ? अलीगढ़, आगरा, झांसी, चित्रकूट, कानपुर और लखनऊ। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता विकास पार्क कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? तो यह कानपुर में है। एरोस्पेस पार्क कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में? तो यह लखनऊ में है, कानपुर में है, आगरा में है, मेरठ में है और गौतम बुद्ध नगर में है। उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क कहाँ पर स्थित है? ग्रेटर नोएडा में। निकीडा सिटी यह कानपुर और उन्नाव के बीच पड़ती है। ट्रांस गंगा सिटी कहाँ पर है? उन्नाव में। प्लास्टिक सिटी यह दिबियापुर औरैया है। निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क या ग्रेटर नोएडा में, आगरा में। उत्तर प्रदेश साइंस पार्क कहाँ पर है? यह संडीला हरदोई में है। अपैरल यानी टेक्सटाइल पार्क कहाँ पर है? तो यह ट्रोनिका सिटी गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश साइबर सिटी यह कानपुर है। लायन सफारी पार्क इटावा है। परफ्यूम पार्क कन्नौज में है। इत्र के लिए जाना जाता है तो perfume park Kannauj. Electronic city कौन सी है? तो साइबर सिटी क्या आपने पढ़ा? कानपुर है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी तो आईटी सिटी नोएडा है। मेडी सिटी यह चकगंजरिया लखनऊ में। टॉय सिटी क्या है? ग्रेटर नोएडा है। टॉय सिटी ग्रेटर नोएडा है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक सिटी नोएडा है। बुद्धा थीम पार्क उत्तर प्रदेश में सारनाथ वाराणसी में है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी उद्यमिता विकास पार्क जो कि आप पढ़े कानपुर में। और इसी के साथ टॉपिक नंबर 28 उत्तर प्रदेश के में स्थित जो प्रमुख पार्क एवं सिटी रहे आपका कंप्लीट हो जाता है।
अगला टॉपिक नंबर है twenty nine, that is Uttar Pradesh budget दो हज़ार बाईस तेईस। तो बजट दो हज़ार तेईस चौबीस भी आपको अभी फरवरी में देखने को मिल जाएगा, लेकिन कभी-कभी आपसे उत्तर प्रदेश बजट, जैसे कि पीसीएस में पिछली बार आपसे पुराना ही पूछ लिया फैक्ट है ना पिछले बजट का, तो इसलिए आपको एक ओवरव्यू जरूर ले लेना है बजट का, प्रीवियस ईयर का भी बजट अमाउंट कितना रहा एटसेट्रा, योजनाएं क्या रही। 26 मई 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए कुल जो बजट के अमाउंट रहा है वह कितना, तो छः लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अठारह दशमलव अट्ठानबे करोड़ रुपए का बजट प्रस्तुत किया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 206 में उल्लिखित प्रावधानों के अंतर्गत यह उत्तर प्रदेश सरकार की दूसरे कार्यकाल का पहला पूर्ण बजट है। तो आपको याद रखना है बजट का आकार कितना है। तो वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट का आकार छः लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अट्ठारह दशमलव अट्ठानबे करोड़ रुपए अनुमानित है। विगत वर्ष के बजट का जो अनुमान रहा है वो इतना नहीं, आपको याद रखना कितना प्रतिशत ज़्यादा है, तो ग्यारह दशमलव छियासी प्रतिशत वृद्धि के साथ है। राजस्व लेखे का व्यय चार लाख छप्पन हज़ार नवासी दशमलव जीरो छः है और एक लाख उनसठ हज़ार चार सौ उनतीस दशमलव नौ दो यह है कैपिटल और ये है आपका रेवेन्यू। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर, तो टोटल ये खर्चे हैं बजट के छः लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ अट्ठान अठारह दशमलव अट्ठानवे करोड़ रुपए। तो पिछले वर्ष के मुकाबले जो वृद्धि है ग्यारह दशमलव छियासी प्रतिशत के साथ है। और आगे बढ़ते हैं अब, ये सब राजस्व लेखी की प्राप्तियां हैं, आपको इतनी याद नहीं रखने हैं, आपको केवल और केवल बजट का आकार याद रखना है। छः लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ अट्ठारह दशमलव अट्ठानवे करोड़ रुपए है। सकल राज्य घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में संकेतक दिए गए हैं। तो आपको जो याद रखना है वो आपको याद रखना है दोस्त राजकोषीय घाटा। तो राजकोषीय घाटा वर्ष 2022-23 का तीन दशमलव नौ छः प्रतिशत, इसको याद रखना है। इसके बाद जो बजट आएगा उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये तीन वर्षों के लिए है राजकोषीय घाटे तीन दशमलव चार सात। अभी जो नेक्स्ट बजट आने वाला है तेईस चौबीस में देखने को मिलेगा, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो तीन दशमलव नौ छः, तीन दशमलव चार सात इनको याद रखना है। आगे बढ़ते और भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है, रुपए कहाँ से आता है कहाँ जाता है, ये भी आपकी एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, टॉप थ्री टॉप फाइव आपसे पूछ लेंगे। तो बजट का जो अमाउंट सरकार खर्च करेगी तो ये वसूलेगी कहाँ से, कहाँ से इसके पास आएगा, तो यह बात यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है।
तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार जो है स्वयं का जो कर है वह छत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत लेगी, यानी टोटल खर्चे का छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट जो है वो स्वयं के कर से राजस्व इकट्ठा करेगी। तो नंबर वन सबसे ज़्यादा क्या है, स्वयं का राजस्व कर है। इसके बाद इसको सबसे ज़्यादा फिर केंद्रीय करों में जो राज्य का हिस्सा आता है वहाँ से चौबीस दशमलव दो प्रतिशत के साथ होगा दूसरे नंबर पर। फिर इसके बाद अगर आप तीसरे नंबर पर देखेंगे तो केंद्र सरकार से जो ग्रांट मिलेगा ये तीसरे नंबर पर है। तो टॉप थ्री को आप याद रखिए, ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं पब्लिक ऋण है तो लोक ऋण से तेरह दशमलव एक प्रतिशत है, लोक लेखा शुद्ध एक परसेंट है, ऋण और अग्रिम की वसूली से पॉइंट फोर प्रतिशत, समन्स लेन देन का शुद्ध परिणाम। तो ये सब आपको याद रखना। टॉप थ्री नंबर वन क्या है, तो ये आपका स्वयं का राजस्व कर होगा, फिर केंद्रीय करों में जो राज्य का हिस्सा होगा वहाँ से दूसरे नंबर पर है, तीसरे नंबर पर केंद्र सरकार से ग्रांट की बात की गई है। रुपया सबसे ज़्यादा खर्च जो किया जाएगा बजट में, तो रुपया जाता है सबसे ज़्यादा किस में जाएगा, तो सबसे ज़्यादा जो रुपये खर्च करने की बात की गई यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो वेतन है सरकारी गवर्नमेंट जो सैलरीज है कर्मचारी की तेरह दशमलव एक प्रतिशत नंबर वन हो जाएगा ये। तो वेतन हो गया, इसके बाद पेंशन के अमाउंट में जाएगा बारह दशमलव आठ प्रतिशत के साथ दूसरे नंबर पर है ये। तो सैलरी और पेंशन, नंबर वन सैलरी, दूसरे पर पेंशन है। तो इस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इनको याद रखो, ज़्यादा कुछ नहीं याद कर पा रहे हैं तो सबसे ज़्यादा रुपया आता है स्वयं के राजस्व कर से, सबसे ज़्यादा पैसा, सबसे ज़्यादा जो खर्च करेगी राज्य सरकार बजट में देखेंगे तो वेतन में जाएगा पैसा। तो इस तरह आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, प्राप्तियों का विवरण है। तो कुल जो प्राप्तियाँ होंगी, तो कुल रिसिप्ट आप देखेंगे तो कैपिटल रिसिप्ट है और रेवेन्यू रिसिप्ट है। तो कुल प्राप्तियाँ जो है वह पाँच लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ इक्यावन दशमलव इकहत्तर करोड़ रुपए है, जिसमें कि ये पूंजीगत है और राजस्व है। ये सब आपसे नहीं पूछा जाना है, न कभी पूछा गया है न पूछा जाएगा। राज्य सरकार के स्वयं के राजस्व की प्रमुख मदें हैं दो हज़ार बाईस तेईस के लिए। तो मद यहाँ पर आप देख सकते हैं, जीएसटी में आप देखेंगे तो अट्ठासी हज़ार दो सौ चौंसठ दशमलव तीन एक करोड़ रुपए की बात की गई है। राज्य उत्पाद शुल्क है, यहाँ पर आपको उनचास हज़ार एक सौ बावन दशमलव चार छः करोड़ रुपए की बात की गई है। तो ये सब आप देख सकते हैं राज्य सरकार के राजस्व की प्रमुख मदें हैं, जिसमें आप देख रहे हैं छत्तीस हज़ार यहाँ से है, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर जीएसटी से देखने को मिल रहा है। तो ये प्रमुख मदों में अगर जीएसटी का देखेंगे तो सबसे ज़्यादा है। आगे बढ़ते हैं, बाकी सबसे ज़्यादा पैसा जो आने वाला है स्वयं के राजस्व कर से सबसे ज़्यादा खर्च करेगी तो जो है वेतन में, सैलरी में, फिर पेंशन दूसरे नंबर पर। तो बजट में आपको उतना ज़रूर बताया जाएगा जितना आपको याद रखना है, उससे ज़्यादा ना पूछा गया है ना पूछा जाएगा।
केंद्रीय करों में राज्यांश, तो केंद्रीय करों में राज्य का जो अंश है उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अमाउंट दिया हुआ है, ठीक है। केंद्र सरकार से कर्ज तथा अग्रिम दिए हुए हैं, तो इन सबको आप एक बार देख लीजिए, बाकी आपको याद बिल्कुल नहीं रखना है। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय करों में राज्य का अंश दिया हुआ है, सहायता अनुदान, कर्ज तथा अग्रिम दिए हैं। आगे बढ़ते हैं। आपने रिसिप्ट का देखा है ना, ये रिसिप्ट हो गए, प्राप्तियां हो गई। अब जो खर्चे होंगे, पेमेंट्स की यहाँ पर बात की गई है, एक्सपेंसेस हैं। तो कुल जो बजट का आकार है वही तो कुल खर्चा होगा। तो कितना है, छः लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ अठारह दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए है। तो रेवेन्यू जो खर्चे होंगे सरकार की वह इतने रुपए हैं। कैपिटल का खर्चा यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर आपने देखा। आर्थिक सेवाएं दे रखे हैं, सामाजिक सेवा के लिए कितना खर्च होगा, सामान्य सेवाओं में कितने खर्च किए जाएंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। स्थानीय निकायों तथा पंचायती राज संस्थाओं को समानुदेशन यहाँ पर कितना खर्च होगा यहाँ पर देख पा रहे हैं। बाकी याद बिल्कुल नहीं रखना है, बस बजट का आकार याद रखो। आकस्मिक निधि, तो आप आकस्मिकता आकस्मिकता निधि में आप देख पा रहे हैं वित्तीय वर्ष 2021-22 में 600 करोड़ शुद्ध, वित्तीय वर्ष 22-23 में आकस्मिकता निधि शुद्ध माइनस कोई प्रावधान नहीं। तो आपको इन सबको ज़्यादा याद नहीं रखना है, कुछ भी नहीं देखना ध्यान। लोक लेखा की यहाँ पर बात की गई है पब्लिक अकाउंट के बारे में, तो उन लेन देन को दर्शाया जाता है पब्लिक लेखा में, पब्लिक अकाउंट में, जिसमें सरकार बैंकर या ट्रस्टी के रूप में काम करती है। प्राप्तियां और संवितरण समेकित निधि से अलग होती है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में इसमें 6000 करोड़ रुपए शुद्ध प्राप्ति का अनुमान है। पब्लिक लेखा यानी जो लोक लेखा है, लोक लेखा जो है सरकार की अर्थोपाय स्थिति पर प्रभाव पड़ता है। मुख्य भाग जो है लोक लेखा के भविष्य निधि, स्थानीय निधियों की जमा और अन्य निक्षेप, ये सब आप क्वालिटी में विशेष कर पढ़ते हो, कुछ खास नहीं है। आगे बढ़ते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू इन सब चीज़ों को याद बिल्कुल नहीं रखना है। राजकोषीय घाटा में आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो याद रखना है यहाँ पर वो तीन दशमलव नौ छः प्रतिशत स्टेट यानी जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद का राजकोषीय घाटा है दो हज़ार बाईस तेईस का वो तीन दशमलव नौ छः प्रतिशत, इतना ही आपको याद रखें। और थोड़ा बहुत एक सरसरी निगाह से आप अमाउंट भी देख लीजिएगा कितना है, इक्यासी हज़ार एक सौ सतहत्तर दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए है, जो कि स्टेट जीडीपी का तीन दशमलव नौ छः प्रतिशत है। पूंजीगत परिव्यय के बारे में बताया गया स्थापना एवं आधारभूत सेवाओं की सृजन के लिए होता है। तो सिंपल सी बात है, कैपिटल एक्सपेंडिचर अगर सरकार बजट में ज़्यादा खर्च करती है, इसके का मतलब ये हो गया। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब ये क्या है कि मोर देन वन ईयर के लिए खर्च किए जाते हैं, कोई नई चीज़ें डेवलप की जाती हैं, बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड हो जाएंगी नई चीज़ें, है ना, रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह, ये सब आपकी पूंजीगत परिव्यय के हिसाब से जाएंगे। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वही होंगे जैसे कि कोई चीज़ बनी हुई है उसकी रिपेयरिंग वगैरह आपको खर्च करना है तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होंगे। सैलरीज हैं, वेतन है, ये सब आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं। मान लीजिए सरकार कोई नई फैक्ट्री बनवा रही है, कोई सरकारी फैक्ट्री मशीनरी ला रही है, प्लांट लगवा रही है, तो ये सारे जो खर्चे होंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर होंगे। और वहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनको जो सैलरीज वगैरह पे पेमेंट किया जाएगा वो सब आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो जाते हैं सरकार के। तो बस आपसे इतना ही पूछा जाना है। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होगा, रेवेन्यू, जो कि बेसिक इकोनॉमिक्स पार्ट है, आप पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। खर्चे कितने हैं ये सब आपसे नहीं पूछा जाएगा, बजट का आकार पूछा जाएगा बस। समस्त लेन देनों का शुद्ध परिणाम दे रखा है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। राजस्व बचत है, तो राजस्व बचत यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। बजट अनुमान दिया हुआ है, इन सबको याद बिल्कुल नहीं रखना है। आगे बढ़ते हैं। अन्य महत्वपूर्ण वित्तीय संकेतक दिए हुए एक सरसरी निगाह से देख सकते हैं, बाकी आपके काम का है नहीं, एग्जाम ये सब का न पूछा गया है न पूछा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है राज्य बजट 2022-23 की प्रमुख घोषणाएं हैं। तो यह तथ्य आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। किसान से संबंधित बजट में क्या बातें रहीं आप एक बार देख लीजिए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत, तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि जो योजना है उत्तर प्रदेश में दिसंबर 2018 से संचालित है। तो उत्तर प्रदेश में दिसंबर 2018 से संचालित है। बाकी आप जानते हो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत भी उत्तर प्रदेश में गोरखपुर से ही शुरू की गई थी मोदी जी के द्वारा। यानी घोषणा जो की गई थी कब, 24 फरवरी 2019 को इसकी घोषणा की गई थी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। और योजना जो लागू है यानी जो लाभान्वित होने वाले हैं वो 2000 दिसंबर 2018 से जो है उस समय काउंट किया जाएगा। बाकी घोषणा तो 24 फरवरी 2019 को की गई, लेकिन लाभ जो है 2018 दिसंबर से ही मिल रहा है। और इस योजना के तहत वो किसान लाभान्वित होने वाले थे जिनके पास दो एकड़ यानी जो दो हेक्टेयर है, एकड़ में तो लगभग पाँच एकड़ होगा, तो दो हेक्टेयर से जो कम जोत वाले हैं उनके लिए जो है शुरुआती दौर में शुरू की गई योजना थी कि जिनके पास दो एकड़ से कम ज़मीन है, दो माफ़ कीजिए दो हेक्टेयर से कम ज़मीन जिनके पास है वो भी जोत वाली, तो दो हेक्टेयर से कम जोत वाले जो किसान होंगे उनको छः हज़ार रुपये सालाना दिया जाएगा। साल भर में तीन किस्तों में दो दो हज़ार चार चार महीने पर मिलेगा खातों में। तो डीबीटी के माध्यम से यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से दो दो हज़ार रुपये तीन बार मिलते हैं साल भर में छः हज़ार। लेकिन फिर इकतीस मई 2019 को कैबिनेट द्वारा फैसला लिया गया कि अब जो है जिनके पास दो हेक्टेयर दो हेक्टेयर से कम है वो नहीं, वो किसान आएंगे जो सभी किसान होंगे। तो सभी किसानों को देश भर में जितने भी किसान हैं इनको छः छः हज़ार रुपये मिलेगा। तो साल भर में मिलता है दो दो हज़ार रुपये तीन बारी में देश भर के सभी किसानों को। याद रखिएगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। बाकी आप पढ़ते होंगे डिटेल में, अब इससे ज़्यादा कुछ डिटेलिंग करनी भी नहीं है। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, इसकी शुरुआत 14 दिसंबर 2019 को की गई। तो उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री जो कृषक दुर्घटना कल्याण योजना है 14 सितंबर 2019 से लागू है। मुफ्त सिंचाई सुविधा है तो यह प्रदेश में चौंतीस हजार तीन सौ सात राजकीय नलकूपों तथा दो सौ बावन लघु डाल नहरों द्वारा कृषकों को उपलब्ध कराई जा रही है। और सबसे ज़्यादा सिंचाई उत्तर प्रदेश में किससे होती है? तो सिंचाई का सबसे ज़्यादा वो माध्यम हो ट्यूबवेल है, नलकूप से सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है उत्तर प्रदेश में, आप जानते हो। यूपी स्पेशल 12 घंटे के मैराथन में अच्छे से कवर किए होंगे। मुख्यमंत्री लघु सिंचाई योजना हेतु अमाउंट जो दिया हुआ है बजट में, वह एक हजार करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, इसकी शुरुआत कब हुई है? 14 सितंबर 2019 को। इसके अंतर्गत कृषक की परिभाषा का विस्तार करते हुए खतौनी में दर्ज खातेदार, सहखातेदार के साथ साथ उनके परिवार के ऐसे कमाऊ सदस्य जिनकी आजीविका का मुख्य स्रोत खातेदार, सहखातेदार के नाम दर्ज भूमि से होने वाली कृषि आय है तथा ऐसे भूमिहीन व्यक्ति जो पट्टे से प्राप्त भूमि पर अथवा बटाई पर कृषि कार्य करते हैं उनको भी सम्मिलित किया गया है। योजना के अंतर्गत दुर्घटनावश अथवा मृत्यु अथवा दिव्यांगता की दशा में अधिकतम अमाउंट जो है कितना है मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के तहत, तो पाँच लाख रुपए का बीमा है, पाँच लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान है। और इस योजना के तहत बजट में 650 करोड़ रुपए का आवंटन भी किया गया है। आगे बढ़ते हैं। कोविड नाइन्टीन संक्रमण से भिन्न अन्य कारणों से अपने माता पिता अथवा दोनों अभिभावकों को खोने वाले बच्चों के भरण पोषण, शिक्षा, चिकित्सा आदि की व्यवस्था हेतु उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना सामान्य का संचालन। तो आप समझ पा रहे हैं जो कोविड के अलावा अन्य जो कारण है उनके अलावा जो अनाथ हुए बच्चे हैं उनके भरण पोषण, शिक्षा व्यवस्था हेतु ये जो योजना है उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना सामान्य। पात्र लाभार्थी को कितने अमाउंट की बात की गई है? पच्चीस सौ रुपये प्रतिमाह की आर्थिक सहायता।
कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण जो अनाथ हुए, प्रभावित जो बच्चे हैं, तो यह है उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना। और यहीं पर अगर ब्रैकेट में सामान्य लिख दिया जाए तो इसके अलावा हो जाएगा। तो इसके इसके लिए जो बात की गई है वो चार हजार रुपये प्रति माह है। कितना? चार हजार जो कोविड की वजह से अनाथ हुए हैं। इसके अलावा जो अनाथ हुए हैं उनको ढाई हजार रुपये और कोविड वाले चार हजार रुपये है। अगला है नया सवेरा कार्यक्रम। नया सवेरा कार्यक्रम का उद्देश्य है बाल श्रम को पूरी तरह समाप्त करना। इस कार्यक्रम के अंत्य इस कार्यक्रम के अत्यंत उत्साहजनक परिणाम आए हैं और कई ग्राम पंचायतों को बाल श्रम मुक्त घोषित किया जा रहा है। अगला है युवाओं हेतु मुख्य प्रमुख जो घोषणाएं हैं युवाओं के लिए बजट में। खेल के विकास एवं उत्कृष्ट कोट के खिलाड़ी तैयार करने हेतु दो जनवरी 2022 को मेरठ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया, जिस पर सात सौ करोड़ रुपए की धनराशि व्यय होगी। भारत सरकार की खेलो इंडिया, भारत सरकार की खेलो इंडिया एक जनपद एक खेल योजना के अंतर्गत प्रदेश के पचहत्तर जनपदों में खेलो इंडिया सेंटर्स की स्थापना कराए जाने की योजना है। बाकी आजकल आप न्यूज़ में देख रहे होंगे क्योंकि एमपी में चुनाव होने वाला है तो वहाँ पर कुछ ज़्यादा ऐड जो है देखने को मिल रहे हैं खेलो इंडिया के तहत, समझ पा रहे हो, वही स्कीम है। मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना प्रतियोगी छात्रों को अपने घर के समीप ही कोचिंग की सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से संचालित है योजना मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना। प्रदेश के सभी जनपदों में इस योजना का विस्तार हुआ है। और मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना से संबंधित आपके एग्जाम पीसीएस में पूछे भी गए फैक्ट है कि जो ये लैपटॉप वगैरह वितरण चल रहा है किस योजना के तहत है, तो यह मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना टैबलेट वगैरह। अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में उत्तर प्रदेश के मूल निवासी पदक विजेता खिलाड़ियों को सीधी भर्ती के माध्यम से राजपत्रित पदों पर नियुक्ति की व्यवस्था की गई है। तो युवाओं से संबंधित यह प्रावधान बजट में आपको देखने के मिल रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। अगला है रोजगार। रोजगार से संबंधित बजट की बातें हैं। वर्ष 2021-22 में लगभग तीन लाख सत्तानबे हजार अट्ठाईस उद्यम पंजीकृत हुए, जिसमें दो लाख अठहत्तर, यहाँ पर थोड़ा इसमें आप देख पा रहे हैं गलती लग रहा है। जून 2016 में प्रदेश में बेरोजगारी की दर 18 प्रतिशत थी। तो ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 2016 जून में उत्तर प्रदेश की जो बेरोजगारी दर रही है वो 18 प्रतिशत थी। वहीं अप्रैल 2022 में यह घटकर 2.9 प्रतिशत रह गई। समझ पा रहे हैं आप बेरोजगारी कैसे घट गई है? चलिए घट गई 2.9 प्रतिशत। मुख्यमंत्री युवा रोजगार योजना, मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2021-22 में 5000 इकाइयों को स्थापित कराया गया तथा 4187 लाभार्थियों को लाभान्वित किया गया। तो आपको फैक्ट याद रखने हैं।
2022 अप्रैल में जो बेरोजगारी है, वैसे आपका बजट 2022 23 24 जो आने वाला है, उनको जो है अपकमिंग एग्जाम के लिए याद रखने हैं। लेकिन बजट से संबंधित कुछ योजनाएं हैं, कुछ कार्यक्रम हैं जो कि अक्सर एग्जाम में आगे पीछे पूछे ही जाते हैं, तो इनको याद रखने हैं। मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना, मुख्यमंत्री ग्रामोद्योग रोजगार योजना के अंतर्गत 2022 में 23 में 800 इकाइयों की स्थापना कराकर 16,000 लोग को रोजगार उपलब्ध कराए जाने का लक्ष्य है। सामाजिक सुरक्षा, सामाजिक सुरक्षा से क्या बातें हैं आप देख लीजिए बजट में। दिव्यांग भरण पोषण अनुदान की धनराशि को 2017 के पूर्व मात्र 300 रुपये प्रतिमाह जो व्यक्ति थी, इसको बढ़ाकर 1000 रुपये प्रतिमाह कर दिया गया। तो ये आपके लिए क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया। तो इतना अमाउंट कितना है वर्तमान में, 1000 रुपये कर दिया गया है। वृद्धा पेंशन योजना जो रही, वृद्धा पेंशन, वृद्धा अवस्था जो पेंशन रही है, इसके लिए भी क्या है, 1000 रुपये है। तो वर्तमान में वृद्धावस्था पेंशन भी बढ़ाकर 1000 कर दी गई। निराश्रित महिला की जो पेंशन 500 थी, इसको भी 1000 रुपये कर दिया गया है प्रतिमाह। बुजुर्ग पुजारियों, संतों, पुरोहितों के समग्र कल्याण की योजनाओं के क्रियान्वयन हेतु बोर्ड के गठन के लिए करोड़ रुपए का व्यवस्था भी की गई, 1 करोड़ का। कुष्ठावस्था विकलांग भरण पोषण योजना के तहत जो 3000 रुपये प्रतिमाह की व्यवस्था की गई है। तो ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं दोस्त, अन्य प्रमुख घोषणाएं हैं, आइए एक एक करके कंप्लीट करते हैं। गन्ना मूल्य भुगतान में देश में उत्तर प्रदेश का स्थान प्रथम स्थान है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि से दो दशमलव यानी दो करोड़ पचपन लाख किसानों को छह हजार रुपये वार्षिक सहायता दिलाकर उत्तर प्रदेश, तो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में भी नंबर वन है उत्तर प्रदेश। गन्ना मूल्य भुगतान में भी पूरे देश में नंबर वन है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश पांच एक्सप्रेस वे वाला देश का पहला प्रदेश बन गया है। शीघ्र ही उत्तर प्रदेश पांच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट वाला देश का पहला प्रदेश बन जाएगा। प्रदेश के सभी जनपदों के उत्पादों एवं पारंपरिक शिल्पों के समग्र विकास हेतु संचालित है एक जनपद एक योजना, एक जनपद एक उत्पाद योजना के प्रभावी क्रियान्वयन से प्रदेश से होने वाला निर्यात अट्ठासी हजार करोड़ रुपए से बढ़कर एक करोड़ यानी अट्ठासी हजार से बढ़कर कितना हो गया है, तो अट्ठासी हजार करोड़ रुपए से बढ़कर 1.56 लाख करोड़ रुपए हो गया है। Ease of doing business ranking में अभूतपूर्व प्रगति करते हुए उत्तर प्रदेश ने दूसरा स्थान हासिल किया है। तो ईज ऑफ डूइंग में दूसरा स्थान है।
राज्य सरकार द्वारा अंत्योदय एवं पात्र गृहस्थी कार्ड धारकों को निःशुल्क खाद्यान्न के साथ साथ आयोडाइज्ड नमक, यानी जो राशन के साथ नमक भी मिलता है, साबुन, चना एवं खाद्य तेल दिसंबर 2021 से मार्च 2022 तक निःशुल्क वितरित कराया गया। मार्च के बाद आप जानते हो बढ़ा भी दिया गया था, जिस पर लगभग अड़तालीस सौ एक करोड़ रुपए का व्यय हुआ। इस योजना से प्रदेश के लगभग पंद्रह करोड़ लोग लाभान्वित हुए। यह देश का विशालतम खाद्यान्न वितरण कार्यक्रम है, जिसका विस्तार अप्रैल 2022 से जून 2022 तक कर दिया गया था। वर्तमान में भी आप जानते हो चल ही रहा स्कीम, राशन वाला अपना फ्री चल रहा है। अगला फैक्ट है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत राज्य की 1.67 करोड़ महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन देने वाला देश का पहला प्रदेश बना है। तो उज्ज्वला योजना के तहत भी महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन में उत्तर प्रदेश का स्थान भी क्या है, पहला है। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत दो करोड़ इकसठ लाख व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण कराकर उत्तर प्रदेश भी नंबर वन हो गया इसमें। पुलिस इमरजेंसी प्रबंध प्रणाली के अंतर्गत यूपी 112, जो कि पहले डायल हंड्रेड थी, योजना के द्वितीय चरण को वित्तीय वर्ष 2022-23 में प्रारंभ किया जाना है। इसके सुदृढ़ीकरण हेतु 730 करोड़ अट्ठासी लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। खरीफ विपणन वर्ष 2021-22 में न्यूनतम समर्थन मूल्य के अंतर्गत मूल्य योजना के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा धान कामन का समर्थन मूल्य उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल एवं धान ग्रेड ए का समर्थन मूल्य उन्नीस सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। रबी विपणन वर्ष 2022-23 में भारत सरकार द्वारा गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हज़ार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया। वैसे ये जब चीज़ें हैं, ये दृष्टि वाले में कवर कराया गया, पूरी मैगजीन आपको पीडीएफ टेलीग्राम पर दे दी गई, वहाँ पर ये आपका जो मूल्य है वो जो है आप नया मूल्य आपको याद रखना है। कामगारों श्रमिकों को सामाजिक एवं आर्थिक सुरक्षा तथा उनकी सर्वांगीण विकास के उद्देश्य को सुनियोजित ढंग से प्राप्त किए जाने हेतु तो उत्तर प्रदेश कामगार और श्रमिक आयोग का गठन किया गया है। आगे पेज पर बढ़ते हैं। शहरी स्ट्रीट वेंडर्स को आत्मनिर्भर बनाने हेतु तो प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना के अंतर्गत आठ लाख से अधिक स्ट्रीट वेंडर्स को ऋण वितरित कर उत्तर प्रदेश देश प्रथम स्थान पर है। तो प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना के तहत भी उत्तर प्रदेश नंबर वन है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन हेतु दस हजार पाँच सौ सैंतालीस करोड़ बयालीस लाख रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना हेतु छह सौ बीस करोड़ रुपए, आयुष्मान भारत योजना के तहत पाँच सौ साठ करोड़ रुपए, आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना हेतु ढाई सौ करोड़ रुपए, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना हेतु तीन सौ बीस करोड़ सात लाख रुपए, पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों के अधीन विभिन्न योजनाओं हेतु उनतीस सौ आठ करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। फास्ट ट्रैक प्रोजेक्ट प्लानिंग के लिए PM Gati Shakti national master plan तथा संभावित बिजनेस पार्टनर्स के लिए उच्च गुणवत्ता की औद्योगिक अवस्थापना सुविधाओं के विकास हेतु अटल इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन का कार्यान्वयन किया जाएगा, जिसकी प्रथम चरण हेतु सौ करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। नेक्स्ट है बाबूजी कल्याण सिंह ग्राम उन्नति योजना। इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सभी गांवों की सड़कों पर सोलर स्ट्रीट लाइट, तो सोलर स्ट्रीट लाइट से संबंधित है बाबूजी कल्याण सिंह ग्राम उन्नति योजना। तो सोलर स्ट्रीट लाइट की स्थापना कराई जाएगी। इसके लिए 22 करोड़ 50 लाख रुपए की व्यवस्था की गई है। उत्तर प्रदेश में जैव अपशिष्टों से जैव ऊर्जा के उत्पादन को प्रोत्साहित किए जाने के उद्देश्य से नीति जारी की गई है, जिसके अंतर्गत biodiesel, bioethanol, methanol, biogas, bio CNG, producer gas, biocoal की उत्पादन इकाइयों की स्थापना कराई जा रही है। नीति के अंतर्गत जैव ऊर्जा की चौदह परियोजनाओं में चौबीस सौ बानबे करोड़ रुपए के निवेश की स्वीकृति प्रदान की गई है। भारत सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन नगरीय की शुरुआत की गई है। इस योजना के लिए पंद्रह इस योजना के लिए तेरह सौ तिरपन करोड़ तिरानबे लाख रुपए प्रस्तावित है। प्रधानमंत्री आवास योजना सबके लिए आवास शहरी, तो प्रधानमंत्री आवास शहरी योजना के तहत दस हजार एक सौ सत्ताईस करोड़ इकसठ लाख रुपए की बजट में व्यवस्था प्रस्तावित है। केंद्र स्मार्ट सिटी के अंतर्गत चयनित दस शहरों हेतु दो हजार करोड़ रुपए तथा राज्य स्मार्ट सिटी के अंतर्गत चयनित सात शहरों हेतु दो सौ दस करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। स्मार्ट सिटी मिशन योजना के अंतर्गत देश के प्रथम बीस शहरों में प्रदेश के पांच शहर सम्मिलित हैं। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना के अंतर्गत मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी परियोजना हेतु आठ सौ सत्तानबे करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। प्रदेश में डिजिटला प्रदेश में डिजिटाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए पूंजीगत परियोजनाओं हेतु दो सौ करोड़ रुपए की व्यवस्था प्रस्तावित है। वर्ष 2021-22 के बजट में जल जीवन मिशन योजना के अंतर्गत पंद्रह हजार करोड़ रुपए का प्रावधान था, जिसके सापेक्ष वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में उन्नीस हजार पाँच सौ रुपये खर्च किए जा चुके हैं। प्रदेश में हवाई कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। इस योजना की पूर्ति भारत सरकार की रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के माध्यम से की जा रही है। राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश नागर विमानन प्रोत्साहन नीति प्रख्यापित की गई है, जिसमें रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के साथ साथ अन्य उड़ानों के लिए भी प्रोत्साहन प्रदान किए जाने की व्यवस्था की गई है।
एक जनवरी 2022 से निजी नलकूप उपभोक्ताओं के विद्युत बिलों में 50 प्रतिशत की छूट प्रदान की गई है। विद्युत वितरण के क्षेत्र में व्यापक सुधार किए जाने तथा हानियों में कमी लाए जाने के उद्देश्य से इकतीस हजार करोड़ रुपए की लागत से एक महत्वाकांक्षी योजना revamped distribution sector scheme Bharat सरकार के सहयोग से प्रारंभ की जा रही है, जिसे तीन वर्षों में पूरा किया जाएगा। योजना के अंतर्गत पचपन सौ तीस करोड़ रुपए की बजट में व्यवस्था की गई है। और इसी के साथ बजट 2022-23 उत्तर प्रदेश के तथ्य कंप्लीट होते। प्रदेश को स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत अभिनव परियो गोयो परियोजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, तो स्मार्ट सिटी योजना के लिए भी प्रथम स्थान है। त्वरित आर्थिक विकास योजना का उद्देश्य प्रदेश में विकास कार्यों को त्वरित गति से कार्यान्वित करना है, जिसमें अट्ठाईस सौ बयालीस करोड़ रुपए प्रस्तावित हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए सात हजार करोड़ रुपए। प्रदेश में मत्स्य उत्पादन एवं उत्पादकता बढ़ाए जाने हेतु प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 2020 से 2025 तक संचालित है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य मत्स्य के उत्पादन में विस्तीकरण, सघनता वृद्धिकरण के माध्यम से वृद्धि करना तथा भूमि एवं जल का उर्वर प्रयोग करना है। तो ये है जल का उपयोग उर्वर। उत्तर प्रदेश डाटा सेंटर नीति 2021 है। इस नीति के अंतर्गत तीन डाटा सेंटर पार्क की स्थापना के साथ 250 मेगावाट का डाटा सेंटर उद्योग विकसित किए जाने और बीस हजार करोड़ रुपए के निवेश का लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में वनावरण एवं वृक्षावरण प्रदेश की भौगोलिक क्षेत्र का नौ दशमलव दो तीन प्रतिशत है, जिसे वर्ष 2030 तक पंद्रह प्रतिशत किए जाने का लक्ष्य है। वर्षाकाल 2022 में वृक्षारोपण हेतु पैंतीस सौ करोड़ रुपए पौधरोपण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो दोस्तों, इसी के साथ आपका उत्तर प्रदेश बजट 2022-23 कंप्लीट होता है। That is topic number 29। Total topic 33 cover करने हैं, चार टॉपिक और बच रहे हैं। इसी के साथ राज्य दृष्टि उत्तर प्रदेश कंप्लीट हो जाएगा। अगला टॉपिक नंबर है 31। ये अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख योजनाएं हैं और नीतियां हैं। अति महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उत्तर प्रदेश के एग्जाम, चाहे वह पीसीएस हो, आरओ, एआरओ हो, कोई भी वनडे एग्जाम, अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। पहली योजना है उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना। इस योजना का शुभारंभ 22 जुलाई 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा की गई थी। इसकी आवश्यकता क्या, उद्देश्य क्या है? तो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण निराश्रित हुए बच्चों के भरण पोषण, शिक्षा और सुरक्षा के लिए। इसमें जो पात्रता की सीमा है वह जीरो से अठारह वर्ष की आयु वर्ग वाले वह बच्चे जो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं और जिनके माता-पिता कोरोना के कारण जो है छोड़ के चले गए इनको। वित्तीय सहायता इसमें क्या है, तो चार हजार रुपये वित्तीय सहायता देने का प्रावधान किया गया है प्रतिमाह सरकार द्वारा बच्चे के वयस्क होने तक, यानी यदि सत्रह वर्ष का है तो एक वर्ष तक चार हजार रुपये उसको प्रतिमाह दिए जाने का लक्ष्य। तो अमाउंट कितना है, चार हजार रुपये प्रतिमाह है। इसके अलावा मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना जो यहाँ पर अगर सामान्य लिखा होगा ब्रैकेट में, तो उनमें वो बच्चे शामिल होंगे निराश्रित जो कोविड नाइन्टीन महामारी के अलावा हैं। तो वहाँ पर कितना आप प्रीवियस में पढ़े हो टॉपिक में, पच्चीस सौ रुपये प्रति माह रहा है और यहाँ पर चार हज़ार रुपये प्रति माह है। प्रमुख तथ्य क्या है कि इस योजना के अंतर्गत परिवार की वार्षिक जो आय सीमा है वह दो लाख रुपए निर्धारित की गई है, जिसे जून दो हज़ार इक्कीस में बढ़ाकर तीन लाख रुपए कर दिया गया है। यानी कि जी जिनकी वार्षिक जो सीमा है, वार्षिक जो इनकम है वह तीन लाख रुपए है, तो वही पात्र होंगे। और साथ ही साथ दस वर्ष से कम आयु के वे बच्चे जिनके अभिभावक नहीं हैं उनको उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा भारत सरकार की सहायता से राजकीय बाल गृह में देखरेख के लिए रखा जाएगा। अनाथ हुए बच्चे बच्चियों को भारत सरकार के द्वारा संचालित कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो आवासीय है में राजकीय बाल गृह आदि में कक्षा बारह तक जो है मुफ्त शिक्षा की व्यवस्था भी की उच्चतर माध्यमिक तथा व्यावसायिक शिक्षा ग्रहण कर रहे अठारह वर्ष की आयु तक के बच्चों को टैबलेट लैपटॉप वितरण करने की व्यवस्था भी है। और ऐसे बच्चे जिनके माता पिता या पिता या विधिक अभिभावक आय अर्जित करने वाले अभिभावक की मृत्यु एक मार्च 2020 के बाद कोविड नाइन्टीन के कारण हुई हो। निराश्रित बालिकाओं की 18 वर्ष की आयु के पश्चात शादी हेतु इनको एक लाख एक हजार रुपये प्रदान भी किए जाने की व्यवस्था है। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत बच्चों के चल अचल संपत्ति की सुरक्षा की व्यवस्था भी इस योजना के तहत है। तो आपने पढ़ा मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना शुभारंभ कब किया गया? बारह बाईस जुलाई 2021 को। कोविड नाइन्टीन के कारण जो है वो निराश्रित हुए बच्चे हैं इसमें, और उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होना चाहिए। अठारह से लेकर के अठारह वर्ष की आयु के बच्चे इसमें शामिल होंगे। इनको चार हज़ार रुपये प्रति माह वित्तीय सहायता मिलेगी। और इस योजना के अंतर्गत जो है तीन लाख रुपए जिनकी वार्षिक आय वो शामिल होंगे। और जो दस वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं उनको अभिभावक, उनकी अभिभावक नहीं है तो उनको बाल गृह में देख रेख के लिए रखा जाएगा। इसके अलावा जो अनाथ हुए बच्चे बच्चियां हैं इनको जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय आवासीय है इसमें कक्षा बारह तक मुफ्त शिक्षा व्यवस्था भी की गई है। इसके अलावा अठारह वर्ष की आयु तक के जो बच्चे टैबलेट लैपटॉप भी मिलेगा इनको। और क्या देखा आपने? और जो मृत्यु हुई है एक, एक मार्च 2020 के बाद मृत्यु होनी चाहिए। और शादी के लिए भी जो बच्चियां हैं उनके लिए जो है एक लाख एक हज़ार रुपये की व्यवस्था भी की गई है। तो आपने ये पढ़ा। आगे बढ़ते हैं।
अगला है उत्तर प्रदेश कोविड इमरजेंसी वित्त पोषण योजना है। 15 मई 2021 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल ने इस योजना को मंजूरी प्रदान की है। इसके तहत प्रदेश में कोविड से संबंधित आवश्यक सामग्री के विनिर्माण की चालू इकाइयों का विस्तार तथा नई इकाइयों की स्थापना पर राज्य सरकार वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। तो योजना का मंजूरी मिली है, योजना शुभारंभ हुआ है उत्तर प्रदेश कोविड इमरजेंसी वित्त पोषण योजना 15 मई 2021 को। तो कोविड से संबंधित जो भी आवश्यक सामग्री है उनके विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग की जो है जो चालू इकाइयाँ इनका विस्तार करना है और नई इकाइयों की स्थापना के लिए ये फाइनेंशियल असिस्ट करेगी इस योजना के तहत। तो जो वित्तीय सहायता मिलेगी वो क्या है? पात्र इकाइयों को प्लांट मशीनरी और यंत्रों की स्थापना हेतु कुल व्यय का 25% या अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक की वित्तीय सहायता की कैपिटल सब्सिडी के रूप में प्रतिपूर्ति की जाएगी। यदि कोई प्लांट वगैरह लगाते हैं आप और आप 10 करोड़ रुपए खर्च करते हैं तो आपको 10 का 10 करोड़ पूरा का पूरा जो है वो कैपिटल सब्सिडी के रूप में प्रतिपूर्ति की जाएगी। या 25% दिया है तो अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक है, 9 करोड़ करते हैं तो 9 करोड़ का 25% तो यह अधिकतम 10 करोड़, ठीक है। जीएसटी एमएसएमई योजना के तहत भुगतान की गई राशि की प्रतिपूर्ति भी राज्य सरकार द्वारा ही की जाएगी या वित्तीय सहायता इकाई के कार्यरत होने के दावे के आधार पर की जाएगी। केंद्र सरकार से संबंधित एनओसी दिलवाने में फास्ट ट्रैक मोड में मदद करवाने की व्यवस्था भी की गई है। यह योजना अधिसूचना जारी होने के एक वर्ष तक प्रभावी रहेगी। योजना का लाभ लेने वाले पात्र इकाइयों को किसी भी कमर्शियल बैंक या सिडबी में आवेदन करना होगा। पात्र इकाइयों के लिए रिवॉल्विंग फंड का विनिर्माण और उन्हें उत्तर प्रदेश सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम अधिनियम 2020 के अंतर्गत बहत्तर घंटे में एनओसी प्रदान करना होगा। तो यह है उत्तर प्रदेश कोविड इमरजेंसी वित्त पोषण योजना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली योजना है शहरी प्रवासियों के लिए किफायती किराए की आवास योजना है। इस योजना का शुभारंभ 26 मार्च 2021 को किया गया है और इसमें जो प्राथमिकता मिली वो विधवाओं हैं, विधवाएं हैं, कामकाजी महिलाएं, अल्पसंख्यक हो गए, अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां व अन्य पिछड़े वर्ग लोगों के लिए यह योजना है। शहरी प्रवासियों के लिए किफायती किराए की आवास योजना। इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि छात्रों, शहरों में रहने वाले गरीब लोगों और प्रवासियों हित किफायती किराए के आवास एवं परिसर उपलब्ध कराने हेतु योजना है। लाभार्थियों के लिए किराए के आवास परिसरों के निर्माण, संचालन, रखरखाव के लिए निजी और सार्वजनिक संस्थानों की भागीदारी को बढ़ावा देने हेतु प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत लागू की जाएगी। अगली योजना है मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना। मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना का उद्देश्य कोरोना महामारी के कारण देश में लाग, लागू लॉकडाउन के फलस्वरूप विभिन्न प्रदेशों से वापस आए श्रमिकों एवं कामगारों को रोजगार एवं स्वरोजगार उपलब्ध कराना।
इस योजना के लिए बजट 2021-22 में जो है राज्य सरकार द्वारा 100 करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया। स्वरोजगार स्थापित करने के लिए ग्रामीण श्रमिक महिलाओं को 10 लाख रुपए तक की ऋण सहायता राशि बिना किसी ब्याज की प्रदान करने की व्यवस्था की गई। वहीं पुरुष श्रमिकों को 4%, महिलाओं के लिए क्या है 10 लाख रुपया बिल्कुल बिना ब्याज की फ्री लोन, और पुरुषों को जो है 4% देना ही पड़ेगा, ठीक, 4% की ब्याज दर से 10 लाख रुपए तक ऋण सहायता प्रदान करने की व्यवस्था। तो ये रहा है मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना से संबंधित तथ्य। अगली योजना है आपकी मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना। योजना की जो घोषणा है वह बजट 2021-22 में की गई है। महिलाओं और बच्चों में कुपोषण की समस्या की निपटने हेतु या सुपोषण योजना है। 21-22 में 100 करोड़ रुपए का इस योजना के तहत प्रावधान किया गया। कितना? 100 करोड़। प्रमुख तथ्य है कि ड्राई राशन के साथ साथ आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत 6 माह से 5 वर्ष तक के चिन्हित कुपोषित बच्चों तथा एनीमियाग्रस्त 11 से 14 वर्ष की स्कूल न जाने वाली किशोरी बालिकाओं को अतिरिक्त पोषण प्रदान करने की व्यवस्था की गई मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना के तहत। और इस योजना का जो एग्जीक्यूशन है, क्रियान्वयन है, 21-22 से चल रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगली योजना है मुख्यमंत्री शिशुता प्रोत्साहन योजना। मुख्यमंत्री शिशुता प्रोत्साहन योजना की घोषणा 18 फरवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य बजट 2020-21 में की गई। इस योजना का उद्देश्य प्रदेश के युवाओं को उद्योगों तथा एमएसएमई इकाइयों में ऑन जॉब प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु उन्हें शिक्षित उन्हें निश्चित अवधि के लिए रोजगार से जोड़ना है। युवाओं को रोजगार एवं स्वरोजगार हित जोड़ने की आवश्यकता। इस योजना के साथ जो प्रशिक्षण भत्ता होगा वह कितना है? युवाओं को उद्योगों में प्रशिक्षण के साथ साथ महीने में जो है ढाई हजार रुपये की धनराशि जो है दी जाएगी, जिसमें 2500 में 1500 रुपया जो है वो केंद्र सरकार वहन करेगी और 1000 रुपये राज्य सरकार। बढ़ते हैं अगली योजना की ओर। अगली योजना है मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना। 14 सितंबर 2019 से यह योजना प्रभावी है और जबकि इसकी घोषणा जो शुभारंभ है वह 21 जनवरी 2020 से इस योजना का शुभारंभ किया गया है। तो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना की शुभारंभ शुरुआत कब हुई है, तो 21 जनवरी 2020 को, जबकि इफेक्टिव प्रभावी जो है वो 14 सितंबर 2019 से है। जैसे ही आपका प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, 24 फरवरी 2019 को जो है घोषणा की गई गोरखपुर उत्तर प्रदेश से, लेकिन प्रभावी आप जानते हो दिसंबर से ही है, 2018 दिसंबर से ही। इसी तरह यह भी योजना प्रभावी 14 सितंबर 2019 से है, जबकि इसका शुभारंभ 21 जनवरी 2020 को की गई है।
इसमें पात्र कौन होंगे? तो पात्र वो होंगे किसान और उसकी पत्नी, पुत्र, पुत्री और पौत्र और पौत्री के साथ ही बटाईदार भी पात्र होंगे। बटाईदार भी इसमें क्या है, पात्र होंगे। इस योजना के अंतर्गत 18 से 70 वर्ष तक की आयु के किसान पात्र होंगे। इसका जो भी वित्त पोषण है वो शत प्रतिशत राज्य सरकार वहन करेगी। बजट 2020-21 हेतु 500 करोड़ रुपए की व्यवस्था, जबकि 21-22 में 600 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया था। और बजट तेईस आवश्यकता क्या है? तो राज्यों की कृषक की दुर्घटनावश जो मृत्यु या दिव्यांगता की स्थिति में इस योजना के प्रस्ताव को मंजूरी मिले, इसका संचालन जिला अधिकारियों के माध्यम से किया जाएगा। और भी प्रमुख तथ्य हैं इस योजना में, जो कृषक की दुर्घटनावश जो मृत्यु या जो है अपंग यानी दिव्यांगता होने की दशा में उसके विधिक जो वारिस होंगे या वारिसों या स्वयं कृषक को सामाजिक सुरक्षा के लिए पाँच लाख रुपए तक जो है प्रदान किए जाने का प्रावधान है। तो मैक्सिमम पाँच लाख रुपए। इसके अलावा किसान अथवा उसके परिजन की साठ प्रतिशत से अधिक दिव्यांगता की स्थिति में दो लाख रुपए की धनराशि देने का प्रावधान है। योजना का जो आच्छादन है इसको बढ़ाते हुए पात्रता की श्रेणी में रखे गए अन्य व्यक्ति हैं। तो इसमें अभी तक जो रहे किसान, उनके पत्नी, पत्नी, पुत्र, पौत्री, पौत्र, पौत्री जो रहे हैं, साथ ही बटाईदार भी पात्र रहे हैं। इसके अलावा खातेदार, सहखातेदार किसानों के परिवारों के जो कमाऊ सदस्य हैं, ऐसे भूमिहीन व्यक्ति जो पट्टे से प्राप्त भूमि पर अथवा बटाई पर खेती करते हों, वो भी क्या है, पात्र होंगे। अगली है योजना पावरलूम बुनकरों को सब्सिडी योजना है। स्वीकृति इसको तीन दिसंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मिली है। विशेषताएं क्या है? छोटे पावरलूम यानी पॉइंट फाइव जो हार्स पावर अश्व शक्ति है, इनको प्रतिमाह 120 यूनिट, जबकि बड़े पावर लूम यानी एक हार्स पावर्स तक को जो है 240 यूनिट तक, जबकि साढ़े साढ़े तीन रुपये प्रति यूनिट की दर से सब्सिडी प्रदान करने की व्यवस्था की गई है। तो ये सब्सिडी है सरकार के द्वारा दी जाएगी पावर लूम बुनकरों को, जिनके पास आधे पावर वाले हार्स पावर वाले हैं तो उनको एक सौ बीस रुपये प्रति यूनिट है और साढ़े तीन रुपये के हिसाब से। उसके ऊपर जाओगे तो आधा तक जो है, एक तक जो है दो सौ चालीस यूनिट तक जो है जो मिलेगा और ये साढ़े तीन रुपये के हिसाब से सब्सिडी दी जाएगी पर यूनिट। जून 2006 में बुनकरों को फ्लैट रेट पर विद्युत आपूर्ति कराए जाने की योजना शुरू की गई थी। तो पावर लूम बुनकरों को सब्सिडी योजना फ्लैट रेट पर विद्युत आपूर्ति जो है जून 2006 से ही शुरुआत की गई है। बढ़ते हैं आगे। अगली योजना है मुख्यमंत्री पर्यटन संवर्धन योजना। 21 जनवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इस योजना के क्रियान्वयन हेतु प्रक्रिया निर्धारित करने से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है।
पर्यटन केंद्र का जो चयन है वो संबंधित विधायक एवं जिलाधिकारी की संस्तुति के अनुसार किया जाएगा। पर्यटन केंद्र का चयन तो विधायक एवं जिलाधिकारी, और इसमें बजट 2021-22 में 200 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई थी इस योजना के लिए। वित्तीयन में जो उनकी पर्यटन विभाग है विधायक निधि से और सीएसआर निधि से प्राप्त जो धनराशि है इसके द्वारा जो है वो वित्तीय सहायता इस योजना के तहत मिलेगी। तो पर्यटन विभाग प्लस विधायक निधि, तो ये वित्तीय जो है सहायता होगी। कहाँ कहाँ से? तो विधायक निधि है, पर्यटन विभाग, और ये आपका सीएसआर जो निधि है यानी जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड है, निधि है यहाँ से। कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आप समझते हो, तो जैसे कि आप पर्यटन के लिए या कोई कंपनीज है जब कहीं भी इस्टेब्लिश होती है, कोई कारखाना कंपनीज है, मान लीजिए कोई कारखाना इस्टेब्लिश्ड है, तो वहाँ पर जो आसपास ह्यूमन बीइंग्स हैं, वहाँ के नेचुरल रिसोर्स हैं, उनको कंपनी क्या है फैक्ट्री द्वारा यूज किया जाता है। तो वहाँ का क्या है थोड़ा आप देखते हैं इन्वायरमेंट भी क्या है इफेक्ट होता है। तो इन्वायरमेंट पर जो भी प्रभाव प्रभाव पड़ता है, वहाँ के ह्यूमन बीइंग्स हैं, कारखाने से धुएं निकल रहे हैं, ये सब आप देख सब देख पाते होंगे। तो ये सब जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस कारपोरेट की होगी। तो वहाँ पर जो कंपनी का नेट प्रॉफिट होता है उसका कुछ परसेंट जो है as corporate social responsibility tax के रूप में जो है वहन करना पड़ता है। कंपनीज एक्ट 2013 इसके तहत जो आठ सेक्शन नंबर 135 इसके तहत कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कही गई है। तो सीएसआर आप समझ गए होंगे, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। योजना की देखभाल तो स्थानीय निकाय, ग्राम पंचायत अथवा प्रबंध समितियों का गठन करके प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में स्थित एक पर्यटन स्थल को विकसित करना इसकी विशेषताएं हैं। उत्तर प्रदेश में स्थित महत्वपूर्ण धार्मिक, आध्यात्मिक, प्राचीन, सांस्कृतिक आदि स्थलों का सतत विकास एवं संवर्धन करना इस पर्यटन संवर्धन योजना का विशेषताएं उद्देश्य हैं। आगे बढ़ते हैं और अगली योजना है आपके सामने दोस्त, बाबा साहेब अंबेडकर रोजगार प्रोत्साहन योजना। 11 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्राम विकास विभाग द्वारा संचालित अंबेडकर विशेष रोजगार योजना, अंबेडकर विशेष रोजगार योजना का नाम परिवर्तित कर बाबा साहेब अंबेडकर रोजगार प्रोत्साहन योजना रखे जाने हेतु मंजूरी प्रदान की गई। इस योजना के तहत लाभ कौन मिलेगा? तो जिनके परिवार की समस्त स्रोतों से वार्षिक आय दो लाख रुपए से अधिक न हो, तो वार्षिक इनकम दो लाख रुपए तक होनी चाहिए, तब बाबा साहब अंबेडकर रोजगार प्रोत्साहन योजना के लाभार्थी बन पाएंगे। इस योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में नवयुवकों को उद्यमिता की ओर उन्मुख करना, स्थानीय संसाधनों को विकसित कर सतत रोजगार उपलब्ध कराना, ग्रामीण आबादी का शहरी क्षेत्रों की ओर पलायन को रोकना है।
सभी जाति, वर्ग एवं धर्म के लोगों को इससे लाभ दिलाना है। तो जिनकी आय वार्षिक जो है दो लाख रुपए तक है वह पात्र होंगे। ऋण अनुदान जो दिया गया है इस योजना के तहत वह एस सी, एस टी और दिव्यांग को प्रति इकाई लागत का पैंतीस प्रतिशत अनुदान मिलेगा, ग्रांट मिलेगा, अथवा अधिकतम सत्तर हजार रुपये जो भी कम हो। और वहीं पर अधिकतम सामान्य जाति को पच्चीस प्रतिशत अथवा पचास हजार रुपये तक ऋण अनुदान प्रदान किए जाने का प्रावधान है। तो ये लेखपाल वगैरह में आपकी पूछा जा चुका है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा। अन्य किसी योजना अथवा अन्य किसी योजना जैसे कि मुद्रा योजना, प्रधानमंत्री रोजगार योजना इत्यादि के अंतर्गत ऋण प्राप्त जो लाभार्थी हैं इस योजना के पात्र नहीं होंगे। और इसमें जो है जो आयु सीमा है पात्रता के लिए, आप अट्ठारह साल कंप्लीट कर लिए हों और एकदम क्या है पैंसठ वर्ष, तो अट्ठारह से लेकर के पैंसठ वर्ष तक इसमें पात्र होंगे, जिनकी वार्षिक आय दो लाख रुपए तक हो। आगे बढ़ते हैं, अगली योजना आ रही है मदरसा मदरसा आधुनिकीकरण योजना। 11 नवंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा इस योजना को भारत सरकार द्वारा निर्गत दिशा निर्देशों के अनुसार नवीनतम नाम scheme for providing education in madrasa S P E M के अंतर्गत प्रदेश में आच्छादित मदरसों को केंद्रांश साठ प्रतिशत तथा चालीस प्रतिशत राज्यांश के अनुसार व्ययभार निर्धारित करने का निर्णय लिया गया है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में मदरसा आधुनिकीकरण योजना के अंतर्गत पचहत्तर सौ अठहत्तर मदरसे आच्छादित हैं। तो मदरसा आधुनिकीकरण योजना के तहत जो वित्तीय सहायता दी जाएगी सौ में रुपए में साठ रुपये केंद्र सरकार और चालीस रुपये राज्य सरकार। वर्तमान में प्रदेश में आधुनिकीकरण योजना अंतर्गत सात हजार पाँच सौ अठहत्तर मदरसे आच्छादित हैं। और मदरसा आधुनिकीकरण योजना का जो नया नाम रख दिया गया है वह scheme for providing education in madrasa. अगला है Uttar Pradesh core network development परियोजना। Uttar Pradesh core network development योजना, तो डेवलपमेंट परियोजना है। इसका प्रस्ताव 20 अगस्त 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विश्व बैंक के ऋण से प्रस्तावित है। तो Uttar Pradesh core network development परियोजना में जो ऋण की बात कही गई है, ऋण जो प्रस्तावित है वह है विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक। तो आपसे आपसे पूछ भी सकते हैं कि जो वित्तीय सहायता की यहाँ पर बात की गई है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो ऋण ले लिया गया किससे मिलेगा, तो वर्ल्ड बैंक से। ऐसी फैक्ट दे देंगे उठा के एग्जाम में आपसे। तो किससे लेगा, वर्ल्ड बैंक से। योजना के रोड सेफ्टी घटक, तो कुल लागत होगी छियालीस दशमलव बहत्तर मिलियन अमेरिकी डॉलर।
योजना के रोड सेफ्टी घटक में अंतर्गत देखेंगे तो परिवहन विभाग हो गया, गृह विभाग यानी पुलिस और लोक निर्माण विभाग, इनके कार्यों को क्या है, मंजूरी मिली है। परियोजना की कुल जो लागत है वो 570 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, जिसमें 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर की जो राशि है वह विश्व बैंक से ऋण के रूप में प्राप्त होगी। तो 570 में 400 जो है विश्व बैंक से, बाकी शेष जो बचेगा 170 मिलियन अमेरिकी डॉलर वह राज्य सरकार वहन करेगी। अगली योजना है मुख्यमंत्री निराश्रित बेसहारा गोवंश सहभागिता योजना। तो मुख्यमंत्री निराश्रित अथवा बेसहारा गोवंश सहभागिता योजना को मंजूरी 6 अगस्त 2019 को उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा मंजूरी मिली है। इस योजना की विशेषता है, इस योजना के अंतर्गत निराश्रित गोवंश यानी बेसहारा जो गोवंश इच्छुक कृषक हैं या पशुपालक या अन्य व्यक्तियों को सुपुर्द किए जाएंगे। योजना के क्रियान्वयन हेतु पहले चरण में 1 लाख गोवंश को सुपुर्द किए जाने का प्रस्ताव है। पहले चरण हेतु व्यय का जो अनुमान है एक अरब नौ करोड़ पचास लाख रुपए होगा। जिलाधिकारी द्वारा चिन्हित ऐसे इच्छुक कृषकों, पशुपालकों या अन्य व्यक्तियों को तीस रुपये प्रति गोवंश प्रतिदिन की दर से भरण पोषण हेतु धनराशि बैंक खाते में प्रतिमाह हस्तांतरित की जाएगी। तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी के माध्यम से। तो एक गोवंश पर कितना है, तीस रुपया। तो जिनके पास दस गोवंश होंगे, जो इच्छुक होंगे कृषक किसान, है ना, तो जो तो उनको खर्चा कितना, तीस रुपये खर्चा जो है एक पशु के पीछे, लेकिन कम नहीं लग रहा है, पता नहीं कितना खा लेंगे, कम से कम सौ रुपया तो होना ही चाहिए था। तो तीस रुपये है ये, तीस रुपये प्रति गोवंश भरण पोषण के लिए उनके। तो इस योजना का चाहे तो अपना लाभ उठा सकते, लेकिन रुपया देख लो, तीन सौ रुपया प्रति व्यक्ति, वो भी एक महीने पर आपको मिलता रहेगा प्रति माह। तो बारह तिहाई कितना हो जाएगा, छत्तीस, यानी नौ सौ रुपया महीना बनेगा, समझ रहे हो आप। तो याद रखिएगा, आपको अमाउंट याद रखना, ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। तो मुख्यमंत्री निराश्रित बेसहारा गोवंश सहभागिता योजना के तहत यदि पूछा जाए आपके एग्जाम में कि कितने अमाउंट की प्रति गोवंश की दर से मिलेगा भरण पोषण के लिए, तो तीस रुपया पर डे है, एक दिन के लिए है तीस रुपया और एक गोवंश के लिए, तो प्रति गोवंश प्रतिदिन तीस रुपये। आगे बढ़ते हैं। अगली योजना है वृद्धावस्था पेंशन योजना है। ग्यारह जून दो हज़ार उन्नीस को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रदत्त वृद्धावस्था पेंशन राशि में जो है वो वृद्धि करने का निर्णय लिया गया है। निर्णय जो लिया गया है वृद्धि का आप देख पा रहे हैं। पेंशन की जो राशि है चार सौ रुपये रही है, उसको बढ़ाकर अब पाँच सौ रुपये किया गया है वृद्धावस्था पेंशन को, जिसमें तीन सौ रुपया तो राज्य सरकार वहन करती है, जबकि दो सौ रुपया केंद्र सरकार से मिलता है। तो टोटल पाँच सौ रुपया प्रतिमाह वृद्धावस्था पेंशन है।
इसमें पात्र होंगे जिनकी साठ वर्ष कंप्लीट हो गई हो और अस्सी वर्ष से यानी वन उन्यासी वर्ष तक है, सेवेंटी नाइन है, तो साठ वर्ष कंप्लीट कर लिए हो और सेवेंटी नाइन तक गए हो तो आपको मिलेगा वृद्धावस्था पेंशन योजना। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम के अंतर्गत इस योजना का संचालन किया जा रहा है। अस्सी वर्ष एवं इससे अधिक आयु के वर्ग वाले जो वृद्धजन हैं उनको पाँच सौ रुपये की धनराशि प्रतिमाह शत प्रतिशत जो है केंद्र से पेंशन के रूप में प्रदान की जा रही है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट वाली जो मिल रही है सीनियर सिटीजन को, तो उनको पाँच सौ रुपया तो मिल ही रही है, केंद्र सरकार वाली योजना से लाभ ले रहे हैं। लेकिन वृद्धावस्था पेंशन जो राज्य वाली है यहाँ पर भी पाँच सौ रुपये है, साठ से उन्यासी है, जब अस्सी वर्ष हो गए तो आप केंद्र वाले मिलोगे। तो ये अमाउंट पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं। अगली योजना अति महत्वपूर्ण योजना है कन्या सुमंगला योजना। सुमंगला कन्या सुमंगला योजना का शुभारंभ 25 अक्टूबर 2019 को, यानी जब 25 अक्टूबर 2019 का धनतेरस रहा 19 का, तो उस समय इसका शुभारंभ किया गया था और 1 अप्रैल 2019 से यह प्रभावी है। घोषणा अक्टूबर में, लेकिन प्रभावी जो है वो फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में ही है, एक अप्रैल से। तो छह श्रेणियों में इसमें लाभ मिलने वाला है। लाभ की जो राशि है वो पंद्रह हजार रुपये है, छह चरणों में मिलेगी और ये उन्हीं को लाभ मिलेगा, लाभार्थी इसमें वही शामिल होंगे जिनकी पारिवारिक जो वार्षिक जो इनकम है वह तीन लाख रुपए तक। कन्या मंग-, सुमंगला योजना के लिए वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस के बजट में बारह सौ करोड़ रुपए का प्रावधान भी किया गया था। किसी परिवार की अधिकतम दो बच्चियों को लाभ मिलने वाला है, तो अधिकतम दो बेटियां इनको लाभ मिलेगा। किसी महिला को यदि पहले प्रसव से बालिका व दूसरे प्रसव से जुड़वा बालिकाएं हों तो तीनों को लाभ मिलने वाला है। भाई पहले हुई, अब दूसरे में जब प्रसव हुआ तो दो बालिकाएं आ गई, दो लक्ष्मी आगमन हो गया, तो पैसा तो मिलना ही चाहिए, तो मिलेगा पैसा। यदि किसी परिवार द्वारा अनाथ बालिका गोद ली गई है तो परिवार की जैविक संतानों, तो जैविक संतानों व विधिक रूप से गोद ली गई संतानों को भी इसमें शामिल किया गया है और अधिकतम दो बालिकाएं लाभित होंगी। लेकिन अगर प्रसव के द्वारा हो रही तो सिंपल सी बात भाई, पहले में बेटी हुई, दूसरे में भी दो बेटियां आ गई तो कोई नहीं, तीनों को लाभ मिलेगा भरपूर इस योजना के अंतर्गत। तो ये अमाउंट याद रखिए, छह चरणों में पंद्रह हजार रुपये है। पच्चीस अक्टूबर 2019 को शुरुआत हुई और लागू प्रभावी जो है एक अप्रैल 2019 से है। वार्षिक इनकम परिवार की तीन लाख रुपए निर्धारित की गई है। अधिकतम दो बच्चियों को है, पहले प्रसव में एक है, दूसरे में जुड़वा हुई तो तीनों को लाभ मिलेगा। जो आपने गोद लिया है, चाहे वो जैविक है संतान या अनाथ बालिका गोद ली है, तो आपको दो बालिकाओं का लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री सुपोषण घर योजना, बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार अठारह, बीस नवंबर दो हज़ार अठारह को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश के दस जिलों में ब्लॉक स्तर पर अट्ठाईस मुख्यमंत्री सुपोषण घर स्थापित करने हेतु यह योजना है। स्वास्थ्य विभाग के सहयोग से अति कुपोषित बच्चों हेतु प्रत्येक ब्लॉक सीएचसी पीएचसी में सुपोषण घर की स्थापना की गई है। अट्ठाईस मुख्यमंत्री सुपोषण घर पर प्रतिमाह सोलह हजार आठ सौ रुपये का व्यय का अनुमान है। तो मुख्यमंत्री सुपोषण घर योजना के तहत जो है दस जिलों में ब्लॉक स्तर पर जो है अट्ठाईस मुख्यमंत्री सुपोषण घर जो है स्थापित करने के लिए अट्ठाईस कितने जिलों में? दस जिलों में। कौन कौन से जिले हैं आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में मुख्यमंत्री सुपोषण घर योजना के रूप में चयनित किए गए आठ आकांक्षात्मक जिले हैं। अट्ठाईस में करने हैं तो आठ यहाँ पर आप पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर देख पा रहे हैं। बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, चित्रकूट, चंदौली, सोनभद्र, सिद्धार्थनगर और फतेहपुर। नोट क्या दिया है कि बौनेपन की दृष्टि से हार्ड बर्डन जिले सीतापुर एवं गोंडा में भी संचालित होंगे। आगे बढ़ते हैं। अगली योजना है सामान्य सुविधा केंद्र प्रोत्साहन योजना। तो सामान्य सुविधा केंद्र प्रोत्साहन योजना शुभारंभ इसका जो हुआ है वह एक जनपद एक उत्पाद योजना के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में चिन्हित उत्पादों के उत्पादन से लेकर विपणन तक के समस्त अवयवों से संबंधित सुविधाएं उपलब्ध कराना इस योजना का योजना उद्देश्य है। प्रमुख तथ्य है कि सामान्य सुविधा केंद्रों की स्थापना, संचालन एवं देखभाल का कार्य स्पेशल पर्पज व्हीकल द्वारा क्रियान्वित होगा। प्रमुख अवयव इसमें जो कच्चे माल डिजाइन है, उत्पादन प्रक्रिया, गुणवत्ता सुधार, अनुसंधान एवं विकास है, पर्यावरण आदि। अगली जो योजना है वो है मुख्यमंत्री किसान एवं सर्वहित बीमा योजना। इस योजना का उद्देश्य राज्य के किसानों और कमजोर वर्ग के लोगों को राज्य सरकार द्वारा वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराना है। इस योजना के तहत जो पात्रता है वह ऐसे मुखिया या रोटी अर्जक जिनकी आयु अठारह से सत्तर वर्ष तक मध्य हो एवं जो खातेदार सहखातेदार के रूप में खतौनी में दर्ज है, जिनकी पारिवारिक जो वार्षिक आय है वह पचहत्तर हजार रुपये से कम है। इस योजना के तहत मुआवजा जो है, इस सर्वहित बीमा योजना के तहत जो मुआवजा है वो पात्र मुखिया की दुर्घटनावश मृत्यु या दिव्यांगता की दशा में अधिकतम मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक देने का प्रावधान किया गया है। पात्र मुखिया रोटी अर्जन की स्वयं एवं परिवार के सभी सदस्यों की दुर्घटना होने पर ढाई लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज तथा आवश्यकता पड़ने पर एक लाख रुपए तक के कृत्रिम अंग लगाए जाने की व्यवस्था भी की गई है। बढ़ते हैं अगली योजना की ओर।
अगली योजना नहीं, इसी से संबंधित कुछ और भी तथ्य दिए गए हैं। मुख्यमंत्री किसान एवं सर्वहित बीमा योजना से संबंधित है। तो पात्र परिवार के सदस्यों की दुर्घटना पर नज़दीकी चिकित्सालय में यदि आप कृत्रिम अंग लगाते हैं तो आप लगवाते हैं तो एक लाख रुपए है। इसके बाद चिकित्सालय में अगर जाते हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये तक का प्राथमिक इलाज कराने की सुविधा भी है और इसका जो प्रतिपूर्ति है बीमा कंपनी द्वारा होगा। The New India Insurance Company Limited, National Insurance Company Limited है, United India Insurance Company Limited है, the Oriental Insurance Company Limited है। तो ये संबंधित बीमा कंपनियां इस योजना से संबंधित है। एग्जाम में पूछा भी जा सकता है निम्नलिखित में से मुख्यमंत्री किसान एवं सर्वहित बीमा योजना से संबंधित जो बीमा कंपनियां हैं वह कौन सी नहीं है। तो इन चारों में से तीन जो है डाल देंगे, एक जो है कोई और डाल देंगे और पूछ लेंगे तो आपको बताना होगा। तो the Indian Orient the Indian the Oriental Insurance है, यूनाइटेड इंडिया है, नेशनल इंश्योरेंस है और द न्यू इंडिया इंश्योरेंस है। ठीक है, बीपीएल परिवार भी योजना के पात्र होंगे। तो बीपीएल परिवारों को क्या है, आय प्रमाण पत्र देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बीपीएल है तो ऑलरेडी उनके पास बीपीएल का कार्ड होगा। बिलो पॉवर्टी लाइन, वैसे भी वो गरीबी रेखा के क्या है, नीचे है। इस योजना के शामिल जो प्रमुख दुर्घटनाएं वो कौन कौन सी हो सकती हैं, जैसे कि रेल, रोड, वायुयान से दुर्घटना होती है, किसी भी टकराव गिरने के कारण चोट लगती है, गैस रिसाव, बिच्छू, नेवला, कुत्ता के काटने से मरना, भूकंप, आकाशीय बिजली आदि सी दुर्घटना है, गैस सिलेंडर फटने के कारण विस्फोट है, किसी भी प्रकार से हाथ पैर कट जाना विषाक्तता है, जंगली जानवरों के आक्रमण से जलना, डूबना, बाढ़ में बह जाना, ये सभी जो है दुर्घटनाएं इसमें शामिल हैं। ये दुर्घटना बस यदि आपको कुछ होता है तो मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक सहायता आपको मिल जाएगी। उम्र सीमा क्या आपने पढ़ा? उम्र सीमा आपने पढ़ा अट्ठारह से सत्तर वर्ष, और जिनकी पारिवारिक आय क्या है पचहत्तर हजार रुपये से कम होनी चाहिए। बीपीएल परिवार है तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। दुर्घटना हो जाती है तो मैक्सिमम पाँच लाख रुपए है, और परिवार के सभी सदस्य की दुर्घटना के कारण अगर तो ढाई लाख रुपए तक का जो है इलाज भी है, और कोई कृत्रिम अंग लगवाते हैं तो एक लाख रुपए तक कृत्रिम अंग की व्यवस्था भी लगवाई जाने की है। इलाज करवाते हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये तक इलाज करवा लीजिए आप। ये सब लाभ इस योजना के तहत मिलेंगे। कंपनियां कौन रही है? तो कंपनियां पहली रही द न्यू इंडिया इंश्योरेंस, दूसरी थी नेशनल इंश्योरेंस, तीसरी थी यूनाइटेड इंडिया, चौथी द ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी. आगे बढ़ते हैं। अगली योजना है मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना।
मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना की जो आवश्यकता है वो शिक्षित शिक्षित युवा बेरोजगारों को स्वरोजगार स्थापित कराने हेतु उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का उद्देश्य बेरोजगार युवा, युवक या युवतियों को उद्योग क्षेत्र की इकाई स्थापित करने हेतु 25 लाख रुपए तक का ऋण, कोई सर्विस दे रहे हैं सेवा क्षेत्र यथा जैसे कि कंप्यूटर केंद्र खोल लिया, टेंट हाउस आदि खोलने हेतु 10 लाख रुपए तक का ऋण की व्यवस्था है। पात्रता इसमें जिनकी आयु जो युवा युवतियां हैं 18 से 40 वर्ष की मध्य आयु हो उनकी, न्यूनतम शैक्षिक योग्यता हाई स्कूल उत्तीर्ण होना चाहिए, साथ ही किसी राष्ट्रीय बैंक अथवा संस्था में डिफॉल्टर न हो। ऋण प्राप्त करने में कम परियोजना लागत की इकाइयों का जो है वो प्राथमिकता दिया गया है। अगली योजना है मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण। मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण 30 जनवरी 2018 को लागू की गई। इसमें जो वित्त पोषण है वो शत प्रतिशत राज्य सरकार वहन करेगी। वित्तीय वर्ष 2022-23 में 508 करोड़ तिरसठ लाख रुपए का आवंटन भी मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत किया गया है। इसमें पात्र कौन होंगे? तो गांवों में निवास करने वाले छतविहीन, जिन पे के पास छत ना नहीं, छपरा वगैरह हो, छत ना हो, पक्के ना हो, आश्रय विहीन वे परिवार जो काला जार से प्रभावित हों, जापानी इंसेफेलाइटिस से प्रभावित परिवार हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की पात्रता से आच्छादित हैं। ठीक है, तो यानी जो सोशल इकोनॉमिक कॉस्ट सेंसस है इसके आंकड़ों के पर आधारित सुविधा पर जो है वो सुविधा में वर्तमान पात्र सूची में ना हो। भाई एक ही आवास मिलेगा आप, अब मुख्य प्रधानमंत्री वाला अगर आप ले लिए हो तो आपके पास ऑलरेडी क्या है, छत तो हो ही जाएगी, छत विहीन रहोगे नहीं, तो यहाँ पर क्या पात्रता से आच्छादित न होना चाहिए था। ठीक है, मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण में क्या अलग तथ्य है कि आवास का जो आवंटन होगा प्राथमिकता के आधार पर परिवार की महिला सदस्य के नाम होगा। यानी कॉलोनी अगर मिल रही है इस योजना के तहत तो महिला के नाम होगी कॉलोनी, या संयुक्त रूप से पति पत्नी के नाम पर होगा। महिला सदस्य के ना अगर ना हो तब वो जो है पुरुष को वरीयता मिलेगी, वरना महिलाएं ही पहले नंबर पर होंगी। आवास का जो क्षेत्रफल है वो 25 वर्ग किलोमीटर, जिसमें रसोई घर भी शामिल, तथा आवास की जो लागत है वह राशि कितनी है तो प्रति आवास सामान्य क्षेत्रों में एक दशमलव बीस लाख तथा नक्सल जो प्रभावित क्षेत्र हैं एक दशमलव तीस लाख रुपए है। तो सिंपल सी बात, मुख्यमंत्री आवास ग्रामीण योजना के तहत कितना अमाउंट मिलता है तो एक लाख बीस हजार रुपये है। नक्सल विहीन प्रभावित क्षेत्र हैं तो एक लाख तीस हजार रुपये है। आवास के साथ शौचालयों का निर्माण स्वच्छ भारत मिशन मनरेगा के अंतर्गत किया जाएगा। तो कॉलोनी अगर एक लाख बीस हजार रुपये की मिल रही है तो आपको जो आवास के साथ साथ जो है शौचालय भी जो बारह हज़ार रुपये वाली लेटरिन व्यवस्था है वो भी जो है मिलेगी इसी के साथ ही, तो वो भी आपको मिल जाएगा बारह हज़ार रुपये, एक लाख बीस हज़ार ये भी मिल जाएगा। गांव में व्यवस्था चल रही होगी। इसके बाद मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण में कुछ संशोधन भी हुए हैं। संशोधन हेतु जो पात्रता है सहरिया, कोल एवं थारू श्रेणी के पात्र निर्धन लाभार्थियों को भी इसमें शामिल कर लिया गया और यह स्वीकृति 16 मार्च 2021 को उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा दी गई है। आवास विहीन या कच्चे जर्जर आवासों में निवास कर रहे थारू, सहरिया एवं कोल जो जनजाति समुदाय हैं, इनके गरीब परिवारों को भी मकान उपलब्ध कराना इसमें ऐड कर दिया गया। बढ़ते हैं आगे। अगला है मुख्यमंत्री, आपने आपने कृषक पढ़ा, अब यहाँ पर व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना है। तो उनतीस मई 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा वाणिज्य कर विभाग में पंजीकृत व्यापारियों के लिए लागू इस योजना के तहत प्रदत्त राशि को पाँच लाख रुपए से बढ़ाकर दस लाख रुपए किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई है। तो भाई मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना बीमा योजना की जो राशि कितनी, पाँच लाख से बढ़ाकर दस लाख कर दी गई है। बढ़ी हुई बीमा की राशि सत्ताईस अक्टूबर 2017 से प्रभावी होगी। इसका पूर्व नाम था मुख्यमंत्री व्यापारी दुर्घटना का वह जोखिम जीवन व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना रहा है। इस योजना की विशेषता है कि दुर्घटना में मृत्यु होने की स्थिति में व्यापारियों द्वारा नामित व्यक्ति भी जो नॉमिनी होंगे या उनके परिवार को जो बीमा राशि है वह प्रदान करने की व्यवस्था है। भाई जब दुर्घटना बीमा मृत्यु हो जाएगी तो कौन होगा, जो नॉमिनी होगा या उनके परिवार के सदस्य को जो है बीमा राशि प्रदान कराने की व्यवस्था है। कितना, पहले पाँच थी, अब कितना, दस लाख हो गई। अगली योजना है पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम उद्योग रोजगार योजना। क्या? पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम उद्योग रोजगार योजना। इस योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती बेरोजगारी का समाधान करना, ग्रामीण शिक्षित बेरोजगार युवाओं को शहरों की ओर पलायन को हतोत्साहित करना तथा अधिक से अधिक रोजगार के अवसर गांव में ही उपलब्ध कराना। इस योजना की जो पात्रता है वह खनिज, वन्य तथा गैर परंपरागत ऊर्जा और वस्त्र एवं सेवा आधारित उद्योग पात्र संभावित समूह के रूप में निर्धारित है। राज्य सरकार के द्वारा इस योजना के अंतर्गत युवाओं के लिए 25 लाख रुपए तक के ऋण का प्रावधान है। उत्तर प्रदेश के सभी जनपदों के ग्रामीण क्षेत्रों में एक जनपद एक उत्पाद के अंतर्गत चिन्हित उद्योगों को वरीयता दी जाएगी। योजना के तहत स्थापित इकाइयों को अधिकतम तेरह प्रतिशत ब्याज उत्पादन का लाभ एवं तीन वर्षों तक अन्य सुविधाएं अनुमन्य होंगी। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगली जो योजना है वो मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना है।
मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना का शुभारंभ 24 जनवरी 2018 को उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर किया गया। शुभारंभ जब स्थल रहा अवध शिल्प ग्राम लखनऊ से शुभारंभ हुआ। ग्राम विकास विभाग द्वारा इसका क्रियान्वयन होगा। विशेषताएं: सीमावर्ती क्षेत्र, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय पर स्थित जो उपेक्षित गांव हैं उनकी सर्वांगीण विकास के लिए है। तो सीमावर्ती क्षेत्र जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय देखोगे तो आप पकड़ लो इधर उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी ले लो, नेपाल से लगे हुए राज्यों के देख लो, अंतर्राज्यीय यानी जो राज्य से सटे हुए जिले हैं तो उनसे जो संबंधित गांव हैं उनके विकास के लिए ये योजना है, मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना। इसमें वनटांगिया, मुसहर एवं थारू आदि वर्गों के बाहुल्य वाले गांवों को जो है अस्थायी और समेकित विकसित करना है। देश की रक्षा में शहीद हुए सेना एवं अर्धसैनिक बलों के सैनिकों को गांव को शहीद ग्राम घोषित करना इस योजना के तहत है। इस योजना की विशेषता है कि इन ग्रामों को पक्के सड़क मार्ग से जोड़ा जाना है। इन ग्राम संपर्क मार्गों का नाम गौरव पथ होगा, गौरव पथ। इन ग्रामों में तोरण द्वारा शहीद हुए सैनिकों की मूर्ति भी स्थापित की जाएगी। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना। नेक्स्ट योजना कौन सी है? मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया है। गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी वर्ग की कन्याओं, सभी वर्ग की कन्याओं के विवाह हेतु है। संचालन जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा किया गया है। पात्र कन्या के अभिभावक उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हों और उनकी पारिवारिक आय गरीबी रेखा से नीचे हो, यानी बीपीएल सूची वाले इसमें आ जाएंगे। विधवा और तलाकशुदा महिलाएं भी इस योजना में शामिल होंगी। तो सामूहिक विवाह के लिए उनको भी पैसा मिल जाएगा। विधवा है, तलाकशुदा महिलाएं भी इस योजना में शामिल होंगी। धनराशि का जो अमाउंट है वो प्रति जोड़े पर सरकार के द्वारा इक्यावन हजार रुपये व्यय किया जा रहा है। कितना? इक्यावन हजार रुपये। विवाह के लिए जो महिला की न्यूनतम आयु है अठारह वर्ष, वो पुरुष की इक्कीस वर्ष निर्धारित है। सामूहिक विवाह कार्यक्रम में न्यूनतम दस जोड़ों का होना अनिवार्य है। कितना? दस जोड़े। आयोजन जो होगा वो नगरीय निकाय यानी नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद एवं नगर निगम, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत व स्वैच्छिक जो संस्थाएं आज जिन्हें जिलाधिकारी द्वारा सामूहिक विवाह कार्यक्रम हेतु अधिकृत किया जाएगा। अगली योजना है उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना सत्रह से बाईस। तेरह दिसंबर 2017 को उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश चावल निर्यात प्रोत्साहन योजना को आगामी पाँच वर्षों की लागू करने का निर्णय लिया किया गया। यह योजना सात नवंबर 2017 से छह नवंबर 2022 तक लागू रही। बासमती चावल का निर्यात दायित्व सिद्ध करने हेतु धान से चावल की रिकवरी का न्यूनतम मानक पैंतालीस प्रतिशत रखा गया।
प्रत्यक्ष निर्यातकों को एपीडा भारत सरकार की जो संस्था है इसमें कराए गए पंजीकरण को मान्यता प्रदान की जाएगी, जिनको प्रदेश में पृथक रूप से कोई पंजीकरण नहीं कराना होगा। अप्रत्यक्ष निर्यातकों को शासन द्वारा निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार पंजीकरण कराना होगा। नान बासमती जो चावल हैं तो उनमें जो चावल की नान बासमती जो धान होंगे, धान में अगर यहाँ पर आप सौ किलो धान दरवाते हो मशीन से वगैरह निकाल, तो वहाँ पर चावल पैंतालीस परसेंट निकलना चाहिए, ये रखा गया है मानक है। बात जो बासमती के अलावा है धान, तो वहाँ से अगर दराई वराई होती है धान वान की, तो वहाँ पर जो चावल निकलेगा पचास परसेंट चावल, बाकी भूसी का जो पालिश वगैरह होते हैं उनमें हो जाएंगे। तो पचास परसेंट यहाँ पर निर्धारित किया गया है मानक। प्रत्यक्ष निर्यातक यदि किसान या किसान उत्पादक संघ से क्रय करता है तो उसे ढाई प्रतिशत की कितनी ढाई प्रतिशत की छूट एवं आढ़तियों के माध्यम से क्रय करता है तो दो प्रतिशत की छूट प्रदत्त होगी। बढ़ते हैं अगली योजना की ओर। अगली योजना है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है। नौ मार्च 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना तथा पुनर्गठित मौसम आधारित फसल बीमा योजना को वर्ष 2019-20 एवं आगामी वर्षों के लिए खरीफ एवं रबी के मौसम में लागू करने का निर्णय लिया गया। इस अवधि में यह योजना खरीफ एवं रबी फसलों के लिए ग्राम पंचायत स्तर पर प्रदेश के सभी जनपदों में लागू की गई। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जो क्रियान्वयन है भारतीय कृषि बीमा कंपनी के द्वारा किया जाएगा। प्रतिकूल मौसम की स्थिति में अधिसूचित क्षेत्र में अधिसूचित फसल की बुआई न कर पाने में वित्तीय सहायता मिलेगी। फसल बुआई कटाई की अवधि में प्राकृतिक आपदाओं में मिल जाएगी। आप कृमियों से फसल नष्ट हो रहा है, रोग लग रही फसल में कटाई के बाद आगामी चौदह दिनों में खेत में कटी फसल की अगर बरसात वगैरह होती, आंधी तूफान आता, उड़ जाता, कुछ भी होता है तो किसानों को बीमा कवर के रूप में वित्तीय सहायता प्रदत्त होगी। विशेषताएं क्या है कि फसल की प्रति हेक्टेयर उत्पादन जो लागत है बीमित राशि के रूप में निर्धारित है। फसल खाद्य फसलों हेतु कृषक द्वारा वाहित प्रीमियम अंश खरीफ फसल हेतु बीमित राशि का दो प्रतिशत है। तो ये परसेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो बीमित राशि का दो परसेंट है। रबी फसल के लिए डेढ़ प्रतिशत अथवा वास्तविक प्रीमियम दर जो कम हो। नकदी फसल हेतु बीमित राशि जो है पाँच परसेंट है। तो ये तीनों फैक्ट आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। बीमा कंपनी द्वारा कृषकों को देय क्षतिपूर्ति की राशि बैंक खाते में जमा कराने की व्यवस्था है। उपर्युक्त तरीकों से हुए फसल की क्षति का आकलन फसल कटाई प्रयोगों से प्राप्त उपज के आधार पर आकलित होगी। पुनर्गठित मौसम आधारित फसल बीमा योजना लागू जो होगी वो खरीफ और रबी फसलों के लिए ग्राम पंचायत स्तर पर प्रदेश के सभी जनपदों में। जोखिमों के दृष्टिगत प्रदेश के सभी पचहत्तर जनपदों को छह से सात जनपदों के बारह समूह में विभाजित होगी और चयनित जनपदों के प्रत्येक ब्लॉक में स्वतंत्र एजेंसी के माध्यम से मौसमी मौसम मापी यंत्र द्वारा कम वर्षा या अधिक वर्षा, कम या अधिक तापमान आदि का प्रतिदिन आंकड़ा एकत्रित करना होगा। इन्हें एकत्रित आंकड़ों के आधार पर योजना के प्रावधानों के अनुसार क्षति का आकलन कर कृषकों को क्षतिपूर्ति का भुगतान उनके बैंक खाते में किया जाता है।
अगली योजना है एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस सेवा। तो इसका जो शुभारंभ है तेरह अप्रैल 2017 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है। फोन नंबर 108 है। केंद्र सरकार के राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के द्वारा एम्बुलेंसों की उपलब्धता सुनिश्चित की जा रही है। इस सेवा का इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर लखनऊ में स्थापित है। सभी एम्बुलेंस जीवन रक्षक प्रणालियों से सुसज्जित है। ट्रांसपोर्टर ट्रांसपोर्ट वेंटिलेटर होंगे, मल्टीपैरा मॉनिटर आदि उपकरणों से लैस होगा। यह एम्बुलेंस और जीपीएस सिस्टम से मॉनिटरिंग है। जिकितजा हेल्थ केयर लिमिटेड द्वारा संचालित है मई 2021 से। कौन सा हेल्थ केयर लिमिटेड है? जिकितजा, मई 2021 से संचालित हो रहा है इस कंपनी के द्वारा, जिकितजा हेल्थ केयर लिमिटेड। अगला फैक्ट है पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान समृद्धि योजना 8 अगस्त 2017 को शुभारंभ हुआ। संचालन की अवधि सत्रह अठारह से इक्कीस बाईस तक। क्षेत्र में बुंदेलखंड के सात जनपदों को छोड़कर शेष यानी पचहत्तर में अड़सठ हो जाएंगे, सात छोड़ दोगे बुंदेलखंड रीजन के, तो अड़सठ जिलों में संचालित होगा। लाभार्थी कृषक एवं कृषक मजदूर होंगे। परियोजना क्षेत्र के चयन में उन क्षेत्रों को प्राथमिकता जहां लघु सीमांत कृषकों, अनुसूचित जाति कृषकों, अनुसूचित जनजाति कृषकों एवं भू आवंटियों की अधिकता हो। प्रमुख कार्य जो है बांध निर्माण, सुरक्षित जल निकासी, हित नाले का निर्माण आदि इस योजना में शामिल है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय किसान समृद्धि योजना की जो प्रमुख है, तथ्य चयन का जो आधार होगा वह जल समेट क्षेत्र के आधार पर होगा। प्रमुख कार्य बांध निर्माण, सुरक्षित जल निकासी, हित नाले का निर्माण आदि शामिल है। चयनित परियोजना क्षेत्र के शत प्रतिशत अनुदान पर बीहड़ बंजर भूमि सुधार तथा जलभराव क्षेत्र का उपचार मनरेगा के तहत क्रियान्वित होगा। कृषि वानिकी के साथ साथ उपचारित क्षेत्र में पचास प्रतिशत अनुदान पर फसल उत्पादन कार्य भी संपादित हैं। इस योजना का जो लाभ है, योजना के संचालित होने से कृषि उत्पादन और उत्पादकता में, जिसके फलस्वरूप जो है कृषकों की आय में भी वृद्धि होगी। तो उत्पादन उत्पादकता में वृद्धि के साथ कृषकों की आय में भी वृद्धि होगी। अगली योजना है नया सवेरा योजना। 16 जून 2017 को श्रम विभाग द्वारा उत्तर प्रदेश द्वारा इस योजना का शुभारंभ हुआ है। तो नया सवेरा योजना की शुरुआत कब हुई है? 16 जून 2017 को। इस योजना का उद्देश्य है श्रमिक बच्चों को चिन्हित करके उन्हें बाल श्रम से मुक्ति दिलाना और उनका सामाजिक, शैक्षिक और नैतिक विकास करना है। नया सवेरा सर्वेक्षण जो हुआ वो बाल श्रम से सर्वाधिक प्रभावित जो है 20 जिलों के चिन्हित ग्राम यानी हाट स्पॉटों को बाल श्रम से मुक्ति किए जाने हेतु डोर टू डोर सर्वेक्षण हो रहा है। प्रभावी क्रियान्वयन एवं अनुश्रवण है तो ब्लॉक स्तर पर बाल अधिकार संरक्षण समिति द्वारा, जिला स्तर पर जनपदीय बाल श्रम उन्मूलन समिति द्वारा ये जो है वो एग्जीक्यूशन इसका होगा। श्रमिक बच्चों की जो संख्या है इस योजना के प्रारंभ के समय जो है इक्कीस दशमलव छिहत्तर लाख अनुमानित है। चौदह वर्ष से कम आयु के सभी कामकाजी बच्चों को सूचीबद्ध कर इनको विद्यालय भेजना तथा तकनीकी ज्ञान उपलब्ध करवाना।
अगला है उत्तर प्रदेश की पूर्व की जो प्रमुख कल्याणकारी योजनाएं हैं, जैसे कि सबला योजना। सबला योजना सबला योजना का प्रारंभ 22 फरवरी 2011 को हुआ है। इस योजना का जो उद्देश्य है 11 से 18 वर्ष की जो किशोरियां स्कूल नहीं जा सकती उनके स्वास्थ्य, शिक्षा और कौशल संबंधी सुधार हेतु है। इसका विस्तार जो है राज्य के 22 जिलों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रारंभ हुआ। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, तो यह केंद्र सरकार द्वारा 1 अक्टूबर 2007 को प्रारंभ हुई योजना है। आवश्यकता जो है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के लिए योजना है। तीस हजार रुपये की वार्षिक चिकित्सा मदद वाली राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना 1 अप्रैल 2008 से उत्तर प्रदेश में भी प्रारंभ हुई है। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना जो है उत्तर प्रदेश में कब हुई प्रारंभ? तो ये अप्रैल 2008 में। इसमें जो है तीस हजार रुपये की वार्षिक चिकित्सा मिलती है। तो 1 अप्रैल 2008 से जो है उत्तर प्रदेश ने जो है लागू किया और केंद्र सरकार द्वारा इस योजना का शुभारंभ 1 अक्टूबर 2007 को किया गया। जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले हैं, सिंपल सी बात है, बीपीएल सूची वाले इसमें जो है शामिल होंगे। नया सवेरा विकास योजना है, तो इसका शुभारंभ 18 अगस्त 2012 को हुआ था। वर्तमान में नया सवेरा विकास योजना का जो नाम है वह पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर विकास योजना किया गया है। इसमें ब्याज रहित ऋण जो है वो प्रदान किया जाता है। अगली जो योजना है वो शिक्षा मित्र योजना है। तो शिक्षा मित्र योजना का शुभारंभ 2000-2001 में हुआ है। उत्तर प्रदेश की शुरुआत जो है वो कल्याण समय कल्याण सिंह जो है मुख्यमंत्री रहे, इनकी कार्यकाल में शुभारंभ हुआ है। 2 फरवरी 2006 को पंचायत मित्र योजना का शुभारंभ हुआ। तो उत्तर प्रदेश जो पंचायत मित्र हैं इनकी इस योजना का शुरुआत जो है 2 फरवरी 2006। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश में जो लागू हुआ 10 सितंबर 2005। आगे बढ़ते हैं। अगला है उत्तर प्रदेश की प्रमुख नीतियां हैं। तो उत्तर प्रदेश ऑक्सीजन उत्पादन संवर्धन नीति 2021, इसको स्वीकृति 15 मई 2021 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मिली। 100 करोड़ रुपए तक के पूंजी निवेश प्रस्ताव तथा इससे अधिक निवेश हेतु राज्य कैबिनेट के समक्ष प्रस्तुत करना अनिवार्य है। सब्सिडी जो मिलेगी वो कैपिटल सब्सिडी 3 समान वार्षिक किस्तों में देने की व्यवस्था की गई है। उच्च स्तरीय समिति का गठन जो नोडल संस्था इन्वेस्ट यूपी को प्राप्त आवेदन मूल्यांकन पर इसकी संस्तुति करे और यह 16 मई 2021 से 6 माह की अवधि के लिए वैध होगी यह संवर्धन नीति। अगला है उत्तर प्रदेश ऑक्सीजन उत्पादन संवर्धन नीति 2021। अच्छा यही है। और इसमें जो है आपको प्रदेश में ऑक्सीजन उत्पादन के अवसरों को बढ़ावा देना रहा, ऑक्सीजन प्लांट वगैरह की यहाँ पर बात की गई थी। तो प्रमुख उपकरण यानी लिक्विड ऑक्सीजन है, क्रायोजेनिक टैंकर हो गए, zeolite oxygen cylinder, oxygen concentrator हो गए, ऑक्सीजन भंडारण और परिवहन उपकरण आदि इस नीति के तहत शामिल हैं। कार्यान्वयन हेतु उच्च स्तरीय समिति की अध्यक्ष अवस्थापना और औद्योगिक विकास आयुक्त इसके जो है अध्यक्ष होंगे। तो कार्यान्वयन हेतु उच्च स्तरीय समिति के जो अध्यक्ष कौन? अवस्थापना और औद्योगिक विकास आयुक्त।
कैपिटल जो सब्सिडी है बुंदेलखंड और पूर्वांचल में पच्चीस परसेंट, मध्यांचल में आओगे तो बीस परसेंट और पश्चिमांचल वालों को पंद्रह परसेंट जो है कैपिटल सब्सिडी मिलेगी। आगे देखो, अगला है उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति 2021। तो बेसिकली ये तथ्य आपको मेंस में जो है काम आने वाले, नीति पॉलिसी वगैरह। तो उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति जो है 25 जनवरी 2021 को उत्तर प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल द्वारा को मंजूरी मिली है। अधिसूचना की तिथि से पाँच वर्ष तक होगा ये डेटा सेंटर नीति। लगभग चार हज़ार व्यक्तियों को प्रत्यक्ष तथा दस हज़ार से बीस हज़ार लोगों के लिए अप्रत्यक्ष रूप से जो है रोजगार सृजित होने की संभावना है। तीन संभावित डेटा पार्क तथा दस डेटा सेंटर इकाइयों की स्थापना है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश डेटा सेंटर नीति 2021 के तहत कितने संभावित डेटा पार्क तथा कितना डेटा सेंटर इकाइयों की स्थापना की बात की गई है। तो तीन संभावित डेटा पार्क हो गए और दस सेंटर, दस डेटा सेंटर इकाई। इस नीति का जो विशेषता है नीति की, वो है डेटा सेंटर इकाइयों के आसपास बड़ी संख्या में सूचना प्रौद्योगिकी तथा सूचना प्रौद्योगिकी जनित इकाइयों की स्थापना करना। उत्तर प्रदेश नीति 2020-25। तो उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 वाली स्वीकृति 25 नवंबर 2020 को पाँच साल के लिए होगी। उत्तर प्रदेश निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो द्वारा संपादित है। पशु क्रय विक्रय हेतु ई हाट पोर्टल का विकास किया जाएगा। कृषकों की आय दोगुना होगा, तो दोगुना जो है आय भी आप जानते हो 2022 रहा है। कृषि क्षेत्र के निर्यात को बढ़ावा देना, ये सभी इसके लाभ हैं। उत्तर प्रदेश कृषि प्रोत्साहन नीति से अनाच्छादित सभी अवयवों को अंगीकृत किया जा सकेगा। कि प्रमुख जो फोकस क्षेत्र होंगे इस नीति के तहत निर्यात नीति 2020 से 25, तो कृषि प्रसंस्कृत उत्पाद, हस्तशिल्प, पर्यटन, शिक्षा, सेवा क्षेत्र, रक्षा उत्पाद, स्पोर्ट्स गुड्स है, काष्ठ उत्पाद आदि, ग्लास सिरेमिक है, कालीन दरिया है, चर्म उत्पाद, हैंडलूम है, इंजीनियरिंग गुड्स है। तो ये सब आप देख पा रहे हैं, ये प्रमुख फोकस क्षेत्र है इस नीति के तहत। उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 के उद्देश्यों की प्राप्ति ही तो प्रमुख जो क्रियान्वयन रणनीति है, तो निर्यात प्रक्रिया का सरलीकरण एकल खिड़की प्रणाली यानी सिंगल जो विंडो सिस्टम के माध्यम से करना, जिसमें जिससे निर्यात संबंधी प्रपत्रों का शीघ्र निस्तारण एवं निवारण हो सके। Make in Uttar Pradesh, make in India के ब्रांड का विकास एवं प्रोत्साहन, निर्यात योग्य उत्पादों हेतु भौगोलिक संकेत पंजीयन प्राप्त करने में सहयोग करना। वी टू बी एक्सचेंज की स्थापना, जिससे राज्य के लघु एवं छोटे उद्यमी भी ऑनलाइन व्यापारिक सुविधा का लाभ प्राप्त कर सकें। सेवा क्षेत्र से निर्यात बढ़ाने हेतु विशेष प्रावधान करना। उत्तर प्रदेश में निर्यात तथा निर्यातकों हेतु विश्लेषणात्मक डाटाबेस का निर्माण आदि। उत्तर प्रदेश निर्यात नीति 2020-25 का उद्देश्य है कि निर्यात के क्षेत्र में विकास एवं प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना, निर्यात सहायक संस्थानों को निर्यात संबंधी आवश्यक सहायता एवं सेवाएं प्रदान करना, राज्य में निर्यात में वृद्धि हेतु तकनीकी एवं भौतिक अवसंरचनाओं की स्थापना एवं विकास करना।
अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020। 18 अगस्त 2020 को उत्तर प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल ने इस समिति को, यानी मंत्रिमंडलीय समिति ने जो है इस नीति को मंजूरी प्रदान की है, जिसके बाद यह नीति संपूर्ण राज्य में प्रभावी हो गई है। इसके तहत बुंदेलखंड एवं पूर्वांचल में निवेश के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। यह नीति अधिसूचना जारी होने की तिथि से पाँच वर्षों के लिए मान्य है। प्रमुख लक्ष्य है कि चालीस हजार करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करना है। प्रदेश में तीन इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर की स्थापना करना है। तो उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 से 25 टारगेट है निवेश का आकर्षण का कितना, चालीस हजार करोड़ का। कितने इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर स्थापित करने की बात की गई है? तीन। यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी ईडा में जेवर हवाई अड्डे के पास इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना गौतम बुद्ध नगर में। तो पहले ये हो गई इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर में, ठीक है। तो गौतम बुद्ध नगर ईडा की, ईडा में जेवर हवाई अड्डे के पास होगी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना। दूसरी जो है बुंदेलखंड में रक्षा इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्लस्टर और तीसरा जो है लखनऊ उन्नाव कानपुर जोन में मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्लस्टर। तो ये तीन हो गए आपके क्लस्टर। प्रदेश में तीन उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना, फाइव इकाइयों के माध्यम से सेमीकंडक्टर विनिर्माण निवेश आकर्षित करना है। प्रदेश में लगभग चार लाख रोजगार के अवसर प्रदान होंगे। प्रदेश में घरेलू विदेशी निवेशकों द्वारा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन विनिर्माण पार्क की स्थापना करना। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020-25 की भूमि के भूमि संबंधी उपादान के प्रावधान है। तो मध्यांचल एवं पश्चिमांचल क्षेत्र में सरकारी अभिकरण से भूमि खरीदने पर तत्समय प्रचलित सेक्टरों सेक्टर दरों पर 25 परसेंट जो है भूमि उपादान है। बुंदेलखंड एवं पूर्वांचल क्षेत्र के लिए उपादान 50 परसेंट है, जबकि भूमि उपादान कुल परियोजना लागत के साढ़े सात प्रतिशत या पचहत्तर करोड़ रुपए की सीमा तक प्रदान किया जाएगा, जो भी कम हो, यानी मैक्सिमम पचहत्तर करोड़। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 के लिए निवेश हेतु अन्य सुविधाएं क्या हैं? तो समस्त ईएसडीएम इकाइयों को अधिकतम 10 वर्षों के इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी से 50 परसेंट छूट है। 200 करोड़ रुपए तक निवेश वाली इकाइयों की अधिसूचित बैंकों या वित्तीय संस्थाओं से लिए गए ऋण के ब्याज की दर पर 5 परसेंट प्रतिवर्ष की ब्याज उपादान की क्षतिपूर्ति पर उपादान की प्रतिपूर्ति पर पाँच वर्ष तक एक करोड़ रुपए की सीमा तक करना है। सकल घरेलू पेटेंट हेतु पाँच लाख रुपए तथा अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट हेतु दस लाख रुपए तक की सीमा पर जो है फाइलिंग लागत की शत प्रतिशत प्रतिपूर्ति वास्तविक आधार पर करना इत्यादि। सड़कों हैं, सड़क है, ऊर्जा, जलपूर्ति, परीक्षण सुविधाओं हित आधारित जो सुविधाएं इनके विकास पर निहित ईएमसी का पचास परसेंट योगदान भारत सरकार द्वारा किया जाएगा। इस नीति के तहत पूंजी उत्पादन सरकार द्वारा गठित समिति के आधार पर प्रदान किया जाएगा।
अगली जो नीति है वो स्टार्टअप नीति है 2020-25, पाँच वर्षों के लिए। तो उत्तर प्रदेश स्टार्टअप नीति 2020-25 8 जुलाई 2020 को राज्य मंत्रिपरिषद द्वारा अनुमोदित की गई है। अधिसूचना की तिथि से पाँच वर्षों के लिए यह नीति है। सिडबी के साथ एक हजार करोड़ रुपए के स्टार्टअप फंड तथा यूपी एंजल नेटवर्क की स्थापना तथा इंक्यूबेटर्स और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए एक समर्पित ऑनलाइन पोर्टल की व्यवस्था के माध्यम से ये वित्त पोषण होगा इसका। इस नीति की विशेषता है कि युवाओं को रोजगार आकांक्षी के बजाय रोजगार प्रदाता बनाने में सहायक भूमिका निभाएगी। इस नीति से लगभग पचास हजार व्यक्तियों के को प्रत्यक्ष रोजगार एवं लगभग एक लाख व्यक्तियों को अप्रत्यक्ष रोजगार सृजित होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश स्टार्टअप नीति 2020 की प्रमुख लक्ष्य हैं तो स्टेट ऑफ आर्ट उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना करना, राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग के अंतर्गत प्रदेश को शीर्ष तीन राज्यों में लाना है, भारत के सबसे बड़े इंक्यूबेटर की स्थापना लखनऊ में किया जाना है, प्रदेश में सौ इंक्यूबेटर्स तथा राज्य के प्रत्येक जनपद में कम से कम एक इंक्यूबेटर्स की स्थापना, राज्यों में कम से कम दस हजार स्टार्टअप की अवस्थापना के अनुकूल इकोसिस्टम का सृजन करना, ये प्रमुख टारगेट हैं। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति यानी स्टार्टअप जो नीति है 2020-25। अगला है उत्तर प्रदेश वेब मीडिया नीति। उत्तर प्रदेश वेब मीडिया नीति 2016 में संशोधन। 5 फरवरी 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा इस नीति में संशोधन से संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। वर्ष 2016 में प्रख्यापित उत्तर प्रदेश वेब मीडिया नीति का मुख्य उद्देश्य न्यूज वेबसाइट पोर्टल को शासकीय विज्ञापन प्रदान किए जाने का नियमन है। संशोधन जो किए गए हैं प्रमुख समावेशन हेतु प्रमुख संशोधन क्या है तो प्रदेश सरकार की नीतियां, उपलब्धियां तथा कल्याणकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार किए जाने के निमित्त वेबसाइट को उनके दो वर्ष के प्रदर्शन के आधार पर सूचीबद्ध किया जाएगा। विज्ञापन एवं दृश्य प्रचार निदेशालय की नीतियों के अनुसार वेबसाइटों को विज्ञापन प्रदान करने हेतु हिट्स की संख्या को ढाई लाख से घटाकर पॉइंट फाइव लाख कर दिया गया है। तो ढाई लाख से पचास हजार। वेबसाइटों की पांच श्रेणियां बनाई गई हैं। संशोधित नीति के अंतर्गत वेब मीडिया में विज्ञापन अधिकतम एक वेब पृष्ठ प्रति वेबसाइट के प्रतिबंध को समाप्त कर दिया गया है। वेबसाइट की गणना अंतर्राष्ट्रीय स्वीकृति एवं विश्व विश्वसनीय थर्ड पार्टी टूल्स यानी गूगल एनालिटिक्स कॉम स्कोर आदि द्वारा की जाएगी तथा गणना का आधार यूनिक यूजर होगा। अगला जो है वो है आपका उत्तर प्रदेश कृषि निर्यात नीति 2019। 10 सितंबर 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नीति लागू की गई। राष्ट्रीय कृषि निर्यात नीति के लक्ष्यों को प्राप्त करना इसका लक्ष्य है। इसका उद्देश्य किसानों की आय में वृद्धि करना, कृषि क्षेत्र निर्यात को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार का आकलन करना एवं उसके प्रबंधन से संबंधित बाधाओं को दूर करना आदि। इस नीति का विशेषता क्या है नीति की, तो कृषि निर्यात को वर्ष 2024 तक दोगुना करने का लक्ष्य है। कृषि निर्यात को वर्ष 2024 तक दोगुना करने का लक्ष्य।
अच्छी कृषि पद्धतियों को प्रोत्साहन देना और रोगमुक्त क्षेत्रों को विकसित करना है। उत्तर प्रदेश कृषि निर्यात नीति 2019 के प्रमुख तथ्य ताजे फल एवं सब्जियों के निर्यात हेतु लंबी दूरी की समुद्री प्रोटोकॉल को बढ़ावा देना, राज्य कृषि निर्यात में वृद्धि हेतु जिले या जिलों के समूह के क्षेत्रों में क्लस्टर बनाना, राज्य को अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अवसरों से जोड़ने हेतु कार्यक्रमों का आयोजन करना, इसके अतिरिक्त इन संकुलों के पास ही नए खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों को भी स्थापित करना। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रिक वाहन मैन्युफैक्चरिंग नीति 2019 तो छह अगस्त 2019 को मंजूरी मिली प्रदेश सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 के पूरक के रूप में तैयार पूरक नीति है। प्रदेश में पहली बार इलेक्ट्रिक वाहन के द्वारा विद्युत आधारित गतिशीलता पर ध्यान केंद्रित करते हुए यह नीति बनी है। प्रदूषण को कम करने तथा इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को प्रोत्साहित करने हेतु राज्य सरकार द्वारा इस नीति को प्रख्यापित किया गया है। अगला उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018, इसकी आवश्यकता पर्यटन की असीम संभावनाओं को मद्देनजर रखते हुए पाँच वर्ष के लिए लागू की गई। उत्तर प्रदेश को शीर्ष पर्यटन राज्य के रूप में स्थापित करना इसका उद्देश्य है। उत्तर प्रदेश प्रथम पर्यटन नीति उन्नीस सौ अट्ठानबे में जो है पर्यटन विभाग के द्वारा घोषित की गई थी प्रथम पर्यटन नीति। जनसाधारण की उद्यमशीलता को प्रोत्साहन करना है पर्यटन के माध्यम से सतत एवं समावेशी विकास के लिए इस नीति को लाया गया। पर्यटन नीति के प्रमुख परिपथ हैं। तो पहली जो नीति आई थी उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति उन्नीस सौ अट्ठानबे, यह ब्रज परिपथ यानी मथुरा, वृंदावन, आगरा तथा श्री कृष्ण की लीलाओं से जुड़ा क्षेत्र, बुंदेलखंड परिपथ, झांसी, ललितपुर, देवगढ़, कालिंजर, चित्रकूट तथा निकटवर्ती रीजन। बौद्ध परिपथ में क्या भगवान बुद्ध से जुड़ी बौद्ध पवित्र स्थल हैं। विंध्य पर्वत में विंध्याचल तथा सोनभद्र से जुड़ा क्षेत्र, अवध परिपथ में लखनऊ तथा प्रयागराज उनके मध्य का क्षेत्र है। वन इको एवं साहसिक पर्यटन परिपथ, जल विहार परिपथ ऐसे क्षेत्र जहां जल क्रीड़ा की संभावनाएं हैं। तो उत्तर प्रदेश प्रथम पर्यटन नीति के तहत ये प्रमुख जो है परिपथ आपको देखने को मिले। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2016 में क्या रहा तो हेरिटेज आर्क जो कि आगरा, लखनऊ, वाराणसी पर क्षेत्र, महाभारत परिपथ तो महाभारत काल से जुड़े स्थल हो गए, रामायण परिपथ में रामायण में उल्लिखित स्थल होंगे, जैन परिपथ जैन धर्म से जुड़े स्थल, सूफी परिपथ सूफीवाद से जुड़े प्रमुख स्थल, स्वतंत्रता संग्राम परिपथ स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े स्थल, क्राफ्ट क्यूजीन एवं क्लस्टर ट्रेन यानी हस्तशिल्प व्यंजन एवं विशिष्ट सांस्कृतिक केंद्र। ये नीति के तहत विशेष तथ्य रहे। आगे बढ़ते हैं। पर्यटन नीति 2018 के प्रमुख बिंदु हैं। तो सालाना पाँच हजार करोड़ रुपए का नया निवेश तथा पाँच लाख प्रत्यक्ष एवं परोक्ष रोजगार के अवसर प्रदेश पैदा करना इसका उद्देश्य है नीति का। घरेलू पर्यटकों के आगमन में सालाना पंद्रह प्रतिशत और विदेशी पर्यटकों की संख्या में सालाना जो है दस परसेंट की वृद्धि करना है। तो घरेलू में पंद्रह परसेंट और विदेशी में जो है दस प्रतिशत। इको टूरिज्म को बढ़ावा देना विशेष प्रयास करना है। इको टूरिज्म को बढ़ावा देने का विशेष प्रयास करना। प्रदेश में एक लाख पर्यटकों को राष्ट्रीय पार्क तथा वन्यजीव विहारों की तरफ आकर्षित करना। दस हेरिटेज भवनों को प्रतिवर्ष हेरिटेज होटलों में तथा पर्यटन लैंड बैंक का सृजन करना। स्थानीय उद्यमिता को मेलों और पर्वों के माध्यम से आकर्षित करना। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2018 के उद्देश्य हैं। इसके तहत टारगेट है सरकार का। और इसी के साथ आपका पूरा का पूरा टॉपिक नंबर 31 अति महत्वपूर्ण रहा, उत्तर प्रदेश की योजनाएं एवं नीतियां, आपका पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है। दो टॉपिक और बच रहे हैं, टोटल 33 टॉपिक कवर करने हैं। तो अगला जो टॉपिक पुरस्कार सम्मान होगा उत्तर प्रदेश की, उसके बाद अंतिम टॉपिक फिर पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
अगला टॉपिक नंबर है 32, जिसमें कि उत्तर प्रदेश के पुरस्कार और सम्मान को कवर किया जाएगा। पहला यहाँ पर दिया हुआ है पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी पुरस्कार 2021-22, तो यह किसको मिला है? यह डॉक्टर प्रवीण कुमार है, सीएमएस संयुक्त जिला चिकित्सालय बलरामपुर को दिया गया है। कब इनको सम्मानित किया गया है? तो मार्च 2022 में। कहाँ? लखनऊ में। पुरस्कार की जो राशि है वो 1 लाख रुपए है और यह पुरस्कार राज्य कर्मचारी साहित्य संस्थान द्वारा दीर्घकालीन साहित्यिक सेवा गद्य हेतु प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश बाल साहित्य सम्मान 2020। ये अक्टूबर 2021 में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा घोषित पुरस्कार एवं प्राप्तकर्ताओं की सूची दी हुई है। सुभद्रा कुमारी चौहान बाल साहित्य सम्मान डॉक्टर मंजरी शुक्ला को, सोहनलाल द्विवेदी बाल कविता सम्मान श्याम पलट पांडे को, अमृतलाल नागर बाल कथा सम्मान डॉक्टर अनिता भटनागर जैन को, डॉक्टर रामकुमार वर्मा बाल नाटक सम्मान रविंद्र प्रताप सिंह को, जगपत चतुर्वेदी बाल विज्ञान लेखन सम्मान कल्पना कुलश्रेष्ठ को, उमाकांत मालवीय युवा बाल साहित्य सम्मान सिराज अहमद को, लल्ली प्रसाद पांडे बाल साहित्य पत्रकारिता सम्मान श्याम नारायण श्रीवास्तव को। अगला पुरस्कार अति महत्वपूर्ण है और यह हिंदी संस्थान उत्तर प्रदेश द्वारा जो है पुरस्कार दिया जाता है। तो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान पुरस्कार अगस्त 2022 में वर्ष 2021 के लिए प्रदत्त प्रमुख पुरस्कार हैं। तो भारत भारती सम्मान अति महत्वपूर्ण है। पुरस्कार की राशि 8 लाख रुपए होती है और डॉक्टर रमानाथ त्रिपाठी दिल्ली को प्रोवाइड किया गया है। लोहिया साहित्य सम्मान पुरस्कार है यह बुद्धि नाथ मिश्र को दिया गया है, देहरादून उत्तराखंड की हिंदी गौरव सम्मान से। तो देखो भारत भारती को छोड़ दो तो सभी लग 5 लाख के हैं, ठीक है। तो हिंदी गौरव सम्मान जो दिया गया है डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल को, गुरुग्राम हरियाणा के हैं। महात्मा गांधी साहित्य सम्मान तो यह डॉक्टर विश्वास किशन पाटिल नंदुरबार महाराष्ट्र को दिया गया है। इसके बाद है पंडित दीनदयाल उपाध्याय साहित्य सम्मान, ये डॉक्टर रामशरण गौड़ को मिला हुआ है, गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश के हैं। अवंतीबाई साहित्य सम्मान ये लखनऊ की डॉक्टर ओम प्रकाश को मिला है। राजर्षि पुरुषोत्तम टंडन सम्मान यह दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा मद्रास को मिला है। अटल बिहारी वाजपेयी साहित्य सम्मान ये श्री हृदय नारायण दीक्षित को प्रदान किया गया है।
लखनऊ के आप जानते हो ये पूर्व विधानसभा अध्यक्ष भी। लोकभूषण सम्मान, तो लोकभूषण से सम्मानित होने वाले डॉक्टर महेंद्र भानावत हैं, उदयपुर राजस्थान के। इसके बाद ये लोकभूषण ढाई लाख का है, फिर सभी ढाई लाख के हैं। तो कला भूषण सम्मान तो डॉक्टर हृदय गुप्त कानपुर उत्तर प्रदेश। विद्याभूषण सम्मान डॉक्टर सुधांशु चतुर्वेदी दिल्ली। विज्ञान भूषण सम्मान विजय चितौरी प्रयागराज उत्तर प्रदेश को। पत्रकारिता भूषण सम्मान श्री बलबीर पुंज नोएडा उत्तर प्रदेश। प्रवासी भारतीय हिंदी भूषण सम्मान डॉक्टर नलिनी बलबीर फ्रांस। हिंद विदेश प्रसार सम्मान श्रीमती कल्पना लाल जी मॉरिशस की। मधुलिमाई साहित्य सम्मान ये डॉक्टर विक्रम सिंह आगरा उत्तर प्रदेश को प्रोवाइड किया। तो यहाँ पर जो आपको याद रखना ज़्यादातर उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा भारत भारती सम्मान आपके एग्जाम में पूछा जाता है। हिंदी गौरव सम्मान याद रखिएगा और अटल बिहारी वाजपेयी, बस इतना याद रखो बहुत है। आगे बढ़ते हैं। अगला है पंडित नारायण चतुर्वेदी साहित्य सम्मान तो अश्विनी कुमार दुबे को इंदौर एमपी। विधि भूषण सम्मान श्रीमती सुधा अवस्थी प्रयागराज उत्तर प्रदेश। बाल साहित्य भारती सम्मान, तो बाल साहित्य भारती सम्मान जो दिया गया है इंपॉर्टेंट है ये फकीर चंद शुक्ला लुधियाना पंजाब और डॉक्टर दिनेश पाठक शशि मथुरा उत्तर प्रदेश को मिला है। वहीं पर मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय स्तरीय सम्मान जो दिया गया है डॉक्टर योगेंद्र प्रताप सिंह लखनऊ यूपी के और डॉक्टर प्रतीश दुबे गोरखपुर उत्तर प्रदेश। अगला है आपका सौहार्द सम्मान पुरस्कार राशि ढाई लाख। श्री मोइनुद्दीन हसन सुहैल काको रवि लखनऊ, इनको उर्दू के लिए मिला है। डॉक्टर आर लक्ष्मी नारायण बंगलुरु कर्नाटका कन्नड़ में। श्रीमती क्रांति कनाटे वडोदरा गुजरात गुजराती भाषा में। डॉक्टर वीणा गुप्ता जम्मू डोगरी में। श्री मोहन सपरा जालंधर पंजाब पंजाबी में। श्री रामकृष्ण विनायक सहस्त्रबुद्धि नागपुर महाराष्ट्र मराठी में। प्रोफेसर के एस सोमनाथ नायर मलयालम में। डॉक्टर हजारी मयूम इबेआइमा देवी मणिपुरी। डॉक्टर मुरारी लाल अग्रवाल गाजियाबाद संस्कृत में। श्री राघु मिश्रा राउरकेला उड़ीसा उड़िया में दिया गया है। डॉक्टर तुलसी देवी फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश ही सिंधी में इनको। डॉक्टर यम लक्ष्मणा डॉक्टर यम लक्ष्मणाचार्युलू हैदराबाद तेलंगाना ये तेलुगु में। श्री यस अनंत कृष्णन तमिल में। डॉक्टर वीणा गुप्ता जम्मू डोगरी में। तो आप हिंदी उर्दू संस्कृत याद रखो और जो यूपी से हैं उनको आगे बढ़ते हैं। साहित्य भूषण सम्मान जिसकी पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए होती है। श्री हितेश कुमार शर्मा बिजनौर उत्तर प्रदेश। डॉक्टर रघुवीर सिंह अरविंद अलीगढ़ उत्तर प्रदेश को। डॉक्टर प्रीति श्रीवास्तव कबीर लखनऊ उत्तर प्रदेश। श्री किशन स्वरूप मेरठ उत्तर प्रदेश। डॉक्टर उमाशंकर शुक्ल सितिकंठ लखनऊ उत्तर प्रदेश। डॉक्टर नताशा अरोड़ा नोएडा उत्तर प्रदेश।
श्री जयप्रकाश शर्मा जन कवि हैं प्रकाश, तो ये प्रयागराज के। डॉक्टर आलोक कुमार शर्मा लखनऊ के, doctor Dayanidhi Mishra Varanasi, doctor Sabhapati Mishra Prayagraj, doctor Pramod Kumar Jhansi, Shri Shivanand Singh सहयोगी, तो ये मेरठ की, डॉक्टर नरेश मिश्र रोहतक हरियाणा। नरेंद्र मिश्र क्या हो गया? आउट ऑफ उत्तर प्रदेश। रोहतक हरियाणा के doctor Rupa Singh Chandel Dharuhera Haryana, doctor Sushil Sarit Agra, Sushri Sachi Mishra Pune Maharashtra, Shri Vijay Shankar Mishra Bhaskar Sultanpur Uttar Pradesh, Shri Girish Pankaj Raipur, Shri Shivdayal Patna, doctor Neerja Madhav Varanasi Uttar Pradesh. तो ये सभी जो है साहित्य भूषण सम्मान सम्मानित होने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला जो सम्मान है वो है श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 2021। तो ये प्रदान किया गया जनवरी 2022 में। किसको? तो उत्तर प्रदेश के कथाकार शिवमूर्ति को वर्ष 2021 के लिए। विजेता को जो प्रतीक चिन्ह दिया जाता है, प्रशस्ति पत्र तथा 11 लाख रुपए की पुरस्कार राशि है और यह पुरस्कार इफ्को द्वारा वर्ष 2011 में प्रारंभ किया गया है। अगला है अति महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दैट इज प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित उत्तर प्रदेश के बच्चे, तो अभिनव कुमार चौधरी, इनको सामाजिक सेवा के क्षेत्र में, चंधारी सिंह चौधरी इनको खेल के लिए मिला है और जी आर आई को खेल में। तो ये तीनों अति महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जो उत्तर प्रदेश से सम्मानित होने वाले बच्चे हैं, अभिनव कुमार चौधरी सामाजिक सेवा के लिए, चंधारी सिंह चौधरी खेल और जी आर आई खेल, तो दो खेल से एक सामाजिक सेवा से। पद्म पुरस्कार 2022 से सम्मानित उत्तर प्रदेश के व्यक्ति, तो पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाले राधेश्याम खेमका, इनको मरणोपरांत दिया गया है। साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में कल्याण सिंह को मरणोपरांत सार्वजनिक मामलों के पद्म भूषण, तो राशिद खान कला के लिए, वशिष्ठ त्रिपाठी साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में। पद्मश्री से सम्मानित होने वाले हैं कमलिनी अस्थाना एवं नलिनी अस्थाना कला में, शिवनाथ मिश्रा है शीशराम कला में क्षेत्र में, श्रेष्ठपाल सिंह है अन्य कृषि में, विद्या बिंदु सिंह साहित्य एवं शिक्षा में, शिवानंदा अन्य योगा में, अजय कुमार सोनकर विज्ञान एवं अभियांत्रिकी, आदिता श्रीवास्तव कला के क्षेत्र में, डॉक्टर कमला त्रिपाठी मेडिसिन के क्षेत्र में। अगला है आपका अति महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान पुरस्कार है। तो उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान जो पुरस्कार है यह उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान लखनऊ के द्वारा दिया जाता है। पुरस्कार की जो राशि है वो पाँच लाख एक हजार रुपये होती है।
तो उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान का जो सर्वोच्च पुरस्कार है वह विश्व भारती पुरस्कार है और ये डॉक्टर प्रोफेसर ओम प्रकाश पांडे को मिला है 20 अगस्त 2021 को। इसके अलावा वर्ष 2020 के अन्य पुरस्कार जैसे कि महर्षि व्यास पुरस्कार है, तो महर्षि व्यास पुरस्कार डॉक्टर कमला पांडे वाराणसी को मिला है। महर्षि नारद पुरस्कार चंद्रगुप्त श्रीधर वर्णेकर नागपुर महाराष्ट्र और महर्षि वाल्मीकि, तो महर्षि वाल्मीकि डॉक्टर बिशन लाल गौड़ गाजियाबाद को दिया गया है। तो महर्षि वाल्मीकि जो है ये डॉक्टर बिशन लाल, नारद जो है चंद्रगुप्त को और व्यास जो है ये डॉक्टर कमला पांडे को। और इसी तरह आपका पुरस्कार वाला जो टॉपिक है, टॉपिक नंबर 32 कंप्लीट हो जाता है। एक टॉपिक और बच रहा है, टॉपिक नंबर 33, इसी को आप कंप्लीट करने के बाद पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश राज्य दृष्टि 128 पेज का कंप्लीट कर लेंगे। अगला टॉपिक नंबर है 32, जिसमें कि उत्तर प्रदेश के पुरस्कार और सम्मान को कवर किया जाएगा। पहला यहाँ पर दिया हुआ है पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी पुरस्कार 2021-22, तो यह किसको मिला है? ये डॉक्टर प्रवीण कुमार है, सीएमएस संयुक्त जिला चिकित्सालय बलरामपुर को दिया गया है। कब इनको सम्मानित किया गया है? तो मार्च 2022 में, कहाँ? लखनऊ में। पुरस्कार की जो राशि है वो 1 लाख रुपए है और यह पुरस्कार राज्य कर्मचारी साहित्य संस्थान द्वारा दीर्घकालीन साहित्यिक सेवा गद्य हेतु प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश बाल साहित्य सम्मान 2020। ये अक्टूबर 2021 में उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा घोषित पुरस्कार एवं प्राप्तकर्ताओं की सूची दी हुई है। सुभद्रा कुमारी चौहान बाल साहित्य सम्मान डॉक्टर मंजरी शुक्ला को, सोहनलाल द्विवेदी बाल कविता सम्मान श्याम पलट पांडे को, अमृतलाल नागर बाल कथा सम्मान डॉक्टर अनिता भटनागर जैन को, डॉक्टर रामकुमार वर्मा बाल नाटक सम्मान रविंद्र प्रताप सिंह को, जगपत चतुर्वेदी बाल विज्ञान लेखन सम्मान कल्पना कुलश्रेष्ठ को, उमाकांत मालवीय युवा बाल साहित्य सम्मान सिराज अहमद को, लल्ली प्रसाद पांडे बाल साहित्य पत्रकारिता सम्मान श्याम नारायण श्रीवास्तव को। अगला पुरस्कार अति महत्वपूर्ण है और यह हिंदी संस्थान उत्तर प्रदेश द्वारा जो है पुरस्कार दिया जाता है। तो उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान पुरस्कार अगस्त 2022 में वर्ष 2021 के लिए प्रदत्त प्रमुख पुरस्कार हैं। तो भारत भारती सम्मान अति महत्वपूर्ण है। पुरस्कार की राशि 8 लाख रुपए होती है और डॉक्टर रमानाथ त्रिपाठी दिल्ली को प्रोवाइड किया गया है।
लोहिया साहित्य सम्मान पुरस्कार है यह बुद्धि नाथ मिश्र को दिया गया है देहरादून उत्तराखंड की। हिंदी गौरव सम्मान से, तो देखो भारत भारती को छोड़ दो तो सभी लग पाँच लाख के हैं, ठीक है। तो हिंदी गौरव सम्मान जो दिया गया है डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल को, गुरुग्राम हरियाणा के हैं। महात्मा गांधी साहित्य सम्मान तो यह डॉक्टर विश्वास किशन पाटिल नंदुरबार महाराष्ट्र को दिया गया है। इसके बाद है पंडित दीनदयाल उपाध्याय साहित्य सम्मान, ये डॉक्टर रामशरण गौड़ को मिला हुआ है, गौतम बुद्ध नगर उत्तर प्रदेश के हैं। अवंतीबाई साहित्य सम्मान ये लखनऊ की डॉक्टर ओम प्रकाश को मिला है। राजर्षि पुरुषोत्तम टंडनपुर सम्मान यह दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा मद्रास को मिला है। अटल बिहारी वाजपेयी साहित्य सम्मान ये श्री हृदय नारायण दीक्षित को प्रदान किया गया है, लखनऊ के आप जानते हो ये पूर्व विधानसभा अध्यक्ष भी। लोकभूषण सम्मान, तो लोकभूषण से सम्मानित होने वाले डॉक्टर महेंद्र भानावत हैं, उदयपुर राजस्थान के। इसके बाद ये लोकभूषण ढाई लाख का है, फिर सभी ढाई लाख के हैं। तो कलाभूषण सम्मान तो डॉक्टर हृदय गुप्त कानपुर उत्तर प्रदेश। विद्याभूषण सम्मान डॉक्टर सुधांशु चतुर्वेदी दिल्ली। विज्ञान भूषण सम्मान विजय चितौरी प्रयागराज उत्तर प्रदेश को। पत्रकारिता भूषण सम्मान श्री बलबीर पुंज नोएडा उत्तर प्रदेश। प्रवासी भारतीय हिंदी भूषण सम्मान डॉक्टर नलिनी बलबीर फ्रांस। हिंदी विदेश प्रसार सम्मान श्रीमती कल्पना लाल जी मॉरिशस की। मधुलिमाई साहित्य सम्मान ये डॉक्टर विक्रम सिंह आगरा उत्तर प्रदेश को प्रोवाइड किया। तो यहाँ पर जो आपको याद रखना ज़्यादातर उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा भारत भारती सम्मान आपके एग्जाम में पूछा जाता है। हिंदी गौरव सम्मान याद रखिएगा और अटल बिहारी वाजपेयी, बस इतना याद रखो बहुत है। आगे बढ़ते हैं। अगला है पंडित नारायण चतुर्वेदी साहित्य सम्मान तो अश्विनी कुमार दुबे को इंदौर एमपी। विधि भूषण सम्मान श्रीमती सुधा अवस्थी प्रयागराज उत्तर प्रदेश। बाल साहित्य भारती सम्मान, तो बाल साहित्य भारती सम्मान जो दिया गया है इंपॉर्टेंट है ये फकीर चंद शुक्ला लुधियाना पंजाब और डॉक्टर दिनेश पाठक शशि मथुरा उत्तर प्रदेश को मिला है। वहीं पर मदन मोहन मालवीय विश्वविद्यालय स्तरीय सम्मान जो दिया गया है डॉक्टर योगेंद्र प्रताप सिंह लखनऊ यूपी के और डॉक्टर प्रतीश दुबे गोरखपुर उत्तर प्रदेश। अगला है आपका सौहार्द सम्मान पुरस्कार राशि ढाई लाख। श्री मोइनुद्दीन हसन सुहैल काको रबी लखनऊ, तो इनको उर्दू के लिए मिला है। डॉक्टर आर लक्ष्मी नारायण बंगलुरु कर्नाटका कन्नड़ में। श्रीमती क्रांति कनाटे वडोदरा गुजरात गुजराती भाषा में। डॉक्टर वीणा गुप्ता जम्मू डोगरी में। श्री मोहन सपरा जालंधर पंजाब पंजाबी में। श्री रामकृष्ण विनायक सहस्त्रबुद्धे नागपुर महाराष्ट्र मराठी में। प्रोफेसर के एस सोमनाथ नायर मलयालम में। डॉक्टर हजारी मयूम इबेआइमा देवी मणिपुरी। डॉक्टर मुरारी लाल अग्रवाल गाजियाबाद संस्कृत में।
श्री राघु मिश्रा राउरकेला उड़ीसा उड़िया में दिया गया है। डॉक्टर तुलसी देवी फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश ये सिंधी में इनको। Doctor M Lakshmana doctor M Lakshmanacharyulu Hyderabad Telangana ये तेलुगु में। श्री यस अनंत कृष्णन तमिल में। डॉक्टर बीड़ा गुप्ता जम्मू डोगरी में। तो आप हिंदी उर्दू संस्कृत याद रखो और जो यूपी से हैं उनको आगे बढ़ते हैं। साहित्य भूषण सम्मान जिसकी पुरस्कार राशि ढाई लाख रुपए होती है। श्री हितेश कुमार शर्मा बिजनौर उत्तर प्रदेश, डॉक्टर रघुवीर सिंह अरविंद अलीगढ़ उत्तर प्रदेश को, डॉक्टर प्रीति श्रीवास्तव कबीर लखनऊ उत्तर प्रदेश, श्री किशन स्वरूप मेरठ उत्तर प्रदेश, डॉक्टर उमाशंकर शुक्ल सितिकंठ लखनऊ उत्तर प्रदेश, डॉक्टर नताशा अरोड़ा नोएडा उत्तर प्रदेश, श्री जयप्रकाश शर्मा जन कवि हैं प्रकाश, तो ये प्रयागराज की, डॉक्टर आलोक कुमार शर्मा लखनऊ के, डॉक्टर दयानिधि मिश्र वाराणसी, डॉक्टर सभापति मिश्र प्रयागराज, डॉक्टर प्रमोद कुमार झांसी, श्री शिवानंद सिंह सहयोगी, तो ये मेरठ की, डॉक्टर नरेश मिश्र रोहतक हरियाणा। नरेंद्र मिश्र क्या हो गया आउट ऑफ उत्तर प्रदेश। रोहतक हरियाणा के डॉक्टर रूपा सिंह चंदेल धारूहेड़ा हरियाणा, डॉक्टर सुशील सरित आगरा, सुश्री सची मिश्र पुणे महाराष्ट्र, श्री विजय शंकर मिश्र भास्कर सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश, श्री गिरीश पंकज रायपुर, श्री शिवदयाल पटना, डॉक्टर नीरजा माधव वाराणसी उत्तर प्रदेश। तो ये सभी जो है साहित्य भूषण सम्मान सम्मानित होने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला जो सम्मान है वो है श्री लाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 2021। तो ये प्रदान किया गया जनवरी 2022 में। किसको? तो उत्तर प्रदेश के कथाकार शिवमूर्ति को वर्ष 2021 के लिए। विजेता को जो प्रतीक चिन्ह दिया जाता है प्रशस्ति पत्र तथा 11 लाख रुपए की पुरस्कार राशि है और यह पुरस्कार इफ्को द्वारा वर्ष 2011 में प्रारंभ किया गया है। अगला है अति महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दैट इज प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित उत्तर प्रदेश के बच्चे तो अभिनव कुमार चौधरी, इनको सामाजिक सेवा के क्षेत्र में, चंधारी सिंह चौधरी इनको खेल के लिए मिला है और जिया राय को खेल में। तो ये तीनों अति महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार जो उत्तर प्रदेश से सम्मानित होने वाले बच्चे हैं, अभिनव कुमार चौधरी सामाजिक सेवा के लिए, चंधारी सिंह चौधरी खेल और जिया राय खेल, तो दो खेल से एक सामाजिक सेवा से। पद्म पुरस्कार 2022 से सम्मानित उत्तर प्रदेश के व्यक्ति, तो पद्म विभूषण से सम्मानित होने वाले राधेश्याम खेमका, इनको मरणोपरांत दिया गया है। साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में कल्याण सिंह को मरणोपरांत सार्वजनिक मामलों के पद्म भूषण, तो राशिद खान कला के लिए, वशिष्ठ त्रिपाठी साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में, पद्मश्री से सम्मानित होने वाले हैं कमलिनी अस्थाना एवं नलिनी अस्थाना कला में, शिवनाथ मिश्रा है शीशराम कला में, चित्र में श्रेष्ठपाल सिंह है अन्य कृषि में, विद्या बिंदु सिंह साहित्य एवं शिक्षा में, शिवानंदा अन्य योगा में, अजय कुमार सोनकर विज्ञान एवं अभियांत्रिकी, आदिता श्रीवास्तव कला के क्षेत्र में, डॉक्टर कमला त्रिपाठी मेडिसिन के क्षेत्र में। अगला है आपका अति महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान पुरस्कार है। तो उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान जो पुरस्कार है यह उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान लखनऊ के द्वारा दिया जाता है। पुरस्कार की जो राशि है वो पाँच लाख एक हज़ार रुपये होती है। तो उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान का जो सर्वोच्च पुरस्कार है वह विश्व भारती पुरस्कार है और ये डॉ प्रोफेसर ओम प्रकाश पांडे को मिला है 20 अगस्त 2021 को। इसके अलावा वर्ष 2020 के अन्य पुरस्कार जैसे कि महर्षि व्यास पुरस्कार है, तो महर्षि व्यास पुरस्कार डॉक्टर कमला पांडे वाराणसी को मिला है। महर्षि नारद पुरस्कार चंद्रगुप्त श्रीधर वर्णेकर नागपुर महाराष्ट्र और महर्षि वाल्मीकि, तो महर्षि वाल्मीकि डॉक्टर बिशन लाल गौड़ गाजियाबाद को दिया गया है। तो महर्षि वाल्मीकि जो है ये डॉक्टर बिशन लाल, नारद जो है चंद्रगुप्त को और व्यास जो है ये डॉक्टर कमला पांडे को। और इसी तरह आपका पुरस्कार वाला जो टॉपिक है, टॉपिक नंबर 32 कंप्लीट हो जाता है। एक टॉपिक और बच रहा है, टॉपिक नंबर 33, इसी को आप कंप्लीट करने के बाद पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश राज्य दृष्टि 128 पेज का कंप्लीट कर लेंगे।